हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मैं AMIT TALDA, आपका फ्रेंड, फिलोसोफर एंड गाइड। स्वागत है आपका SM MARATHON में, ठीक है। एसएम की प्रॉपर मैराथन हम लेने वाले हैं, ठीक है, और बहुत ही ज़बरदस्त कवरेज इसका मैं रखने वाला हूँ। बिफोर एग्जाम्स के हिसाब से आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। ऑल चैप्टर्स मैं कवर करूंगा और उसके सारे के सारे पंचवर्ड्स, जो भी इंपॉर्टेंट पंचवर्ड्स हैं, सब के सब हम पूरा चुन चुन के इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो बहुत मज़ा आने वाला है और आपका बेस पासिंग का यहाँ से बनने वाला है, तो आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, मल्टीपल टाइम्स चीज़ों को रिवाइज करना है, ठीक है। एक बार रीडिंग से काम नहीं चलेगा, आपको पता होगा एसएम में बहुत कंफ्यूजन होता है, चीज़ें रिकॉल होने में बहुत टाइम लगता है, ठीक है। तो एक बार में चीज़ें होती नहीं है, मल्टीपल टाइम्स आपको ये वीडियो देखना है या खुद से मल्टीपल टाइम्स रिवाइज करना है, ठीक है। तभी एसएम में एक बढ़िया स्कोर आप अपने लिए बना सकते हो और आपका पासिंग का बेस आप FMSM का बना सकते हो, ठीक है। चलो let's start this amazing marathon. I hope ये आपको बहुत काम आने वाली है और आप बहुत प्यार दोगे इसको, लाइक्स और कमेंट से बरसाओगे और बहुत फ़ायदा लोगे। और जब भी ये पूरी मैराथन अगर आप देखते हो, पूरी स्टार्टिंग से लेकर एंड तक अगर आप देखते हो, आप ज़रूर थैंकफुल रहोगे कि यार क्या बढ़िया मैराथन हो गई, पूरा एसएम का सिलेबस हमारा अच्छे से रिवाइज हो गया है और मार्क्स में भी वो कन्वर्ट हो पाएगा। जब आप एक्चुअल पेपर में जाओगे तो I hope आप पेपर के आने के बाद मुझसे कहो कि यस, आपकी मैराथन सर बहुत काम में आ गई है, ठीक है। चलिए let's start, let's start, ठीक है। सबसे chapter number one, introduction to management, ठीक है। बेसिक हमारा जो कवरेज होगा वो है हमारा पंचवर्ड्स। पंचवर्ड पूरा हम सारे कवर करेंगे इंक्रीमेंटली। फिर मैं चैप्टर बाय चैप्टर कंप्लीट करने के बाद में और भी पॉइंट्स आपको कवर कराऊंगा मेरे रिवीजन नोट से। कुछ अगर हुआ तो अपन मॉड्यूल से भी चीज़ों को कवर अप करेंगे। रिवीजन के हिसाब से ही ये पूरा कवरेज रखा गया है। This is not for regular study. Clear है क्या? पहले ही मैं अपफ्रंट क्लियर कर रहा हूं, ये मैराथन है भैया, रेगुलर स्टडी का इसमें कोई लेना देना नहीं है। जिनका भी एग्जाम्स हैं, जो भी एग्जाम्स देने वाले हैं, उनको अगर फटाफट पूरा सिलेबस अच्छे से रिवाइज करना है तो ये वीडियो उनके लिए है, ठीक है। चलो let's start, let's start introduction to management chapter number 11, ठीक है। चैप्टर नंबर 11 पे आ जाओ। चलो आ गए, चलो। तो मैनेजमेंट के काफ़ी डेफिनेशंस हैं, ठीक है, काफ़ी डेफिनेशंस हैं, तो जो जो इंपॉर्टेंट है, पंचवर्ड्स इंपॉर्टेंट है, वो मैंने आपको दिए हुए, ठीक है। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट वाला है कि मैनेजमेंट एक आर्ट है ऑफ गेटिंग थिंग्स डन, ठीक है, लोगों से काम कराना है थ्रू पीपल, लोगों के थ्रू अगर आप अपना काम करवा रहे हो तो आप मैनेजमेंट कर रहे हो, ठीक है। काम निकलवाना, लोगों से काम कराना जो आप चाहते हो, तो वो होता है मैनेजमेंट, ठीक है। फिर है हेनरी फेयोल, आपको पता ही होगा, ठीक है, कौन है, फ्रेंच इंजीनियर है, ठीक है, और ये फाउंडिंग फादर माना जाता है। क्लासिकल मैनेजमेंट थ्योरी इसने दी थी, उसके 14 प्रिंसिपल्स, पहली बार प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट इसने दिए थे, 14 प्रिंसिपल्स दिए थे, और इसीलिए इसको father of classical management theory माना जाता है, ठीक है, या मॉडर्न मैनेजमेंट जो भी कहो उसका फादर माना जाता है हेनरी फेयोल, ठीक है, फ्रेंच इंजीनियर। क्लियर है क्या? तो उन्होंने 14 टोटल प्रिंसिपल्स दिए थे और उसमें से 5 कोर मैनेजमेंट फंक्शंस इन्होंने बताए थे, ठीक है, कि 5 कोर मैनेजमेंट फंक्शंस क्या होते हैं, ठीक है। फेयोल ने कौन से 5 कोर फंक्शंस बताए हैं? पहला है फोरकास्टिंग, ठीक है, फोरकास्टिंग प्लानिंग के भी पहले हम क्या करते हैं, फोरकास्टिंग, फिर है प्लानिंग करेंगे एक्चुअल, जिसको हम टारगेट मान के चलेंगे, फिर है उसके हिसाब से रिसोर्सेज को ऑर्गेनाइज करेंगे, फिर है लोगों पे कमांड करेंगे, उनको डायरेक्ट करेंगे कि कैसे आपको अचीव करना है, और फिर हम कंट्रोल करते रहेंगे कि जैसे प्लान्ड है वैसा काम हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। तो कंट्रोल फंक्शन हम आखिरी में निभाएंगे। तो फेयोल के हिसाब से, हेनरी फेयोल के हिसाब से ये 5 कोर फंक्शंस हैं, ठीक है, क्लियर है क्या? अब कुछ लोगों ने अलग-अलग तरीके से मैनेजमेंट को देखा, मैनेजमेंट उनके हिसाब से अलग-अलग थ्योरी होती है, तो अलग-अलग हम पढ़ेंगे। तो सबसे पहले आती है मैक्स वेबर, ठीक है। मैक्स वेबर ने मैनेजमेंट को ब्यूरोक्रेटिक थ्योरी कहा है कि ये ब्यूरोक्रेसी की तरह होता है, ठीक है। मैनेजमेंट क्या है? ब्यूरोक्रेसी है। तो क्या बोलता है वो? Which says that an organization will be most efficient if it uses a bureaucratic structure. जैसे गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन में जो स्ट्रक्चर होता है वैसा स्ट्रक्चर अगर आप रखते हो तो आप अच्छे से चीजों को मैनेज कर सकते हो। ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर बहुत ज्यादा जरूरी है। He believed this strategy was specially effective for large corporations, particularly governmental organizations. बराबर, गवर्नमेंट में ब्यूरोक्रेटिक रहना बहुत जरूरी है, ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर अपनाना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आप अच्छे से बड़े ऑर्गेनाइजेशन, लार्ज पीपल को भी आप अच्छे से ऑर्गेनाइज कर पाओगे, मैनेज कर पाओगे, ठीक है। तो इतना देखो डिटेल में तो नहीं आता है। पहली स्टेप इसमें होगी कि आपको किसने क्या टाइप की डेफिनेशन दी है, पहले आपको वो याद करना है। एकदम से आप सारी चीजों में भिड़ नहीं सकते हो, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप उसको आप च्यू करो, खाओ, हजम करो और धीरे धीरे आपको सब चीजें याद हो जाएंगी। तो पहला आपका स्टेप है नाम और उसका जो टाइप है वो आपको याद रखना है, ठीक है। तो मैं आपको फटाफट दिखा देता हूं, हम मॉड्यूल से फटाफट उसको पढ़ लेते हैं, ठीक है। देखो तो ये पढ़ लेते हैं पहले, आ जाओ। तो आपका फेयोल ने देखो क्या दिया था, फेयोल एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरी, ठीक है। तो आपको ऐसे मैच करना है चीजों को, मैच द पेयर भी आ सकता है, आपको डायरेक्टली भी फिल इन द ब्लैंक बना के पूछा जा सकता है। तो हेनरी फेयोल एडमिनिस्ट्रेटिव थ्योरी दी है उसने। टेलर ने साइंटिफिक मैनेजमेंट कहा है, साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी दी है, ठीक है, इसलिए उसको फादर ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट कहा जाता है, ठीक है। साइंटिफिक मैनेजमेंट का फादर कहा तो टेलर आएगा, और अगर मॉडर्न मैनेजमेंट का कहा तो फेयोल आएगा, ठीक है, अलग अलग है। फिर है मैक्स वेबर ने ब्यूरोक्रेटिक थ्योरी दी है, मैनेजमेंट को ब्यूरोक्रेटिक बताया है। फिर एल्टन मेयो ने ह्यूमन रिलेशन थ्योरी बताया है कि ये सब ह्यूमन रिलेशन है, लोगों के थ्रू आपको कार, काम कराना है, तो अगर आपको ह्यूमन रिलेशंस की अच्छी अंडरस्टैंडिंग है तो आप आसानी से मैनेजमेंट कर लोगे। फिर है Ludwig von I don't know Bertalan Bertalanffy, इस इन्होंने कहा है कि ये सिस्टम थ्योरी है, सिस्टम्स बना लो, प्रोसीजर्स बना लो, हायरार्कीज बना लो, तो ये सब सिस्टम का पार्ट है, सब चीजें अपने आप होती हैं। फिर है Douglas McGregor theory types of worker, उन्होंने वर्कर्स के टाइप्स बनाए हैं और जो जिस टाइप का है उसको उस टाइप से मैनेज करो, ऐसा इन्होंने कहा है। सारे लोग एक ही टाइप के नहीं होते, तो सबको आप एक ही तरीके से मैनेज नहीं कर सकते, तो आपको पता होना चाहिए कौन क्या टाइप का है और किसको कैसे मैनेज करना है, तो ये डगलस मैग्रेगर ने कहा है, ठीक है, क्लियर है। तो लिख लोगे आप लोग, लिख लो एक जगह, ठीक है, लिख लो एक जगह, ठीक है, मैक्स वेबर ब्यूरोक्रेटिक थ्योरी, ठीक है, मैक्स वेबर ब्यूरोक्रेटिक थ्योरी लिख लो। Elton Mayo human relations theory लिखते जाओ, Elton Mayo human relations theory. फिर है लडविग, पंचवटी ध्यान में रखो, लिखना थोड़ी है सब, सिर्फ आइडेंटिफाई करना है, लुडविग सिस्टम्स थ्योरी। फिर है Douglas McGregor X and Y theory, ठीक है, तो Max Weber bureaucratic, Elton Mayo human relation, साथ साथ में बोलते जाओ बार बार याद हो जाएगा, ठीक है। Ludwig systems theory, Douglas X and Y theory, ठीक है। तो इतने आपको ख्याल में रखने हैं, ठीक है। अभी सिर्फ पूरा फोकस इन्हीं पे आपको देना है, अभी आपको सिर्फ इसी पे ध्यान देना है, ठीक है। तो पहले आप क्या करो, टाइप के हिसाब से नाम ख्याल में रखो, ठीक है। जैसे मैं कहूं ब्यूरोक्रेटिक थ्योरी, तो मैक्स वेबर, कोई भी एक पंचवर्ड आपको ऑप्शंस में आइडेंटिफाई करते आना चाहिए। फिर है human relations theory Elton Mayo, फिर है systems theory Douglas, sorry Ludwig, और एक्स एंड वाई थ्योरी है डगलस, ठीक है। तो अभी बस सिर्फ पांच इन्हीं पे आपको ध्यान देना है। फिर जब ये याद हो जाए, फिर इसके अंदर के पॉइंट्स आपको ख्याल में रखना है कि इन्होंने क्या कहा है, वो भी मैं आपको फटाफट बता देता हूं, ठीक है। देखो एक एक पंचवर्ड मैं आपको बता देता हूं, ठीक है, जो अंदर का पॉइंट आ सकता है वो मैं बता रहा हूं। <clears throat> तो ये तो हमने पढ़ लिया कि मैक्स वेबर कह रहा है कि आप मोस्ट एफिशिएंट तभी बन सकते हो जब आपका स्ट्रक्चर ब्यूरोक्रेटिक है, और ये स्ट्रक्चर सबसे ज्यादा बेस्ट किसके लिए है, गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। ये पंचवर्ड है, गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस के लिए ये सबसे बेस्ट है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान देना है कि मोस्ट एफिशिएंट ये तभी होगा जब ब्यूरोक्रेटिक होगा, और ये सबसे ज्यादा बेस्ट है गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशंस के लिए। फिर इन्होंने पांच प्रिंसिपल्स भी दिए हैं, ठीक है। क्या? पहला है task specialization. Weber stressed that the importance of each worker fulfill, fulfilling a special specific role within a company. तो आपको स्पेशलाइजेशन करना चाहिए, एक पर्सन को एक ही काम देना चाहिए, ठीक है। फिर एक हायरार्की होनी चाहिए, कौन किसके अंडर में है, कौन किसका बॉस है, कौन किसको रिपोर्ट कर रहा है, तो एक प्रॉपर हायरार्की होनी चाहिए। Weber wanted that each company has a clear hierarchy within the organization. फिर है फॉर्मल सिलेक्शन, कि यहां फॉर्मल सिलेक्शन होना चाहिए। When selecting leaders, businesses view a person's qualification. They should be appointed to certain roles based on the qualification, which means they won't be elected by vote. मतलब जैसे इलेक्शंस होते हैं ना, यहां इलेक्शन वाला काम नहीं है कि जो जनता वोट करेगी उसको अपॉइंट कर लेंगे, ऐसा स्ट्रक्चर यहां पे नहीं होता। ये ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर है, ब्यूरोक्रेटिक है, डेमोक्रेटिक नहीं है, ठीक है। ब्यूरोक्रेटिक का मतलब है कि आपको based on the qualification, based on the experience, जो रोल आप जिसको दे रहे हो वो उसके काबिल है कि नहीं, ये देख के आपको अपॉइंट करना चाहिए, ठीक है। उसी को कहा है फॉर्मल सिलेक्शन। वोटिंग से डिसाइड नहीं होगा, पूरा जैसे इवेल्युएट करके आप किसी को हायर करते हो, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस, ये वो, उसके हिसाब से आपको करना है, ठीक है। तो आपको पंचवर्ड ख्याल में रखना है, qualifications and not by voting.
ठीक है। फिर है rules and regulations, rules and requirements, these ensure everyone know what is expected of them, उसको उनका काम बताना है और वो कैसे वो करेंगे, क्या हासिल करना है, वो सब क्लियर कम्युनिकेशन होना चाहिए। Weber wanted businesses to have uniform standards, ठीक है, ये बड़े ऑर्गेनाइजेशन में यही एक होता है, स्टैंडर्डाइजेशन होना चाहिए, हर चीज स्टैंडर्ड होनी चाहिए, हर चीज यूनिफॉर्म होनी चाहिए, कोई फेवरेटिज्म नहीं होना चाहिए, हर एम्प्लॉय को एक ही टाइम पे आना है, एक ही टाइम पे जाना है, एक ही टाइप के स्ट्रक्चर्स होने चाहिए। तो स्टैंडर्डाइजेशन जितना होगा, यूनिफॉर्म जितनी चीजें होंगी, उतना वो अपने आप चलते जाएंगी, ठीक है, ब्यूरोक्रेटिक वे में, ठीक है। And rules are essential to achieve the goal. और फिर है इम्पर्सनल, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। The rules and regulations make the business structure impersonal. Rules and regulation से क्या है, किसी एक इंसान की सोच के हिसाब से काम नहीं चलता है, आपको रूल के हिसाब से ही चलना है, सब एक ही रूल से चलेंगे, कोई एक इंसान पिन पिक नहीं करेगा, डिसाइड नहीं करेगा इंडिविजुअल लेवल पे कि किसको क्या करना चाहिए। फेवरेटिज्म मतलब नहीं होनी चाहिए, फेवरेटिज्म नहीं होनी चाहिए कि ये अच्छा बंदा है, मेरा दोस्त है तो ये इसको ऐसा कर लेते, ऐसा नहीं है। सब रूल्स एंड रेगुलेशन के हिसाब से चलेगा, फॉर्मल चीजें होनी चाहिए और फॉर्मल को ही आप क्या कह सकते हो, इम्पर्सनल, ठीक है। तो पर्सनलाइज नहीं होनी चाहिए कि जो जिसका दोस्त है, बैचमेट्स हैं, सेम कम्युनिटी के हैं या जो भी है व्हाटएवर, जिससे भी आप कनेक्ट कर जाओ किसी को, तो ये सब नहीं होना चाहिए, इम्पर्सनल होना चाहिए। जो आपके रूल्स कहते हैं उसके हिसाब से आपको चलना है। प्रमोशंस आरंट अबाउट इमोशंस और personal ties but rather performance, ठीक है। तो आप प्रमोशंस भी कैसे दोगे, परफॉर्मेंस इवैल्यूएट करके दोगे, न कि फेवरेटिज्म से, ठीक है। तो ये सब कहा है ब्यूरोक्रेटिक थ्योरी, ये स्ट्रक्चर होता है ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर, ठीक है। फिर है Elton Mayo human relations theory. बोलो ये क्या बोल रहा है कि ये ह्यूमन रिलेशंस पे स्ट्रेस कर रहा है। इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया जिसका नाम है हैवथॉर्न एक्सपेरिमेंट, आ सकता है हैवथॉर्न एक्सपेरिमेंट्स, ठीक है, which focused on study of behaviour of people at work, कि लोग काम करते समय कैसे बिहेव करते हैं, ये इन्होंने स्टडी किया और उसको कहा जाता है हैवथॉर्न एक्सपेरिमेंट, ठीक है। और इन्होंने कहा कि प्रोडक्टिविटी आपकी बढ़ जाती है when people feel that they are a part of a team and valued by their coworkers, ठीक है। अगर आपको इज्जत मिलती है तो आप बेटर काम करते हो, कॉन्फिडेंट फील करते हो, कंट्रीब्यूट करने की सोचते हो, तो लोगों को टीम में इन्वॉल्व करना, टीम में एक प्लेयर बनाना, एक इंपॉर्टेंट मेंबर बनाना, उनको रिस्पेक्ट देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है अगर आप उनसे काम करवाना चाहते हो तो, ठीक है। आपकी प्रोडक्टिविटी ऑटोमेटिकली इंक्रीज हो जाएगी, आप एक्स्ट्रा एफर्ट पुट ऑन करने के लिए रेडी रहोगे। तो क्या फीचर्स हैं ह्यूमन रिलेशन थ्योरी के? Manager must have the basic understanding of human behaviour. अगर आप मैनेजमेंट करना चाहते हो, मैनेजर बनना चाहते हो, सबसे पहले आपको ह्यूमन बिहेवियर पता होना चाहिए कि इंसान कैसे बिहेव करता है। सबके सामने डांट फटकार लगाओगे तो वो कैसे बिहेव करेगा, और सबके सामने तारीफ करोगे तो कैसे बिहेव करेगा। तो आपको बिहेवियर पता होना चाहिए, ठीक है। In the context of work groups and organisation, informal groups have significant influence on morale and productivity of the worker, बरोबर। इनफॉर्मल चीजें कनेक्ट कर जाती हैं, और ये देखो ये पूरा उल्टा है। सोचो इसकी फाइंडिंग्स और ऊपर जो फाइंडिंग है वो पूरी उल्टी है। वो कह रहा है कि पर्सनल चीजें नहीं होनी चाहिए, फॉर्मल रखो सब ताकि बायसनेस ना हो, और ये कह रहा है नहीं, ह्यूमन रिलेशन से ही काम चलता है, कि फॉर्मल रूल से तो लोग जितना उनसे एक्सपेक्टेड है उतना ही करेंगे, अगर आपको बियॉन्ड उनसे करवाना है तो वो ह्यूमन रिलेशन से ही होता है, ठीक है। तो इनफॉर्मल ग्रुप्स होने चाहिए, इनका ऐसा मानना है, ठीक है। इनफॉर्मल ग्रुप्स होने चाहिए, इससे आप उनका मोरल बना पाओगे और प्रोडक्टिविटी उनकी और बढ़ेगी क्योंकि वो कनेक्ट कर पाएंगे। फिर है workers are motivated not only by money alone but the total work situation, ठीक है। पूरा जो आपका वर्क सेटिस्फैक्शन है, ओवरऑल कंडीशंस है, ठीक है, रिकॉग्निशन, पार्टिसिपेशन, इनसे भी फर्क पड़ता है, सिर्फ पैसों से काम नहीं होगा। Study of management must draw concepts and principles of behaviour science like psychology and sociology, मतलब इन चीजों का भी आपको ख्याल रखना है क्योंकि सब ह्यूमन रिलेशंस है, तो लोगों की साइकोलॉजी कैसी होती है, वो कैसे बिहेव करते हैं, कैसे सोचते हैं, कैसे एक्सपेक्ट करते हैं, इन सब की नॉलेज एक मैनेजर को होनी चाहिए, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं। फिर है सिस्टम थ्योरी क्या है कि भाई मैनेजमेंट जो है वो एक ओपन सिस्टम है, ठीक है। इसका क्वेश्चन आता है कि कौन कहता है कि एक ओपन सिस्टम है, लुडविग। सिस्टम्स थ्योरी कहती है कि बिजनेस जो है वो एक ओपन सिस्टम है, वो इंटरेक्ट करते रहता है, क्लोज्ड एनवायरनमेंट नहीं है, ओपन एनवायरनमेंट है। हम डेली एक्सटर्नल फैक्टर्स से इंटरेक्ट करते हैं, just like a living organism. Open system interacts with the environment by way of inputs, throughput यानी प्रोसेसिंग और आउटपुट, ठीक है, इनपुट, प्रोसेसिंग, आउटपुट, ये पूरे स्टेप्स होते हैं जैसे नॉर्मल होते हैं। There are exchanges of energies, money, matters यानी material, people, information with the external environment, ठीक है। तो इन्होंने सिस्टम के तरह देखा है कि कोई भी सिस्टम जो होता है, मशीन है, ह्यूमन है, वो इसी तरह से काम करते हैं। उसमें आप इनपुट डालो, वो उसको प्रोसेस करेंगे और एक आउटपुट देंगे। तो मैनेजमेंट भी ऐसा ही है, एक ओपन सिस्टम है, वो इंटरेक्ट करता है लोगों से, ठीक है, और उसे उसके हिसाब से मैनेजमेंट को व्यू किया गया है। It's a system, it's a system, इसीलिए उसको सिस्टम थ्योरी कहा गया है, ठीक है, लुडविग सिस्टम्स थ्योरी। और फिर है Douglas X and Y theory. तो इन्होंने कहा है कि भाई अलग अलग टाइप के वर्कर्स होते हैं, कुछ लोग नेगेटिव होते हैं, कुछ लोग पॉजिटिव होते हैं, ठीक है। तो जो जैसा है, जो जैसे मोटिवेट हो उसको वैसे मोटिवेट करो। हर पर्सन एक ही तरीके से मोटिवेट नहीं होगा। अगर मैं कहूं yes you can do it, you are born to be a winner, ये वो पॉजिटिविटी से मैं करूं, तो सब लोग मोटिवेट नहीं होंगे। कुछ लोग होंगे जो पॉजिटिवली मोटिवेट होते हैं वो मोटिवेट होंगे, पर कुछ लोग उल्टा मोटिवेट होते हैं, नेगेटिव मोटिवेशन, तेरे बस की नहीं है, तुमसे न हो पाई बेटा। तो कुछ लोग ऐसे भी मोटिवेट होते हैं, डिमोटिवेट करके, इंसल्ट करके, कुछ लोग वैसे भी मोटिवेट होते हैं। तो आपको पता होना चाहिए, पॉजिटिव वाले को आप नेगेटिवली मोटिवेट करोगे तो वो नहीं होगा, और नेगेटिव वाले को कितना भी पॉजिटिवली मोटिवेट कर दो वो नहीं करेगा। तो आपको पता होना चाहिए कौन सा वर्कर कैसे मोटिवेट होता है, उसकी थिंकिंग कैसी है, और उसको उसी तरह से आपको मोटिवेट करना चाहिए। तो उन्होंने दो ऐसे टाइप्स ऑफ एम्प्लॉइज को कैटेगराइज किया है और उसको एक्स एंड वाई से डिनोट किया है, ठीक है। There are two types of workers, X and Y. X worker lack ambition, drive and need to be ordered, बराबर। कुछ लोग जब तक आप ऑर्डर नहीं दोगे वो खुद से काम नहीं कर पाते, वो सेल्फ मोटिवेटेड नहीं है। वो ऐसे लोग हैं कि जितना उनको बोला जाएगा वो उतना ही करेंगे, तो उनको बोलना पड़ेगा, अगर आप बोलोगे नहीं ना वो टाइम पास करेंगे, समझ रहे हो। तो जो एक्स टाइप के वर्कर्स हैं उनमें एम्बिशन नहीं है, उनको नहीं पता है उनको क्या करना है, वो खुद से काम नहीं कर पाते हैं, उनसे काम करवाना पड़ता है, दखलंदाजी करके, डांट फटकार करके, ऑर्डरिंग करके आपको काम कराना पड़ता है। और वाई वर्कर हैं जो खुद से करते हैं, जिनको बार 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 हैमरिंग करने की जरूरत नहीं है, एक बार आपने बता दिया छोड़ दो, वो कर लेगा, समझ में आ रहा है। तो वो है। On other end Y enjoy the work and strive for self fulfilment, वो खुद ही एंजॉय करते हैं वर्क को, वो खुद के लिए काम करते हैं, तो वो खुद ही कर लेंगे, उनको बार बार ऑर्डर देके जलील करके कोई फायदा नहीं है, वो उन पे निगेटिव इंपैक्ट करेगा, ठीक है। तो टू टाइप्स ऑफ एम्प्लॉय होते हैं, ठीक है, ऐसा इन्होंने कहा है। तो इस पूरे को आपको बस इतना ही पढ़ना है, जितना मैंने अभी कवर करवाया है उतना ही आपको पढ़ना है। क्लियर है? चलो वापस आ जाओ। गॉड, हम्म, ठीक है, तो ये हमारा पूरा हो गया, डिटेल में बता दिया मैंने। चलो अब एक ये टेबल आता है, इसमें भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यान दो कि क्या सवाल है और वो फंक्शन कौन सा फंक्शन है जो उस सवाल का जवाब देता है और कैसे देता है, ठीक है। तो सबसे पहला सवाल है व्हाट इज द नीड, ठीक है, कि क्या करना है, करना क्या है, ठीक है। तो वो फंक्शन है प्लानिंग, ठीक है। प्लानिंग बताता है कि क्या करना है, कब करना है, कैसे करना है, ठीक है। तो वो आउटपुट देता है आपको। प्लानिंग से आप बनाते हो objectives, goals, policies, procedures, methods, ठीक है। ये प्लानिंग स्टेज से आप बनाते हो और ये बताता है व्हाट इज द नीड, करना क्या है वो ये बताएँगे। फिर है where should action take place and who should take what work, ठीक है, कहां एक्शन लेना है और कौन क्या करेगा, मतलब डिवीजन ऑफ वर्क, कौन क्या करेगा, तो वो होता है ऑर्गेनाइजिंग। वर्क को आप ऑर्गेनाइज करते हो, प्लानिंग से आपको पता चलता है क्या करना है, फिर आगे स्टेप आप देखते हो कैसे करना है, कौन क्या करेगा, वर्क एलोकेट करते हो, कौन किसको रिपोर्ट करेगा, बरोबर, अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करते हो, तो वो होता है फंक्शन ऑर्गेनाइजिंग। और उससे क्या रिजल्ट निकलता है, इससे आप वर्क को डिवाइड करते हो, work division, work assignment and work utilization, ठीक है। तो ये सारा काम ऑर्गेनाइजिंग स्टेज में होता है। फिर है And how should group members perform their task, ठीक है, कौन क्या करेगा और कैसे करेगा, तो वो होता है डायरेक्टिंग। डायरेक्टिंग में आप बताते हो कि ये ऐसा करो, ये ऐसा आपको करना है, मतलब जब वो एक्चुअली काम कर रहे हैं। ये चीजें प्लानिंग स्टेज में भी होती हैं, लेकिन ये अब इंप्लीमेंटेशन की स्टेज आ गई। इंप्लीमेंटेशन स्टेज पे जब आप चीजों को सिखा रहे हो कि ये चीज ऐसे करनी है, ये तुम गलत कर रहे हो, जब इंस्ट्रक्शंस आप देते हो, गाइड जब आप करते हो, वो स्टेज होती है डायरेक्टिंग। तो इसके दौरान आप क्या कर रहे हो, बेसिकली आप लीडरशिप कर रहे हो, मोटिवेट कर रहे हो कि एक टाइम लिमिट के अंदर आपको कोई काम कराना है, तो आप लीडरशिप कर रहे हो, मोटिवेशन कर रहे हो, कमांडिंग कर रहे हो, उसको कहते हैं डायरेक्टिंग। तो लीडरशिप, कम्युनिकेशन, डेवलपमेंट, इंसेंटिव्स, ये पूरा आउटकम होता है डायरेक्टिंग का। और फिर लास्ट है are the actions being perform according to the plan, कि जो भी हम कर रहे हैं वो एज पर प्लान चल रहा है कि हम भटक चुके हैं, तो ये इसका जवाब देता है कंट्रोलिंग, ठीक है। और इसमें आप क्या बनाते हो, रिपोर्ट्स, कंपैरिजंस, कॉस्ट्स, बजट्स, ठीक है, ये आउटपुट निकलता है कंट्रोलिंग फंक्शन से। क्लियर है? तो आपको क्वेश्चन देके फंक्शन पूछा जा सकता है, फंक्शन देके रिजल्ट पूछा जा सकता है, या रिजल्ट देके फंक्शन आइडेंटिफाई करने के लिए आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, ठीक है। तो आपको पूरा अच्छे से एक एक पंचवर्ड, दो दो पंचवर्ड बस आपको कनेक्ट करने, पूरा पूरा याद नहीं करना है, आपको सिर्फ आइडेंटिफाई करते आना चाहिए बस, ठीक है। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। While there are slight variations in how functions are named, ठीक है, बहुत सारे लोगों ने मैनेजमेंट पे थ्योरीज लिखी हैं, तो बहुत वेरिएशंस हैं, अलग-अलग लोगों ने अलग-अलग नाम दिए हैं, भलते ही अपना काम किया है, लेकिन एक कॉन्सेंसस इन्होंने बनाया है कि चलो मोर और लेस सब लोग क्या बोल रहे हैं, मोर और लेस सब लोग क्या बोल रहे हैं कि मैनेजमेंट क्या है। क्लियर है? तो फाइव कोर फंक्शंस क्या होते हैं ये इन्होंने जनरलाइज किए हैं। देखो फेऑल ने जो बोला था वो अलग है, वो फेऑल का है, ये जनरलाइज है, कॉन्सेंसस पॉइंट्स हैं कि फाइव कोर फंक्शंस क्या होते हैं, ठीक है। माय गॉड, चलो ठीक है। तो फाइव कोर फंक्शंस क्या है? पहला है planning, organising, staffing, directing and controlling. तो यही आप पढ़ते हो, ये कॉन्सेंसस वाले पॉइंट्स हैं, किसी एक इंसान ने नहीं कहे हैं, बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी चीजें कही हैं और इन्होंने कॉन्सेंसस बना के भाई चलो पांच ये चीजों पे सब लोग एग्री हो रहे हैं कि ये तो फाइव फंक्शंस हैं, और भी हो सकते हैं बट ये फाइव कोर फंक्शंस हैं मैनेजमेंट के, ठीक है। तो फर्स्ट क्या है, प्लानिंग, इसका आप शॉर्टकट बना सकते हो।
Planning, organising, staffing, directing, controlling, ठीक है, पीओएसडीसी, ठीक है, POSDC, planning, organising, staffing, directing, controlling, ठीक है। चलो एक एक फंक्शन को भी स्टडी करते हैं। बोलो प्लानिंग क्या है भाई? प्लानिंग एकमात्र ऐसी चीज है जो फ्यूचर के बारे में, ठीक है, फ्यूचर के बारे में आप सोचते हो, फ्यूचरिस्टिक सोचते हो, तो ये पहले तो प्रिलिमिनरी स्टेप है, सबसे पहली स्टेप है, तो वही है फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट फंक्शन है, फर्स्ट स्टेप है। और इससे आप क्या करते हो, आप गैप ब्रिज करते हो, किसके बीच में, कि आप कहां हो और आपको कहां जाना है, ठीक है, ये आता है कहां आप हो और आपको कहां जाना है, इसकी गैप जो है वो कौन ब्रिज करता है, प्लानिंग फंक्शन, ठीक है। और फिर है कि ये एक कंटिन्यूअस और रिकरिंग फंक्शन है, बार बार आपको मतलब कंटिन्यूअस वे में प्लानिंग करनी पड़ती है, ये कोई वन टाइम एक्सरसाइज नहीं है कि बस प्लानिंग कर ली, हो गया, काम खत्म हो गया, ऐसा नहीं है। उसको बार बार रिवाइज भी करना पड़ता है, रिव्यू भी करना पड़ता है, उसमें चेंजेस रिक्वायर्ड हैं तो चेंजेस भी करने पड़ सकते हैं, ठीक है। तो ये ऑनगोइंग फंक्शन है, ठीक है, ब्रिज करता है गैप कि अपन कहाँ हैं और कहाँ अपने को जाना है, ठीक है। फिर इसी फंक्शन को फेयोल ने मोस्ट डिफिकल्ट फंक्शन कहा है, ठीक है, आया नहीं है पर आ सकता है, बहुत सारी चीजें बढ़िया बढ़िया हैं, आ सकती हैं कि most difficult function as per Henri Fayol क्या है, प्लानिंग, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत ज्यादा फ्यूचर का देखना पड़ता है और फ्यूचर बहुत ज्यादा अनसर्टन होता है, बहुत मैक्रो फैक्टर्स होते हैं, उसको प्रेडिक्ट करना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है, ठीक है। फिर है well planned is half done, आपने पढ़ाई है, ठीक है, कि अच्छी शुरुआत है तो भाई आपका आधा काम तो हो गया, बाकी चीजें अपने आप हो जाती हैं, क्योंकि काफी चीजें जो है जो प्लानिंग पे डिपेंडेंट होती है। प्लानिंग अच्छी है तो ऑर्गेनाइजिंग भी ठीक ठाक हो जाएगी, बाकी सारे फंक्शंस अपने आप बेटर ही होते हैं। पर अगर आपकी प्लानिंग ही खराब है तो आप कितनी भी कोशिश कर लो अदर फंक्शंस फिर उतने अच्छे नहीं हो सकते हैं, क्योंकि वो प्लानिंग पे डिपेंडेंट है, ठीक है। तो प्लानिंग अच्छी हो गई मतलब आपका आधा काम हो गया है, ठीक है। अब इसमें क्या-क्या होता है, planning involves identification of task, ठीक है, क्या-क्या टास्क हैं, छोटे-छोटे क्या स्टेप्स हैं जो आपको करने पड़ेंगे एक एंड गोल तक पहुंचने के लिए, ठीक है, माइलस्टोन्स जिसको आप कह सकते हो, which are required to realise the desired goal, demarcation of how such task should be perform, ठीक है, कैसे परफॉर्म करें, मतलब steps to be perform, chalking out who, when and where such task will be perform, ठीक है, ओवरऑल एक आउटलाइन बनाना कि भाई कौन क्या करेगा। माइन्यूटली जो आप लाइन बाय लाइन एलोकेट करते हो वो तो ऑर्गेनाइजिंग में ही होगा। जैसे भाई आपने किसी टीम को एलोकेट कर दिया, भाई ये काम ये टीम करेगी, पर ये टीम में कौन करेगा, ये सब जो बारीकी होती है ना, ये बारीकियां जो है वो ऑर्गेनाइजिंग स्टेज पे ही work division, work allocation organising stage पे ही होता है, ठीक है। यहां सब ऊपर ऊपर से होता है।
फिर है अकॉर्डिंग टू कून्स ओडोनल, ठीक है, एक आध एक आध क्वेश्चन ऐसे और भी आता है जो पर्सन का नाम पूछ लिया आता है, एक आध के लिए अब आप कितना करोगे आपके ऊपर है। तो according to Koontz O'Donnell planning is deciding in advance what to do, how to do and who is to do it, ठीक है। अब ये थोड़ा सा ऑर्गेनाइजिंग से कॉन्ट्राडिक्ट होता है, थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाता है, पर ये ऐसा ही है, कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। थोड़ा सा I know कि ये थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है, ठीक है। क्या करना है, कैसे करना है और कौन करेगा, ठीक है, ये पूरा डेफिनेशन है और एक कून्स ओडोनल का डेफिनेशन है, ये कोई जनरलाइज्ड व्यू नहीं है। मैं यही कह रहा हूं, किसी एक पागल ने कुछ कह दिया तो आप पूरे कंसेप्ट को चेंज नहीं कर सकते। ये एक इंसान का डेफिनेशन है, कून्स ओडोनल के हिसाब से planning is what to do, how to do and who is to do it, ठीक है, तो ये उसका डेफिनेशन है। When management plans for the task ahead, they are looking at the situation and detailing the probable difficulties ahead. ठीक है, प्लानिंग का यही फायदा है कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स आप फेस करोगे, क्या-क्या चैलेंजेस आप फेस करोगे, ये आपको पहले से ही पता चल जाता है। प्रॉब्लम्स पहले से ही पता चल जाए तो क्या फायदा होगा, आप उसके रास्ते निकाल सकते हैं, आपके पास भरपूर टाइम है। अचानक से जब आप वो काम कर रहे हो और आपको तब कोई परेशानी आ गए आ जाए, सॉल्यूशन तो तब भी निकाला जा सकता है, लेकिन टाइम नहीं रहता। सोच समझ के ठंडे दिमाग से जब आप प्लान करते हो, सोचते हो, तो वो अलग सॉल्यूशंस निकलते हैं। घाई गड़बड़ में, प्रेशर में प्रॉपर सॉल्यूशंस, प्रॉपर वे में चीजों को टैकल आप नहीं कर पाते हो। इसीलिए प्लानिंग हमेशा बेटर है। पहले से ही आपको चीजें पता होती हैं कि क्या प्रॉब्लम्स आपको फेस होगी, तो आप रास्ता निकाल सकते हो। रास्ते निकालने के लिए बहुत ज्यादा टाइम आपको मिल जाता है। फिर आते हैं इंपॉर्टेंट चीज पे, स्टेप्स। प्लानिंग में क्या स्टेप्स हैं, इस पे भी क्वेश्चन आ सकता है। अब ये सारी चीजें आपको याद करनी है, समझी तो हुई है लेकिन स्टिल आप सीक्वेंसिंग में गड़बड़ करोगे ही करोगे। इसीलिए कह रहा हूं कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपको याद करनी है, दिमाग लगा के प्रॉपर उसको मल्टीपल टाइम्स पढ़ो, माइंड में उसको बिठाओ सीक्वेंस को, ठीक है। तो स्टेप्स इन प्लानिंग क्या है भाई? पहला है एस्टैब्लिशमेंट ऑफ ऑब्जेक्टिव, ठीक है, ऑब्जेक्टिव एस्टैब्लिश करो। फिर प्लानिंग प्रीमाइसेस एस्टैब्लिश करो, मतलब अजम्पशंस क्या है। जब भी आप फ्यूचर के बारे में कुछ सोच रहे हो, प्लान कर रहे हो, ऑब्जेक्टिव बना रहे हो, अजम्पशंस लेने पड़ेंगे। जो भी मैक्रो फैक्टर्स हैं, जीडीपी ग्रोथ रेट क्या होगी, किसकी सरकार होगी, टैक्स रेट्स चेंज होंगे नहीं होंगे, मतलब state of economy, unemployment rate, GDP rate, forex rate, जो भी जो भी आपका जिस टाइप का काम है, जो सिचुएशन होती है, एक्सटर्नल फैक्टर्स होते हैं, मैक्रो फैक्टर्स होते हैं, वो कैसे होंगे या कैसे बिहेव करेंगे, इसका अजम्पशन लेना बहुत ज्यादा जरूरी होता है और उसी को कहते हैं प्लानिंग प्रीमाइसेस, ठीक है। तो पहले है एस्टैब्लिशमेंट ऑब्जेक्टिव्स, फिर है प्लानिंग प्रीमाइसेस एस्टैब्लिश कर लो, फिर है ऑल्टरनेटिव में से चूज करो, choice of alternative courses of action की क्या-क्या पॉसिबिलिटीज हैं, एक ही काम को कैसे कैसे कर सकते हैं, एक ही डेस्टिनेशन पे पहुंचना है तो कौन-कौन से रास्ते से पहुंच सकते हैं, वो है ऑल्टरनेटिव कोर्स ऑफ एक्शन। फिर है फॉर्मुलेशन ऑफ डेरिवेटिव प्लान की जो कनेक्टेड चीजें होती हैं, ऐसा करोगे तो फिर उसमें भी और पॉसिबिलिटी हो जाती है। जैसे आप सीएस ले रहे हो तो आपको पढ़ाई कैसे करनी है, कोचिंग लेनी है कि सेल्फ स्टडी करनी है। सेल्फ स्टडी करनी है तो फिर आपको और बहुत सारे सवालों के जवाब चाहिए, किसकी बुक से पढ़ना है, क्या करना है, कैसे करना है, तो और बहुत सारे डिसीजंस आपको लेने पड़ सकते हैं। तो इन्हीं को कहते हैं डेरिवेटिव प्लान। एक मेन डिसीजन की वजह से अगर आपको और मल्टीपल डिसीजंस लेने पड़ते हैं, वो जो छोटे-छोटे कनेक्टेड डिसीजंस होते हैं उनको कहते हैं डेरिवेटिव प्लान्स। ठीक है, formulation of derivative plan and securing cooperation. ठीक है, जो पूरा टीम है, जो भी प्लेयर्स हैं, एम्प्लॉइज हैं, उनका आपको कोऑपरेशन लेना पड़ेगा, क्योंकि कोई भी काम टीम करती है, अकेला एक इंसान नहीं करता है। और फिर है फॉलोअप, कि काम होने के बाद या जो भी प्लान है वो आप फॉलोअप करेंगे कि प्लान बरोबर हुआ नहीं हुआ, फीडबैक लेंगे। ठीक है, बोलो क्या है? Establishment of objective, establishment of planning premises, ठीक है, फिर है choice of alternative course of actions, फिर है formulation of derivative plans, securing cooperation and follow up plan. मेरा तो याद हो गया भाई। ठीक है, चलो, तो ये था सारे फीचर्स प्लानिंग के। ठीक है, मोस्ट डिफिकल्ट है, ब्रिज करता है आप कहाँ हो और आप कहाँ जाना चाहते हो। ठीक है, प्रिलिमिनरी स्टेप है, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट स्टेप है। ठीक है, और उसके स्टेप्स आगे बढ़ते हैं। फिर सेकंड फंक्शन आता है ऑर्गेनाइजिंग। बोलो, ऑर्गेनाइजिंग बेसिकली काई का ऑर्गेनाइजेशन होता है? रिसोर्सेस का। रिसोर्सेस को जो ऑर्गेनाइजेशन है वो ऑर्गेनाइजिंग स्टेप पे होता है कि सारे जो रिसोर्सेस लगेंगे, मैन, मनी, मटेरियल, जो भी आप फोर, अ, रिसोर्सेस देखते हो मैन्युफैक्चरिंग में जो लगते हैं, तो वो सारे आपको एक जगह पे एक टाइम पे लाने होते हैं। तो ये पूरा काम होता है ऑर्गेनाइजिंग में। It follows the first function that is planning. ठीक है, ये मतलब सेकंड स्टेप है। ब्रिंग्स टुगेदर, ठीक है, इसका बेसिक काम क्या है? Brings together human, physical, financial resources. ठीक है, ह्यूमन यानी एम्प्लॉइज, फिजिकल यानी जो भी मटेरियल, मनी ये सब है, अ, मतलब मशीन्स एंड मटेरियल है, और फाइनेंशियल मतलब पैसा। ठीक है, इन सबको एक जगह पे लाना है। Bring together human, physical and financial resources, तो ये पंचवर्ड है इसका। फिर क्या स्टेप्स हैं बोलो, ऑर्गेनाइजिंग में क्या करना है? Number one, identification of activity. ठीक है, काम डिवाइड करना है ना आपको, तो काम कितने हैं पहले वो तो आइडेंटिफाई कर लो, क्या क्या एक्टिविटीज हैं, फिर तो बांटोगे। तो पहला है आइडेंटिफिकेशन ऑफ एक्टिविटी, फिर है departmentally organising the activity, department wise allocate कर दो। फिर है अथॉरिटी क्लासिफाई करो, कौन सा डिपार्टमेंट किसके अंडर में है, कौन सा पर्सन किसके अंडर में है, अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करो। फिर कोऑर्डिनेशन करो, coordination between authority and responsibility. ठीक है, चार ही स्टेप्स हैं।
एक्टिविटीज आइडेंटिफाई करो, डिपार्टमेंटली उसको ऑर्गेनाइज करो, फिर है अथॉरिटी को क्लासीफाई करो और कोऑर्डिनेट करो। क्या? Coordination between responsibility and authority. चार ही स्टेप्स हैं ऑर्गेनाइजिंग की, ठीक है, साथ साथ में आप बोल रहे हो ऐसा मैं मान रहा हूं। फिर है organising makes a clear cut picture of working relation, ठीक है, अगर आपको वर्किंग रिलेशन पता करना है, कौन किसका बॉस है, कौन किसको रिपोर्ट करता है, हायरार्की जिसको आप कहते हो, वो ऑर्गेनाइजिंग डिसाइड करता है। वर्किंग रिलेशन अमंग एम्प्लॉइज क्या है, इसका क्लियर कट पिक्चर अगर आप चाहिए तो वो ऑर्गेनाइजिंग स्टेप से आपको मिलेगा। The process of organising makes a clear mention of each and every activity, एक एक प्लान, एक एक टास्क क्या है उसका मेंशन आपको मिलेगा। Each and every activity of every manager and also to the extent of their authority. बराबर, आपकी अथॉरिटी क्या है, कौन कौन आपको रिपोर्ट करेगा, कौन कौन आपके अंडर में आता है, आपकी अथॉरिटी किनके ऊपर है, ये सब क्लियर कट डिफाइन होता है अंडर ऑर्गेनाइजिंग। और फिर है क्यों ऑर्गेनाइजिंग इंपॉर्टेंट है, बेनिफिट्स क्या है, बेनिफिट्स ऑफ स्पेशलाइजेशन, ठीक है, स्पेशलाइजेशन का बेनिफिट मिलेगा। आप एक एक टास्क, एक एक अलग अलग पर्सन को आप ऑर्गेनाइज कर रहे हो, वो बस एक ही काम कर रहा है तो वो उसमें स्पेशलाइज कर रहा है। कोई इंसान अगर स्पेशलाइज करता है तो उस काम को बहुत बेटर वे में करता है, कम टाइम में करता है, कम गलतियों के साथ करता है, ठीक है, उसकी एफिशिएंसी बढ़ जाती है, लर्निंग कर्व बढ़ जाता है, सब आपको पता ही है। तो वही है बेनिफिट्स ऑफ स्पेशलाइजेशन। फिर है क्लैरिटी इन वर्किंग रिलेशनशिप, बरोबर, आप जब काम कर रहे हैं आपको पता है कि जिनके साथ आप काम कर रहे हो वो कौन है, कौन आपके बराबर है, कौन आपके ऊपर है, कौन आपके अंडर में है, तो ये सब आपको पता चलता है। वर्किंग रिलेशंस आपको पता चलता है, तो आपको किसके साथ कैसे बिहेव करना है ये आपको पता चलता है, ठीक है। फिर है ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेस, क्योंकि आप सारे रिसोर्सेस को मोबिलाइज कर रहे हो तो ऑप्टिमम वे में यूटिलाइज करोगे, एफिशिएंटली यूज करोगे ना, समझ रहे हो, तो ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन होगा। एडेप्टेशन टू चेंज, ठीक है, एडेप्टेशन टू चेंज, बार बार प्लान अगर बदल रहा है तो रिसोर्सेस की नीड भी बदलेगी। प्लान बदल गया, अब प्लान बदल गया तो उसका इंप्लीमेंटेशन भी बदलेगा, फिर उसके रिसोर्सेज की नीड बदलेगी, उनके एक्टिविटीज बदल जाएंगे, तो आपको चेंज को अडॉप्ट करने के लिए ऑर्गेनाइजिंग में भी चेंजेस लाने पड़ते हैं। Effective administration, development of personnel, expansion and growth, ठीक है, ये सारे बेनिफिट्स हैं ऑफ ऑर्गेनाइजिंग, ठीक है, ऑर्गेनाइज करने के फायदे हैं। क्लियर है? क्लियर है क्या? तो ये है ऑर्गेनाइजिंग। आगे बढ़ते हैं, फिर है स्टाफिंग, ठीक है, स्टाफिंग को ही आप प्यार से कहते हो एचआर, ह्यूमन रिसोर्स, ठीक है, एचआर मींस स्टाफिंग। स्टाफिंग का मेन काम क्या है? Right people at the right job, ठीक है, यानी क्वांटिटी वाइज क्वालिटी वाइज हर चीज जो होती है वो सही होनी चाहिए, सही इंसान सही जगह सही काम जब करेगा तभी वो एक टारगेट को अचीव कर सकता है। तो पूरे ऑर्गेनाइजेशन में ये स्टाफिंग का काम है देखना कि कौन से काम के लिए कौन सा पर्सन बेस्ट है, उसको, उसके पास क्या स्किल सेट होना चाहिए, उसके पास क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए, क्या एक्सपीरियंस होना चाहिए, ये पूरा जो रिक्वायरमेंट है ये स्टाफिंग से निकलता है और उसको पूरा भी स्टाफिंग ही करता है वैसे लोगों को हायर करके, ठीक है। तो according to Theo Haimann staffing pertains to, क्या क्या स्टाफिंग के तहत आता है? रिक्रूटमेंट, लोगों को आप हायर करते हो, उसमें से फिर सिलेक्ट करते हो, डेवलपमेंट देते हो, उनको ट्रेनिंग देते हो और फिर उनको सैलरीज देते हो, कॉम्पेंसेशन ऑफ सबॉर्डिनेट्स, ठीक है। जो भी आपके अंडर में आता है, जो भी आपके लिए काम करते हैं, उनको रिक्रूट करना, सिलेक्ट करना, डेवलप करना, कॉम्पेंसेट करना, ये पूरा काम होता है staffing according to Theo Haimann, ठीक है। Functions aim to warrant that the organization always has the right people in the right positions and the organizational structure isn't hindered by shortage or surplus of the personnel, ठीक है। ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, कम भी नहीं चलेगा, ज्यादा तो बिल्कुल भी नहीं चलेगा। लोग कम है तो चलो थोड़ा बहुत लोग एक्स्ट्रा टाइम करके कवर अप कर लेंगे, बट स्टिल वहां पे प्रॉब्लम होती है कि स्टाफ ही कम है तो बहुत ज्यादा ओवर टाइम, बहुत ज्यादा प्रेशर दूसरों पे पड़ता है, उनकी क्वालिटी ऑफ वर्क भी इंपैक्ट होती है, तो आप टारगेट अचीव कर पाओगे कि नहीं उस पर प्रॉब्लम होता है। फिर अगर स्टाफ जरूरत से ज्यादा रखोगे तो भी प्रॉब्लम है, एक तो आपका खर्चा बढ़ेगा, आपकी प्रॉफिटेबिलिटी कम हो जाएगी, दूसरा फिर लोग खाली बैठे हैं तो चुप तो नहीं बैठेंगे, वो दूसरों के इसमें दखल अंदाजी करेंगे, डिस्ट्रैक्ट करेंगे लोगों को, तो उनसे भी प्रोडक्टिविटी कम होती है। तो जरूरत से कम स्टाफ भी नहीं होना चाहिए, जरूरत से ज्यादा भी नहीं होना चाहिए। तो जरूरत कितनी है यही स्टाफिंग को कंटिन्यूअसली मॉनिटर करना पड़ता है कि हमारा काम क्या है, हमारा टारगेट क्या है, हमारा सेल्स क्या है, हमारा प्रोडक्शन क्या है, जो हमारा काम है वो उनको अच्छे से स्टडी करना पड़ता है और वो कितने लोग कर पाएंगे या कितने लोगों की जरूरत होगी ये उनको आइडेंटिफाई करना है और उसके हिसाब से ही वो स्टाफिंग की रिक्वायरमेंट्स निकालते हैं, ठीक है। The reason staffing is included as a separate function is a crucial part of management is due to the changing nature of the workforce and the organization. बराबर, चेंजिंग नेचर कि लोग जो है, लोगों की जो नीड है, लोगों का जो प्रोडक्टिविटी है, लोगों का जो बिहेवियर है वो बदलते रहता है। उनको अलग से स्टडी करना, उनको अलग से एक इंपॉर्टेंस देना बहुत ज्यादा जरूरी है। आप टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं ले सकते कि इसको हायर कर लिया अब ये बारह घंटे काम करेगा, ऐसा जरूरी थोड़ी है। उसको मोटिवेट रखना पड़ेगा, उसको अच्छी सैलरी देनी पड़ेगी, उसको अच्छा वर्किंग कंडीशन देना पड़ेगा, उसके प्रॉब्लम्स को समझना पड़ेगा, तभी वो आपको वो करके देगा जो आप चाहते हो। तो टेकन फॉर ग्रांटेड आप नहीं ले सकते हो स्टाफ को, इसीलिए उसको सेपरेट फंक्शन बनाया गया है। फिर ये कंटिन्यूस काम है, ठीक है, लोग हायर कर लिए बस अब वो देख लेंगे, ऐसा नहीं होता। हर स्टेप पे उनको हेल्प करनी पड़ती है, उनका परफॉर्मेंस ट्रैक करना पड़ता है, उनको पोजीशंस देनी पड़ती है, उनको प्रमोशंस देने पड़ते हैं, उनको परक्विसिट्स देने पड़ते हैं। तो ये सब कंटिन्यूस काम है, बरोबर, कंटिन्यूस एक्टिविटी है स्टाफिंग। फिर है परवेसिव फंक्शन, मतलब हर ऑर्गेनाइजेशन में रिक्वायरमेंट है, कोई भी बिजनेस ऐसा नहीं है जो स्टाफिंग ना करता हो, स्टाफिंग हर जगह होती है, ठीक है। It's a pervasive function and is carried out by all the managers in the all types of organizations where business activities are carried out. फिर है सेम कून्स ओडोनल, फिर इसने भी बताया भाई स्टाफिंग के बारे में, बहुत पढ़ा लिखा लग रहा है। तो स्टाफिंग के लिए इनका क्या कहना है, involves manning the organization, manning the organization structure through proper and effective selection, appraisal, development of personnel to fill the roles designed on the structure. आए ख्याल में? तो स्ट्रक्चर जो भी होता है, जो अपन पढ़ेंगे, हायरार्किकल स्ट्रक्चर, मैट्रिक्स स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर, वो स्ट्रक्चर, जो भी तीन चार टाइप के स्ट्रक्चर्स आप पढ़ोगे तो उसमें एक रिक्वायरमेंट निकलती है। जैसा स्ट्रक्चर वैसी रिक्वायरमेंट होती है, उतने लोग आपको उस फंक्शन या उस पोजीशंस पे लगते हैं। तो वो स्टाफिंग का काम है, ठीक है, कि स्ट्रक्चर को समझे और स्ट्रक्चर के हिसाब से उसको मैन करे, मतलब उतने लोग अवेलेबल करवा के दें कि वो उस टाइप का काम करें, उतना क्वालिफिकेशन उनका होना चाहिए, उतना एक्सपीरियंस उनको होना चाहिए। फिर है staffing consist of a number of separate functions which are man power requirements, ठीक है, कि उनको मैन पावर का रिक्वायरमेंट स्टडी करना है। फिर रिक्रूटमेंट, सबको बुलाना पड़ेगा, आओ भाई हमारे ओपनिंग है, रिक्रूटमेंट चल रही है। फिर उसमें से इंटरव्यूज और एग्जाम्स और रिटर्न वाइवा जीडीज ये लेके आप सिलेक्शन करोगे। फिर उनको ओरिएंटेशन दोगे, समझाओगे भाई हम कौन हैं, क्या करते हैं, हमारा स्ट्रक्चर कैसा है, उसको कंपनी के बारे में बताओगे। प्लेसमेंट एंड ट्रेनिंग डेवलपमेंट, ठीक है, remuneration, performance evaluation, promotion, transfer, तो ये सब स्टाफिंग में आता है। स्टाफिंग को आप इसको डिवाइड कर सकते हो, इतने सारे काम स्टाफिंग के अंडर में आते हैं। क्लियर है? क्लियर है क्या? देख लो, हर चीज में पॉज करके आप खुद से भी थोड़ा पांच पांच मिनट पढ़ सकते हो, ठीक है, ये अपॉर्चुनिटी है आपके पास। क्लियर है? चलो, तो ये था स्टाफिंग। अब आते हैं डायरेक्टिंग, बराबर, कमांडिंग भी आप इसको कह सकते हो, कमांडिंग भी इसमें आता है। चलो, तो डायरेक्टिंग का मतलब है कि, कि जब कोई काम कर रहा है तो उसको कुछ हेल्प तो नहीं चाहिए, बराबर, वो सही कर रहा है कि नहीं, उसको पता है क्या कि वो, वो काम कैसे किया जाता है, फिर वो गलत कर रहा है तो उसको सिखाओ कि सही तरीके से कैसे काम किया जाता है। तो ये पूरा काम होता है डायरेक्टिंग, ठीक है, डायरेक्शन देना, जो प्लान्ड है एक्चुअल भी उसी डायरेक्शन में होना चाहिए। तो ये दोनों का जो कोऑर्डिनेशन है वो होता है डायरेक्टिंग, ठीक है। Directing is a process in which managers instruct, guide and oversee. समझ में आ रहा है? इंस्ट्रक्शंस देते हैं कि कौन सा काम कैसे किया जाता है, उनको गाइड करते हैं, समझाते हैं, करके दिखाते हैं और फिर देखते हैं कि आप बरोबर कर रहे हो कि नहीं, ठीक है। Oversee the performance of subordinates, ठीक है, डायरेक्शन किसको देंगे? सबॉर्डिनेट्स को, ठीक है, to achieve the predetermined goal. Directing is said to be the heart of the process, क्योंकि डायरेक्टिंग अगर अच्छी नहीं रही तो आप अचीव नहीं कर पाओगे। प्लानिंग अच्छी थी, ऑर्गेनाइजिंग भी अच्छी हो गई, स्टाफिंग भी अच्छी हो गई, पर आपने डायरेक्शन ही नहीं दिया, उनको सिखाया नहीं, समझाया नहीं, बताया नहीं, ओवरसी नहीं किया, तो क्वालिटी हैम्पर होती है, वो गोल अचीव नहीं हो पाता है, ठीक है। और यही, ये भी एक बहुत ह्यूमन एलिमेंट भी है इसमें, ठीक है, कि कैसे समझाना है, कैसे इंस्ट्रक्शन देना है, कैसे मोटिवेट करना है, तो यहाँ बहुत मेहनत लगती है, ठीक है। तो ये हार्ट ऑफ मैनेजमेंट प्रोसेस भी माना जाता है, ठीक है, पंचवर्ड है। फिर है डायरेक्टिंग इनिशिएट्स एक्शन, ठीक है, ये एक्शन वाला काम है। प्लानिंग में देखो आप सिर्फ प्लान कर रहे हो, कागज पे सब चीजें कर रहे हो, वो एक्शन वाला नहीं है, सिर्फ आप सोच रहे हो। ऑर्गेनाइजिंग में भी आप एलोकेशन कर रहे हो, रिसोर्सेज मोबिलाइज कर रहे हो, स्टाफिंग में भी, पर डायरेक्टिंग जो है वो प्योर एक्शन है, आपको सब करके बताना है, उनको सिखाना है, ठीक है। एक्शन ओरिएंटेड इसमें बहुत सारी चीजें ज्यादा होती हैं and is said to be consisting of human factors. आप कैसे बात करते हो, कैसे कमांड करते हो, कैसे कम्युनिकेट करते हो, कैसे मोटिवेट करते हो, बहुत क्रूशियल है, ठीक है। Directing is a function of guiding, inspiring, overseeing, instructing people towards accomplishment of the organization goal. Characteristic क्या है? परवेसिव है, हर बिजनेस में डायरेक्टिंग करना ही पड़ता है, कोई बिजनेस ऐसा है ही नहीं जिसमें डायरेक्शन ना देना पड़े, तो directing is a pervasive function. Continuous है, एक बार बता दिया बस बाकी तुम देख लो, ऐसा थोड़ी है। वो एक्चुअली वैसा कर रहा है कि नहीं वो भी देखना पड़ता है। आपने अपना काम कर लिया, आपने बता दिया, अरे पर उससे करवाना भी है, मोटिवेट करना है कि हाँ भाई तू कर सकता है, तू कर। फिर जब वो कर रहा है तो आपको ओवरसी भी करना है, फिर वो गलत कर रहा है तो उसको सही कैसे करना है वो भी बताना है। तो जब तक वो पूरा काम कंप्लीट नहीं करता तब तक ये प्रोसेस चलते रहता है। आए ख्याल में? तो ये कंटिन्यूअस है, ह्यूमन फैक्टर है इसमें, ठीक है। एक इंसान दूसरे इंसान से कम्युनिकेट करता है तो वो बहुत क्रूशल हो जाता है कि वो कैसे समझाएगा, कैसे वो काम करवाएगा बिना उसको बुरा फील कराए। फिर एक क्रिएटिव एबिलिटी आपकी चेक होती है, एक क्रिएटिव एबिलिटी इसमें लगती है, कम्युनिकेशन स्किल्स लगते हैं, एग्जीक्यूटिव फंक्शन है, बरोबर, एग्जीक्यूटिव ह्यूमन फंक्शन है, और ये डेलिकेट फंक्शन है, नाजुकता से आपको इसको संभालना होता है, आप गुस्से में नहीं आ सकते, दूसरों को रिस्पेक्ट करते हुए आपको ये सब काम करना होता है, ठीक है। ये बहुत ही स्पेशल फीचर्स हैं, बाकी फंक्शन में ऐसा नहीं होता। फिर ये भी एक इंपॉर्टेंट ब्रिज है, ध्यान दो, क्वेश्चन आ सकता है कि डायरेक्टिंग भी एक ब्रिज है, किसमें? ऑपरेशनल नीड्स में और ह्यूमन रिक्वायरमेंट्स में। मतलब एक है कि एम्प्लॉय क्या चाहता है, एम्प्लॉय क्या चाहता है? पैसा, वर्क सेटिस्फैक्शन, वो सीखना चाहता है, वो जिंदगी में आगे बढ़ना चाहता है, वो होता है ह्यूमन नीड्स कि एम्प्लॉय क्या चाहता है, एम्प्लॉय कैसे काम करना चाहता है। और एक है कि ऑर्गेनाइजेशन क्या चाहती है, ऑर्गेनाइजेशन क्या चाहती है कि वो एम्प्लॉय क्या करे, कैसे करे, कब करे। तो इनको आपको मैच करना है कि ऑर्गेनाइजेशन क्या चाहती है वो भी पूरा होना चाहिए, और एम्प्लॉय को भी ऐसा लगना चाहिए कि वो जो चाहता है वो वही कर रहा है, जबरदस्ती नहीं हो रही है। आप जो पर्सनल लेवल पे चाहते हो ऑर्गेनाइजेशन भी आपसे वही चाहती है, ऐसा उनको लगना चाहिए। दोनों की नीड्स मैच करना, ब्रिज करना डायरेक्टिंग का काम है, ठीक है। मतलब एम्प्लॉय जब काम कर रहा है तो उसको लगना चाहिए कि वो खुद से कर रहा है, जबरदस्ती कोई डिक्टेट नहीं कर रहा है।
और ऑर्गेनाइजेशन को लगना चाहिए कि जैसे हमने कहा था एम्प्लॉय वैसे ही काम कर रहा है, हमारी बात मान रहा है, हमारे हिसाब से चल रहा है, तो उनको भी ऐसा फीलिंग आना चाहिए। तो इसको ही आपको ब्रिज करना चाहिए। क्लियर है? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। बढ़े आगे, फिर है स्कोप ऑफ डायरेक्टिंग इंक्लूड्स, ठीक है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, आ सकता है कि कौन सा डायरेक्टिंग में इंक्लूड होता है, नहीं होता है। नहीं होता है वाले आजकल ज्यादा आ रहे हैं, नहीं होता है वाले ज्यादा आ रहे हैं, क्योंकि वो एक वर्ड बस रिप्लेस करना होता है, तो कोई वो प्लानिंग का एक इसमें इंक्लूड कर देंगे, कोई स्टाफिंग का इंक्लूड कर देंगे। तो आपको हर चीज अच्छे से पता होनी चाहिए, ठीक है। जैसे हमने स्टाफिंग पढ़ा तो स्टाफिंग में ये सब आपको पता होना चाहिए, man power requirement, training, development, remuneration, recruitment, selection, orientation, promotion, transfer, ये पता होना चाहिए कि ये स्टाफिंग से रिलेटेड है। एक भी आपको अगर ध्यान नहीं रहा और इसमें मैं अगर बीच में दूसरे का डाल दूं तो वो पूछा जाएगा कि which of the following is not related to या नॉट इंक्लूडेड इन स्टाफिंग। समझ में आ रहा है? तो आपको बहुत वर्ड से फंक्शन तक पहुंचने वाला एक माइंडसेट चाहिए, ठीक है। तो इसमें भी ऐसा ही है। तो डायरेक्टिंग इंक्लूड सुपरविजन, ठीक है, सुपरवाइजर जैसे होते हैं, सुपरविजन करते हैं, देख रेख करते हैं, देखते हैं भाई आप काम कर रहे हो नहीं कर रहे हो। फिर कम्युनिकेशन, बताना पड़ता है कैसे करना है, फिर नहीं कर रहे हो तो फिर समझाना पड़ता है। कम्युनिकेशन बहुत ज्यादा इन्वॉल्व है, तो communication is a part of directing. फिर है लीडरशिप, मोटिवेट करना है, एज अ लीडर काम करना है, आपको देख के ही लोग मोटिवेट हो जाएं, बरोबर। तो लीडरशिप रोल है, मोटिवेशन है। कोई काम नहीं करना चाहता या उसको लगता है कि वो नहीं कर पा रहा है या उसको लगता है कि वो उसके काबिल ही नहीं है, तो उसको उस पर फिर मोटिवेट भी करना पड़ता है कि नहीं भाई तू कर सकता है, सब लोग कर रहे हैं, तू क्यों नहीं कर सकता, क्या प्रॉब्लम है। तो motivation is also a part. और फिर है कमांडिंग, नहीं कर रहा है तो एज अ बॉस आप डिक्टेट भी कर सकते हो, मैंने बोला करो मतलब करो। तो जहां जहां फिर कमांडिंग का भी यूज करना पड़े तो आप कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारे स्कोप में आते हैं डायरेक्टिंग के, supervision, communication, leadership, motivation, commanding, ये सारे पार्ट हैं डायरेक्टिंग के। फिर है सुपरविजन। अब एक एक पढ़ते हैं, एक एक में क्या आता है। तो सुपरविजन में आप क्या करते हो, supervision is concern with overseeing, ठीक है। देखो सिर्फ वो कर रहा है नहीं कर रहा है, कर पा रहा है कर नहीं कर पा रहा है, जैसे मैंने कहा था वैसे कर रहा है कि नहीं, ठीक है। तो ये ओवरसीइंग का पार्ट है। Concern with overseeing the subordinate, जो आपके अंडर में जो आपको रिपोर्ट करते हैं at work and is done at all levels of management. Her manager को अपने अंडर में जो लोग आ रहे हैं वो वैसा काम कर रहे हैं कि नहीं, काम कर रहे हैं कि नहीं और वैसे कर रहे हैं कि नहीं, वो सब आपको सुपरवाइज करना होता है। It refers to direct and immediate guidance and control of subordinates in the performance of their task. तो ओवरसीइंग को ही कहते हैं सुपरविजन। फिर है कम्युनिकेशन। क्या करेंगे इसमें? Process of telling, listening, understanding, passing information from one person to another, ठीक है। कम्युनिकेशन क्या होता है आपको बताइए। Manager has always to tell subordinates what they are required to do, how to do it and when to do it. ये सब बताना पड़ता है।
आ रहा है कुछ ख्याल में? और अगर आप नहीं कर पा रहे हो तो फिर कैसे करना है वो भी आपको बताना है, सही तरीका क्या है, सही समय क्या है, हर चीज आपको बतानी होती है, कम्युनिकेट करनी होती है। फिर है लीडरशिप, ठीक है, इंस्पायर करना है उनको कि वो खुद से करें, उनको लगे कि हाँ वो कर सकते हैं, तो लीडरशिप रोल आपको निभाना है। Can be defined as a process by which a manager guides, influences, ठीक है, influences the work of its subordinates. It is concerned with influencing people for the achievement of the common goal, ठीक है, इन्फ्लुएंस वर्ड इंपॉर्टेंट है, लीडरशिप इन्फ्लुएंस से है, ठीक है। फिर है मोटिवेशन, थोड़े से कंफ्यूजिंग वर्ड्स हैं बट ठीक है, अलग अलग है। Motivation refers to conscious attempt made by the executive to influence, यहां भी इन्फ्लुएंस है लेकिन हम खुद होके कॉन्शियसली अटेम्प्ट कर रहे हैं, हम चाहते हैं कि वो ये काम ऐसा ऐसा इतने इतने समय के लिए करे, हम चाहते हैं, तो मोटिवेशन देना पड़ेगा। Conscious attempt made by executive to influence the direction, role of individual and group behavior. Motivation inspires the subordinates to work with zeal, willingness, initiates to achieve the enterprise goal. तो लीडरशिप और थोड़ा सा ये मतलब आपको कंफ्यूजिंग लगेगा बट थोड़ा अलग अलग है, ठीक है, तो थोड़े पंचवर्ड्स आपको ध्यान देने पड़ेंगे। Conscious attempt is the punchword for motivation, ठीक है। फिर है leadership and motivation are the two wings of direction, ठीक है, मेन टू विंग्स जो है जिससे उसकी उड़ान होती है, डायरेक्शन की जो उड़ान है, जो टू टू विंग्स हैं वो है लीडरशिप एंड मोटिवेशन, ठीक है, ये भी क्वेश्चन आ सकता है। और फिर है कमांडिंग। कमांडिंग का मतलब है अपना जो अथॉरिटी है उसका आप यूज कर रहे हो, एज अ बॉस आप इंस्ट्रक्शंस दे रहे हो, तो वो होता है commanding. Refers to setting the business going to get the desired optimum results from the subordinates, ठीक है, मतलब आप करवाओ क्योंकि आप बॉस हो, आपकी बात उसको माननी पड़ेगी, तो कहीं कहीं आपको मोटिवेशन नहीं कमांड भी करना पड़ेगा, ठीक है। चलो, तो ये सारे चीजें हैं डायरेक्टिंग के अंदर, supervision, communication, leadership, motivation, commanding. Supervision, communication, leadership, motivation, commanding, simple है। साथ साथ में बोलो, पॉज करके बोलो, समझ में आ रहा है, तभी फायदा होगा। चलो, फिर है लास्ट फंक्शन कंट्रोलिंग, ठीक है। सबसे बड़ा पॉइंट जो इसमें आता है, कंट्रोलिंग कौन से दूसरे फंक्शन से कनेक्टेड है, प्लानिंग। प्लान करोगे तो ही कंट्रोल कर पाओगे, और कंट्रोल करना है तो पहले प्लान करना पड़ेगा। इंटरडिपेंडेंट फंक्शंस है, प्लान ही नहीं किया तो कंट्रोल नहीं कर पाओगे, और कंट्रोल करना है तो प्लान पहले करना पड़ेगा, ठीक है, समझ में आ गया। चलो, तो it is related with planning, ठीक है। फिर बाकी जैसे ये लास्ट स्टेप है तो ये एंड फंक्शन है। जैसे वो फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट होता है, planning is a first and foremost function, preliminary step, वैसे ये आखिरी स्टेप है तो एंड फंक्शन कहते हैं। फिर ये भी बाकी तरह परवेसिव है, हर बिजनेस में, हर टाइप के ऑर्गेनाइजेशन में कंट्रोल फंक्शन होता ही होता है। फॉरवर्ड लुकिंग है, क्योंकि कंट्रोल करने से क्या होगा, आगे चल के जब आप सिमिलर प्रोजेक्ट करोगे तो आपसे गलती नहीं होनी चाहिए। जो हो चुका है उसको आप नहीं बदल सकते। कंट्रोल फंक्शन पास्ट को नहीं रेक्टिफाई कर सकता है, वो फ्यूचर के लिए किया जाता है कि अगली बार जब मैं ऐसा ही कुछ काम करूंगा तो वो गलतियां नहीं करूंगा जो मैं पहले कर चुका हूं। गलतियां रिपीट नहीं होनी चाहिए, we should learn from our mistakes और वो रिपीट नहीं करनी चाहिए। यही फंडामेंटल बेस है कंट्रोलिंग का, ठीक है। तो it's a forward looking step. फिर है ये डायनेमिक है, ठीक है, मतलब स्टैटिक नहीं है, एक बार कर लिया ऐसा कुछ नहीं है। हर प्रोजेक्ट से आपको सीखना होता है, कंटिन्यूअसली आप सीखते रहते हो, क्या प्लान किया था, क्या चल रहा है, उसको कंपेयर करना पड़ता है। Controlling is a continuous function, ठीक है। तो controlling consist of verifying whether everything occurs in conformity with the plan. Plan के हिसाब से सब चीजें चल रही हैं कि नहीं, अंडर कंट्रोल है कि नहीं सब चीजें, ये आपको यहां से पता चलेगा। Plans adopted, instructions issued, principles established, ठीक है। क्योंकि जो काम करवाना चाहता है वो अलग पर्सन होता है और जो एक्चुअली काम कर रहा है वो अलग पर्सन है। अगर मैं ही प्लान कर रहा हूं और मैं ही काम कर रहा हूं तो मैं अपने आप को कंट्रोल थोड़ी करूंगा, मुझे तो पता है ना मैं काम कैसा कर रहा हूं। तो ये बेसिक चीजें समझो, जो सोच रहा है वो अलग है, मैनेजमेंट अलग है, और जो काम कर रहे हैं, एक्चुअली ग्राउंड वर्क कर रहे हैं, जो इंप्लीमेंटेशन कर रहे हैं वो अलग है। स्ट्रैटेजी फॉर्मुलेशन अलग लोग कर रहे हैं, स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंटेशन अलग लोग कर रहे हैं, इसीलिए कंट्रोल फंक्शन बहुत जरूरी है, आए ख्याल में। फिर है कंट्रोलिंग मेजर्स द डेविएशन, ठीक है, हमको डेविएशंस पता करना है कि हमने क्या प्लान किया था और एक्चुअली क्या हुआ है, गलत हुआ है, खराब हुआ है, क्या हुआ है, डेविएशन कितना है, पॉजिटिव है, नेगेटिव है, फेवरेबल है, अनफेवरेबल है, ये आपको पता करना है। और फिर वहां से आप एक्शन ले पाओगे, रीजंस पता कर पाओगे कि ऐसा क्यों हुआ, क्या गलती हो गई और आगे चल के अब ये कैसे नहीं होगा, इस पे आप एक्शन लेते हो, ठीक है। तो आपको डेविएशन पता करना है, deviation of actual performance from the standard performance जो प्लानिंग से निकलता है। Discovers the causes of such deviations and helps in taking the corrective action. तो एंड होगा करेक्टिव एक्शन से, एक्शन ऐसा लेना है कि फिर से वो गलती ना हो, अगले प्रोजेक्ट में वो गलती ना हो। तो ये चार स्टेप्स होते हैं। पहला है आप स्टैंडर्ड्स बनाओ, ये कैसे बनता है प्लानिंग से, प्लान से आपको पता चलता है कोई काम कैसे करना है, क्या स्टैंडर्ड है, क्या डिजायर्ड है, ये आपको प्लानिंग स्टेप से पता चलता है। तो एस्टैब्लिशमेंट ऑफ स्टैंडर्ड्स। फिर है मेजरमेंट ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस, जो आप काम कर रहे हैं उसको बस रिकॉर्ड करो, नॉर्मल रिकॉर्डिंग रिपोर्टिंग से एक्चुअल परफॉर्मेंस पता चल जाता है। फिर दोनों को कंपेयर करो तो आपको डेविएशंस पता चलेंगे और डेविएशंस को स्टडी करो, कॉजेस पता करो और वहां से रेमेडियल स्टेप्स आपको क्या लेनी चाहिए ताकि वो रिपीट ना हो, ये आपको पता चलेगा। तो चार स्टेप्स हैं, इस पे भी क्वेश्चन आता है प्रोसेस का, मतलब स्टेप्स का। तो पहला है स्टैंडर्ड्स बनाओ, परफॉर्मेंस मेजर करो एक्चुअल वाला, कंपेयर करो और एक्शन लो। ये चार स्टेप्स होते हैं कंट्रोलिंग के। सिंपल है। चलो, तो ये था आपके पंचवर्ड्स, ठीक है। थोड़ा आप इन देख लेते हैं और कुछ रह तो नहीं गया, कुछ कुछ और पंचवर्ड्स कवर कर लेते हैं, ठीक है। बेसिक पंचवर्ड्स, बेसिक सारी चीजें, इंपॉर्टेंट वाली चीजें, मोस्ट इंपॉर्टेंट वाली चीजें सब हमने कवर कर ली हैं। अब थोड़ा थोड़ा कवर करते हैं। अब जैसे देखो कुछ कुछ ये बुक्स के रेफरेंस आते हैं, अब ये आप याद नहीं कर पाओगे, ठीक है। There is a limit to how much things you can mug up, ठीक है। जो कर रहे हैं मगअप उनको पता होगा कि एक लिमिटेशन है, बस पढ़ते जा रहे हैं पढ़ते जा रहे हैं, तो एक रिटेन करने का एक, समझ रहे हो ना, एक लिमिट होती है ह्यूमन माइंड की। तो आप पिन पिक करो कि कहां आपको वेंचर करना है, कहां आपको नहीं करना है, क्योंकि हर दूसरी चीज आप रटने की कोशिश करोगे ना बहुत हैवी हो जाएगा, और सब्जेक्ट को हैवी मत होने दो, नहीं तो फिर पासिंग के भी वांदे हो जाएंगे। इट्स अ बैलेंसिंग गेम, तो बैलेंस करो, ठीक है। बुक बुक मुझे लगता है बहुत ज्यादा हो जाएगा, ऑथर के नाम, लोगों के नाम, डेफिनेशन के नाम, ये ओवर हो जाएगा। और ये कभी आते हैं कभी नहीं भी आते हैं, मतलब पहले उन पे ध्यान दो जो हर अटेम्प्ट में आ रहे हैं और बहुत ज्यादा मार्क के लिए आ रहे हैं, पहले वो कवर करो। वो सब चीजें हो रही हैं तो आप हिम्मत जुटा के ऐसी चीजें पढ़ो जो कभी कभार ही आती हैं। तो बुक्स वुक्स हर बार नहीं आता है क्वेश्चन, ठीक है। तो मेरे हिसाब से मत पढ़ो, ठीक है। सबने किताबें लिखी हैं, एक्चुअली प्रॉब्लम ये है सब किताबें लिख के बैठे हैं, अब कितनी किताबें याद करोगे, मतलब पॉसिबल नहीं है, ठीक है। एक आध बार भले रीड करके जा सकते हो, भाई वहां क्लिक हुआ तो ठीक है, नहीं तो ठीक है, ऐसा मतलब बिना कोई एक्सपेक्टेशन के बस एक आध दो बार रीड करके जा सकते हो। चलो, तो बुक के नाम, डेफिनेशंस, किसने क्या बोला है, पॉसिबल नहीं है। ये पॉसिबल है जो मैंने आपको बताया, bureaucratic, Max Weber, human relation, Elton Mayo, Ludwig systems theory, Douglas X and Y theory, ठीक है, एक्स वाई थ्योरी, तो ये आप पढ़ सकते हो, इतना मेरे ख्याल से ठीक है। फिर 14 प्रिंसिपल्स किसने दिए थे, हेनरी फेयोल, ये कौन है, फ्रेंच इंजीनियर था, ठीक है। 14 प्रिंसिपल्स पूरे मैंने आपको दिए हुए हैं। Division of work, authority, discipline, unity of command, unity of direction, इसमें भी हो सकता है आ जाए, पढ़ लेते हैं, दो चार थोड़े आते हैं, जैसे यूनिटी ऑफ कमांड कि एक ही बॉस होना चाहिए। अगर एक इंसान के दो दो बॉस हैं तो वो कंफ्यूज हो जाएगा कि उसको करना क्या है, इसकी मानूं या उसकी मानूं। तो आपको कोशिश करनी है कि स्ट्रक्चर ऐसा बनाना है कि there should be a unity of command, एक ही जगह से इंस्ट्रक्शंस आने चाहिए, तो क्लैरिटी रहती है कि क्या करना है। तो वो होता है unity of command, there should be only one boss, एक एम्प्लॉय का एक ही बॉस होना चाहिए। फिर है unity of direction, team should be striving for common goals, ठीक है, मल्टीपल गोल्स नहीं होने चाहिए, एक ही सबका कॉमन गोल होना चाहिए। अगर आपका ऑर्गेनाइजेशनल का गोल अलग है, आपका पर्सनल गोल अलग है, तो आप हमेशा कॉन्फ्लिक्टिंग सिचुएशन में ही रहोगे, ठीक है। Teams with same objective should be under the direction of one manager. समझ रहे हो, गोल एक ही होना चाहिए, एक ही गोल है तो वो होता है यूनिटी ऑफ डायरेक्शन। एक ही बॉस है, एक ही जगह से इंस्ट्रक्शंस आ रही हैं तो वो है यूनिटी ऑफ कमांड। फिर एक आता है स्केलर चेन, ध्यान दो, every company should have clear hierarchical structure. Hierarchical structure बहुत क्लियर होना चाहिए, मुझे पता होना चाहिए कि मेरे अंडर में कौन आता है और मैं किसके अंडर में आता हूं, मेरा बॉस कौन है और मेरा सबॉर्डिनेट कौन है, ये मुझे पता होना चाहिए। तो उसको कहते हैं स्केलर चेन, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है जो आते हैं और जो नाम से याद नहीं आते, ठीक है। बाकी तो कुछ कुछ नाम से इजी हैं, ऑर्डर, सेंट्रलाइजेशन, डिसिप्लिन, ये तो आपको नाम से ही समझ में आ जाएगा, इसको कुछ खास नहीं है, ठीक है। Unity of command, unity of direction, scalar chain, ठीक है। फिर ये भी आता है एस्पिरिट डेकॉप्स, क्या कहता है भाई ये, एम्प्लॉय मोराल मैटर्स, ठीक है। मोराल कैसा है एम्प्लॉय का, उसको क्या लगता है, वो मोटिवेटेड है कि नहीं, उसको लगता है कि जो उससे एक्सपेक्टेड है वो कर पाएगा कि नहीं। Morale is important. This principle suggests that manager should work to keep the employees engaged and interested and they should promote the team spirit and unity. बराबर, मोटिवेटेड रखना है तो वो होता है एस्पिरिट दे कॉप्स। मतलब आप उसको टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं ले सकते कि पैसे ले रहा है ना, ऐसे कैसे नहीं करेगा, ऐसे नहीं होता, सिर्फ पैसों से नहीं होता, पैसों से वो वहां पे टाइम देगा पर उसकी प्रोडक्टिविटी जो है वो उसके मोटिवेशन से ही आएगी, ठीक है। तो ये चीजें हैं, अभी तक कुछ का क्वेश्चन आया नहीं है इस पे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। ये सब मैंने पढ़ा दिया है आपको मॉड्यूल से, एल्टॉन मेयो, ये फिर ये भी हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। फाइव की फंक्शंस पढ़ चुके हैं, प्रोसेस पढ़ चुके हैं, सबके देखो मैंने पंचवर्ड्स आपको पढ़ा दिए हैं, ठीक है, बेनिफिट्स बता दिए हैं, ठीक है, सब मेन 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 सब मैंने आपको निकाल के दे दिया है, ठीक है। ये भी हमने पढ़ लिया अभी चार स्टेप्स, ठीक है। तो ये हमारा होता है चैप्टर नंबर वन, ठीक है। सारे पंचवर्ड्स, सारे जो स्टेप्स हैं, प्रोसेसेस हैं, ठीक है, सब almost main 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 सब मैंने कवर करवा दिया है। तो ये हमारा हो गया चैप्टर नंबर इलेवन। कोशिश करना कि अब बीच पॉज करके 10 से 15 मिनट खुद से एक बार और पढ़ लो, आंखें बंद करके एक बार और बोल के देखो, बेनिफिट्स पढ़ो बोल के देखो, स्टेप्स पढ़ो बोल के देखो, बोल के देखो, सिर्फ सुनने से काम नहीं होगा, वन वे हो गया ना ये। थोड़ा खुद से भी पढ़ो, 10-15 मिनट ब्रेक ले लो अभी और अभी के अभी पढ़ लो, फिर आगे बढ़ो, ठीक है। तो फिर हम आगे बढ़ते हैं।
चैप्टर नंबर 12 से, ठीक है। चलो बढ़ेंगे आगे। अब स्टार्ट करते हैं chapter number 11, uh, sorry 12, which is introduction to strategic management. मतलब अब हम मुद्दे पे आ रहे हैं जो हमारा सब्जेक्ट है। अब हम स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट क्या होता है ये पढ़ेंगे, ठीक है, उसका इंट्रोडक्शन है। Let's start. स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट क्या है भाई? Strategic management is a discipline, ठीक है, एक स्टडी है, एक फील्ड है that deals with long term development, ठीक है। स्ट्रैटेजिक मींस लॉन्ग टर्म, ठीक है। लॉन्ग टर्म जो आपका विजन है, लॉन्ग टर्म जो आपका गोल है, वो आप कैसे हासिल करोगे, तो उसके बारे में जब आप मैनेजमेंट कर रहे हो, that is strategic management. Long term होता है ये, ठीक है, of a organisation with a clear cut vision about the organisational purpose, scope of its activities and objectives. कि एज अ ऑर्गेनाइजेशन आप क्या हासिल करना चाहते हो, जो कि आप कहां लिखते हो विजन में, फिर आप उसको डिवाइड करते हो मिशन में कि आप कहां तक पहुंच गए हो, अभी आप कौन से प्रोडक्ट्स में डील करते हो, अभी आपका क्या स्केल ऑफ ऑपरेशंस हैं, तो आप मिशन स्टेटमेंट में बताते हो, बरोबर। और मिशन स्टेटमेंट ही आपको in the long term vision statement तक पहुंचाता है कि अल्टीमेटली आपने कंपनी क्यों बनाई है भाई, कंपनी खोल के आप क्या हासिल करना चाहते हो, आपका एंड गोल क्या है, ये सब आप हासिल करते हो, ठीक है। तो ओवरऑल विजन जो है, लॉन्ग टर्म जो विजन है आपका, उसको आप कैसे हासिल करोगे, that is strategic vision, that is strategic management. अब ये जो है strategic management, this is not a static, static नहीं है ये, मतलब एक बार आपने डिफाइन कर दिया हो गया खत्म, या एक बार आपने सोच लिया कैसे आप वहां तक पहुंचोगे खत्म, ऐसा नहीं है। कंटिन्यूअसली चीजें चेंज होते रहती है। आज जब आप इवेल्युएट कर रहे हो, आज जब आप कोई स्ट्रैटेजी बना रहे हो, तो वो आज के हिसाब से, आज के फैक्टर्स के हिसाब से, कल अगर चल के फैक्टर्स बदल गए तो आपकी स्ट्रैटेजी में भी चेंजेस करने पड़ेंगे, आए ख्याल में। तो इसलिए कोई स्टैटिक नहीं है, it's a continuous process and it involves continuous appraisal of micro and macro environment. जैसे जैसे आपका एनवायरनमेंट बदल रहा है, इंटरनल एक्सटर्नल फैक्टर्स बदल रहे हैं, उसके हिसाब से आपकी स्ट्रैटेजी अभी भी सही है कि नहीं, वैलिड है कि नहीं, एफिशिएंट है कि नहीं, ये आपको कंटिन्यूअस बेसिस पे चेक करना है। और अगर एक्सटर्नल इंटरनल फैक्टर की वजह से आपकी फैक्ट अपना आपकी स्ट्रैटेजी में भी चेंजेस करने की रिक्वायरमेंट है तो आपको वो करते रहने पड़ेंगे। इसीलिए it's a continuous exercise, it's not a static thing. Surrounding the organization and choosing between alternatives that meet the objectives and thereafter reassessment of such strategy. ठीक है, एनवायरनमेंट बदल रहा है, चीजें बदल रही है, तो आपको बार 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 रीअसेस भी करना है कि अभी भी ये स्ट्रेटेजी ऑप्टिमम है कि नहीं, अभी भी ये स्ट्रेटेजी हमको एज इट इज फॉलो करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, या उसको चेंज करना चाहिए। ये कंटिन्यूअस रीअसेसमेंट आपको करना पड़ता है।
फिर सबसे इंपॉर्टेंट कि इसमें फोर फेजेस होते हैं, four phases of STRATEGIC MANAGEMENT process. Number one, environmental scanning, बराबर, आप एनवायरमेंट को स्कैन करोगे, इंटरनल एक्सटर्नल एनवायरमेंट को स्कैन करोगे कि भाई क्या आपके, अब इसमें आपको पता ही है इंटरनल एनवायरमेंट आप स्कैन करते हो तो आपको अपने स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस पता चलते हैं। अगर आप आउटसाइड एक्सटर्नल फैक्टर को स्कैन करते हो तो आपको अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट्स पता चलते हैं, ठीक है। कौन से एनवायरमेंट से क्या पता चलता है आपको पता होना चाहिए, तो ग्रामर पे आपको ध्यान देना है। तो पहला स्टेप होता है एनवायरमेंटल स्कैनिंग, और इसी को आप स्वॉट एनालिसिस भी कहते हो, स्ट्रेंथ वीकनेस अपॉर्चुनिटी थ्रेट को आप एनालाइज करते हो। फिर सेकंड है, एक बार आपने स्कैनिंग कर लिया, फिर उसके हिसाब से आप अपना स्ट्रैटेजी फॉर्मुलेट कर सकते हो। तो second step is strategy formulation. फिर जो स्ट्रैटेजी बनाई है उसको इंप्लीमेंट करो, strategy implementation. And fourth is strategy evaluation. तो evaluation is a sense of control, जैसे हम कंट्रोल एक्सरसाइज कंट्रोल फंक्शन पढ़ते हैं, वैसे ही ये कंट्रोल के लिए है कि जो भी हमने स्ट्रैटेजी बनाई, इंप्लीमेंट की, वो कैसे बनाई, कैसे इंप्लीमेंट की, सही तरीके से की नहीं की, क्या लर्निंग्स थी, जैसा सोचा था वैसे इंप्लीमेंट कर पाए नहीं कर पाए, ये सब हम इवैल्यूएशन करेंगे ताकि अगली बार जब हम स्ट्रैटेजी बनाएंगे, नए सिरे से जब भी हम कुछ नया करेंगे तो उससे कुछ हम सीखें, उसमें फिर वो गलतियां हम रिपीट न करें। तो ऐसे चार स्टेप्स होते हैं आपके स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस में, environmental scanning, strategy formulation, strategy implementation and strategy evaluation. तो इसमें वर्ड्स को शफल करके आपको कुछ भी पूछा जा सकता है, सीक्वेंस भी पूछ सकते हैं, फिर कौन सा उसका पार्ट है, कौन सा इसका पार्ट नहीं है, कुछ भी आपको पूछ सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो वो है कि organisation will have to scan the internal environment for the strengths and weaknesses, ठीक है। इंटरनल एनवायरनमेंट में आपको क्या पता चलेगा, स्ट्रेंथ एंड वीकनेस, खुद के कंपनी के स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस आपको पता चलेंगे। और अगर आप एक्सटर्नल एनवायरनमेंट स्कैन करोगे तो आपको मार्केट में क्या अपॉर्चुनिटीज हैं और मार्केट में क्या थ्रेट्स हैं ये आपको पता चलेंगे, ठीक है। फिर है पहला फॉर्मुलेशन, ठीक है। फॉर्मुलेशन में क्या होगा, process of deciding about the best course of action, ठीक है। हमेशा आपके पास ऑल्टरनेटिव्स होते हैं, जब भी आप स्ट्रैटेजी बनाने बैठोगे या प्लान ऑफ एक्शन बनाने बैठोगे तो एक ही रास्ता नहीं मिलता, एक ही कोर्स ऑफ एक्शन नहीं होता है, हमेशा मल्टीपल चॉइसेस होती है, मल्टीपल अप्रोचेस हो सकती हैं, मल्टीपल तरीके हो सकते हैं। तो फॉर्मुलेशन स्टेज में हम यही देखते हैं कि कितने ऑप्शंस हैं और उसमें से फिर बेस्ट कौन सा है जो हमको सिलेक्ट करना चाहिए, जो हम कर पाएंगे, जो हमारे लेवल का है, जो हमारे तरीके का है, जो हमारे विजन को सूट करता है, वही पूरा प्रोसेस है स्ट्रैटेजी फॉर्मुलेशन। तो बेस्ट कोर्स ऑफ एक्शन आपको सिलेक्ट करना है, best course of action for accomplishing the management's organisational objective and therefore attaining the organisational purpose, ठीक है। विजन हासिल करने के लिए बेस्ट कोर्स क्या है ये हम फॉर्मुलेशन में डिसाइड करते हैं, और एक बार जो हमने फॉर्मुलेशन में स्ट्रैटेजी बना ली उसको फिर हम इंप्लीमेंट करेंगे। तो implies putting the strategy into action, ठीक है, putting the chosen strategy into action is known as implementation. Strategy implementation includes designing the management organizational structure, ठीक है, कौन सा स्ट्रक्चर सूट करेगा, स्ट्रैटेजी, अलग-अलग स्ट्रैटेजी को अलग-अलग स्ट्रक्चर सूट करते हैं, तो आपकी स्ट्रैटेजी के हिसाब से बेस्ट पॉसिबल ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर क्या है वो आपको सोचना पड़ेगा, और वो कहां सोचेंगे, इंप्लीमेंटेशन के दौरान, क्योंकि इंप्लीमेंट करना है ना, तो इंप्लीमेंट करते वक्त आपको स्ट्रक्चर भी सोचना पड़ेगा कि कैसा स्ट्रक्चर हमको यूज करना चाहिए। फिर है डिस्ट्रीब्यूटिंग रिसोर्सेस, बराबर, इंप्लीमेंटेशन के वक्त ही तो रिसोर्सेस लगेंगे ना, तो कौन से डिपार्टमेंट को कितना लगेगा, कौन से प्रोडक्ट को कितना लगेगा, तो वो सब हम डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे। Developing the decision making process and managing the human resources, तो ये पूरा हमारा इंप्लीमेंटेशन फेज होगा। और फिर है सब होने के बाद पूरा इंप्लीमेंटेशन हो गया है, उसके बाद हम इवैल्यूएशन करेंगे कि हमने कैसे काम किया, हमने फॉर्मुलेशन में कुछ गड़बड़ तो नहीं कर दी थी, मतलब एक पोस्टमार्टम की तरह है, सब हो गया है और अब हम सिर्फ इवैल्यूएट कर रहे हैं कि हमने सब सही किया नहीं किया, कहाँ कहाँ गड़बड़ें की हैं, कहाँ कहाँ इंप्रूवमेंट्स की जा सकती हैं, क्या क्या लर्निंग्स हम ले सकते हैं ताकि हम फ्यूचर में रिपीट ना करें गलतियां। तो this is the final step of strategic management process. The key strategic evaluation activities are appraising the internal external factors that are root of present strategies, ठीक है, फिर से अप्रेज करेंगे कि हमने सब बरोबर strength weakness opportunity threat evaluate किया कि नहीं किया था। फिर है मेजरिंग द परफॉर्मेंस, ठीक है, सेम कंट्रोल वाला ही है, देखो कंट्रोल जैसा ही है ना कि हमने क्या तय किया था, क्या फैक्टर्स थे, उसको अप्रेज करेंगे, फिर हमारा एक्चुअल परफॉर्मेंस क्या है, तो इससे हमको डेविएशन पता चलेगा और फिर हम उस पर करेक्टिव एक्शंस ले सकते हैं। तो this is somewhat a control process, ठीक है। तो ये हमारा बेसिक हो गया, चार फेजेस हैं, चारों फेजेस में आप क्या करते हो ये हमने पढ़ लिया है। आगे बढ़ते हैं, अब होता है स्ट्रैटेजिक लीडरशिप, ठीक है, कंपनी लेवल पे पूरा strategic leadership. Strategic leadership basically ऐसी चीज है भाई जो पूरे कंपनी को डायरेक्शन दिखाता है कि कंपनी को कौन से डायरेक्शन में हेड करना चाहिए, कि कंपनी बहुत बड़ी होती है, कंपनी मल्टी लोकेशनल हो सकती है, मल्टी प्रोडक्ट हो सकती है, प्रोडक्ट एंड सर्विस दोनों हो सकता है। तो इतना बड़ा कॉन्ग्लोमरेट, इतना बड़ा कंपनी करे क्या, कहां फोकस करे, क्या उसका स्ट्रैटेजी होना चाहिए, कौन से डायरेक्शन में उसने जाना चाहिए, ये बहुत बड़ा सवाल होता है। और ये जब आप तय करते हो तो उसको ही कहते हैं स्ट्रैटेजिक लीडरशिप, ठीक है। तो क्या करते हैं इसमें हम, एबिलिटी टू इन्फ्लुएंस, ये तो लीडरशिप का ही काम है। लीडरशिप की डेफिनेशन ये है, ability to influence others to voluntarily make decision. मतलब वो इंसान जब कोई काम कर रहा है तो वो आप जो चाहते हो वही कर रहा है, वो लेकिन उसको ऐसा लग रहा है कि वो अपने हिसाब से अपनी मर्जी से कर रहा है। समझ रहे हो? ये इस आर्ट को कहते हैं स्ट्रैटेजिक लीडरशिप, कि अपना काम करवाना और जब वो काम कोई और कर रहा है उसको ऐसा लगना चाहिए कि वो अपना खुद का काम कर रहा है, किसी और का काम नहीं कर रहा है, कोई उससे काम करवाया जा रहा है जबरदस्ती, ऐसा उसको फीलिंग नहीं आनी चाहिए। तो जब आप उनको इन्फ्लुएंस करते हो, मोटिवेट करते हो और अपना मोटिव और उनका मोटिव मैच करते हो, तो वो होता है स्ट्रैटेजिक लीडरशिप, कि कैसे मैं उनको इन्फ्लुएंस करूं, मोटिवेट करूं कि वो मेरा काम अपना समझ के करें, मेरा काम कर रहे हैं लेकिन वो अपना समझ के वो करें, ठीक है। तो इसी को कहते हैं strategic leadership, ability to influence others to voluntarily make decisions that enhance the prospect of the organizational long term success while maintaining the long term financial stability. आए ख्याल में? तो this is the strategic leadership. और मेन पर्पस क्या है? प्रोडक्टिविटी, स्ट्रैटेजिक प्रोडक्टिविटी, कि हमारी प्रोडक्टिविटी अच्छी होनी चाहिए, टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर आप गलत डायरेक्शन में चले गए तो फिर से सही डायरेक्शन में जाने के लिए टाइम लगता है, टाइम वेस्ट नहीं करना है। हमारा डायरेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होता है, सही डायरेक्शन में सही स्पीड से जाना चाहिए, तो वो है हमारा स्ट्रैटेजिक प्रोडक्टिविटी, ठीक है। तो main purpose of strategic leadership is strategic productivity, ठीक है। अब आते हैं कि एक लीडर, एक स्ट्रैटेजिक लीडर क्या-क्या काम करता है, क्या-क्या उसके चेहरे हैं, क्या-क्या अलग-अलग टाइप के काम वो कर सकता है या करता है। बोलो, स्ट्रैटेजिक लीडर क्या-क्या करता है? नंबर वन, उसका काम है कि वो एक नेविगेटर की तरह काम करता है, ठीक है। नेविगेटर क्या का काम है कि अगर आप कहीं फंस जाते हो तो वहां से निकालना। नेविगेटर का मतलब क्या है या नेविगेटर का इंपॉर्टेंस क्या है कि अगर आप कहीं फंस गए हो तो वहां से आपको बाहर निकालने का काम नेविगेटर करता है, ठीक है। या आप कहीं खो गए हो, जैसे शिप खो जाती है ना, फिर उसको नेविगेट करना पड़ता है, कहीं फंस गई है तो उसको नेविगेट करना पड़ता है। तो वैसे बिजनेस में अगर आप कोई प्रॉब्लम में फंस गए हो तो वहां स्ट्रैटेजिक लीडर को बीच में आके आपको वो प्रॉब्लम से बाहर निकालने का काम करना होता है, ठीक है। Clearly and quickly works through the complexities of key issues, problems, opportunities to affect actions and मतलब वही leverage opportunities and resolve the key issues, ठीक है। इश्यूज सॉल्व करना, अपॉर्चुनिटीज का फायदा लेना, ये नेविगेटर वाला रोल होता है, ठीक है। अब इसमें जब भी कुछ क्वेश्चन आएगा तो आपको पंच वर्ड्स से कनेक्ट करना है, ठीक है। आप पूरा मगअप नहीं कर पाओगे, पूरी पूरी लाइन मगअप नहीं कर पाओगे, आपको लाइन दी रहेगी, रोल इंपॉर्टेंस दिया रहेगा, फिर आप वो कौन सा फंक्शन है वो आपको आइडेंटिफाई करना पड़ेगा, या मैच द पेयर भी आ सकता है, ठीक है। तो बेसिकली आपको नाम से पंच वर्ड्स या उसका जो काम है वो आपको मैच करना है, ठीक है। तो नेविगेटर का काम क्या है?
Works through the complexity of the key issues, ठीक है। तो ये आपको की इश्यूज और ये सब पंचवर्ड की तरह ख्याल में रखना है। फिर है आपको एक स्ट्रेटेजिस्ट की तरह काम करना है। स्ट्रेटेजिस्ट का काम क्या है भाई? प्लान बनाना, कोर्स ऑफ एक्शन डिसाइड करना कि हमको कहां जाना है या हमारे पास ऑल्टरनेटिव्स है तो कौन सा चूज करें। Develops a long range course of action और set goals align with the organisation's vision, ठीक है। Long range course of action develop करना, लॉन्ग टर्म में हमको कौन से डायरेक्शन में जाना चाहिए, कौन से प्रोडक्ट सर्विसेज में जाना चाहिए, कौन सी इंडस्ट्री में जाना चाहिए, ये काम होता है स्ट्रेटेजिस्ट का, ठीक है। फिर एंटरप्रेन्योर, बोलो भाई एंटरप्रेन्योर। तो एंटरप्रेन्योर क्या करता है? Identifies and exploits opportunities for new products, services and markets, ठीक है। नई चीजें एक्सप्लोर करना, रिस्क लेना, रिस्क लेके नई चीजें, नए प्रोडक्ट, नए सर्विसेज, नए मार्केट को वेंचर करना, ये एंटरप्रेन्योर का काम है। कुछ तो नया करना, एग्जिस्टिंग वाला नहीं, ठीक है। ट्रेडिंग कर रहा है या कोई नॉर्मल बिजनेस कर रहा है, ऐसा नहीं। एंटरप्रेन्योर कुछ नया करता है, कुछ अलग करता है, या तो अलग तरीका होगा या कोई नई चीज होगी, कुछ तो नयापन उसमें आना चाहिए और कोशिश करता है वो कि वो टेक्नोलॉजी के मदद से की जाए, उसको सिंप्लीफाई किया जाए, प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाए by new products and new services, ठीक है। तो exploits opportunities with the new products, new services और न्यू मार्केट्स। फिर है मोबिलाइजर। मोबिलाइजर क्या मोबिलाइज करता है वो? Resources. Proactively builds and aligns stakeholders, capabilities, resources, ठीक है। इन सबको मोबिलाइज करना है कि जो जिस काबिल है, जो टाइप का कोई पर्सन अगर मुझे कोई काम करने के लिए चाहिए वो अब मैं कहां से लाऊंगा, कोई दूसरी कंपनी से लाना है, मेरी कंपनी में कोई दूसरे डिपार्टमेंट में है वहां से लाना है, तो आपको एज अ स्ट्रैटेजिक लीडर आपको मोबिलाइज करते आना चाहिए रिसोर्सेस, ठीक है। कैपेबिलिटीज, स्टेक होल्डर्स, पैसा चाहिए तो कहां से इन्वेस्टर को पकड़ के लाएं, पैसा चाहिए तो कौन से बैंक को कन्विंस करें, तो ये सब आपको आना चाहिए, रिसोर्सेस मोबिलाइज करते आपको आना चाहिए, ठीक है। तो proactively builds, aligns the stakeholders, capabilities, resources for getting things done quickly and achieving the complex objectives, ठीक है। Proactively builds and aligns, punch word आप ढूंढो आपको जो ज्यादा इजी लगे। फिर ये तो बहुत इजी है, टैलेंट एडवोकेट, ठीक है। टैलेंट पकड़ के लाना है, कोई भी हर फील्ड में मार्केटिंग है तो भाई बेस्ट मार्केटिंग पर्सन अपने पास होना चाहिए, फाइनेंस वाला है तो बेस्ट फाइनेंस पर्सन आना चाहिए, कॉम्प्लायंस है तो बेस्ट सीएस अपने पास होना चाहिए। तो हर फंक्शन में बेस्ट लोग लाना ये भी आप ही का काम है, ठीक है। Talent advocate attracts, develops and retains, ठीक है। अट्रैक्ट करो, उनको डेवलप करो, लाओ और फिर उनको रिटेन भी करो। द टैलेंट, ठीक है, टैलेंट में टैलेंट पंचवर्ड है तो इसलिए आया नहीं अभी तक, आप लाइन से आराम से आइडेंटिफाई कर लोगे। तो दो तीन है ऐसे जिसमें क्वेश्चन में ही आंसर है, तो उस टाइप के इसलिए क्वेश्चन आया नहीं है। तो अगर ये लाइन आई तो टैलेंट वर्ड तो आएगा ही आएगा, तो टैलेंट एडवोकेट आप समझ जाओगे। Attracts, develops, retains talent to ensure that people with the right skills, right motivations to meet the business needs and are in the right place at the right time, जो कि एक स्टाफिंग का भी काम है। तो एज अ स्टाफर भी आपको हो सकता है काम करना पड़े एज अ टैलेंट, क्योंकि आप अकेले नहीं कर सकते। अगर आप स्ट्रैटेजिक लीडर हो, आपको पता है कि एक इंसान कुछ नहीं कर सकता। अगर आपको कुछ बड़ा हासिल करना है, आपके पास एक बड़ी टीम होनी चाहिए, सारे काबिल लोग होने चाहिए जो आपके लिए वो काम कर पाए, ठीक है। क्योंकि आप कुछ नहीं करना चाहते हो, आपको सिर्फ गाइड करना है, मोटिवेट करना है, लीडरशिप देना है, आपको उनको डायरेक्शन बताना है, बाकी सब वही लोग करने वाले हैं, ठीक है। तो टीम इज वेरी इंपॉर्टेंट। तो टैलेंट एडवोकेट का रोल निभाना बहुत जरूरी है फॉर अ लीडर। फिर है कैप्टिवेटर। कैप्टिवेटर मतलब कि भाई आपको मोटिवेट करें कि भाई कोई चीज आप करो, ठीक है। Builds passion, builds passion and commitment towards a common goal, ठीक है। कॉमन गोल के तरफ आपको पैशनेटली कमिट करना, वो उनका काम है कैप्टिवेटर। तो ध्यान देना, builds passion, common goal, पंचवर्ड्स। फिर है ग्लोबल थिंकर, बरोबर। ग्लोबल थिंकर आपको रहना है, ओपनली सोचना है। Integrates information from all the sources to develop a well informed diverse perspective, ठीक है। डाइवर्स पर्सपेक्टिव होना जरूरी है, क्योंकि काफी बार क्या होता है, आप खो जाते हो, अपनी दुनिया में खो जाते हो, आप एज अ आउटसाइडर नहीं सोच पाते हो, या आपके बिजनेस के बाहर क्या अपॉर्चुनिटीज हैं और क्या बिजनेसेस में आप जा सकते हो, वो आप सोच ही नहीं पाते हो, क्योंकि आपका जहां पैशन है ना, आपको जो जहां इंटरेस्ट है, आप उसी प्रोडक्ट, उसी सर्विस वहीं पे रह जाते हो, जबकि आप उसके बाहर भी जा सकते हो, और भी बहुत सारे काम है, वहां से भी कमा सकते हो, डाइवर्सिफाई कर सकते हो। तो ये भी एक रोल है कि आपको अपना जो आप काम कर रहे हो वो भी करना है, पर at the same time open mindedly आपको और भी मार्केट में क्या चल रहा है और कहां कहां अपॉर्चुनिटीज है, वो भी आपको एज अ ग्लोबल थिंकर देखना चाहिए, ठीक है। Diverse perspective, integrates information from all the sources and to develop a well-informed diverse perspective that can be used to optimize the organizational performance, ठीक है। तो आपको जब भी आप स्ट्रैटेजी बना रहे हो, स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंट कर रहे हो, मतलब एज अ स्ट्रैटेजिक लीडर आप जो भी काम कर रहे हो, आपको सारे सोर्सेस की इंफॉर्मेशन इंटीग्रेट करके वो काम करना चाहिए। बहुत ही जो बस आपको जितना आता है, आपका जो लिमिटेड नॉलेज है, उतने में ही नहीं रह जाना है।
हर जगह का नॉलेज इंफॉर्मेशन यूज करना है। तो वो रोल है ग्लोबल थिंकर का। फिर है चेंज ड्राइवर, कि बिजनेस में हर चीज, कोई ना कोई चीज हर वक्त चेंज होते रहती है, हर चीज चेंज होते रहती है, चेंज इज इनएविटेबल। तो कोई ना कोई चेंज होते रहता है, तो आपको उसको ड्राइव करना है, आपको लोगों को मोटिवेट करना है कि ये चेंज क्यों जरूरी है, उनको बताना है, उनको इन्वॉल्व करना है और उनकी मदद से वो चीजें चेंज करते रहनी है, ठीक है। तो चेंज ड्राइवर की तरह आपको काम करना है। क्रिएट्स एन एनवायरमेंट, ठीक है, आपको एनवायरमेंट बनाना है कि जोर जबरदस्ती चीजों को आप चेंज नहीं कर सकते, आप लोगों को मोटिवेट कर सकते हो कि क्यों वो चेंज हो, क्यों सिस्टम्स को चेंज करना चाहिए, कोई भी रिसोर्स को क्यों चेंज करना चाहिए, कोई प्रोसेस को चेंज करना है, डिजाइन को चेंज करना है, ब्रांडिंग को चेंज करना है, कोई भी चेंज अगर करना है आपको एक एनवायरमेंट बनाना है, लोगों को अवेयर करना है कि ये क्यों हो रहा है, क्यों जरूरी है हमारे ऑर्गेनाइजेशन के लिए, और अगर नहीं किया तो हमको क्या प्रॉब्लम हो सकती है। जब आप ऐसा एनवायरमेंट बना लेते हो तो अपने आप हेल्प करता है, it facilitates people to change, ठीक है। Creates an environment that embraces change, मतलब आप एम्ब्रेस करो, उसको एक्सेप्ट करो, उसको पॉजिटिवली लो, नेगेटिवली मत लो कि यार अब मेरे को ये करना पड़ेगा, अब मुझे नई चीज सीखनी पड़ेगी, नया सॉफ्टवेयर सीखना पड़ेगा, अब मुझे नए लोकेशन पे जाके काम करना पड़ेगा। तो आप उसको एज अ बर्डन मत देखो, आप ऐसा एनवायरनमेंट बनाओ, ऐसा एक एटीट्यूड बनाओ कि वो नई चीजों के लिए एक्साइटेड रहे, न कि वो डर जाए। Embrace change, makes change happen even if the change is radical. बहुत शार्प चेंज है, अचानक से आप पूरा सब बदल रहे हो तो भी लोगों को डरने की जरूरत नहीं है, वो उसको पॉजिटिवली लें, उसका फायदा क्या होगा, कैसे वो ऑर्गेनाइजेशन को हेल्प करेगा, ऐसे एटीट्यूड से चेंज को देखने का एनवायरनमेंट आपको बनाना है। And helps others to accept the new ideas, ठीक है। तो ये है, तो इसमें भी देखो चेंज चेंज तो मुश्किल है ऐसा आना, चेंज चेंज बहुत बार चेंज चेंज है तो मुश्किल है ऐसा आना क्वेश्चन। फिर है एंटरप्राइज गार्डियन, कि आपको कंपनी को, पूरे स्टेक होल्डर्स को गार्ड करना है from the outside factors. Ensures shareholder value, ठीक है, आपको वैल्यू क्रिएट करके देनी है। स्टेक होल्डर या एंटरप्राइज गार्डियन आपको गाइड करना है ना, उसकी वैल्यू गार्ड करनी है, वैल्यू को बढ़ाना है, ठीक है। Ensures shareholders value through courageous decision making that supports enterprise और यूनिट वाइड इंटरेस्ट, ठीक है। तो ऐसा है, करेजियस डिसीजन मेकिंग लेना है, डरना नहीं है, डरना नहीं है, ठीक है। एंटरप्राइज को गार्ड करना है, उसकी वैल्यू, उसके रिसोर्सेस, स्टेक होल्डर्स, सबके इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है, ठीक है। तो आपको करेजियस डिसीजन मेकिंग करना पड़ेगा, डरने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आप एंटरप्राइज गार्डियन का रोल निभा रहे हो।
ठीक है, तो कुछ वो दिया है। These 9 roles are important at senior strategic level because they help leaders understand what to do to be strategic. Strategically कैसे सोचते हैं ये आपको समझ में आएगा। ये सब रोल्स हैं जो एक स्ट्रैटेजिक पर्सन को सोचने होते हैं। They address the broader challenge leaders face as they transition from managing more narrowly focused silos to taking on the challenges of more enterprise wide leadership. मतलब प्रॉब्लम, सिलोस मतलब इश्यूज। तो आप छोटे-छोटे जो day to day routine issues होते हैं उनको छोड़ के जो लार्जर इश्यूज है, जो कंपनी लेवल पे हम इश्यूज फेस कर रहे हैं, उन पे फोकस करते आपको आना चाहिए। तो ये सोच का काम है, ये एक पर्सपेक्टिव का काम है, क्योंकि आप नीचे से ऊपर जाते हो, आपको आदत है कि आप day to day ground level के प्रॉब्लम सॉल्व करो, तो आपको आदत नहीं होती है कि यार कंपनी लेवल पे हमको क्या प्रॉब्लम्स हो रही होंगी, ये सोचने की आदत नहीं होती है। पर जैसे जैसे आप लैडर चढ़ते जाते हो, ऊपर आप लीडरशिप रोल अपनाते हो, तो आपको ये आना चाहिए, आपका जो पर्सपेक्टिव है उसको ब्रॉड करते आना चाहिए। डे टू डे वाले बाकी लोग कर लेंगे ऐसा मान के आपको बड़े चैलेंजेस पे ध्यान देना चाहिए। कंपनी के रास्ते में कौन आ रहा है, कंपनी का डायरेक्शन क्या है, कैसे कंपनी को सही रास्ते पे लाएं, इन ब्रॉडर इश्यूज पे आपको काम करना चाहिए एज अ स्ट्रेटेजिक लीडर। ठीक है, तो ये आपके 9 रोल्स हैं एज अ स्ट्रेटेजिक लीडर। आगे बढ़ते हैं, फिर है the concept of strategic planning gained prominence in strategic management. ठीक है, स्ट्रैटेजिक प्लानिंग के बारे में, strategic planning gained prominence in strategic management in corporate sector in 1960s। ठीक है, कॉर्पोरेट सेक्टर में स्ट्रैटेजिक प्लानिंग का इंपॉर्टेंस बढ़ा in the strategic management process in corporate sector in 1960s। ठीक है, डिकेड है, 1960 ईयर नहीं है, 1960s पूरा डिकेड है, वो डिकेड में काफी इंपॉर्टेंस बढ़ गया स्ट्रैटेजिक प्लानिंग का। अब स्ट्रैटेजिक प्लानिंग का क्या प्रोसेस है, साइकिल आ सकता है। ठीक है, सबसे पहला है डेलिबरेटिंग मिशन। ठीक है, मिशन पहले आप बनाओ कि आपको क्या हासिल करना है। स्ट्रैटेजिक प्लानिंग मतलब है तो प्लानिंग ही ना, है प्लानिंग ही, पर स्ट्रैटेजिक प्लानिंग है। ऊपर ऊपर का जो मेजर बड़ा प्लानिंग होता है, डायरेक्शन जो डिसाइड करता है कि कौन से प्रोडक्ट्स में जाएंगे, कौन से लोकेशन में जाएंगे, क्या हासिल करना है, ब्रॉड स्टेप्स कैसे होंगे, पांच-पांच साल का प्लान, फिर वो 20 साल में कैसे पूरा होगा। तो आप स्ट्रैटेजिक चीजें सोच रहे हो, छोटी छोटी डे टू डे प्रॉब्लम्स आप नहीं सोच रहे हो इसमें। ठीक है, है प्लानिंग लेकिन ओवरऑल प्लानिंग नहीं है, सिर्फ स्ट्रैटेजिक प्लानिंग। ठीक है, जैसे आप नए नए सीएस में आते हो, नए नए आप सीएस में आते हो, तो तब आप क्या सोचते हो? आपको ब्रॉड चीजें ही पता होती है ना, भाई पहले मैं सीएसईटी जाऊंगा, बढ़िया पास कर दूंगा, फिर मैं एग्जीक्यूटिव जाऊंगा, ठीक है, फिर मैं फाइनल में आऊंगा, फिर मैं ट्रेनिंग करूंगा, फिर मैं सीएस बन जाऊंगा, फिर मैं ये करूंगा वो करूंगा। आप मेजर स्टेप्स पे ध्यान देते हो।
ये भी स्ट्रैटेजिक प्लानिंग ही होती है। क्या आप ये सोचते हो मैं प्रोफेशनल में किसकी क्लास लगाऊंगा यार, मैं अपने सेल्फ नोट्स बनाऊंगा कि नहीं बनाऊंगा, यार मैं मैराथन्स देख के पढ़ाई करूं या खुद करूं? आप ये छोटे छोटे पॉइंट सोचते हो, अरे मैं कैलकुलेटर कौन सा लूंगा। ये टैक्टिकल डिसीजंस है, ये छोटे छोटे डिसीजंस हैं, ये स्ट्रेटेजिक प्लानिंग का पार्ट नहीं होते, पर वो प्लानिंग का तो पार्ट है ना। ओवरऑल प्लान जो होते हैं, जिसको आप डेरिवेटिव प्लान्स भी कह रहे थे ना, तो वो भी होते हैं। तो strategic planning is the planning, लेकिन स्ट्रेटेजिक है वो। बड़े बड़े जो मेजर इश्यूज हैं, जो मेजर फ्लो है कि आपको जो अल्टीमेट आपका विजन है वो आप कैसे वहां तक पहुंचोगे, वो बस बातें यहां पे आपको प्लान करनी है, ठीक है। स्ट्रेटेजिक प्लानिंग साइकिल। तो पहले आपको मिशन सोचना है, डेलिबरेट करना है, डिस्कस करना है कि क्या हमारा मिशन होना चाहिए। फिर है डेवलपिंग गोल्स, ठीक है। मिशन को ही डिवाइड करके गोल्स में, छोटे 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 गोल्स में आप डिवाइड करो, जो आप शॉर्ट टर्म में धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप आप वहां पे उस डायरेक्शन में जाओगे based on the chosen mission. तो पहला है मिशन, दूसरा है developing goals based on the chosen mission, फिर है examining internal environment, examining external environment, summarise the findings through SWOT analysis and formulate the final strategy based on the SWOT analysis, ठीक है। क्लियर है क्या? बोलो, छह स्टेप्स हैं, mission, goal, examine internal, examine external, summarise the SWOT findings, और फिर है finalise a strategy, finalise formulate a final strategy based on the SWOT, ठीक है। बहुत ही सिंपल है। आ जाओ आगे बढ़े। अब स्ट्रैटेजिक प्लानिंग का क्या फायदा है? काफी चीजें सिमिलर लगेंगी, क्योंकि भले ये स्ट्रैटेजिक प्लानिंग है, अरे पर है तो प्लानिंग ही ना, तो काफी जो प्लानिंग के जनरिक फायदे होते हैं वो यहां पे भी होंगे। क्लियर है क्या? तो बेनिफिट्स ऑफ स्ट्रैटेजिक प्लानिंग क्या है भाई? इंप्रूव्ड रिजल्ट्स, क्योंकि अगर आप बिना प्लान के काम करोगे तो वो जो आप हासिल कर सकते हो उससे कहीं गुना बेटर चीजें ही आप अचीव कर सकते हो अगर आप वही चीज प्लान करके करो तो। आए ख्याल में? तो प्लानिंग से हमेशा इंप्रूव्ड रिजल्ट्स ही मिलेंगे as compare to unplanned things, ठीक है। कॉन्फिडेंस बढ़ेगा क्योंकि प्लानिंग की हुई है, सारे प्रॉब्लम्स जो आप फेस कर सकते हो या करने वाले हो वो आपको पहले से ही पता होते हैं, फिर आप उसको कैसे टैकल करोगे, क्या रास्ते निकलेंगे, कैसी चीजें होंगी, वो सब आपको पहले से ही पता होती है। मतलब जैसे आप पिक्चर एक बार देख के आए हो, आपको सस्पेंस पता है, आप सेकंड टाइम देखने जा रहे हो, तो क्या आप उस सस्पेंस से डरोगे? या आप एक हॉरर मूवी सेकंड टाइम देख रहे हो तो क्या वो उन चीजों से आप डरोगे? नहीं, क्योंकि आप पहले देख चुके हो। तो वैसा ही है, तो कॉन्फिडेंस रहता है, फोकस, प्रॉब्लम सॉल्विंग होती है, ठीक है, टीम वर्क बनता है क्योंकि आपको पता होता है कि भाई कहां कहां क्या क्या नीड है, टीम में कितने लोगों की नीड है, कौन कौन से पढ़े लिखे लोगों की नीड है, क्या टाइप के एक्सपीरियंस की नीड है। तो टीम वर्क भी अच्छा बनता है क्योंकि आप पहले से ही सब चीजें प्लान कर रहे हो। कम्युनिकेशन, ग्रेटर कंट्रोल, ठीक है, ये सब फायदे होते हैं स्ट्रैटेजिक प्लानिंग के।
फिर ड्रॉबैक्स क्या है कि ये भाई बहुत महंगा काम है, प्लानिंग इन जनरल भी बहुत महंगा काम है, टाइम कंज्यूमिंग है, रिसोर्सेस लगते हैं उसमें, मतलब हम सिर्फ सोच रहे हैं, ख्याली पुलाव पका रहे हैं, हमने हासिल हासिल कुछ भी नहीं किया, काम एक्चुअली स्टार्ट भी नहीं हुआ है, पर उसके पहले ही आपको पैसे लग गए। तो इसीलिए planning is a cost, costly thing, ठीक है। Includes cost can outweigh the benefits, हो सकता है कि बेनिफिट से ज्यादा आपका खर्चा हो जाए, ठीक है। डेवलपमेंट ऑफ पुअर प्लान, कि भाई इतना खर्चा किया, इतना टाइम दिया, लेकिन प्लान जो बना वो इफेक्टिव नहीं बना, उसमें हमने कुछ गलतियां कर ली, कुछ गलत अजम्पशन ले लिए, तो वो पुअर प्लान बना, तो वो इंप्लीमेंट भी पुअर ही होगा और वो आप हासिल नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो ये दो आपके लिमिटेशंस हैं कि cost can outweigh the benefits, cost benefit से ज्यादा हो सकते हैं, नेट नेट लॉस होगा, या फिर आप डेवलप करोगे पुअर प्लान। ये दो प्रॉब्लम्स, ये दो लिमिटेशंस होती हैं, क्रिटिसिज्म्स हो सकती हैं फॉर स्ट्रेटेजिक प्लानिंग। आगे बढ़ते हैं, अब है सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, वो है Porter's five forces, Michael Porter's five forces, याद आ रहा है? सबसे इंपॉर्टेंट है, एक आध क्वेश्चन तो आता ही आता है, उठा के देख लो कोई भी पेपर, ये टॉपिक से क्वेश्चन आते ही आते हैं, तो अच्छे से सारा चप्पा चप्पा कवर करेंगे, ठीक है। आ जाओ, बोलो। तो पहला ये टूल जो है फाइव फोर्सेस टूल, ये क्रिएट किसने किया था? हार्वर्ड बिजनेस स्कूल के प्रोफेसर ने, विच इज माइकल पोर्टर, ठीक है, माइकल पोर्टर इन 1979, 1979, ठीक है, राजेश खन्ना के दौर में। तो 1979 में ये बना था। और माइकल पोर्टर कौन थे? प्रोफेसर थे मेरे जैसे, लेकिन हार्वर्ड बिजनेस स्कूल में थे। मैं AMIT TALDA CLASSES में हूँ, बहुत छोटा सा टीचर हूँ, वो हार्वर्ड बिजनेस स्कूल में प्रोफेसर थे, बहुत जमीन आसमान का फर्क है, ठीक है। तो कुछ भी आ सकता है क्वेश्चन, माइकल पोर्टर पूरा नाम आ सकता है, 1979 में थे, फिर वो कहाँ प्रोफेसर थे, कुछ भी आ सकता है, ध्यान दो। अब उन्होंने क्या फाइव फोर्सेस आइडेंटिफाई किए। सबसे पहली बात, ये जो पूरा एनालिसिस है ये कंपटीशन को लेके था, कॉम्पिटिटिव फोर्सेस, कि एक बिजनेस को क्या-क्या कॉम्पिटिटिव फोर्सेस एक बिजनेस एनवायरनमेंट में फेस करने होते हैं, ठीक है। तो फाइव फोर्सेस क्या-क्या है? पहला है थ्रेट ऑफ न्यू एंट्रेंट, बरोबर। हर बिजनेस को नए एंट्रेंट का एक थ्रेट रहता है, एक डर रहता है कि यार कोई नया प्लेयर ना आ जाए और हमको पीछे ना छोड़ जाए, ठीक है, थ्रेट ऑफ न्यू एंट्रेंट। फिर है बार्गेनिंग पावर ऑफ सप्लायर, बरोबर, जो आपको सप्लाई कर रहा है उसका भी एक बार्गेनिंग पावर होता है, क्योंकि अगर सप्लायर्स बहुत कम है, सप्लायर्स अगर लिमिटेड है, तो उनका बार्गेनिंग पावर ज्यादा होता है, वो आपको डिक्टेट कर सकते हैं क्योंकि आपके पास और कोई चॉइस नहीं है। तो सप्लायर्स अगर बहुत लिमिटेड है, बहुत यूनिक सा प्रोडक्ट है जो बहुत कम जगहों पे अवेलेबल है, सप्लायर्स बहुत लिमिटेड है, तो वहां पे उनका बार्गेनिंग पावर होता है, वो टर्म्स को डिक्टेट कर सकते हैं, ठीक है। फिर है बार्गेनिंग पावर्स ऑफ बायर, ये तो हमेशा रहता है, और अगर कोई बायर मतलब इंडिविजुअल बायर भी आपको उनका बार्गेनिंग पावर ज्यादा हो सकता है। कलेक्टिवली तो होता ही है, इंडिविजुअली भी बायर का बार्गेनिंग पावर हाई हो सकता है अगर आप उस पर डिपेंडेंट हो, अगर आपका वो बहुत बड़ा बायर है, बहुत ज्यादा वैल्यू, बहुत ज्यादा वॉल्यूम या बहुत ज्यादा रेगुलर बायर है, तो फिर वो बार्गेनिंग पावर उसका होए, होएगा और वो आपसे नेगोशिएट करेगा, ठीक है, डिस्काउंट मांगेगा, सप्लाई में कुछ और मांगेगा, पैकिंग या कुछ ना कुछ एडवांटेज जरूर वो नेगोशिएट करेगा, ठीक है। तो बायर्स का बार्गेनिंग पावर भी होता है, उससे भी आप अफेक्ट हो सकते हो। फिर है थ्रेट्स ऑफ सब्सटीट्यूट, बरोबर, आपके प्रोडक्ट या सर्विस के सब्सटीट्यूट्स होते हैं, आए ख्याल में कि भाई आपका प्रोडक्ट न लेके कोई और प्रोडक्ट वो ले लेंगे, मतलब सेम प्रोडक्ट जो बेच रहा है वो तो हमारा कॉम्पिटिटर है ही, पर जो हमारे सब्सटीट्यूट्स बेच रहा है वो भी हमारा कॉम्पिटिटर है। कुछ समझ में आ रहा है? सब्सटीट्यूट्स भी हमको मतलब चैलेंज कर सकते हैं, तो थ्रेट ऑफ सब्सटीट्यूट्स। और फिर है सबसे main existing competitors, rivalry among the existing competitors, जो सेम प्रोडक्ट सेम सर्विस दे रहे हैं, सेम कस्टमर्स टारगेट कर रहे हैं, तो वो भी हमारा बहुत बड़ा थ्रेट है, ठीक है। तो पाँच ऐसे फोर्सेस हैं जो हमको अफेक्ट करते हैं, जिनसे हमको लड़ाई लड़नी होती है। पहला है threat of new entrant, bargaining power of supplier, bargaining power of buyer, फिर है rivalry from the existing competitors, और आपका एक है थ्रेट ऑफ सब्सटीट्यूट्स, ठीक है। पाँच ऐसे फोर्सेस हैं, ठीक है। आ जाओ। Although Porter initially introduced five forces affecting an industry, scholars have suggested including the sixth force, ठीक है, सजेस्ट किया था कि सिक्स्थ फोर्स भी इंक्लूड कर दो, which is complement, complementary goods. Complementary goods क्या होता है? जो साथ में कंज्यूम करते हैं, साथ में यूज करते हैं, तो वो भी अफेक्ट करते हैं, क्योंकि आजकल क्या हो रहा है, पैकेजिंग हो रही है, ये ले लो तो उसके साथ ये फ्री, या ये दोनों का ऐसा पैकेज। तो ऐसे पैकेजिंग की वजह से क्या हो गया है, कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज हो गई है, ठीक है। तो कॉम्प्लीमेंट्स को भी एक फाइव मतलब फोर्स में जो इंडस्ट्री को अफेक्ट करती है, ऐसा फोर्स का दर्जा देना चाहिए, सिक्स्थ फोर्स लाना चाहिए, ऐसा स्कॉलर्स ने सजेस्ट किया है। Complements increase the demand of the primary product, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्स की वजह से आपकी डिमांड भी बढ़ सकती है, आपके मेन प्रोडक्ट की भी डिमांड बढ़ सकती है, with which they are used, thus increasing firms and the industry's profit potential, ठीक है। तो car and petrol, pen and refill, tea and sugar, ठीक है, ऐसे बहुत सारे कॉम्प्लीमेंट्री प्रोडक्ट्स आपने पढ़े होंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर है Porter's five force models and analysis tool that users that uses five industry forces to determine the intensity of competition. कि उस इंडस्ट्री में अगर आपको पता करना है कि कितना कंपटीशन है, तो ये फाइव फोर्सेस से आप अंदाजा लगा सकते हो लेवल ऑफ कंपटीशन, ठीक है, intensity of competition in an industry and its profitability level.
तो ये दो का अंदाजा लगाने के लिए ही ये फाइव फोर्सेस को आइडेंटिफाई किया गया था, ठीक है। इस पे क्वेश्चन आ सकता है, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। To determine the intensity of competition and its profitability level, तो उस एनालिसिस के लिए हम ये फाइव फोर्सेस को यूज करते हैं। अब ध्यान दो, अब यहां से काफी इंपॉर्टेंट है, इनमें से काफी बार क्वेश्चंस आते हैं क्योंकि ये सोचने वाले हैं कि कब एक एक एलिमेंट में आएगा कि थ्रेट ऑफ न्यू एंट्रेंट हो गया। अब थ्रेट ऑफ न्यू एंट्रेंट कब ज्यादा होगा, कब वो थ्रेट कम होगा, बार्गेनिंग पावर ऑफ सप्लायर कब ज्यादा होगा, कब कम होगा, बार्गेनिंग पावर ऑफ बायर कब ज्यादा होगा, कब कम होगा, intensity of the existing competitors वो कब बहुत ज्यादा होगी, वो कम होगी, सब्सटीट्यूट का थ्रेट कब बहुत ज्यादा होगा, कब कम होगा, समझ रहे हो? मतलब पांच फोर्स है, उसके कब वो ज्यादा होगा, कब वो कम होगा, मतलब ऐसे टेन सिनेरियोज हैं। खैर सब उल्टे ही होते हैं, हाई है तो उसका उल्टा करोगे तो लो में आ जाएंगे, तो कंसेप्ट पे आपको ध्यान देना है, ये पूरा फुल कंसेप्ट ड्रिवन चीजें हैं, तो अच्छे से समझना है, ठीक है। ध्यान दो, आ जाओ। अब ये एक जनरल दिया हुआ है कि कब कोई इंडस्ट्री अट्रैक्टिव होगी, मतलब कब अट्रैक्टिव होगी, जब वो हाई प्रॉफिट्स है। अगर कोई इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा प्रॉफिट्स हैं तो जो उस इंडस्ट्री में नहीं है, जो आउटसाइडर्स हैं, वो अट्रैक्ट होते हैं और उस इंडस्ट्री में काम स्टार्ट करने के लिए सोचते हैं। तो हाई प्रॉफिट्स अगर कोई इंडस्ट्री में है तो वो एक अट्रैक्टिव इंडस्ट्री होती है आउटसाइडर के लिए। तो वो कब होगा, ठीक है, अट्रैक्टिव या हाई प्रॉफिट इंडस्ट्री कब बनती है, जब हाई बैरियर टू एंट्री है, मतलब नया इंसान जो है वो इतनी आसानी से नहीं आ सकता, हाई बैरियर है। हाई बैरियर मतलब बहुत मुश्किल है उस इंडस्ट्री में एंटर करना। जैसे आप एग्जाम्पल ले सकते हो बैंकिंग, बैंक खोलना बहुत मुश्किल है, ठीक है, बैंक का लाइसेंस मिलना बहुत जरूर, बहुत मुश्किल है। Telecom sector, telecom service provider बनना बहुत बहुत मतलब बैरियर है उसमें, बहुत हाई इन्वेस्टमेंट लगता है। एयरक्राफ्ट, बरोबर, एयरलाइन इंडस्ट्री में भी बहुत हैवी इन्वेस्टमेंट लगता है, समझ रहे हो। तो काफी ऐसे इंडस्ट्रीज हैं जिसमें बहुत ज्यादा बैरियर्स होते हैं, मतलब कोई भी एवं ही नहीं घुस सकता है उसमें, या तो एक्सपीरियंस की रिक्वायरमेंट होती है, या तो उसमें बहुत ज्यादा पैसे की रिक्वायरमेंट होती है, या तो उसके लिए रेगुलेटरी अप्रूवल की रिक्वायरमेंट होती है। बहुत ऐसे बैरियर्स हो सकते हैं। तो अगर बहुत हाई बैरियर है तो इससे वो इंडस्ट्री और अट्रैक्टिव हो जाती है, क्योंकि उसमें लिमिटेड लोग हैं, लिमिटेड लोग हैं तो ज्यादा प्रॉफिट कमाते होंगे, ठीक है। तो हाई बैरियर्स टू एंट्री। फिर है वीक सप्लायर बार्गेनिंग पावर, ठीक है, सप्लायर्स का बार्गेनिंग पावर वीक है, अच्छा है ना, बिजनेसमैन के लिए अच्छा है ना, उनके सप्लायर्स का बार्गेनिंग पावर वीक है तो ये अच्छा है, पॉजिटिव फैक्टर है, क्योंकि अगर उनका बार्गेनिंग पावर ज्यादा हुआ तो वो आपको एक्सप्लॉइट करेंगे, ऐसी चीजें बार्गेन करेंगे जिसमें आपका नुकसान है। अब उनका वीक बार्गेनिंग पावर है तो आपका नुकसान नहीं होगा, आपके टर्म्स थोड़े से रिलैक्स होंगे, आप उन पर डिपेंडेंट नहीं हो, तो आपका प्रॉफिट ज्यादा आता है। फिर है same weak buyers bargaining power, same way. फिर है बहुत ही फ्यू सब्सटीट्यूट्स हैं, ये भी अच्छी बात है।
ठीक है, तो फ्यू सब्सटीट्यूट्स हैं, अच्छी बात है, मतलब एक कॉम्पिटिटर की तरह ही देखो ना, कम कॉम्पिटिटर्स हैं, कम सब्सटीट्यूट्स हैं, तो अच्छी बात है। उतना कम कंपटीशन होगा उतना ज्यादा अट्रैक्टिव होगा और उतना हाई प्रॉफिट आप कमा सकते हो। ठीक है, सेम लो कंपटीशन, तो कॉम्पिटिटर्स भी लेस हैं, सब्सटीट्यूट्स भी लेस हैं, बैरियर टू एंट्री नए लोगों के आने के एंट्री बैरियर भी बहुत ज़्यादा हैं, तो कम लोग आ पाएंगे, और बार्गेनिंग पावर दोनों का वीक है। ठीक है, तो ये फेवरेबल सिचुएशन बताता है एक इंडस्ट्री की, अट्रैक्टिव इंडस्ट्री बनाता है उसको, और वहां पे आप जाके हाई प्रॉफिट्स कमा सकते हो। अब इसका एग्जैक्टली उल्टा अगर है तो वो अनअट्रैक्टिव इंडस्ट्री है और वहां पे लो प्रॉफिट्स है। सेम ग्रामर उल्टा, हाई बैरियर उसका उल्टा लो बैरियर, वीक बार्गेनिंग पावर तो स्ट्रॉन्ग बार्गेनिंग पावर, फिर फ्यू सब्सटीट्यूट्स तो भाई मैनी सब्सटीट्यूट्स, फिर लो कंपटीशन मतलब बहुत ही इंटेंस कंपटीशन। ठीक है, सब उल्टा ही रहता है, मैं वही कह रहा हूं, एक चीज को अच्छे से बस समझ लो, उसका उल्टा आप इमेजिन कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, फिर है if an industry is profitable there are hardly any barriers. ध्यान दो कि अगर इंडस्ट्री प्रॉफिटेबल है और उसमें घुसना बहुत आसान है, there are hardly any barriers to enter, competition intensifies rapidly. तो वहां पे बहुत ज्यादा लोग एंटर हो जाएंगे और वहां की कंपटीशन कभी भी बढ़ सकती है, इंटेंसिफाई हो सकती है। आए ख्याल में? अब इसमें मैं ग्रामर वेरिएट करके क्वेश्चन बदल सकता हूं। देखो यहां लिखा है if industry is profitable and there are hardly any barriers, और अगर मैं यहां लिख दूं there are many barriers, barriers बहुत ज्यादा हैं तो कंपटीशन इंटेंसिफाई नहीं हो पाएगी। या अगर वो इंडस्ट्री प्रॉफिटेबल नहीं है, लॉस मेकिंग है, तो भी कंपटीशन इंटेंसिफाई नहीं हो पाएगी। समझ रहे हो? दोनों चीजें होनी चाहिए। अब यहां अगर मैं कोई भी ग्रामेटिकल वेरिएशन कर दूं तो मेरा आंसर बदल जाएगा, तो आपको अंडरस्टैंडिंग से पढ़ना है। चलो अब ध्यान दो, अब सबसे इंपॉर्टेंट है ये चार पॉइंट्स। ठीक है, ये चार पॉइंट्स अब सबसे इंपॉर्टेंट है, अच्छे से कोशिश करना है पूरा पूरा समझ के रिवाइज करने की। सबसे पहला है थ्रेट ऑफ न्यू एंट्रेंट्स कब हाई होती है, और उल्टा सोचोगे तो लो हो जाएगा। ठीक है, हाई के हिसाब से सोचना है कि नए एंट्रेंट का जो खतरा है, जो थ्रेट है, वो कब बहुत ज्यादा होता है। ठीक है, नंबर वन कि बहुत कम पैसा लगता है, बहुत कम पैसा लगेगा तो कोई भी आ जाएगा, क्योंकि कम पैसा किसी के पास भी हो सकता है। ठीक है, तो वो बैरियर थोड़ी है, मतलब बैरियर बहुत छोटा हो गया, छोटा बैरियर है तो रिस्क बहुत बढ़ जाता है एग्जिस्टिंग प्लेयर का। आपको एग्जिस्टिंग प्लेयर के हिसाब से सोचना है कि अगर मैं एग्जिस्टिंग प्लेयर हूं और उस इंडस्ट्री में आने का कैपिटल बहुत कम लगता है तो कोई भी आ जाएगा ना भाई, तो थ्रेट बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा रिस्क है कि नए नए लोग आ जाएंगे क्योंकि पैसा बहुत कम लगता है। तो smaller capital is required to make an entry.
फिर है existing company are not influential और डोमिनेंट, मतलब आपका इतना होल्ड ही नहीं है, आपका होल्ड ही नहीं है तो बाहर वाले लोग और आएंगे। सोच के देखो, अगर आपका होल्ड है तो, तो बाहर वाले डरेंगे, वो बोलेंगे यार इसका पहले से ही होल्ड है तो यहाँ कोई चांस नहीं है। लेकिन अगर कोई इंडस्ट्री में कोई भी जो मेजर प्लेयर्स हैं उनकी होल्ड ही नहीं है तो बाहर वाले का आने का चांस ज्यादा है, उनको लगेगा शायद हम क्रैक कर जाएं, ठीक है। तो आपका इन्फ्लुएंस कम है, वो भी एक बहुत बड़ा रिस्क है। फिर है existing firms do not have patent, आपका कोई पेटेंट, कॉपीराइट, ट्रेडमार्क है ही नहीं जिसके तहत आप कस्टमर को रोक पाओ। कस्टमर को रोकने का, बांधने का आपके पास कोई फैक्टर ही नहीं है, तो बाहर वाले कभी भी आ सकते हैं। There is no और लिटिल गवर्नमेंट इंटरवेंशन, बरोबर, गवर्नमेंट रेगुलेशन ही बहुत कम है, तो ये भी इजी हो जाएगा, उस इंडस्ट्री में जाना इजी हो जाएगा, तो वहां का जो थ्रेट है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। फिर एक customer switching cost are low. अब ये समझो, ये काफी बच्चों को नहीं समझ में आता है। अगर कस्टमर आसानी से स्विच कर सकता है तो नया जो पर्सन है, न्यू एंट्रेंट है, वो भी तो सोचेगा ना कि यार मैं जाऊंगा, मस्त एग्जिस्टिंग वाले मेरे पास आ जाएंगे, हो गया, क्योंकि स्विचिंग कॉस्ट लो है। स्विचिंग कॉस्ट लो है तो किसी और के कस्टमर खींचना आसान है, क्योंकि स्विचिंग कॉस्ट है ही नहीं। कस्टमर क्यों मना करेगा या कस्टमर क्यों वहां पे बंधा हुआ रहेगा? अगर हम अच्छे हैं तो कस्टमर वो छोड़ के हमारे पास आ जाएगा, क्योंकि स्विचिंग कॉस्ट है ही नहीं। क्योंकि कॉस्ट इन्वॉल्व होती है तो फिर कस्टमर नहीं आ पाता है, समझ रहे हो? तो अगर स्विचिंग कॉस्ट बहुत लो है तो नए एंट्रेंट का खतरा और ज्यादा बढ़ जाता है। There is low customer loyalty, आपका कस्टमर लॉयल ही नहीं है तो बाहर वाले के पास वो कभी भी जा सकता है। Products are not being able to be differentiated, आपके प्रोडक्ट में कुछ खास डिफरेंशिएशन नहीं है, तो अगर सेम प्रोडक्ट कोई और देगा तो कस्टमर वहां चले जाएंगे। तो अगर आपको कस्टमर को रोकना है तो आपका प्रोडक्ट उतना अलग होना चाहिए, उतना अच्छा होना चाहिए, आपके जैसा प्रोडक्ट कोई और दे ही नहीं रहा है तो ही आप कस्टमर को रिटेन कर पाओगे ना। तो अगर आपका कोई डिफरेंशिएशन ही नहीं है, नॉर्मल प्रोडक्ट बेच रहे हो जो कोई और भी बेचेगा तो वो भी कमा लेगा, उसके आपके कस्टमर वहां चले जाएंगे, तो थ्रेट ऑफ न्यू एंट्री बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। और फिर है economies of scale can be effortlessly acquired. Economies of scale मतलब लार्ज स्केल ऑपरेशन, बड़े लेवल पे काम करना, कम कॉस्ट में बनाना, अगर ये आसान है तो फिर नए लोग आते रहेंगे, नए लोग भी आ जाएंगे ना, क्योंकि इकोनॉमीज ऑफ स्केल अचीव करना आसान है, ठीक है। तो ये सारे जो फैक्टर्स हैं ये इशारा करते हैं कि कोई भी इंडस्ट्री में घुसना आसान है, और जब भी कोई इसमें घुसना आसान है, एंट्री बैरियर्स कम होते हैं, तो वहां पे थ्रेट ऑफ न्यू एंट्रेंट बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। तो ये सारे हैं threat of new entrant is high. अब इसी का उल्टा कर दोगे, ग्रामेटिकल वेरिएशन कर दोगे तो वो हो जाएगा threat of new entrant is low, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
फिर कब कब सप्लायर्स का डोमिनेंट पावर होता है, बार्गेनिंग पावर। सप्लायर्स का कब कब डोमिनेंट बार्गेनिंग पावर होता है। Number one, when there are small number, ये तो बहुत समझने की बात है, सप्लायर्स कम है तो उनका बार्गेनिंग पावर ज्यादा होगा, ठीक है, कि सप्लायर्स कम है और बायर्स ज्यादा है, ठीक है, सप्लायर्स कम है बायर्स ज्यादा है, तो कम होता है, उनका बार्गेनिंग पावर बढ़ जाएगा। फिर है, ध्यान दो, suppliers are large in number, suppliers बहुत हैं लेकिन वो आपको डरा रहे हैं, pose a threat to forward integrate. Forward integrate मतलब कि जो आप कर रहे हो वो भी वो कर सकते हैं। सोच के देखो, सोच के देखो, आप फिनिश गुड्स बनाते हो, ठीक है, आपका सप्लायर कौन होगा? रॉ मटेरियल वाला। अब जो रॉ मटेरियल बना रहा है वो फिनिश गुड्स क्यों नहीं बना सकता? सोच के देखो ना, आप फिनिश गुड्स वाले हो, आपका ये सप्लायर है, तो भले रॉ मटेरियल सप्लायर्स बहुत ज्यादा हैं, पर वो अगर आपको डरा रहे हैं कि जो तू बना रहा है वो मैं भी बना सकता हूं, ज्यादा नाटक मत कर, ज्यादा नाटक मत कर, जो तू बना सकता है मैं भी बना सकता हूं, मानेगा तो ठीक, नहीं तो कल से मैं बाजू में ही तेरे दुकान खोल दूंगा, मैं भी वो चीजें बनाना चालू कर दूंगा। अगर बार्गेनिंग के तहत ऐसा वो डरा धमका रहे हैं कि भाई जो तू बना रहा है वो मैं भी बना सकता हूं, फिनिश गुड्स मैं भी बना सकता हूं, मैं तो खुद रॉ मटेरियल बना ही रहा हूं ना, मेरे रॉ मटेरियल से मैं फिनिश गुड्स क्यों नहीं बना सकता? मेरे पास भी सेटअप है, मेरे पास भी पूरी फैक्ट्री है, मेरे पास भी लेबर्स हैं, सीख लूंगा, समझ रहे हो? तो ये होता है थ्रेट टू फॉरवर्ड इंटीग्रेट, ठीक है। फिर है there are not many substitutes of raw material, बरोबर, सब्स्टिट्यूट ही नहीं है, जो चीज मैं बेच रहा हूं उसका कोई सब्स्टिट्यूट ही नहीं है, तो मेरा बार्गेनिंग पावर तो बढ़ेगा ना कि वो चीज या उससे मिलती जुलती चीज है ही नहीं मार्केट में, तो तुमको वही लेना पड़ेगा जो मैं बेच रहा हूं, सप्लायर का बार्गेनिंग पावर बढ़ जाएगा। फिर है सप्लायर्स होल्ड स्कार्स और यूनिक रिसोर्सेस, सेम एक ही बात है, सब्स्टिट्यूट्स नहीं है मतलब बहुत यूनिक है, ठीक है, स्कार्स है, उसका सप्लाई बहुत कम है रॉ मटेरियल का। फिर है cost of switching is relatively high, बरोबर, सप्लायर को अगर आप चेंज करोगे तो आपको बहुत खर्चा बैठेगा, तो आप छोटी मोटी बार्गेनिंग में सप्लायर नहीं बदलोगे, आए ख्याल में? तो सप्लायर अगर आप बदल रहे हो, स्विचिंग हो रही है, ये सप्लायर से न लेके किसी नए सप्लायर से लोगे, तो ये चेंज करने का अगर खर्चा बहुत ज्यादा है तो इससे भी सप्लायर का बार्गेनिंग पावर बढ़ जाता है, कि उसको पता है आप सप्लायर चेंज नहीं करोगे क्योंकि बहुत खर्चा बैठने वाला है, समझ रहे हो? तो ये सब चीजों से क्या होता है, सप्लायर का डोमिनेंट बार्गेनिंग पावर माना जाएगा, ठीक है। फिर आते हैं बायर्स पे, कि बायर्स का कब स्ट्रॉन्ग बार्गेनिंग पावर होगा। इसमें भी सेम है कि भाई नंबर ऑफ बायर्स बहुत कम है, नंबर ऑफ बायर्स ही कम है, या कोई इंडिविजुअल बायर है वो आपसे बहुत ज्यादा क्वांटिटी बाय करता है, आप उस पर डिपेंडेंट हो तो उसका बार्गेनिंग पावर बढ़ जाएगा। ठीक है, लॉजिकली आप भी सोच सकते हो थोड़ा थोड़ा। ठीक है, they buy in high volume, ठीक है, बड़ा कस्टमर है, बहुत ज्यादा वॉल्यूम बाय करता है तो वो ये करेगा, बार्गेनिंग करेगा, स्ट्रॉन्ग बार्गेनिंग पावर रखेगा। और control many access point to the final consumer, final customer तक एक्सेस पॉइंट है। अब इसका कोई एग्जाम्पल मेरे ख्याल में आ नहीं रहा कि भाई जैसे आप फिनिश गुड्स हो बनाते हो, फिर यहाँ होलसेलर आएगा, ठीक है, तो मेरा बायर कौन है? मेरा बायर तो ये है ना, होलसेलर। अब कोई होलसेलर है, आपको पता है कि उसका रिटेलर में नेटवर्क बहुत अच्छा है, ठीक है, रिटेलर या अल्टीमेट जो कंज्यूमर है उसमें उसका नेटवर्क बहुत अच्छा है, आए ख्याल में, तो इसके वजह से भी उसका बार्गेनिंग पावर बढ़ सकता है, क्योंकि उसको पता है कि उसकी डिमांड यहां से आती है। होलसेलर कितना लेगा, जितना वो बेच सकता है, आए ख्याल में, आपको पता है कि होलसेलर का पोटेंशियल क्या होता है, जितने रिटेलर्स को वो सप्लाई करता है उतना होलसेलर का पावर बढ़ते जाता है। ठीक है, तो वो यही है, एक्सेस पॉइंट कहा गया है इसको, controls many access points to the final consumer. ठीक है, उसका नेटवर्क बहुत स्ट्रांग है तो आप उस पर डिपेंडेंट हो। फिर है there are only few buyers, ये तो है ही, नंबर ऑफ बायर्स ही कम है। फिर है switching costs to competitors are low, आपके कॉम्पिटिटर्स में आपका बायर कभी भी स्विच कर सकता है। जैसे आपने मेरे लेक्चर बाय किए, अगर आप किसी और टीचर से बाय करोगे मतलब आपका कोई नुकसान ही नहीं, आप आसानी से अगर स्विच कर सकते हो, मेरे कॉम्पिटिटर से आप पढ़ाई कर सकते हो, तो आपका बार्गेनिंग पावर ज्यादा है ना। आप मुझे धमकाओगे डिस्काउंट दे दो नहीं तो मैं वहां से ले लूंगा, तो ऐसा भी होगा। ठीक है, स्विचिंग कॉस्ट अगर बहुत कम है तो उसमें भी बार्गेनिंग पावर बढ़ जाएगा। They threaten to backward integrate, same wholesaler कहेगा भाई मैं फिनिश गुड्स बनाना चालू कर दूंगा, मेरे पास तो कस्टमर रेडी बैठे, मेरे पास तो कस्टमर रेडी बैठे ना, जो मैं खरीद रहा हूं वो मैं बना भी सकता हूं, क्या प्रॉब्लम है। तो आप बैकवर्ड इंटीग्रेट कर सकते हो, ठीक है, एक स्टेप पीछे जा सकते हो। तो बैकवर्ड इंटीग्रेट करने का अगर आप थ्रेट दे रहे हो तो उनका बार्गेनिंग पावर बढ़ जाएगा। There are many close substitutes, बरोबर, सब्स्टिट्यूट प्रोडक्ट्स बहुत ज्यादा है। समझ रहे हो कि भाई कोई चीज आप खरीद रहे हो, कोई कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हो, खाने पीने के ले सकते हो, बेवरेजेस के ले सकते हो, कि आप थम्स अप लेने गए, अब थम्स अप के बहुत सारे सब्सटीट्यूट्स हैं, तो थम्स अप नहीं मिली तो बायर कोई और ले लेगा, कोक पी लेगा, कोई और कोल्ड ड्रिंक पी लेगा, समझ रहे हो। तो जब आपके सब्सटीट्यूट्स बहुत ज्यादा होते हैं तो भी बायर का बार्गेनिंग पावर बहुत ज्यादा हो जाता है। और फिर है बायर्स आर प्राइस सेंसिटिव, ये भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, ठीक है। तो बायर अगर बहुत प्राइस सेंसिटिव है तो वो बार्गेनिंग करेगा और वो उसका बार्गेनिंग पावर स्ट्रांग होगा, ठीक है। तो ये सारे सिचुएशंस हैं जब बायर का बार्गेनिंग पावर स्ट्रांग रहता है। और फिर है लास्ट कि कब आपकी राइवलरी जो है वो बहुत इंटेंस होगी, बहुत ज्यादा कंपटीशन कब होती है। पहला है जब बहुत ज्यादा कॉम्पिटिटर्स हैं, बहुत ज्यादा कॉम्पिटिटर्स हैं तो बहुत ज्यादा कंपटीशन होगी होगी। फिर है एग्जिट बैरियर आर हाई, वहां से निकलना इतना आसान नहीं है, आपकी जिंदगी खराब हो जाएगी, आपने बहुत ज्यादा पैसा लगाया हुआ है, आपने बहुत ज्यादा समय दिया हुआ है, इतनी जल्दी आप हार नहीं मानोगे। तो इसका मतलब ये है एग्जिट बैरियर आर हाई मतलब आप इतनी जल्दी हार नहीं मानोगे क्योंकि आपका सब कुछ दाव पे लगा हुआ है। तो जब आप बाहर नहीं निकलोगे तो क्या करोगे, आप और लड़ोगे, और ट्राई करोगे, और इंटेंसिफाई करोगे, समझ रहे हो। तो वो है। फिर अगर इंडस्ट्री का ग्रोथ बहुत स्लो है या नेगेटिव है, तो ग्रोथ बहुत कम है तो भाई और लड़ाई होगी, बरोबर। Industry of the growth is, growth of industry is slow और नेगेटिव। फिर है प्रोडक्ट्स आर नॉट डिफरेंशिएटेड, बरोबर, प्रोडक्ट सेम है, सिमिलर है, तो उसमें और कंपटीशन होगी कि आप कॉम्पीट कैसे करते हो, कंपटीशन को कम कैसे कर सकते हैं, आप प्रोडक्ट को डिफरेंशिएट कर लो, मेरा प्रोडक्ट ही अलग है तो कंपटीशन का ही की, सेम प्रोडक्ट्स में कंपटीशन होती है ना। तो अगर कंपटीशन में डिफरेंशिएशन नहीं है, मतलब प्रोडक्ट सेम है या सिमिलर है, तो कंपटीशन और बढ़ जाती है, क्योंकि आप अपने आप को, अपने प्रोडक्ट को डिफरेंशिएट नहीं कर पा रहे हो। Products can be easily substituted, same आपका सब्सटीट्यूट प्रोडक्ट्स बहुत ज्यादा अवेलेबल है तो वहां भी कंपटीशन बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। और आपका कस्टमर लॉयल्टी बहुत कम है, कस्टमर की लॉयल्टी बहुत कम है, तो वो कभी भी कहीं भी जा सकता है, ठीक है। आज वो ATM में पढ़ रहा है, कल वो कोई और चैनल पे पढ़ेगा। तो अगर कस्टमर लॉयल्टी नहीं है तो भी कंपटीशन बहुत ज्यादा होती है, ठीक है। चलो, तो ये चार इंपॉर्टेंट है, ये चार बहुत इंपॉर्टेंट है और इस पे काफी बार क्वेश्चन आया है, ठीक है। तो इस पे मेहनत करो, कंसेप्ट्स को बहुत शार्प करो, थोड़ा सोचो, हर चीज को, हर पॉइंट को इमेजिन करो, सोचो, कोई प्रोडक्ट, कोई सर्विस, कोई रियल लाइफ एग्जाम्पल से कनेक्ट करो, तो आपको सब समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये चार पॉइंट्स काफी इंपॉर्टेंट है, आगे बढ़ते हैं। फिर है कैसे इंप्लीमेंट करेंगे Porter's model. Number one, gather the information of each of the five force, ठीक है। फाइव फोर्सेस आपको पता है, पोर्टर ने आपको फाइव फोर्सेस दे दिए। अब आपकी इंडस्ट्री में उसको स्टडी करो ना, आपके इंडस्ट्री में स्टडी करो कि आपके सप्लायर का बार्गेनिंग पावर कैसा है, आपके बायर्स का कैसा पावर है, बार्गेनिंग पावर है, आपके फील्ड में कैसे कंपटीशन है, एग्जिस्टिंग में कितना कंपटीशन है, न्यू थ्रेट्स वालों का कितना है, तो उसकी इंफॉर्मेशन गैदर करो, स्टडी करो। फिर analyse the results and display them on a diagram. Five forces को पूरा उस पर लिखो, जो भी आपकी लर्निंग्स हैं कि भाई रेगुलेशंस बहुत ज्यादा है, रेगुलेशंस बहुत ज्यादा है तो एंट्री बैरियर बहुत ज्यादा है, तो थ्रेट ऑफ न्यू एंट्रेंट्स कम हो जाएगा। तो आपके जो फैक्चुअल चीजें हैं वो आप डायग्राम के तौर पे बनाओ, उससे आपको पता चल जाएगा कि हर चीज हाई है, लो है, बार्गेनिंग पावर स्ट्रांग है, कम है, तो वो सब आपको एनालिसिस पता चल जाएगा और उसके हिसाब से फिर आप स्ट्रैटेजी बनाओ। Formulate strategy based on the conclusions. Clear है? तीन ही स्टेप है, gather information, analyse the result and display them on the diagram, formulate the strategy based on the conclusions. और फिर है although Porter's five force is valuable tool to analyze the industry structure and to formulate the firm strategy, it has its limitations and requires supplementary analysis to be done. मतलब सिर्फ ये एक एनालिसिस करके डायरेक्टली आप स्ट्रैटेजी नहीं बना सकते, इतनी डिपेंडेबल स्ट्रैटेजी ये नहीं है, बट एक सपोर्ट की तरह आप यूज कर सकते हो कि मेन स्ट्रैटेजी हो गई, अब सपोर्ट के लिए एक दो और एनालिसिस कर लिए, सबका अगर एक ही डायरेक्शन में रिजल्ट आ गया तो हम कर लेंगे। तो एज अ सप्लीमेंट्री टूल इसको आप यूज कर सकते हो to be done such as, इसके साथ साथ मतलब आपको और भी एनालिसिस करने चाहिए, तभी मतलब फुल प्रूफ हो जाएगा कि ये जो स्ट्रैटेजी इससे बनी है वो सही है। तो आपको इसके साथ साथ और भी एनालिसिस करने चाहिए, स्वट, पेस्ट और वैल्यू चेन एनालिसिस, ऐसे और एनालिसिस साथ में करने चाहिए, और वो एनालिसिस और ये एनालिसिस का सेम कंक्लूजन निकल रहा है तो आप डिपेंड करके अपनी स्ट्रैटेजी इसके बेसिस पे बना सकते हो। क्लियर है? तो ये है आपका इंट्रोडक्शन टू STRATEGIC MANAGEMENT। ठीक है, सारे पंचवर्ड्स हमने पढ़ लिए हैं, थोड़ा सा रिवीजन नोट्स भी घुमा लेते हैं, शायद कुछ और पंचवर्ड्स मिल जाए। चलो आ जाओ। ठीक है, इसमें भी सेम है, बहुत सारे ऑथर्स हैं, बहुत सारे डेफिनेशन हैं, तो आप बहुत ज़्यादा मगअप नहीं कर पाओगे। ठीक है, चलो ठीक है, फोर फेज हैं, environmental scanning, strategy formulation, strategy evaluation, control. ठीक है, फिर स्ट्रैटेजिक लीडरशिप का डेफिनेशन हमने पढ़ा। ठीक है, ये ऑथर का नाम है एज पर मे, ठीक है, ऑथर का नाम है, तो ये पूरा हमने पढ़ा है। ठीक है, सारे नाइन पढ़ लिए।
फिर ये भी हमने, अच्छा ये नहीं पढ़ा है, चलो ये पढ़ लेते हैं, ठीक है। Strategic management, functions and importance of professionals like company secretary. बोलो स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट में प्रोफेशनल्स का क्या काम है वो दिया हुआ है। तो सीएस का स्पेसिफिकली दिया हुआ है कि आप एडवाइजरी का काम कर सकते हो, स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट में एडवाइजरी दे सकते हो। फिर आप कम्युनिकेशन का काम कर सकते हो, stakeholder communication one of the key role है कंपनी सेक्रेटरी का, तो आप स्टेक होल्डर से कम्युनिकेशन का काम कर सकते हो। फ्लॉलेस डिस्क्लोजर एंड रिपोर्टिंग, बराबर रिपोर्टिंग वाला काम आप कर सकते हो। Board meetings and committee meetings conduct करवा सकते हो, कॉम्प्लायंसेस करवा सकते हो, one of the important role है। और फिर है बाहर के जो रेगुलेटर्स हैं वहां अगर आपको रिप्रेजेंट करने जाना है तो रिप्रेजेंटेशन का काम आप ले सकते हो। तो ऐसे छह रोल हैं प्रोफेशनल्स के जो स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट का पार्ट होते हैं, ठीक है। क्या क्या है? एडवाइजरी, कॉम्प्लायंस, रिप्रेजेंटेशन, फिर है आपका रिपोर्टिंग, और क्या था, चार तो हो गए कॉम्प्लायंसेस, ये board meetings, management of board meetings and committee meetings, और फिर है कम्युनिकेशन, ठीक है। ऐसे छह रोल आप निभा सकते हो एज अ प्रोफेशनल। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं, ठीक है। फिर है एनवायरमेंटल स्कैनिंग, सब सेम ही है, सिमिलर चीजें ही इसमें लिखी हुई हैं, ठीक है। सब हम ये भी पढ़ चुके हैं, सब बहुत बेसिक है, देख लेते हैं फटाफट। बोलो एक्सटर्नल माइक्रो एनवायरनमेंट, ठीक है। माइक्रो एनवायरनमेंट में क्या क्या आता है? माइक्रो एनवायरनमेंट, इमीडिएट एनवायरनमेंट में क्या क्या आता है, ठीक है। माइक्रो एनवायरनमेंट्स कंसर्व फैक्टर्स जो इमीडिएट एनवायरनमेंट में जिससे आप डेली इंटरेक्ट करते हो, इंटरनल फैक्टर्स हैं। बोलो तो supplier, customers, intermediaries, competitors and public, ठीक है। ये सारे आपके एक्सटर्नल माइक्रो एनवायरनमेंट में आते हैं। और इंटरनल में, सॉरी दोनों एक्सटर्नल एक्सटर्नल है, ठीक है। फिर मैक्रो फैक्टर्स हैं, बाहर के जो फैक्टर्स हैं, ठीक है। Economic environment, political legal environment, technological environment, technology, global और international environment, socio cultural environment, demographic, natural and ecological, ये सारे मैक्रो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है, ठीक है। इसमें खैर एक्चुअली क्वेश्चन ही नहीं आया आजकल, क्योंकि ये बहुत बेसिक है। इलेवन ट्वेल्थ से आप ये पढ़ रहे हो तो इसमें कुछ खास कॉम्प्लिकेटेड कुछ चीज़ें हैं नहीं, बहुत ही बेसिक चीज़ें हैं। और फिर आता है इंटरनल एनवायरनमेंट, इंटरनल जो चीज़ें आप खुद बनाते हो, तो उसमें इंटरनल में क्या क्या आता है भाई? वैल्यू सिस्टम, आपका वैल्यू सिस्टम आप बनाते हो, कहीं ना कहीं वो विजन में इनकॉर्पोरेटेड होता है, मिशन में इनकॉर्पोरेट होता है, आपके ए ओ ए एम ओ ए में आप कहीं ना कहीं उसको इनकॉर्पोरेट कर देते हो, कल्चर बनाते हो, कोड ऑफ कंडक्ट में डाल देते हो। तो value system is an internal environment. फिर है आपका मिशन एंड ऑब्जेक्टिव्स, आपका ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर, कॉर्पोरेट कल्चर, बराबर। कॉर्पोरेट कल्चर भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपके टाइमिंग्स, आपका जो क्या बोल सकते हैं, रिपोर्टिंग टाइमिंग्स, वर्क कल्चर, पहनावा, ठीक है, ओवरऑल आप कैसे दिखोगे, क्या पहन सकते हो, क्या नहीं पहन सकते हो, सिटिंग अरेंजमेंट कैसी है ऑफिस में, हर चीज, कैमरेज लगे नहीं लगे हैं, बहुत कॉर्पोरेट कल्चर का एक पार्ट होता है। फिर है quality of human resources, labour unions हैं कि नहीं है, और physical resources and technological capabilities. ये सब इंटरनल फैक्टर्स हैं जो आप डिसाइड करते हो कि आपको हर चीज कितनी रखनी है, कैसे टाइप से रखनी है, तो ये सब इंटरनल फैक्टर्स में आते हैं। और फिर जो हमने ये तो पूरा ही पढ़ लिया था, ठीक है, ये पूरा ही पढ़ लिया था, क्लियर है। तो थोड़ा सा मैं आपसे कहूंगा पॉज करके ये बस इंटरनल एक्सटर्नल फैक्टर थोड़ा पढ़ लो, क्योंकि मैंने ज़्यादा डिटेल में नहीं बताया है और इस पर आप देखोगे तो क्वेश्चन भी कुछ खास आए नहीं है, तो ये आप थोड़ा सा आप पढ़ लो कि बहुत बेसिक है, मैं क्या बताऊं, रीड करेंगे तो बहुत लंबा टाइम जाएगा, इतना इंपॉर्टेंट है नहीं। तो, तो अपने तरफ से आप 10-15 मिनट थोड़ा सा कर ही लो, कसर मत छोड़ो, ठीक है, ठीक है, पॉज कर लो अच्छे से, बस ये इतना सा जो है ना इंटरनल एक्सटर्नल फैक्टर्स जो है ये थोड़ा सा पढ़ लो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी पूरा मैंने आपको कवर करवा के दे दिया है, पॉटर एनालिसिस भी हमने काफी डिटेल कर लिया है। तो ये था आपका चैप्टर नंबर 12, ठीक है, पॉज करके पढ़ लो, रिक्वेस्ट, ठीक है। फिर हम आगे बढ़ेंगे, फिर हम चैप्टर नंबर 13 पढ़ेंगे, business policy and formulation of functional strategy, policy and functional strategy हम अभी स्टार्ट करेंगे, ठीक है, फटाफट थोड़ा सा पढ़ लो। चलो let's start next chapter, chapter 13, business policy and formulation of functional strategy. चलो पॉज करके साथ साथ में आई होप आप पढ़ते जा रहे हो, ठीक है। चलो तो क्या होता है सर, बिजनेस पॉलिसी क्या होता है? बिजनेस पॉलिसी है कि जब भी आप काम किसी को डेलीगेट करते हो, ठीक है, top management middle level management को काम डेलीगेट करती है, middle level management lower level of management को काम डेलीगेट करती है, ठीक है, हमेशा काम लोअर द लेवल डेलीगेट होते जाता है। अब आपको यह भी तो बताना पड़ेगा उनको कि ये काम करना कैसे है, इनके रूल्स एंड रेगुलेशंस क्या होंगे, इनके प्रोसीजर्स क्या होंगे। क्या हर छोटी छोटी बात के लिए बार बार मेरे से पूछने आओगे आप? नहीं ना। तो आप पहले ही सारे स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस दे दो कि ये प्रॉब्लम गई तो ऐसा कर लेना, ऐसा है तो ऐसा कर लेना, क्योंकि आपको एक्सपीरियंस है, आप ये काम पहली बार डेलीगेट नहीं कर रहे हो, ये सारा काम आप पहले खुद ही करते थे, आप कर चुके हो पास में, तो आपको पता होता है कि भाई क्या क्या प्रॉब्लम जाती है, क्या प्रोसीजर्स फॉलो करने होते हैं, तो आप पहले से ही बता दो ताकि आपका टाइम वेस्ट न हो। तो बिजनेस पॉलिसी क्या है, स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शंस है कि जब भी आप काम डेलीगेट करते हो तो उनको पावर्स दे दो, उनको सब बता दो और हमसे भाई बार बार पूछने की जरूरत नहीं है। अगर आप जैसा पॉलिसी में लिखा है वैसा ही कर रहे हो तो हमको पूछने बताने की जरूरत नहीं है। अगर आप पॉलिसी में कुछ कवर्ड नहीं है और आपको समझ में नहीं आ रहा, या पॉलिसी में कोई चीज लिखी है आपको अलग ढंग से करनी है, तो आप मेरे से पूछो। बार बार हर छोटी चीज के लिए मेरे को तंग मत करो। तो इसके लिए ही बनती है बिजनेस पॉलिसी, ठीक है। चलो, तो business policy are the guidelines, बराबर, गाइडलाइंस हैं, मतलब प्रोसीजर्स होते हैं, कुछ टिप्स होती हैं, कुछ क्लैरिफिकेशंस होती हैं, कुछ प्रॉब्लम एरियाज होते हैं, उसको कैसे टैकल करते हैं, तो वो सब बताया जाता है। Guidelines developed by an organisation to govern the actions of those who are a part of it, ठीक है। जो भी लोग उसमें इन्वॉल्व हैं, जो भी कोई काम आप कर रहे हो उसमें जो भी लोग इन्वॉल्व हैं उनको क्या करना है, कैसे करना है, ये सब आप बताते हो। Business policy defines the scope, scope within which decisions may be taken by the subordinates in an organization, बराबर। सबॉर्डिनेट्स क्या हैं? जो भी लोग आपके अंडर में आते हैं, जो आपको रिपोर्ट करते हैं, वो कोई भी काम जो आपने उनको दिया है वो कैसे करेंगे, तो बिना आपसे पूछे, बिना आपको बताए वो काम अगर खुद कर सकते हैं तो बस आप उसको गाइडलाइंस दे दो, ठीक है। आप स्कोप बता दो कि ये सारे काम इसमें जो भी आएगा वो आप कर लो, कैसे करना है, ये करना है, वो करना है, सब पॉलिसी में लिखा हुआ है। पॉलिसी पढ़ के ये करके आप सब खुद कर लो, ठीक है, तो आपका टाइम बच जाता है। It permits lower level of management to deal with the routine problems issues on their own. आए ख्याल में आप खुद सामना कर लो, जो भी चीजें आपको गाइडेंस के तौर पे लगेंगी वो हमने ऑलरेडी आपको बिजनेस पॉलिसी के अंदर बता दिया है, ठीक है, without reverting back to the top management for the purpose of decision making. समझ में आ रहा है? तो इससे फायदा क्या होता है, आपका टाइम बचता है, टॉप मैनेजमेंट काम दे देगी, पॉलिसी बता देगी और छुटकारा, बाकी सब lower level of management policy पढ़ के अपना काम वो कर लेगी, ठीक है। अब क्या फायदा होना चाहिए, क्योंकि देखो बना कोई और रहा है और वो पॉलिसी यूज किसी और को करनी है। बेसिकली बिजनेस पॉलिसी क्या है, एक कम्युनिकेशन है, आप कुछ बता रहे हो, वो कोई चीज कम्युनिकेट कर रही है। जब भी आप कोई चीज ऐसी बनाते हो जो कुछ चीजें कम्युनिकेट करती है तो उनको समझ में आना चाहिए, ठीक है। बनाने वाला पर्सन कोई और है, यूज करने वाला कोई पर्सन और है, तो इसमें कुछ चीजें आपको ध्यान रखनी होती हैं। क्या क्या कि भाई पॉलिसी जो भी है must have the basic feature of being specific और डेफिनेट, ठीक है। मतलब एग्जैक्ट क्या टॉपिक पे आप गाइड कर रहे हो, क्या टॉपिक पे आप बोल रहे हो, वो एग्जैक्ट एक टॉपिक पे होना चाहिए। मतलब ऐसा ना हो कि पढ़ के पता ही नहीं चले कि आप क्या चीज के बारे में बात कर रहे हो, ठीक है। तो आपको स्पेसिफिक रहना है, फिर वो क्लियर एंड अनएम्बिगुअस होनी चाहिए, कंफ्यूजिंग लैंग्वेज यूज नहीं करनी है, गोल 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 घुमा के आप बातें कर रहे हो, समझ में नहीं आना कि बोलना क्या चाहते हो, तो वो क्लियर होनी चाहिए।
कौन सी चीज पे कह रहे हो वो भी क्लियर होनी चाहिए, वो स्पेसिफिक होनी चाहिए। जो भी चीज आप समझा रहे हो वो भी क्लियर एंड अनएम्बिगुअस होनी चाहिए, कंफ्यूजिंग नहीं होनी चाहिए। फिर पॉलिसी जो भी है वो यूनिफॉर्म होनी चाहिए, क्योंकि आप अलग अलग आपका स्कोप होगा, अलग अलग डिपार्टमेंट्स, अलग अलग डिविजन्स, अलग अलग टॉपिक से रिलेटेड आपने चीजें बताई होंगी, तो उसमें कॉन्ट्राडिक्शन नहीं होना चाहिए कि ये काम कर रहे हैं तो यहां अलग बता रहे हो, उसी से रिलेटेड कोई दूसरा काम कर रहे हैं तो उसके लिए अलग बता रहे हो, तो अलग अलग नहीं बताना है, ठीक है। कॉन्ट्राडिक्शन नहीं होना चाहिए, यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए and reliable enough to be efficiently followed by the subordinate, ठीक है। भरोसे लायक होनी चाहिए, डिटेल्ड होनी चाहिए, ताकि सामने वाला उसके भरोसे पूरा काम कर सके। फिर वो same appropriate to the goals होनी चाहिए, आपका जो एंड गोल है उससे उसके डायरेक्शन में ही होनी चाहिए, कॉन्फ्लिक्टिंग नहीं होनी चाहिए। फिर है simple and easy to understand, क्योंकि ये कम्युनिकेशन है, मैंने बताया ना, इजी टू अंडरस्टैंड होनी चाहिए, ठीक है। कॉम्प्रहेंसिव होनी चाहिए कि जो टॉपिक या जो प्रॉब्लम एरिया है वो पूरा प्रॉब्लम सॉल्व कर ले। प्रॉब्लम में अगर मल्टीपल क्वेश्चंस होते हैं, चार क्वेश्चंस हैं, तीन क्वेश्चंस कवर्ड हैं, एक क्वेश्चन कवर्ड ही नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए, पूरी प्रॉब्लम सॉल्व हो जानी चाहिए, तो वो कॉम्प्रहेंसिव होनी चाहिए to be able to solve the entire problem. फिर है फ्लेक्सिबल, ठीक है, समय के साथ साथ प्रॉब्लम्स बदलते जाते हैं। आपने जो प्रॉब्लम फेस किए थे, अब अब जो प्रॉब्लम लोग फेस करेंगे फ्यूचर में एग्जैक्टली सेम तो नहीं होंगे, थोड़ा थोड़ा चेंज होते रहता है, तो आपकी जो पॉलिसी है वो थोड़ी सी फ्लेक्सिबल होनी चाहिए। मल्टीपल तरीके, कोई भी चीज को करने के मल्टीपल तरीके होते हैं, जो आप यूज करते हो बस वो एक ही रास्ता है, वो ही बेस्ट है, जरूरी नहीं है। अगर कोई चीज को मल्टीपल तरीके से किया जा सकता है तो आपको फ्लेक्सिबिलिटी पॉलिसी के अंदर प्रोवाइड करना चाहिए, डिक्टेट नहीं करना चाहिए, थोड़ी सी फ्लेक्सिबिलिटी देनी चाहिए। फिर है स्टेबल होना चाहिए, बार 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 चेंज मत करो, क्योंकि प्रॉब्लम तो सेम है, ठीक है, बार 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 चीजों को चेंज मत करो, स्टेबल पॉलिसी रखो, ठीक है। Policy should be stable to avoid the scope of any indecisiveness and uncertainty in the minds of those who look into for the guidance, ठीक है। अनसर्टेनिटी नहीं होनी चाहिए कि यार पहले कुछ और बताया था, अब कुछ और बता रहे हैं, अब कह रहे हैं कि और बदलेंगे, तो अनसर्टेनिटी नहीं होनी चाहिए। पॉलिसी स्टेबल रखो, उसको कंसिस्टेंट रखो, तो जो यूज कर रहा है उसको प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो ये सारे फीचर्स आपके होने चाहिए, specific, clear, unambiguous, uniform, reliable, appropriate to the goals, simple and easy to understand, comprehensive मतलब वाइड कवर होना चाहिए, टॉपिक पूरा कवर होना चाहिए, flexible in application and stable. तो ये सारे फीचर्स होने चाहिए, ठीक है। अब आते हैं एक अच्छा बहुत बड़ा टॉपिक है, इसमें से भी एक आध क्वेश्चन हर अटेम्प्ट में आता ही है, ठीक है। विजन मिशन के बिना आपका पेपर बन ही नहीं सकता, एक दो या तीन क्वेश्चन इस पे आते ही आते हैं, ठीक है, अच्छे से डिटेल में पढ़ते हैं। चलो आ जाओ, तो सब पहले एकदम मैं बेसिक फंडामेंटल पॉइंट्स बता देता हूं। बोलो, विजन का मतलब क्या होता है? पहले तो विजन क्या होता है? लॉन्ग टर्म होता है, फ्यूचरिस्टिक होता है। आप क्या हासिल करना चाहते हो लॉन्ग टर्म में, वो आपका विजन स्टेटमेंट बताता है। फिर मिशन स्टेटमेंट क्या है? मिशन स्टेटमेंट प्रेजेंट के बारे में बात करता है कि अभी आप क्या कर रहे हो, क्या प्रोडक्ट्स में डील कर रहे हो, आपके टारगेट कस्टमर्स कौन है, समझ रहे हो, सब प्रेजेंट के बारे में बात करता है और कैसे आप वो विजन तक पहुंचोगे वो भी उसके बारे में भी बात करता है, ठीक है। लेकिन वो प्रेजेंट के बारे में है, वो शॉर्ट टर्म होता है। विजन लॉन्ग टर्म होता है, मिशन शॉर्ट टर्म होता है, ठीक है। फीचर्स पहले आप ख्याल में रखो, ठीक है। ये प्रेजेंट के बारे में बात करता है, ये फ्यूचर के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। फिर ठीक है, फिर है कि कौन सा क्वेश्चन ये आंसर करता है, तो ये फेमस है कि भाई विजन क्या आंसर करेगा कि आप कहां जाना चाहते हो, where do we aim to be, आप कहां जाना चाहते हो, कहां पहुंचना चाहते हो, वो बताता है विजन स्टेटमेंट। और मिशन स्टेटमेंट बना, बताता है what we do, what do we do, अभी आप क्या करते हो, क्या करते हो मतलब कौन से प्रोडक्ट्स में डील करते हो, कौन से सर्विसेज में डील करते हो, कौन सी इंडस्ट्री में डील करते हो, समझ रहे हो। तो अभी आप क्या करते हो and what makes us different, ठीक है, बाकी कॉम्पिटिटर्स से हम क्या चीजें अलग कर रहे हैं, मतलब सब प्रेजेंट के बारे में होता है, ठीक है। फिर है कि मिशन स्टेटमेंट क्या है भाई, talks about how, how you will get to where you want to be, मतलब आप विजन स्टेटमेंट कैसे हासिल करोगे, स्टेप बाय स्टेप, एक एक साल कैसे आप आगे बढ़ते जाओगे, क्या क्या चीजें अचीव करोगे कि लॉन्ग टर्म में जाके हम मान सकते हैं कि आप विजन स्टेटमेंट अचीव कर लोगे, ठीक है। तो कैसे, एक रास्ता, एक पाथ भी रिफ्लेक्ट करता है मिशन स्टेटमेंट। तो how do we get where do, uh, where we want to be and defines the purpose and the primary objectives related to your customer needs and team values, ठीक है, कि आप की जो ऑडियंस है वो कैसी है, उनकी क्या नीड्स हैं जो आप फुलफिल करने वाले हो, आपके टीम गोल्स क्या हैं, टीम वैल्यूज क्या हैं, कैसे आप काम करते हो, ठीक है, वो भी वर्क एथिक्स के बारे में भी आप बात कर सकते हो। और फिर है विजन स्टेटमेंट आउटलाइंस वेयर, ठीक है, where you want to be, communicates both the purpose and the values of your business, ठीक है। पंच वर्ड्स पे ध्यान दो आप, ये हमेशा वेयर के बारे में बात करता है और ये हमेशा हाउ के बारे में बात करता है। फिर है function, it lists the broad goals for which organisation is formed, its prime function is internal, ठीक है, इंटरनल है कि भाई आपके जो एम्प्लॉइज हैं, आपसे जो जुड़े हुए हैं, जो आपका इंटरनल एनवायरनमेंट है, उसको कम्युनिकेट करने के लिए मिशन स्टेटमेंट होता है। और ये जो है ये एक्सटर्नल है, it list out where you see yourself some years from now, it inspires you to give your best, it shapes your understanding of why you are working here, ठीक है, क्या हासिल करना चाहते हो। तो ये मोस्टली आउटसाइडर्स के लिए होता है, जो आपसे जुड़ना चाहते हैं, जो आप में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, ठीक है, उनको ये पता करना होता है कि आप अल्टीमेटली कहां पहुंचना चाहते हो। तो ये आउटसाइड कम्युनिकेशन के लिए ज्यादा यूज होता है और ये इंटरनल कम्युनिकेशन के लिए ज्यादा यूज होता है।
तो prime function of mission statement is internal to define the key measure और measures of the organisation success and its prime audience is, मतलब क्या प्राइम ऑडियंस है, leadership team and stock holders, ठीक है। इंटरनल जो आपका इमीडिएट एनवायरनमेंट है उस, उससे बातचीत करने के लिए, उसको कुछ बताने के लिए ये मिशन स्टेटमेंट होता है। फिर इसको आप चेंज कर सकते हो कि नहीं, या चेंज करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, ठीक है। Your mission statement may change, ठीक है, मिशन स्टेटमेंट आप चेंज कर सकते हो, but it should still tie back to your core values, customer needs and vision. मतलब बिना इसको चेंज करते हुए आप बाकी चीजें चेंज कर सकते हो। कस्टमर नीड्स जो आप सेटिस्फाई करना चाहते हो, आपके जो कोर वैल्यूज हैं, ये चीजें आप चेंज नहीं कर सकते हो, लेकिन बाकी चीजें जो होती हैं वो आप चेंज कर सकते हो। और विजन स्टेटमेंट तो चेंज करना नहीं चाहिए क्योंकि वो अल्टीमेट गोल बताता है। आप अल्टीमेट गोल कैसे चेंज कर सकते हो? तो कोशिश करना है कि विजन स्टेटमेंट आप चेंज करो ही ना। As your organization evolves, you might feel tempted to change your vision. However, mission or vision statements explains your organization's foundation, so change should be kept to the minimum. ठीक है, मतलब दोनों में लगभग लगभग सिमिलर अप्रोच ही है कि आपको चेंज नहीं करना चाहिए, कर भी रहे हो तो हल्के फुल्के चेंज आप कर सकते हो, बहुत बहुत बड़ा 360 डिग्री चेंज आप नहीं कर सकते हो, ये कंफ्यूज कर देगा सबको कि आप चाहते क्या हो, ठीक है। चलो फिर है कि ये डेवलप करते समय आपको क्या सवाल पूछने चाहिए, मतलब ये स्टेटमेंट्स क्या सवालों के जवाब देने चाहिए। तो बनाते समय ही आपको ये सवाल पूछने हैं और वो सवालों के जवाब उसमें कवर करने हैं। तो क्या-क्या सवाल है डेवलपिंग, डेवलपिंग अ स्टेटमेंट। पहला है मिशन में what do we do today, ठीक है, अभी हम क्या करते हैं, क्या प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज में अभी करंटली हम डील करते हैं। For whom do we do it, मतलब कस्टमर टारगेट ऑडियंस कौन है। व्हाट इज द बेनिफिट, मतलब क्या बेनिफिट देते हैं, क्या सर्विस देते हैं या क्वालिटी देते हैं, क्या अलग करते हैं, ठीक है। In other words, why do we do what we do and what and for whom and why we do. समझ रहे हो क्या करते हैं, कैसे करते हो, किसके लिए करते हैं। तो ये बेसिक सवाल आपको जवाब मतलब मिल जाना चाहिए मिशन स्टेटमेंट में। तो ऐसा ही स्टेटमेंट डेवलप करना है जो ये सारे सवालों का जवाब दे दे। फिर है विजन स्टेटमेंट पढ़ रहे तो वो क्या सवालों के जवाब देना चाहिए, where do we want to be going forward, ठीक है, कहां हमको पहुंचना है फ्यूचर में going forward. When do we want to reach that stage, ठीक है, कितना टाइम फ्रेम लगेगा, and how do we want to do it, ठीक है, कैसे करेंगे, क्या मींस करेंगे, क्या अप्रोच होगी, वो सब भी आप उसमें बता सकते हो। जैसे सस्टेनेबिलिटी होती है, हमको सस्टेनेबल मैनर में कोई चीज अचीव करनी है, हमको फास्ट करनी है, समझ रहे हो, कोई ना कोई अप्रोच है जिसको आप बता सकते हो।
क्लियर है? तो काफी अलग है। और फिर है फीचर्स ऑफ इफेक्टिव स्टेटमेंट। एक अच्छा स्टेटमेंट में क्या फीचर्स होने चाहिए, आपका स्टेटमेंट इफेक्टिव है इसके लिए क्या फीचर्स आपके मिशन या विजन स्टेटमेंट में होना चाहिए। Purpose and values of organisation, who are the organisation's primary clients, ठीक है, क्लाइंट्स उसमें आने चाहिए। What are the responsibilities of the organisation towards the clients, ठीक है, क्लाइंट्स की तरफ आपकी जिम्मेदारी क्या है ये भी आपका कवर होना चाहिए। फिर है clarity and lack of ambiguity, describing a bright future, memorable, engaging expression, realistic aspirations, achievable alignment with the values and culture, ठीक है, फीचर्स हैं जो एक इफेक्टिव स्टेटमेंट में होने चाहिए। क्लियर है? बढ़े आगे आ जाओ। अब है strategic levels of the organisation, ठीक है, कितने लेवल के स्ट्रैटेजीज होते हैं और उन इंडिविजुअल एक एक स्ट्रैटेजी में क्या फीचर्स होते हैं, ठीक है। चलो, तो कितने स्ट्रैटेजिक लेवल्स हैं? तीन लेवल्स हैं। पहला है corporate level strategy, top management जो बनाएगी, ठीक है, कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रैटेजी जो टॉप मैनेजमेंट बनाएगी और जो क्या सवाल का जवाब देगी, what businesses should we invest in, मतलब हम ओवरऑल लेवल पे सोच रहे हैं कि एज अ बिजनेस हमको क्या क्या बिजनेसेस में पैसा लगाना चाहिए। मतलब आपको मल्टी बिजनेस सोचना है कि मैं बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन हूं, मैं टाटा हूं, रिलायंस हूं, अडानी हूं, ठीक है, ये सब हूं, तो वो तो सौ सौ बिजनेस कर रहे हैं। तो जब आप सोच रहे हो एट अ ऑर्गेनाइजेशन लेवल कि आप कौन से बिजनेस में इन्वेस्ट करो, तो वो होता है कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रैटेजी, जो कौन बनाएगा, टॉप लेवल मैनेजमेंट। फिर है बिजनेस स्ट्रैटेजी, जो एक पर्टिकुलर बिजनेस में आप कैसे जीतोगे, कैसे लड़ोगे, आपका क्या कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है, क्या डिफरेंशिएशन आप लाओगे, कैसे कंपटीशन से कैसे लड़ोगे, तो ये जब आप स्ट्रैटेजी बना रहे हो तो वो होता है बिजनेस लेवल स्ट्रैटेजी, क्योंकि वो सिर्फ एक पर्टिकुलर बिजनेस के लिए ही होता है। आप सिर्फ एक बिजनेस के बारे में ही बातचीत कर रहे हो, overall organisation, overall businesses, overall चीज नहीं सोच रहे हो। आप सिर्फ एक पर्टिकुलर बिजनेस के बारे में ही, उसमें आप उस फील्ड में कैसे जीतोगे, लड़ोगे, कोर वैल्यूज क्या बनाओगे, कॉम्पिटिटिव एडवांटेज क्या क्रिएट करोगे, वो आप इसमें बताते हो, ठीक है। तो इससे क्या सवाल का जवाब मिलेगा, what competitive methods do we invest in to achieve the competitive advantage. तो कंपटीशन को कैसे बीट करेंगे, कॉम्पिटिटर के कंपैरिजन में कॉम्पिटिटिव एडवांटेज आप क्या क्रिएट करोगे, आपका पॉइंट क्या है जीतने का, क्या डिफरेंशिएशन है, वो होता है बिजनेस स्ट्रेटेजी। और ये कौन बनाएगा, मिडिल लेवल मैनेजमेंट, ठीक है, middle level management business to business, business level strategies बनाएंगे। और फिर है फंक्शनल स्ट्रेटेजी, जो कौन बनाएगा, लोअर लेवल ऑफ मैनेजमेंट, यानी फंक्शनल जो हेड्स होते हैं वो बनाएंगे।
लोअर लेवल ऑफ मैनेजमेंट इसको बनाती है, ठीक है। और क्या सवाल का जवाब देगी? व्हाट फाइनेंशियल मार्केटिंग ऑपरेशंस, ठीक है, क्या है, फंक्शंस है ना, इसलिए इसका नाम भी क्या है, functional strategy. What financial marketing operations and other strategy will important to implement the business strategy. मेरे बिजनेस स्ट्रेटजी को इंप्लीमेंट करने के लिए फंक्शनल लेवल पे मुझे क्या करना है, फंक्शन की भी स्ट्रेटजी बनानी पड़ेगी to support the business strategy. Overall business strategy को सपोर्ट करने के लिए फाइनेंशियल मार्केटिंग एक एक जो फंक्शन है उसके अंदर मुझे क्या करना है ताकि मैं वो बिजनेस स्ट्रेटजी अचीव कर लूं, तो वो होती है फंक्शनल स्ट्रेटजी। क्लियर है? अब एक एक डिटेल में पढ़ते हैं, आ जाओ। तो कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटजी में क्या है भाई, पहले तो वो ये बताएगी कौन से बिजनेस में आपको इन्वेस्ट करना चाहिए, ये कौन बनाएगा, टॉप लेवल मैनेजमेंट। फिर ये क्या होता है, ये लॉन्ग टर्म स्ट्रेटजी, बरोबर, क्योंकि आप कौन से बिजनेस में इन्वेस्ट करोगे ये कोई शॉर्ट टर्म डिसीजन तो है ही नहीं ना। एक बार आपने बिजनेस में पैसा लगा दिया तो वो तो इन्वेस्टमेंट होती है ना, वो हमेशा लॉन्ग टर्म होती है, ठीक है। तो लॉन्ग टर्म स्ट्रैटेजी होती है कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रैटेजी। फिर ये है essence of the strategic planning process, ठीक है। जो भी आप स्ट्रैटेजिक प्लानिंग करते हो उसका एसेंस, उसकी जो कोर मेन चीज है वो ये स्ट्रैटेजी होती है। ये जो स्ट्रैटेजी है इसी के हिसाब से आप स्ट्रैटेजिक प्लानिंग करते हो। डिटरमाइंस द ग्रोथ ऑब्जेक्टिव, बराबर, आपका लॉन्ग टर्म जो ग्रोथ ऑब्जेक्टिव है वो इसी से पता चलेगा। Highlights the pattern of business move, ठीक है, एक बिजनेस का क्या मूव है, कौन से टाइप के बिजनेसेस में वो जा रहा है, उससे उसका फ्यूचर आप थोड़ा सा अंदाजा लगा सकते हो, ठीक है, कि कौन से बिजनेस से वो विड्रॉ कर रहा है, कौन से नए बिजनेस में वो जा रहा है, क्या एक्सप्लोर कर रहा है। तो इससे बिजनेस मूव्स आप समझ सकते हो टॉप मैनेजमेंट का क्या है। Defines how the firm will remain sustainable in the long run, बरोबर, आप सस्टेनेबल कैसे रहोगे, कौन से बिजनेसेस पे आप डिपेंड करते हो, कौन से बिजनेसेस लॉन्ग टर्म है, कौन से बिजनेसेस शॉर्ट टर्म है, तो आप लॉन्ग रन में कैसे बने रहोगे मार्केट में, ये भी इससे पता चलता है। फिर है occupies the highest level of strategic decision making, क्योंकि ये कौन बना रहा है, टॉप लेवल मैनेजमेंट, तो ये हाईएस्ट लेवल है डिसीजन मेकिंग की। Covers actions dealing with the objectives of firm, ठीक है, ऑब्जेक्टिव फर्म क्या है, acquisition, allocation of resources and coordination of the strategies of the various SBU for the optimal performance. कहां कितना पैसा लगाना है, क्योंकि आप ओवरऑल लेवल पे सोच रहे हो, भाई मेरा पूरा ग्रुप है, मेरे पास एक लाख करोड़ रुपए हैं, अब मैं सोचूंगा कि मुझे कौन से बिजनेस में कितना डालना है, कहां कितना रिटर्न मिल सकता है, कौन सा सस्टेनेबल है, कौन सा नहीं है। तो जब मैं ओवरऑल बिजनेस लेवल पे, ओवरऑल मतलब कॉर्पोरेट लेवल पे देख रहा हूं कि कौन से बिजनेस में मुझे कितना पैसा डालना चाहिए, कौन सा रिसोर्स कहां लगाना चाहिए, तो वो कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटेजी में होता है।
The more the aptness यानी accuracy, the more the aptness in the degree of corporate level strategy, the higher will be the chances of firm success in the market. ठीक है, एज अ फर्म आप कितने सक्सेस हो सकते हो, इसके चांसेस है कि आपकी कितनी अच्छी बनती है कॉर्पोरेट स्ट्रेटजी, कितने दिमाग लगा के एप्टनेस से आप उसको बनाते हो। Corporate strategy is not the sum total of business strategy. ठीक है, तो ऐसा नहीं होता कि बस सारे बिजनेस स्ट्रेटजी को मिला दो वही आपका ओवरऑल स्ट्रेटजी होगा, ऐसा नहीं होता, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। कॉर्पोरेट स्ट्रेटजी अलग ही मतलब सोच से बनाई जाती है और फिर जब बिजनेस लेवल में उसको आप डिवाइड करते हो तो वो अलग बनती है, समझ रहे हो। ऐसा नहीं कि बस आप टू प्लस टू फोर हो जाएगा, ऐसा नहीं है, टू प्लस टू फाइव है, समझ रहे हो। तो ऐसा टू प्लस टू फोर नहीं होता, काफी और भी चीजें होती हैं जो बिजनेस स्ट्रेटजी के अलावा भी आप सोचते हो कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटजी में। अब ये कौन सी अप्रोच यूज करेगी? एक्सट्रोवर्टेड। ये एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के हिसाब से होती है कि एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में क्या चल रहा है, रिसोर्सेज क्या है, कंट्री क्या है, जीडीपी क्या है, समझ रहे हो, बाहर के एनवायरनमेंट के हिसाब से आप ये बनाते हो, which links the business with its environment. Strategies अब क्या होती है, कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटजी क्या हो सकती है, ठीक है, इसमें काफी बच्चों को कंफ्यूजन होता है, तो भैया ये ध्यान से देखना। तो ये हो सकती है एक्सपांशन, कि as a group, as a firm आप एक्सपांशन का स्ट्रेटजी रख रहे हो, तो आपका बिजनेस लेवल पे भी वही होगा भाई, हर बिजनेस को कैसे ग्रो करना है, कैसे एक्सपांड करना है, क्या तरीका होना चाहिए। अलग-अलग तरीके होते हैं ना एक्सपांशन के, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक, खुद ब्रांचेस भी खोल सकते हो, किसी को टेक ओवर भी कर सकते हो, तो अप्रोच होती है। तो बिजनेस लेवल पे आप फिर वो इंप्लीमेंट करोगे, तो as a organisation, as a corporate आप एक्सपांशन स्ट्रेटजी यूज कर सकते हो। फिर आप स्टेबिलिटी पे रख सकते हो भाई, अगर आप ऑलरेडी बहुत ज्यादा ग्रो हो गए हो, ऑलरेडी बहुत आपका मार्केट शेयर बहुत ज्यादा है, बहुत बड़े ग्रुप हो आप, टाटा ग्रुप हो, तो आप और कितना ग्रो होंगे भाई? ऑलरेडी हर कंट्री में आपके ब्रांचेस हैं, अपनी खुद की कंट्री में पता नहीं कितनी ब्रांचेस हैं, तो एक लिमिट होती है ना। तो एक स्टेज पे आपके आपको स्टेबिलिटी भी मेंटेन करनी होती है, तो स्टेबिलिटी स्ट्रेटेजी भी आप एज अ कॉर्पोरेट रख सकते हो। और फिर है रिट्रेंचमेंट, कि आपको अब डिक्लाइन स्टेज में आप आ गए हो, धीरे धीरे आपको लेवल ऑफ ऑपरेशंस या नंबर ऑफ बिजनेस घटाना पड़ेगा, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। तो ऐसे तीन स्ट्रेटजीज हो सकते हैं कॉर्पोरेट लेवल पे, ठीक है, expansion, stability, retrenchment, expansion, stability, retrenchment, बोल रहे हो साथ साथ में। तो ये तीन टाइप के स्ट्रेटजीज हो सकते हैं। तो इसमें कुछ भी क्वेश्चन आ सकता है भाई, स्ट्रेटजीज दी हैं, बताओ ये कॉर्पोरेट लेवल की हैं, बिजनेस लेवल की हैं कि फंक्शनल लेवल है, या पूछा रहेगा कि भाई इनमें से कौन सी स्ट्रेटजी कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटजी है, इसमें से कौन सी स्ट्रेटजी कॉर्पोरेट स्ट्रेटजी नहीं है, ऐसा भी पूछ सकते हैं, ठीक है। एक्सपांशन, स्टेबिलिटी, रिट्रेंचमेंट, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। फिर है बिजनेस स्ट्रेटजी, ठीक है, मतलब आप एक सिर्फ एक पर्टिकुलर बिजनेस में क्या करोगे, कैसे लड़ोगे कंपटीशन से, क्या एडवांटेज बनाओगे, उसके बारे में बिजनेस स्ट्रेटजी बात करती है। और एक कौन बनाता है? मिडिल लेवल मैनेजमेंट, और ये शॉर्ट टर्म होती है, ठीक है, शॉर्ट टर्म स्ट्रेटजी है। Applicable in those organizations which have different businesses and each business is treated as a SBU, ठीक है। एसबीयू का कंसेप्ट आपको पता होगा, क्या ऐसा बड़ा बिजनेस है, ऐसा बिजनेस है जिसका एनवायरनमेंट काफी अलग है, और एनवायरनमेंट अलग होने के वजह से उनकी अलग से स्ट्रैटेजी बनाना जरूरी है। कॉमन स्ट्रैटेजीज उन बिजनेस पे नहीं अप्लाई हो सकती क्योंकि वो कोई छोटे मोटे बिजनेसेस नहीं है, बहुत बड़े बिजनेस है, अपने आप में उनका अपना खुद का एनवायरनमेंट है, अपने आप में वो फंड रेज कर सकते हैं, तो उसको आप एसबीयू डिक्लेयर कर देते हो। और एसबीयू डिक्लेयर करने से क्या हो जाता है, उनकी स्ट्रैटेजीज अलग से बनती है, कॉर्पोरेट स्ट्रैटेजी के तहत वो कवर नहीं होते, उनकी खुद की बिजनेस स्ट्रैटेजी होती है कि कैसे चलना है, कहां से पैसे लेना है, क्या करना है, वो सब खुद का उनका स्ट्रैटेजी होता है, ठीक है। तो जहां भी एसबीयू का कंसेप्ट है वहां वहां आप बिजनेस स्ट्रैटेजी बनाते हो उनके लिए सेपरेट। फिर है where SBU concept is applied, each SBU sets its own strategy, ठीक है, आप खुद की स्ट्रेटजी बनाते हो to make use the best use of its resources given the environment in faces, ठीक है। तो अलग अलग बिजनेस एसबीयू अलग अलग एनवायरनमेंट फेस करता है, उनके चैलेंजेस अलग होते हैं, उनका interaction with the external environment काफी अलग होता है, और इसीलिए वो अपने एनवायरनमेंट से कैसे डील करेंगे इसकी उनकी अलग स्ट्रेटेजी होना जरूरी है। और फिर ये with in the overall strategy होगी, ठीक है, एकदम आप आउट ऑफ बॉक्स भी नहीं कर सकते, आप कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर सकते अपने कॉर्पोरेट स्ट्रेटेजी से। अगर हम एक्सपांशन स्ट्रेटजी यूज कर रहे हैं तो एक्सपांशन स्ट्रेटजी के तहत ही आपकी अलग से स्ट्रेटेजी बनेगी, पर आप ओवरऑल ऑर्गेनाइजेशन के स्ट्रेटेजी के विद इन में ही आओगे, ठीक है। Operates within the overall strategies of the organisation, overall strategy मतलब कॉर्पोरेट स्ट्रेटजी। फिर इसका देखो इंट्रोवर्टेड अप्रोच है कि मेरा एनवायरनमेंट, मेरा बिजनेस, सब मेरा, ओवरऑल नहीं, सिर्फ मेरा जो बिजनेस है उसका जो इमीडिएट एनवायरनमेंट है हम उसके हिसाब से ये स्ट्रेटेजी बनाते हैं। That is concern with the internal working of the organisation, इसलिए उसको कहते हैं इंट्रोवर्टेड अप्रोच। और फिर है क्या स्ट्रेटेजीज बना सकते हो आप एक बिजनेस के बारे में, ध्यान दो, कॉस्ट लीडरशिप, कि मुझे कॉम्पिटिटिव एडवांटेज क्या बनाना है, मुझे कॉस्ट लीडर बनना है, मुझे सबसे कम दाम पे प्रोडक्ट कर बना के प्रोडक्ट बेचना है, तो कॉस्ट लीडरशिप मैं हासिल करना चाहता हूं, ये मेरा बिजनेस स्ट्रेटेजी हो सकता है। फिर है फोकस, कि मैं फोकस करूंगा, क्वालिटी दूंगा, प्रोडक्ट्स पे फोकस करूंगा, कस्टमर के सेगमेंट्स बनाऊंगा और उनको उनको फोकस करके उनको जो प्रोडक्ट चाहिए वो बनाऊंगा। और फिर है डिफरेंशिएशन, कि मैं कॉम्पिटिटर से अलग प्रोडक्ट बनाऊंगा, कॉम्पिटिटर के कंपैरिजन में अपने प्रोडक्ट या सर्विस को बहुत अलग बनाऊंगा और अपनी खुद की ऑडियंस क्रिएट करूंगा, ठीक है। तो वो होता है डिफरेंशिएशन। तो आपको इसमें भी वही क्वेश्चन आ सकता है, नाम दिया रहेगा कि बताइए ये कौन सी लेवल की स्ट्रैटेजी है, कॉस्ट लीडरशिप, फोकस, फोकस को ही कहते हैं मार्केट सेगमेंटेशन, और एक है डिफरेंशिएशन, ठीक है। तो ये तीन स्ट्रेटजीज होती हैं बिजनेस लेवल स्ट्रेटजीज, ठीक है। कुछ भी घुमा फिरा के क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। कौन सी बिजनेस स्ट्रेटजी है, कौन सी बिजनेस स्ट्रेटजी नहीं है, कॉर्पोरेट और बिजनेस को मिक्स करके ऑप्शंस दिए रहेंगे तो आप हो सकता है कंफ्यूज हो जाओ, ठीक है। तो ये दो में ही घुमाएंगे, कॉर्पोरेट और बिजनेस में ही घुमाएंगे, फंक्शनल एकदम अलग ही है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर है functional level strategy, relates to single functional operation. आप एक एक फंक्शन की स्ट्रेटजी बनाते हो, भाई मार्केटिंग कैसे करेंगे, अगर हमारा कोई कॉस्ट लीडरशिप है तो भाई उसमें मार्केटिंग कैसे होगी, हमारा अगर डिफरेंशिएशन है तो हम कैसे मार्केट करें। Marketing changes with the business strategy. तो हर फंक्शन कैसे बिहेव करेगा, फाइनेंस वाला कैसे काम करेगा, मार्केटिंग वाला कैसे करेगा, लॉजिस्टिक वाला कैसे करेगा, तो सबका स्ट्रैटेजी जो है उसका कनेक्शन उसके बिजनेस स्ट्रैटेजी से होता है। तो सिंगल ऑपरेशन के बारे में यहां पे हम स्ट्रैटेजी बनाएंगे, relates to single functional operation and activities involved therein. Decisions at this level within the organisation often known as tactical, मतलब छोटे decisions, minor decisions, day to day decisions, उसको कहते हैं टैक्टिकल। और टैक्टिकल का उल्टा क्या है? स्ट्रैटेजिक। स्ट्रैटेजिक मतलब बड़े डिसीजन ओवरऑल लेवल पे, और छोटे से माइन्यूट डे टू डे वाले डिसीजंस को आप कहते हो टैक्टिकल डिसीजंस। क्लियर है? तो ये था आपका strategic levels of organisation, corporate level, business level, functional level. आगे बढ़ते हैं। फिर है, ये तो आपको पता ही है, फाइनेंस स्ट्रेटेजी। बोलो फाइनेंस स्ट्रेटेजी में तीन डिसीजंस हैं जो आप एफएम में भी पढ़ चुके हो। बोलो थ्री की डिसीजंस क्या होते हैं? Investment decision, financing decisions and dividend decisions. ये तो पूरा चैप्टर नंबर वन आप पढ़ चुके हो, ये वही है। फिर है स्ट्रैटेजिक मार्केटिंग। मार्केटिंग के स्ट्रैटेजी में थ्री डब्ल्यूज क्या आंसर होते हैं आपके मार्केटिंग स्ट्रेटेजी से? तीन क्या डब्ल्यू के सवाल के जवाब आने चाहिए। कौन से तीन डब्ल्यूज हैं? सवाल है विच मार्केट, ठीक है, कौन से मार्केट में आप कंपीट करने वाले हो, ठीक है, मार्केट क्या है, मार्केट को डिफाइन करो, which market to compete in. फिर है what is the basis of firms competitive, firms का कंपटीशन का बेसिस क्या है, आपका कॉम्पिटिटिव एडवांटेज क्या है, जो मैं अपने ऊपर पढ़ा, कॉस्ट लीडरशिप है, फोकस है, या आपका डिफरेंशिएशन है, क्या चीज से आप लड़ रहे हो, क्या बेसिस पे लड़ रहे हो, वो भी आपको अपने मार्केटिंग में क्लियरली रिफ्लेक्ट करना पड़ेगा। और फिर है व्हेन टू कंपीट, कब कंपीट करना है, बेस्ट टाइम क्या है, where, where, what and when, कौन सा मार्केट, क्या बेसिस पे आप लड़ना चाहते हो और कब कॉम्पीट करना चाहते हो, ये तीन डब्ल्यू के आंसर आपके मार्केटिंग स्ट्रेटेजी में आने चाहिए। फिर है स्ट्रेटेजिक गैप क्या है, इस पे भी क्वेश्चन आ चुका है, ध्यान दो। स्ट्रेटेजिक गैप क्या है कि भाई स्ट्रेटेजिकली आप अभी कहां हो, आप क्या स्ट्रेटेजी अभी यूज कर रहे हो, और जहां भी आपको पहुंचना है, जो भी आपका विजन स्टेटमेंट है, वहां पहुंचने के लिए क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए।
तो क्या स्ट्रैटेजी है और जहां भी आपको पहुंचना है उसके लिए कौन सी स्ट्रैटेजी होनी चाहिए लॉन्ग टर्म, इसकी जो गैप है वो होती है strategic gap. Difference between where the firm is currently situated, ठीक है, where the firm is currently situated, where it should be, और गैप कहां में है, currently situated and where it should be situated for sustainable long term growth. Sustainable long term growth के लिए आपको क्या टाइप की स्ट्रेटेजी होनी चाहिए to support that long term vision. तो आज और वहां की विजन में आप गैप देखो, स्ट्रेटेजिकली आप गैप देखो, तो वो होता है आपका स्ट्रेटेजिक गैप। फिर है कि मार्केट पोजीशन के हिसाब से क्या-क्या स्ट्रेटेजीज होती हैं, मतलब ये एग्जिस्टिंग प्लेयर्स के लिए, एग्जिस्टिंग प्लेयर क्या पोजीशन होल्ड करता है मार्केट में, उसके हिसाब से वो कैसे बिहेव करता है, क्या स्ट्रेटेजीज अपनाता है, ये हम इसमें स्टडी कर रहे हैं, ये एग्जिस्टिंग प्लेयर्स के लिए, ठीक है, ध्यान दो। सबसे पहला है कि भाई आप अगर मार्केट लीडर हो, पहला पोजीशन क्या है, कोई भी मार्केट में आप क्या हो सकते हो, मार्केट लीडर, ठीक है। मार्केट लीडर कैसे आइडेंटिफाई करोगे, जो सिग्निफिकेंट मार्केट शेयर रखता है, ठीक है, सिग्निफिकेंट मार्केट शेयर अगर आपके पास है तो आप मार्केट लीडर हो। One who controls the significant market share. The goal of the market leader is to reinforce, कि बने रहें, लीडर बने रहें और बड़ा लीडर बने और ज्यादा मार्केट शेयर हासिल करे। Reinforce their prominent position through the use of branding, क्योंकि आप सिग्निफिकेंट मार्केट शेयर हो, आपका ब्रांड होगा, आप ब्रांडिंग का यूज करके अपना एक स्ट्रॉन्ग होल्ड बनाए रखना चाहते हो as a market leader. To develop and maintain their corporate image and to restrict the competitors share, ठीक है। और फिर है may adopt unconventional unexpected approaches to building the growth, क्योंकि आप ऑलरेडी लीडर हो, ऑलरेडी सिग्निफिकेंट शेयर आपके पास है, और अगर आपको ग्रो करना है तो प्यार मोहब्बत से आसानी से नहीं होता है, उसके लिए आपको अनकन्वेंशनल अनएक्सपेक्टेड अप्रोचेस अपनानी पड़ेंगी, तभी आप और एक्स्ट्राऑर्डिनरी मार्केट शेयर ले सकते हो। फिर है नंबर टू पे जो होता है मार्केट चैलेंजर, मतलब लीडर के नेक्स्ट सबसे ज्यादा जो सेकंड नंबर पे जिसका मार्केट शेयर होगा वो होता है मार्केट चैलेंजर। और जो क्या बनना चाहेगा, मार्केट लीडर, समझ रहे हो, नंबर टू नंबर वन बनना चाहेगा ना, तो ये इन दोनों की लड़ाई झगड़ा चलते रहता है, ठीक है। जो नेक्स्ट हाईएस्ट मार्केट शेयर रखता है, मार्केट लीडर के बाद जो नेक्स्ट हाईएस्ट रखता है उसको कहते हैं market challenger. Market posture is generally offensive, मतलब यहां पे प्यार मोहब्बत से काम नहीं होते हैं। अगर आपको मार्केट लीडर बनना है तो कट थ्रोट कंपटीशन चलते रहती है। ऑफेंसिव मतलब कि भाई आप ऐसे काम करते हो जो हो सकता है सबको पसंद ना आए, ऑफेंसिव चीजें हो सकती हैं मार्केट पोस्चर, क्योंकि आपको मार्केट लीडर का मार्केट शेयर ग्रैब करना है। They will compete neck to neck, ठीक है, कौन कंपीट करेगा नेक टू नेक, पंचवर्ड्स, अब ध्यान दो, एग्जाम पे आ जाओ।
Significant market share, market leader. Unconventional unexpected approaches कौन यूज करेगा? मार्केट लीडर, ठीक है। कौन ब्रांडिंग का यूज करके अपनी मार्केट पोजीशन को होल्ड करेगा, रीइंफोर्स करेगा? मार्केट लीडर, ठीक है। तीन पंचवर्ड हो गए, थ्री। फिर है मार्केट चैलेंजर क्या है? नेक्स्ट हाईएस्ट, मार्केट लीडर के बाद नेक्स्ट हाईएस्ट किसका होता है? मार्केट चैलेंजर का। फिर नेक टू नेक कौन कॉम्पीट करता है? मार्केट चैलेंजर, ठीक है। और किसका मार्केट पोस्चर ऑफेंसिव होता है? मार्केट चैलेंजर, ठीक है। Will compete neck to neck with the market leader in an offer effort to grab the market share. Their overall strategy is to gain the market share through product, packaging, service innovation, new markets, etc. ठीक है, तो इनका ऑब्जेक्टिव क्या है? Gain market share and become the market leader. फिर है थर्ड नंबर पे आता है मार्केट फॉलोअर। नाम में ही मीनिंग है कि आप फॉलो करते हो, आप कुछ नया नहीं करते हो, आप कुछ इनोवेशन नहीं करते हो, आप बस फॉलो करते हो, ठीक है। तो क्या ये है? फॉलोस, फॉलोअर्स आर जनरली कंटेंट, ठीक है। हम खुश हैं, हम खुश हैं, आप लड़ो, हम यहाँ पे खुश हैं, आप जो करोगे हम बस आपको कॉपी करके वो सेम चीजें करते रहेंगे और धीरे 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 आगे बढ़ते रहेंगे। हमको कोई लड़ाई झगड़ा करके आगे नहीं पहुँचना है, मतलब जो लड़ाई से दूर भागते हैं, ठीक है। Followers are generally content by taking a back seat and follow the policy of wait and watch. आप दोनों लड़ लो, जो जीतेगा, जो सक्सेस होगा, जो चीज एस्टेब्लिश हो जाएगी, हम कॉपी करके हम भी वहां पहुंच जाएंगे। लड़ाई झगड़े में हमको टाइम वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। तो these adopts a me too approach, ठीक है। मैं भी वही करूंगा जो आप करोगे, जो भी जीतेगा वो जो भी कर रहा है मैं वो कॉपी करके मैं भी कर लूंगा, ठीक है। मुझे लड़ के आगे नहीं बढ़ना है, मुझे वेट एंड वॉच करना है, धीरे धीरे स्टडी करके कॉपी करके मैं भी वही चीजें करूंगा। और फिर है मार्केट नीश, मतलब ये अलग ही है, इस ये अलग ही दुनिया में है, ठीक है। ये तीन जो है ये कंपेरेबल है, ये तीन जो है वो कंपेरेबल है, और ये एक अपनी ही अलग दुनिया बना के बैठा है मार्केट नीश। नीश मतलब एक अलग ही आपकी ऑडियंस है, आपकी ऑडियंस पूरी अलग ही है, ठीक है। आप एक अलग छोटी सी दुनिया अगर आप अपने लिए बना रहे हो तो आप कौन हो? मार्केट नीश हो। ऑक्यूपाइज अ स्मॉल नीश, ठीक है। मार्केट का एक छोटा सा सेगमेंट है जो आपका ऑडियंस है और अलग है, वो आप ही से लेगा, ठीक है। Occupies a small niche in the market in order to avoid neck to neck competition, ठीक है। आप छोटे सा एक मार्केट में ही खुश हो, नेक टू नेक कॉम्पीट नहीं करना है, मुझे पूरे मार्केट का लीडर नहीं बनना है, ठीक है। एक छोटी सी ऑडियंस है जो मेरे को ही फॉलो करेगी या मेरे को ही, मेरा ही प्रोडक्ट लेगी, मेरी सर्विस लेगी, तो मैं खुश हूं उतने में, ठीक है। मुझे ओवरऑल मार्केट के लीडर के लिए लड़ाई झगड़ा नहीं करना है। Objective is to build strong ties, ठीक है। ऐसा नहीं कि वो स्मॉल नीच आसानी से मिल जाता है, आसानी से नहीं मिलता है, आपने उसको कमाया हुआ है, ठीक है। कैसे कमाया है? By building the strong ties with the existing customer base and develop strong loyalty with them.
आपने अपने फीचर्स से, अपने प्रोडक्ट के फीचर्स से, सर्विस लेवल से अच्छी सर्विस देके आपने वो कस्टमर्स को कमाया है और इसीलिए वो आपके साथ ही बने रहेंगे, ठीक है। Tactically nichers are likely to improve the product, क्योंकि ऑडियंस अगर वो नीश आपको बनाए रखनी है, अगर आप नहीं चाहते कि वो मार्केट लीडर खा जाए, मार्केट चैलेंजर लेके जाए, तो आपको उनको खुश रखना है, उनकी नीड को स्टडी करते रहनी है और उनकी नीड फुलफिल करने वाले प्रोडक्ट सर्विसेज उनको देते रहना है, तो आपके पास बने रहेंगे। क्लियर है? Tactically nichers are likely to improve the product service offering, leverage cross selling, multi products हैं तो इसको वो बेचो, उसको वो बेचो, ठीक है। ऑफर वैल्यू फॉर मनी, ठीक है, value for money and build relationship through superior after sale service, service qualities and other value adding services, ठीक है। मतलब आपको अपने कस्टमर कमाने हैं, किसी से लड़ के जीतने नहीं है, आपको उनकी नीड बस पूरी करनी है। अगर आपकी नीड उनकी पूरी करोगे, अच्छे प्रोडक्ट्स दोगे तो लोग आपके पास आएंगे। बाकी लोगों से छीन के वैसा वाला एटीट्यूड आपका नहीं है, आप प्रोडक्ट या सर्विस के थ्रू उनको अट्रैक्ट करना चाहते हो, तो इट्स कंप्लीटली डिफरेंट अप्रोच है। तो चार ऐसे पोजीशंस हो सकती हैं, market leader, market challenger, market follower and market niche. Clear है? बढ़े आगे चलो। फिर है एंट्री स्ट्रेटजीज, कि कोई भी मार्केट में अगर आप एंटर हो रहे हो, आप हो नहीं, आप एंटर करना चाहते हो, तो एंट्री के क्या स्ट्रेटजीज हो सकते हैं किसी भी मार्केट में। नंबर वन है पायोनियर, जिसने उस पूरी फील्ड को क्रिएट किया, मार्केट इनोवेशन किया, कोई नया प्रोडक्ट बना दिया, कोई बराबर टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट लाया और उसने वो इंडस्ट्री को ओपन किया, और वो उसका पायोनियर है जिसने वो इंडस्ट्री स्टार्ट की है, ठीक है। तो पायोनियर आप बन सकते हो, आप नई इंडस्ट्री क्रिएट कर सकते हो through innovation, through technological advancement. तो known for innovative product development and has the first mover advantage. पूरा मार्केट खाली है, नो कंपटीशन। जब आप पायोनियर होते हो, नो कंपटीशन, आप एक मोनोपोली सिचुएशन में होते हो, समझ रहे हो, आप एक मोनोपोली सिचुएशन में होते हो, अकेले आप ही होते हो, ठीक है। फिर आप अकेले हो, ये देख के बाकी लोग लालच में आ जाते हैं कि यार ये अकेला है, बढ़िया कमा रहा है, मैं भी आता हूं। तो वो फिर वो सेकंड आता है क्लोज फॉलोअर, जो पायोनियर को फॉलो करके पायोनियर के अच्छे खासे प्रॉफिट्स, मार्केट डोमिनेशन देख के उनको लगता है कि यहाँ शेयर ग्रैब करना आसान है, तो ये जो सेकंड नंबर पे मार्केट एंटर करते हैं उसको कहते हैं क्लोज फॉलोअर्स, ठीक है। If there is a profit substantial potential in the innovative introduced by the market pioneer, many businesses would step in offering the same product. Such people are more commonly known as close followers, seen as a challenger to the market pioneers and the late follower. ठीक है, बीच में आते हैं, दोनों से लड़ते रहते हैं।
उनको कॉम्पीट करना है और इनको ऊपर चढ़ने नहीं देना है। तो इनका ये दोनों जगह लड़ाई, दो जगह लड़ाई लड़ते रहते हैं। और एकदम थके हुए जो होते हैं लास्ट वो होते हैं लेट एंट्रेंट्स, ठीक है, कि पूरा गांव आ गया है अब तुम भी आ ही जाओ। Follow after the close followers, advantages such as ability to learn, ठीक है, इतने सारे लोग ऑलरेडी आ चुके हैं, पायोनियर आ चुका है और उसमें बाद में क्लोज फॉलोअर भी आ चुके हैं, काफी मतलब इंडस्ट्री में काफी लोग हैं, तो आपके लिए एग्जाम्पल्स बहुत ज्यादा हैं, क्या वो प्रॉब्लम फेस कर चुके हैं, उनका खर्चा कितना आता है, वो कितना कमाते हैं, मार्केट शेयर कितना है, कस्टमर का क्या फीडबैक है, प्राइसिंग क्या है, हर चीज आपके पास लर्न करने के लिए होती है, ठीक है। Ability to learn from their early competitors, improving the benefits और reducing the costs and have a cost advantage, क्योंकि जैसे जैसे इंडस्ट्री डेवलप होती है, ज्यादा प्लेयर्स आते हैं, हर चीज सस्ती होते जाती है, सारे एसेट्स की वैल्यू सस्ती हो जाती है, सारे जो सर्विसेज की वैल्यू होती है वो सस्ती हो जाती है, क्योंकि सप्लायर्स ज्यादा हो जाते हैं, सप्लायर्स ज्यादा हो जाते हैं, कंपटीशन बढ़ जाती है, तो चीजों के प्राइसेस भी कम हो जाते हैं, तो आपको कॉस्ट एडवांटेज मिलता है एज कंपेयर टू पायोनियर। जब पायोनियर पहली बार आया था, इंडस्ट्री ही नहीं थी, तो हर चीज महंगी होती है। कोई एसेट खरीदने जाओगे महंगा मिलेगा क्योंकि ज्यादा सप्लायर्स नहीं होते हैं, सर्विसेज लेने जाओगे तो कम सर्विस प्रोवाइडर्स होते हैं, तो प्राइस ज्यादा चार्ज करते हैं। तो ये सारे एडवांटेजेस हैं as compare to pioneers. Clear है? तो ऐसे तीन एंट्री स्ट्रैटेजीज हो सकती हैं, pioneers, close followers and late entrants, ठीक है, तीन ही स्ट्रैटेजीज होती हैं। क्लियर है? बढ़े आगे, चलो अब है लास्ट पार्ट, प्रोडक्शन स्ट्रैटेजीज, ठीक है। इस चार्ट पे भी काफी बार क्वेश्चन आ चुका है, आपको अच्छे से देखना है, अच्छे से दो चार बार देखना है। बिलीव मी, ये चार्ट एग्जाम में आपको याद आएगा, मैं बता रहा हूं। पता नहीं ये मेरा मतलब मुझे आता था, मैं जब स्टूडेंट था, कि ये चार्ट्स, हैंड रिटन नोट्स, वो सारी चीजें ना याद आती हैं, मेरे को आती थी, I don't know, शायद मैं एबनॉर्मल तो नहीं हूं, पर आपको भी याद आएंगी। काफी बच्चे मुझे कहते हैं सर आपकी आवाज सुने आती है, आप जब ये बताते हो ना ऐसा नहीं है वो नहीं है, ये आपकी आवाजें याद आती है और क्वेश्चन में गलती करते करते हम बच जाते हैं, तो ऐसा होता है। इसलिए कह रहा हूं ये चार्ट्स है ना अच्छे से देखो, ऐसे छप जाते हैं, और जब इस पे क्वेश्चन आएगा ना, आप बस आंखें बंद करोगे, विद इन फ्यू सेकेंड्स आपको ऐसा चार्ट विजुअलाइज होगा और आप पकड़ लोगे कि आपका आंसर क्या आना चाहिए। होता है ऐसा, ठीक है, तो ध्यान दो। तो types of production strategies, number one business strategies, ठीक है, ओवरऑल बिजनेस की क्या स्ट्रेटजीज हो सकती हैं ये तो हम पढ़ चुके हैं। मतलब आपकी प्रोडक्शन स्ट्रेटजी बिजनेस से ही कनेक्टेड होगी, हर चीज जो है जो डाउन द लेवल आती है बिजनेस स्ट्रेटजी के अंडर में जो भी आएगा वो बिजनेस स्ट्रेटजी के फ्लो में ही आएगा ना। आपकी प्रोडक्शन स्ट्रेटजी बिजनेस स्ट्रेटजी अलग थोड़ी हो सकती है, समझ रहे हो? तो पहले बिजनेस स्ट्रेटजी क्या है वो समझो। तो बिजनेस स्ट्रेटजी तो तीन ही हो सकती है, तो हम ऊपर भी पढ़ चुके हैं, differentiation, cost leadership, market segmentation, जिसको आप कहते हो फोकस।
तो इसमें क्या याद करना है, ये तो ऑलरेडी है ना। फिर ये दो पे ही ध्यान देना है, कॉम्पिटिटिव प्रायोरिटीज क्या है, ठीक है, और एक है कॉम्पिटिटिव एडवांटेज आप क्या बनाना चाहते हो। कॉम्पिटिटिव प्रायोरिटीज क्या है कि क्या बेसिस पे आप लड़ना चाहते हो, पॉइंट बाय पॉइंट कॉम्पिटिटर्स से आप क्या चीजों पे लड़ना चाहते हो। तो क्या क्या लड़ना चाहते हो भाई? सबसे बेसिक प्राइस, कंपटीशन का हमेशा बेसिक क्या होता है? प्राइस। प्राइस पे ही लड़ते हैं ना सब लोग। फिर कुछ लोग क्वालिटी पे लड़ते हैं कि हम अच्छी क्वालिटी का देंगे, फिर कुछ लोग डिलीवरी पे लड़ते हैं। कुछ बिजनेसेस में गुड्स डिलीवर करना होता ही है, जोमेटो आपका डोमिनोज, इनमें डिलीवरी टाइम इंपॉर्टेंट होता है, तो सारे आजकल ऑनलाइन वाले तो डिलीवरी पे ही लड़ रहे हैं, ठीक है, तो डिलीवरी भी एक कॉम्पिटिटिव प्रायोरिटी हो सकती है। फिर है प्रोडक्ट मिक्स, कॉम्बिनेशन, कॉम्बोस, ठीक है, फिर है service levels, after sale service भी आप कह सकते हो, और फिर है इको फ्रेंडली प्रोडक्ट। तो ये आपकी कॉम्पिटिटिव प्रायोरिटीज हो सकती हैं कि कंपटीशन जब आप कर रहे हो, कंपटीशन एडवांटेज बनाना चाहते हो तो आप ये पॉइंट्स पे बना सकते हो। अब क्या एडवांटेज आपका बन सकता है? पहला है एडवांटेज क्या कंपटीशन वाला हो सकता है, फ्लेक्सिबल रिस्पॉन्स, कि आपका रिस्पॉन्स अच्छा है, फास्ट है, आप हमेशा अवेलेबल होते हो, क्विक सर्विस देते हो, ये आपका कॉम्पिटिटिव एडवांटेज हो सकता है। और दूसरा है लो कॉस्ट। अब ये कहीं ना कहीं बिजनेस स्ट्रेटेजी से ही कनेक्टेड है कि आपका लो कॉस्ट का एडवांटेज हो सकता है। अगर आप बल्क में बनाते हो, बहुत ज्यादा क्वांटिटी आप बनाते हो, तो आपका लो कॉस्ट का एडवांटेज हो सकता है, ठीक है। तो कॉम्पिटिटिव प्रायोरिटीज कितनी है, नंबर दे दो, आपको याद करने में आसान हो जाएगा। बोलो, price, quality, delivery, mix, service, eco friendly. छह कॉम्पिटिटिव प्रायोरिटीज हो सकती हैं और दो ही आपके एडवांटेजेस हो सकते हैं, ठीक है। तो मैं बोल रहा हूं ये और ये इजी है, ये तो हटा ही दो, ये तो है ही बेसिक, ठीक है। एडवांटेज बस याद रखो, अब जो एडवांटेज में नहीं है वो प्रायोरिटी में आएगा। अरे सिंपल है ना, कुछ समझ में आ रहा है क्या? बैलेंसिंग कैटेगरी बना दो ना इसको, कॉम्पिटिटिव प्रायोरिटीज को। भाई आप ये याद रखो, आप देखो कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है क्या, कॉम्पिटिटिव एडवांटेज नहीं है तो मतलब वो कॉम्पिटिटिव प्रायोरिटीज में होगा, क्योंकि बिजनेस स्ट्रेटेजीज तो आपको याद है। समझ में आ रहा है? तो बहुत सिंपल है, इसमें बहुत बेसिक क्वेश्चन आते हैं। अगर आपको ये चार्ट याद है बहुत आसानी से आपका आंसर आ जाएगा। और कुछ समझने समझने वाला कुछ इसमें खास है नहीं, कोई बहुत ज्यादा कंसेप्चुअल चीजें नहीं है ये, ठीक है। चलो फिर आते हैं लास्ट, लॉजिस्टिक स्ट्रेटेजी। लॉजिस्टिक मतलब क्या है आपका, मेनली पूरा जो ट्रांसपोर्ट का, डिस्पैच, डिस्ट्रीब्यूशन का जो पूरा आपका इंफ्रास्ट्रक्चर है कि ऑर्डर आने के बाद आप कैसे पूरा वहां तक पहुंचाओगे, कस्टमर तक कैसे पहुंचाओगे, वो जो पूरा एक सिस्टम होता है, पूरा जो आपका सेटअप है उसको कहते हैं लॉजिस्टिक्स। ठीक है, लॉजिस्टिक्स के लिए आपकी क्या स्ट्रेटेजी होगी, ये पूरा उसका डेफिनेशन है, इस पे ऑलरेडी क्वेश्चन आ चुका है एक बार। बोलो, logistic strategy is defined as set of guiding principles, driving forces, ingrained attitudes that help to coordinate the goals, plans, policies between the partners across a given supply chain. क्योंकि इसमें बहुत सारे लोग, बहुत सारे डिपार्टमेंट इन्वॉल्व होते हैं, कुछ चीजें हो सकता है आपने आउटसोर्स की हो, बराबर, तो मल्टीपल लोग हैं, मल्टीपल चीजें हैं, उनमें कोऑर्डिनेशन जरूरी है, तब जाके आप एक चीज सही टाइम पे पहुंचा सकते हो। ठीक है, तो आपको लॉजिस्टिक स्ट्रैटेजी अच्छे से बनानी है। When a company creates a logistic strategy is defining the service levels. ठीक है, बेसिकली सर्विस लेवल आपको डिफाइन करनी है। सर्विस लेवल आप नंबर ऑफ डेज के हिसाब से भी कर सकते हो कि मुझे कितने डेज में पहुंचाना है, या मुझे फास्टेस्ट पहुंचाना है, भाई कॉम्पिटिटर्स जितने में पहुंचा रहे हैं उससे पहले पहुंचाना है। कंपैरेटिव सेंस में भी आप उसको डिफाइन कर सकते हो। पर आप लॉजिस्टिक स्ट्रेटेजी में बेसिकली क्या बताते हो, आपके सर्विस लेवल, लॉजिस्टिकली आप क्या लेवल का सर्विस दोगे, क्या लेवल का एक्सपीरियंस कस्टमर्स को दोगे। Service levels at which its logistic organisation is at its most cost effective. क्या स्ट्रक्चर हम बनाएं तो हमारा कॉस्ट इफेक्टिव वे में हम पहुंचा दें। अब देखो, सिर्फ टाइम फैक्टर ही नहीं होता है, टाइम अगर कम लग रहा है लेकिन पैसा बहुत ही ज्यादा लग रहा है, कि आपको लॉस हो रहा है, क्या मतलब है, सस्टेन नहीं कर पाओगे ना। काफी कंपनियां कर रही हैं, काफी कंपनियां यही कर रही हैं, लॉस ले रही हैं बिकॉज ऑफ कि वो जल्दी पहुंचाना है, जल्दी पहुंचाना है, और सर्विस लेवल की वजह से वो ये नहीं देख रही हैं कि कॉस्ट इफेक्टिव भी होना जरूरी है। और इसीलिए आप रियल लाइफ में भी देखते हो सब लोग कैश बर्न कर रहे हैं, सब लोग लॉस में हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं ये चीज भी आ जाती है। सस्टेनेबल आप तभी रहोगे जब आपका लॉजिस्टिक कॉस्ट इफेक्टिव है, तभी आप बने रहोगे, प्रॉफिटेबल रहोगे और लॉन्ग टर्म तक सस्टेन करोगे। तो रीजनेबल सर्विस लेवल्स रखनी है, अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन बिल्डअप कर दोगे कोई फायदा नहीं, आप सस्टेन नहीं कर पाओगे। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। तो ये था आपका चैप्टर, थोड़ा बहुत अपन एक देख लेते हैं और भी, ठीक है। ये थोड़ा सा देख लो, ये कुछ पॉइंट्स शायद एंड गेम नोट्स में नहीं आए हैं, ठीक है, आप ऐड कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। कि ओरिजिन ऑफ बिजनेस पॉलिसी कब से है, नाइनटीन इलेवन, 1911, ठीक है, आज़ादी के भी पहले है, तब से बिजनेस पॉलिसी का कंसेप्ट ओरिजिन में आ चुका था। And this course was based on some case studies. एक कोर्स भी लॉन्च हुआ प्रॉपर हार्वर्ड बिजनेस स्कूल में बिजनेस पॉलिसी पे, ठीक है, सिंस 1908। तो ये हार्वर्ड बिजनेस स्कूल याद रखना, ठीक है, किसने ये कंसेप्ट स्टार्ट किया था, इस पे शायद क्वेश्चन आ चुका है, हार्वर्ड बिजनेस स्कूल, और कब से ये ओरिजिन में है, 1911।
ठीक है, अब इतना इन डीप, इतना डेप्थ में तो नहीं आएगा, ठीक है। ये जो ईयर्स हैं, एक एक सारे ईयर्स काम के नहीं है, ठीक है। इंडियन सिनेरियो भी दिया हुआ है, कुछ इसमें खास पंचवर्ड्स है नहीं, ठीक है। सारे फीचर्स हैं विजन के, क्लियर, कंसाइज, टाइम हॉरिजन, एक टाइम फ्रेम के लिए होना चाहिए, फ्यूचर ओरिएंटेड होना चाहिए, स्टेबल होना चाहिए, चैलेंजिंग होना चाहिए, एब्स्ट्रैक्ट, ठीक है, और फिर है इंस्पायरिंग होना चाहिए सबके लिए जो भी लोग जुड़े हुए हैं। तो ये विजन के कुछ फीचर्स हैं। फिर मिशन के आप ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। मिशन के क्या जनरल प्रिंसिपल्स हैं कि make it as succinct as possible, मतलब शॉर्ट, बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं होना चाहिए, make it as short and snappy as possible, ठीक है, बहुत ब्रीफ होना चाहिए, मेमोरेबल होना चाहिए ताकि इजीली याद हो जाए, कनेक्ट हो जाए, और यूनिक होना चाहिए, ठीक है। सब लोग जो लिख रहे हैं वही लिख दोगे तो आपका डिस्टिंक्शन नहीं हो पाएगा। एंड मेक इट रियलिस्टिक, ठीक है, लगना चाहिए कि आप हासिल कर लोगे या एक रियलिस्टिक लगना चाहिए, ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आप बहुत ज़्यादा एस्पिरेशनल हो, मतलब वो विजन होना चाहिए। मिशन की बात हो रही है तो मिशन जो है वो as short as possible, memorable, unique and realistic, ठीक है। चार वर्ड्स आपको ध्यान देने हैं, short, memorable, unique and realistic, ठीक है। ये फीचर्स उसमें होने चाहिए। और एक फिफ्थ पॉइंट भी है, मेक श्योर इट्स करंट, मतलब आज की डेट में रेलेवेंट भी होना चाहिए, आज से कनेक्टेड होना चाहिए, वो प्रेजेंट होना चाहिए, फ्यूचरिस्टिक नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ऐसे पांच पॉइंट्स आपको ख्याल में रखने हैं। बढ़े आगे। अब इसमें बहुत ऐसा जनरिक स्टेटमेंट आएंगे और जेन्युइनली आप हो सकता है कंफ्यूज हो जाओ, ठीक है। तो लाइंस थोड़े थोड़े अलग से भी कर लो, ठीक है। जैसे ये है कि dash is a short statement of organization's purpose, identifying the goal of its operations, what kind of product or service it provides. It provides, it will provide नहीं है, futuristic नहीं है। Its primary customers, market, geographical regions of the operation. तो लैंग्वेज से आपको लगेगा कि ये प्रेजेंट की बात हो रही है, आए ख्याल में प्रेजेंट की बात हो रही है और एक पर्टिकुलर बिजनेस की बात हो रही है, तो मिशन स्टेटमेंट आएगा, ठीक है। तो लैंग्वेज में आप थोड़ा सा फर्क जो है वो आप आइडेंटिफाई कर लो तो आपको इजी जाएगा। देखो विजन में आप पढ़ोगे तो विजन में भी ऐसे ही लाइंस आएंगे, Vision serves the purpose of stating what an organization wishes wishes to achieve in the long run, ठीक है। फिर है सब में देखो फ्यूचरिस्टिक पूरा ग्रामर है। Articulates position that the organization would like to occupy in future, looking forward, future aspiration, समझ रहे हो। Company's road map, identifying both what company wants to become and guiding the transformational initiatives by setting a defined direction for the company's growth. समझ में आ रहा है? तो लैंग्वेज से आई थिंक आप कर सकते हो डिफरेंशिएशन, ठीक है। पूरा हम ये पढ़ चुके हैं, ठीक है। बोलो फाइनेंस स्ट्रेटेजी, ये भी कुछ खास इसमें पूछने लायक नहीं है, ये पूरा एफएम है, बहुत डिटेल में आप पढ़ चुके हो, आप आराम से हैंडल कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फाइनेंशियल स्ट्रेटेजी, ये पूरा चार्ट भी आप पढ़ चुके हो, पूरे चैप्टर्स हैं इसके बारे में <laughs> ये चार्ट है, इसके तो चैप्टर पढ़ चुके हो आप, ठीक है। तो ये सब मतलब बहुत बेसिक है, आप देख लेना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सब बहुत बेसिक है, एफएम में बहुत डिटेल में आप पढ़ चुके हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। मार्केटिंग में ये थ्री डब्ल्यूज पढ़ ली हमने, गैप देख लिया, ठीक है। Firm is currently situated and where it should be for sustainable long term growth. फिर है पोजीशन सारे पढ़ लिए, एंट्री स्ट्रेटजीज पढ़ ली, ठीक है। एचआर स्ट्रेटजी, एचआर स्ट्रेटजी ज़्यादा कवर नहीं हुई है अपनी, थोड़ा सा देख लेते हैं। The three key elements of HR planning process are forecasting labour demand, ठीक है, लेबर की कितनी डिमांड होगी, कितना प्रोडक्शन करना है, कितनी मशीन्स हैं, उसके हिसाब से कितने लेबर की रिक्वायरमेंट होगी। फिर है analysing the present labour supply, बराबर, कितने लेबर की नीड होगी फ्यूचर के हिसाब से, कितनी है, तो आपको गैप पता चल जाएगी, और फिर आप उसको कैसे वो गैप को मतलब कितने कैसे एम्प्लॉय हायर करोगे आप, ठीक है। And balancing the projected demand and supply, ठीक है, कैसे आप उसको गैप को पूरा फुलफिल करोगे, कैसे वो हायर करोगे, क्या तरीकों से हायर करोगे। तो ये ऐसे थ्री एलिमेंट्स होते हैं, forecasting labour demand, analysing the present supply and balancing the projected labour demand and supply. ये तीन की एलिमेंट्स होते हैं। सब नोट करते जाना, पॉज कर करके आपके कहीं भी नोट्स, आपके खुद के नोट्स हैं, जो भी बुक से आप पढ़ रहे हो, मेरे एंड गेम नोट से पढ़ रहे हो, वहां पे आप एडअप करते जा सकते हो, या इसी नोट्स का आपके पास प्रिंट आउट है तो उसमें हाईलाइट करते जाओ, ठीक है। चलो फिर है इंप्लीमेंटिंग द एचआर स्ट्रेटजी, इस पे भी आ सकता है क्वेश्चन, ध्यान दो। सबसे पहला है assessing the current HR capacity, ठीक है, करंट कितना आपका कैपेसिटी है, एग्जिस्टिंग क्या आपके ह्यूमन रिसोर्सेस हैं, एग्जिस्टिंग ह्यूमन रिसोर्स क्या है, उनके स्किल्स क्या हैं, तो पूरा करंट कैपेसिटी जो है number wise, quality wise, skills wise, वो आप पहले एसेस कर लो। फिर है फोकस करो एचआर रिक्वायरमेंट्स की, जो आपकी बिजनेस स्ट्रेटेजी है जो आपको हासिल करना है उसके लिए क्या लेवल का स्किल सेट लगेगा या कितने एम्प्लॉइज लगेंगे, तो आप फोकस करो, प्रेडिक्ट करो, ठीक है। HR needs in the future based on the strategic goals. फिर वो गैप को एनालाइज करो, करंट और फोकास्टेड का गैप आएगा तो गैप को एनालाइज करो, ठीक है, comparison between the existing and desired. और फिर है वो गैप को ही फुलफिल करने के लिए एचआर स्ट्रेटेजी आपको बनानी है। Developing the HR strategy to support the strategies of the organisation, connected होनी चाहिए। अब क्या क्या देखो स्ट्रेटेजीज होती हैं, तो चार ही स्टेप्स हैं। क्या स्टेप्स हैं? Assess the current capacity, forecast the HR requirements, gap analysis और डेवलप द एचआर स्ट्रेटेजी, ठीक है। चार ही ऐसे स्टेप्स हैं एचआर स्ट्रेटेजी के। अब क्या क्या टाइप के एचआर स्ट्रेटेजीज होते हैं? रीस्ट्रक्चरिंग स्ट्रेटेजी की कंपनी एक रीस्ट्रक्चरिंग में है तो रीस्ट्रक्चरिंग के दौरान हमारा एचआर का रिक्वायरमेंट क्या है, कितने लोग भाई हटाने हैं और रखने हैं, रोल्स चेंज होते हैं, समझ रहे हो। तो रीस्ट्रक्चरिंग में भी एचआर की एक पॉलिसी होगी। ट्रेनिंग डेवलपमेंट, ठीक है, नए नए बंदे आप जो भी रखोगे कैसे ट्रेन डेवलप करोगे, रिक्रूटमेंट के आपके क्या स्ट्रेटेजीज हैं, आउटसोर्सिंग, कोलैबोरेशन, रिटेंशन कैसे रिटेन करोगे, ईसॉप वगैरह भी आप पढ़ चुके हो, ESOP is also one of the strategy of retention. Onboarding and orientation, बरोबर, ट्रेनिंग और ओरिएंटेशन होता है, आपको कंपनी के बारे में बताया जाता है। मेंटोरशिप प्रोग्राम, जब भी आप आगे बढ़ते जाते हो, लेवल्स क्रॉस करते हो तो आपको मेंटोरशिप प्रोग्राम भी दिया जाता है। आपका एम्प्लॉय कॉम्पेंसेशन कैसे होगा, सबसे बेसिक एचआर स्ट्रेटेजी, कितना मॉनेटरी, कितना नॉन मॉनेटरी, परक्विजिट, वेलफेयर, ठीक है, वो पूरा बोनस, रिटायरमेंट बेनिफिट्स, ठीक है। फिर है recognition and reward system, work life balance, सब एचआर पॉलिसीज है। कितने टाइम पे आओगे, कितने टाइम पे जाओगे, हफ्ते में कितनी छुट्टियां होंगी, साल में कितनी छुट्टियां होंगी, सिक लीव कितनी होंगी, सब एचआर पॉलिसी से गवर्न होता है। Training and development, communication and feedback, dealing with change, fostering team work, team celebration, ये सारे पॉलिसीज हैं। कुछ सिचुएशनल हैं, कुछ बहुत ही जनरिक हैं, ठीक है। अलग अलग जगहों पे आपको एचआर की क्या नीड है ये देखते रहनी पड़ती है, ठीक है, क्योंकि एचआर ऐसा है कि जो हर जगह है, कोई भी सिचुएशन हो, कोई भी डिपार्टमेंट हो, कोई भी एलिमेंट हो, एचआर के बिना कोई चीज नहीं होती, ठीक है। फिर ये हम चार्ट पढ़ चुके हैं।
ठीक है, बोलो डिफरेंशिएशन स्ट्रेटजी क्या है भाई? क्या आप प्रोडक्ट को डिफरेंशिएट करते हो कॉम्पिटिटर से, यूनिक बनाते हो ताकि आप ही से लोग लें, ठीक है। सच एज मे बी आप क्या चीज़ में आप डिफरेंशिएट करोगे, क्वालिटी में, क्वांटिटी में, प्राइसिंग में, अपीयरेंस में, आफ्टर सेल सर्विस में, तो जो भी बेसिस है उसमें कोई भी एक बेसिस पे आप डिफरेंशिएट कर सकते हो अपने आप को। फिर एक कॉस्ट लीडरशिप, कि आप बहुत कम कॉस्ट पे बना रहे हो, बहुत ज़्यादा हाई वॉल्यूम बना रहे हो, बरोबर। तो company tries to diminish its cost by reaping the economies to scale, ठीक है। लार्ज वॉल्यूम में आप बनाते हो तो आपको पर यूनिट कॉस्ट कम पड़ेगा, तो ये भी आपकी एक स्ट्रैटेजी हो सकती है कंपटीशन में, क्योंकि प्राइस सेंसिटिव मार्केट है, कस्टमर्स प्राइस सेंसिटिव है, तो जो सस्ता देगा लोग वहां बाय डिफॉल्ट जाते ही हैं, ठीक है। फिर है मार्केट सेगमेंटेशन, उसी को आप कहते हो फोकस स्ट्रैटेजी, कि आप एक टारगेट ऑडियंस को फोकस करोगे, सारी लड़ाइयां नहीं लड़नी है, अपना एक फोकस कर लो कि मुझे इसी कस्टमर सेगमेंट पे ध्यान देना है या इसी प्रोडक्ट पे ध्यान देना है, ठीक है। तो company divides the market according to the type of customers, बरोबर। बच्चों का अलग है, बूढ़ों का अलग है, वर्किंग वालों का अलग है, हाउसवाइफ्स के लिए अलग है, अलग अलग ऐसे कैटेगरीज आप बना सकते हो। स्टूडेंट्स हमेशा से एक अलग कैटेगरी रही है, बरोबर। स्टूडेंट कैटेगरी है, चिल्ड्रंस हैं, टीनेजर्स हैं, समझ रहे हो। ऐसा आपका प्रोडक्ट कैसा है उस पर डिपेंड करता है कि आप क्या टाइप से कस्टमर्स को डिवाइड करोगे, ठीक है। Divides the market according to the type of customer, it has to focus and target, and it sells different products to different types of customer. अलग अलग कस्टमर को अलग अलग उनकी नीड के हिसाब से आप प्रोडक्ट बनाओगे। बच्चों की नीड अलग है, बड़ों की नीड अलग है, बूढ़ों की नीड अलग, सबकी नीड्स अलग होती है, तो उनके हिसाब से आप फोकस करो। अगर आप सबके लिए एक जनरलाइज बनाओगे तो फोकस कैसे करोगे? फोकस कब पॉसिबल है? जब आप डिवाइड करते हो। डिवाइड करके क्या होता है ना, आप उस पर फोकस कर सकते हो, भाई सिर्फ इनकी नीड्स क्या है, इनको हम क्या एडिशनल दे सकते हैं, बरोबर। जैसे हम सेल्फ स्टडी वाले बच्चों को अलग सोचते हैं, साइंस बैकग्राउंड वालों को अलग समझते हैं, तो ये भी वैसे ही है। नीड्स समझने के लिए, फोकस करने के लिए हम ऐसे टारगेट सेगमेंट्स बनाते हैं ताकि उनके लिए हम स्पेशल प्रोडक्ट्स बना पाए, डिफरेंट वेरिएंट्स, ठीक है। फिर ये जो हमने प्रायोरिटीज पढ़ी, competitive priorities, price, quality, delivery, product mix, service, eco friendly. अब ये बहुत ही बेसिक है, कुछ खास इसमें है नहीं, ठीक है। इको फ्रेंडली ग्रीन प्रोडक्ट्स होते हैं, आपको पता ही है, ठीक है। मतलब बहुत ही बेसिक चीज़ें हैं कि काफ़ी लोग आजकल इको फ्रेंडली प्रोडक्ट्स करके भी अपने आप को डिफ्रेंशिएट करते हैं कि हम कुछ भी पॉल्यूशन नहीं करते हैं, या हम इको फ्रेंडली प्रोडक्ट्स या इनपुट्स यूज़ करते हैं। आजकल हर चीज़ इको फ्रेंडली बन रही है, शूज़ है, ये है, वो है, सब चीज़ें इको फ्रेंडली बन गई हैं, या वेस्ट को प्रोसेस करके बनाई जाती हैं, ठीक है। तो सब इको फ्रेंडली का टैग लेके भी लोग कॉम्पीट करते हैं, ठीक है।
और सर्विस स्ट्रेटेजी में क्या है, quicker and better after sale service के बेसिस पे आप लड़ते हो, ठीक है। प्रोडक्ट मिक्स यानी जो अलग-अलग मल्टी प्रोडक्ट वाले हैं, जैसे हिंदुस्तान यूनिलीवर है तो वो प्रोडक्ट मिक्स बनाता है, कौन सा प्रोडक्ट कितना बनाया जाए, ठीक है। तो जो लार्ज कॉर्पोरेशन है, मल्टी प्रोडक्ट है, वो ही ये चीजें कर सकते हैं, ठीक है। फिर डिलीवरी स्ट्रेटेजी में क्या हो सकता है भाई, fast delivery, number of days पे लोग लड़ते हैं, वो लोग सात दिन में पहुंचा रहे हैं, मैं छः में पहुंचाऊंगा, ये छः में पहुंचा रहा है, मैं चार दिन में पहुंचा के दिखाऊंगा। तो लोग डिलीवरी लेवल्स पे भी लड़ते हैं कि कितने टाइम में आप गुड्स को डिलीवर कर सकते हो। फिर एक क्वालिटी सबसे मेन, बराबर, क्वालिटी के बेसिस पे आप लड़ो, ठीक है। और प्राइस मतलब लो प्राइस, ठीक है, प्राइस के बेसिस पे भी आप कॉम्पीट कर सकते हो। अब जाहिर सी बात है जो प्राइस सेंसिटिव है मार्केट, प्राइस सेंसिटिव मार्केट है तो आप प्राइस के बेसिस पे कॉम्पीट कर सकते हो। अब अगर कोई मार्केट प्राइस सेंसिटिव नहीं है तो आप क्वालिटी के बेसिस पे लड़ो, क्योंकि आप ज्यादा प्राइस कमांड कर सकते हो, ठीक है। तो ये सब है। तो आप हाई प्राइसेस चार्ज कर सकते हो अगर प्राइस इनसेंसिटिव है। प्राइस इनसेंसिटिव है मतलब प्राइस का कोई फर्क नहीं है, लोग ज्यादा पैसा देने के लिए रेडी है, बस क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। तो आप ज्यादा प्राइसेस चार्ज कर सकते हो अगर आप अच्छी क्वालिटी प्रोवाइड करते हो तो, ठीक है। फिर प्राइस स्ट्रेटजी कौन यूज करता है, कौन प्राइस के बेसिस पे लड़ता है? जब आपका प्रोडक्ट होमोजीनियस है, प्रोडक्ट डिफरेंशिएशन ही नहीं है, सारे लोग सेम प्रोडक्ट बेच रहे हैं, तो कस्टमर किसका प्रोडक्ट खरीदेगा? जो सबसे सस्ता देगा, कि प्रोडक्ट तो सेम है ना, सेम प्रोडक्ट है तो कस्टमर बेवकूफ थोड़ी है, वो तो सबसे सस्ता वाला ही लेगा क्योंकि प्रोडक्ट सेम है। अब प्रोडक्ट ही अलग है, क्वालिटी ही अलग है, तो फिर प्राइस कंपेरेबल नहीं होती है ना, ठीक है। लेकिन अगर आपका प्रोडक्ट होमोजीनियस है, एग्जैक्टली सेम है, सिमिलर है, तो प्राइस स्ट्रेटेजी ही ज्यादातर चलती है उस मार्केट में, ठीक है। कि customer can not distinguish the company's product from the competitors product, तब उसको कहते हैं कि वो होमोजीनियस है, कोई डिफरेंशिएशन ही नहीं है, ऑलमोस्ट सेम या सिमिलर है, ठीक है। तो आप लो कॉस्ट पे ध्यान दे सकते हो, कम प्राइस पे बेचने की कोशिश कर सकते हो और वैसे आप कस्टमर को खींच सकते हो। लो प्राइस आपकी स्ट्रेटेजी हो सकती है। क्लियर है? फिर है फ्लेक्सिबल रिस्पॉन्स, ठीक है। अब ये थोड़ा अलग है इसलिए मैं डिटेल में पढ़ा रहा हूं कि when company makes required changes in the production plan in accordance with the emerging changes in the market. मतलब कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनका फिक्स शेड्यूल होता है, पहले से ही डिसाइड कर लेते हैं ना, बजट कर लेते हैं, मैं इतना बनाऊंगा, ये ये बनाऊंगा, ठीक है, और सब फिक्स होता है, उसके हिसाब से सारे रिसोर्सेज, प्राइसिंग, सब चीजें पहले ही डिसाइड की जाती है। लेकिन अगर सिचुएशन बदल गई तो आपको रिस्पॉन्स देने में, चेंज करने में बहुत टाइम लगता है। अचानक से आप चीजें चेंज नहीं कर सकते हो क्योंकि आपका सब शेड्यूल फिक्स था। वो भी एक मतलब स्ट्रेटजी होती है या एक लिमिटेशन होती है कि सब लोग पहले ही सोच लेते हैं। तो जब अगर फ्लेक्सिबल रिस्पॉन्स देने की बारी आएगी, जब एनवायरनमेंट बहुत ज़्यादा चेंज हो रहा है, जैसे कोविड हुआ था, लोग चेंज ही नहीं कर पाए, उनको बहुत टाइम लग गया, तो काफ़ी बिजनेसेस इसलिए बंद भी हो गए क्योंकि वो फ्लेक्सिबल नहीं थे। जो फ्लेक्सिबल होंगे, वर्क टू होम कर रहे, अब कर पाएंगे या बहुत जल्दी उन्होंने अपने आप को अडेप्ट कर लिया, तो वो लोग जिंदा हैं, अभी भी बिजनेस चल रहे हैं, बढ़ रहे हैं, ग्रो हो रहे हैं। तो फ्लेक्सिबल रिस्पॉन्स भी एक आपका एडवांटेज हो सकता है, ठीक है। और फिर है लो कॉस्ट स्ट्रेटेजी, ठीक है, आपका लो कॉस्ट का स्ट्रेटेजी हो सकता है। Same large scale economies of scale से ही ये आता है। तो ये आपका कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है, ये दो अलग हैं, कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है और वो कॉम्पिटिटिव प्रायोरिटीज है, ठीक है। ये भी आपको कुछ खास समझेगा नहीं, ठीक है। हाँ, ये पढ़ लेते हैं, इस पे भी आई थिंक क्वेश्चन आया नहीं है, लॉजिस्टिक नहीं समझेगा, छोड़ो, पढ़ा होगा तो मतलब आएगा, अब काफी लोगों ने वो पढ़ा ही नहीं है, फालतू उनको और समझेगा नहीं, ठीक है। तो पंच वर्ड्स आई थिंक कवर कर लिए हैं, और जो जो आता है या जो जो आ सकता है, जो जो टॉपिक्स पे आ रहा है वो सारे मैंने इसलिए कवर कर लिए हैं, उसके पंच वर्ड्स आपको मैंने सारे बता दिए, ठीक है। चलो, तो ये हमारा एक चैप्टर कंप्लीट होता है, ये हमारा एक चैप्टर कंप्लीट होता है, business policy and functional strategy, ठीक है। यहां से हम अभी आगे बढ़ेंगे। पॉज करके आप 10-15 मिनट एक बार पढ़ लो, पॉज करके थोड़ा खुद से भी पढ़ लो, थोड़ा बहुत वही लॉजिस्टिक वगैरह अगर आपने पढ़ा है, मैंने अब नहीं कवर करा है तो आप पढ़ लो, पॉज करके थोड़ा एक बार देख लो, दो चार पैराग्राफ और पढ़ लो, हाईलाइट कर लो थोड़ा, ठीक है, साथ साथ में निपटा लो अभी के अभी। फिर मैं आगे स्टार्ट करता हूं strategic analysis and planning, chapter number 14। चलिए अब स्टार्ट करते हैं स्ट्रैटेजिक एनालिसिस एंड प्लानिंग। आ जाओ, ठीक है, काफी लंबा चैप्टर है, अच्छे से, ठीक है, एक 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 चीज समझते जाना, थोड़ा बहुत कहीं नोट करना है, कोई डायग्राम खुद बनाना है तो बनाते जाना साथ साथ में, ठीक है। चलो, और बीच बीच में एक एक जब हम कोई चीज कंप्लीट करेंगे, ठीक है, तो आपको पॉज करके खुद से भी एक बार बोल के देखना है, ठीक है, तो आपका साथ साथ में याद होते जाएगा। चलो, स्ट्रैटेजिक एनालिसिस एंड प्लानिंग। तो सबसे पहला इसमें टॉपिक आता है सिचुएशनल एनालिसिस, कि जब भी आप कोई प्रोजेक्ट करते हो, जब भी आप कोई नया प्रोग्राम करते हो, कोई भी चीज आप करते हो, उसके पहले आपको सिचुएशनल एनालिसिस करना चाहिए, ठीक है। तो क्या होता है इसके अंदर, क्या डायमेंशंस को हम स्टडी करते हैं, चलो देखते हैं।
तो सबसे पहले कि सिचुएशनल एनालिसिस क्या है, तो ये नॉर्मल एक असेसमेंट है जिसमें हम इंटरनल एंड एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को स्टडी करते हैं, जैसे हम एनवायरमेंटल स्कैनिंग में करते हैं, ठीक है। Situational analysis takes into account internal and external environment of the entity or organization and clearly identifies its own capabilities, ठीक है, अपने स्ट्रेंथ्स आप आइडेंटिफाई करो, कस्टमर्स, ठीक है, कस्टमर्स को आइडेंटिफाई करो, पोटेंशियल कस्टमर्स, कॉम्पिटिटर्स, बरोबर, पूरा देखो सिचुएशनल एनालिसिस है। कोई भी सिचुएशन में क्या क्या आ सकता है भाई, इंटरनल एक्सटर्नल फैक्टर्स आएंगे ना, आपके इंटरनल स्ट्रेंथ्स क्या है, आपका क्या आ, है चीज जिस पे आप कॉम्पिटिटिव एडवांटेज जिस पे बना सकते हो, फिर आपके कॉम्पिटिटर्स कौन है, कस्टमर्स कौन है, कहीं ना कहीं हमने पॉटर्स थ्योरी में भी ये पढ़ा है, ठीक है, काफी चीजें सिमिलर हैं। तो ये क्या क्या कह रहा है वो आप समझो। ओन कैपेबिलिटीज आप देखो, कस्टमर, पोटेंशियल कस्टमर्स देखो, कॉम्पिटिटर्स देखो, बिजनेस एनवायरनमेंट देखो, यानी एक्सटर्नल फैक्टर्स देखो जो आपको अफेक्ट करते हैं, और इन सब का इंपैक्ट क्या है, impact that they are going to have on the organisation, ठीक है, आप पे क्या इंपैक्ट होगा। कुछ ऐसे फैक्टर्स होंगे जो कम इंपैक्ट करते हैं, जैसे कंपटीशन, अगर आपका बहुत ज्यादा स्ट्रांग होल्ड है मार्केट पे तो कंपटीशन आपको इतना इंपैक्ट नहीं करेगा, पर अगर कोई इसमें आप कोई फील्ड में आप ऐसे हो कि आपका डोमिनेंस नहीं है, आपका भी नॉर्मल मार्केट शेयर है, तो वहां कंपटीशन का इंपैक्ट बहुत ज्यादा होता है। तो जितने भी फैक्टर्स हैं, कुछ इंटरनल होते हैं, कुछ एक्सटर्नल होते हैं, सबका इंपैक्ट हम पे क्या होगा हम ये देखते हैं, और इसी को हम कहते हैं सिचुएशनल एनालिसिस, ठीक है। अब ये कब करें, तो ये बिगिनिंग में ही करना होता है। कोई भी प्रोग्राम या कोई भी चीज स्टार्ट करने के पहले ही ये हो जाना चाहिए। स्टार्ट होने के बाद करके क्या करोगे, सोच के देखो ना, कोई भी चीज स्टार्ट करने के पहले सब एनालिसिस करोगे ना, एक बार स्टार्ट हो गई, सिलेक्ट हो गई, सब हो गई, उसके बाद फिर क्या फर्क पड़ता है, उससे उसके बाद फायदा क्या होगा। तो फायदा कब होगा, जब आप हर चीज को पहले करेंगे, फिर उसको यूज करके एक बेटर तरीके से प्रोजेक्ट को अगर आप एक्चुअली इंप्लीमेंट करोगे तो ही वो फायदा होता है। The situation analysis should be conducted at the beginning of any program or project, but before developing a strategy. ठीक है, स्ट्रैटेजी बनाने के पहले ही ये एनालिसिस करना है और इस एनालिसिस की जो फाइंडिंग्स हैं वो आपको स्ट्रैटेजी बनाने में यूज करनी है। ठीक है, क्लियर है। तो ये टाइमिंग है कि ये कब करना चाहिए। फिर है कि इसमें क्या क्या देखो एलिमेंट्स होते हैं, ध्यान दो, elements of situational analysis. Number one, product situation. ठीक है, आपका प्रोडक्ट का क्या सिचुएशन है मार्केट में, आपका कितना मतलब प्रोडक्ट एस्टेब्लिश्ड है, कुछ फीचर्स हैं, कुछ स्पेशल चीजें हैं, प्रोडक्ट का कितना दम है आपके मार्केट में, ये आपको पहले एनालाइज करना है। कॉम्पिटिटिव सिचुएशन, ठीक है, जो मैंने बताया, कंपटीशन कितनी है आपकी फील्ड में, आप मार्केट लीडर हो या कॉम्पिटिटर हो या आप बहुत ही अर्ली एंट्रेंट हो, आप क्या स्टेज पे हो मार्केट में, आपकी पोजीशन क्या है, उसके हिसाब से डिपेंड करता है कि आपकी कंपटीशन कैसी होगी।
फिर है डिस्ट्रीब्यूशन सिचुएशन, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क आपका कैसा है, आपका लॉजिस्टिक्स कैसा है। फिर एनवायरमेंटल सिचुएशन, फेवरेबल है, अनफेवरेबल है, क्या है, किसका कितना इंपैक्ट है, कंट्री क्या सिचुएशन से चल रही है, ठीक है, सारे एक्सटर्नल फैक्टर्स कैसे हैं वो आप देखोगे। और फिर है अपॉर्चुनिटी एंड इशू एनालिसिस, ठीक है, अपॉर्चुनिटी एंड थ्रेट या इश्यूज क्या क्या आ सकते हैं उसका भी आप एनालिसिस करोगे, ठीक है, क्लियर है। तो देखो कुछ इंटरनल है, कुछ एक्सटर्नल है, मिक्स है दोनों का, ठीक है। क्या क्या है? Product, competitive situation, distribution situation, environment situation, opportunity and issue situation, ठीक है, पांच ऐसे एलिमेंट्स हैं आपके सिचुएशनल एनालिसिस के। अब आगे बढ़ते हैं, ये पूरा एक टॉपिक था सिचुएशनल एनालिसिस। अब आते हैं पहले टॉपिक पे, स्वट, ठीक है, SWOT analysis, strength, weakness, opportunity, threats. तो स्वट एनालिसिस क्या है भाई? एक टूल है for strategic analysis of any organisation which makes, which takes into account both internal and external environment, ठीक है। एनवायरमेंटल एनालिसिस का एक टूल है, जैसे आप स्ट्रेटजी के आ, कोई भी एक STRATEGIC MANAGEMENT के स्टेप्स पढ़ते हो ना, जो हमने पिछले चैप्टर में पढ़े भी थे, चैप्टर 12 में क्या पढ़ा था? पहला था एनवायरमेंटल स्कैनिंग, और फिर था आपका स्ट्रैटेजी बनाओ, स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंट करो और स्ट्रैटेजी को इवेल्युएट करो। तो ये पहला स्टेप हम पढ़ रहे हैं एनवायरमेंटल स्कैनिंग, उसी का अब पूरा हम पढ़ने वाले हैं। तो एनवायरमेंट को कैसे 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 स्कैन कर सकते हैं, कैसे हम पूरा ये एनालिसिस कर सकते हैं, वही सारे स्ट्रैटेजीज आप यहाँ पे पढ़ने वाले हो, ठीक है। तो सबसे पहला टूल है, सिंपल टूल है स्वट एनालिसिस। तो ये इंटरनल एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को स्टडी करता है, ठीक है। ये कब से स्टार्ट हुआ है concept? The origin of SWOT analysis suppose to be rooted in the concept of force field analysis, ठीक है। फोर्स फील्ड एनालिसिस कंसेप्ट से कनेक्टेड है, which was pronounced by K Lewin in 1950s, ठीक है। 1950s में पहली बार के लेविन ने फोर्स फील्ड एनालिसिस लाया था, उसी से ये कंसेप्ट एमर्ज हुआ है कि अपन को इंटरनल एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को स्कैन करना चाहिए और उसमें से स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी, थ्रेट्स को आइडेंटिफाई करना चाहिए और उसके हिसाब से अपनी स्ट्रैटेजी प्रोडक्ट की बनानी चाहिए, ठीक है। तो फोर्स फील्ड एनालिसिस के लेविन 1950s। आगे बढ़ते हैं, बोलो। फिर है स्वट एनालिसिस, ठीक है, कुछ खास उसमें है नहीं स्वट एनालिसिस में, स्ट्रेंथ, वीकनेस, थ्रेट, ठीक है, उसमें कुछ स्ट्रैटेजी कैसे बनानी है वो उसके बारे में कुछ नहीं कहता है। यही उसका ड्रॉबैक था कि स्वट ये नहीं बताता है कि करना क्या है, वो सिर्फ एनालिसिस बताता है, फिर एनालिसिस को कैसे यूज करना है वो आप देखो, वो होमवर्क है। इसलिए वो टूल का एक लिमिटेड यूज है।
तो उसको आगे डेवलप किया गया और उसको T O W S TOWS analysis में, टोज स्ट्रेटेजी में कन्वर्ट किया गया कि स्वट से हम कैसे स्ट्रेटेजीज बना सकते हैं, ये कंसेप्ट डेवलप हुआ। ठीक है, तो स्वट जो था 1950 से इमर्ज हुआ था और फिर 1982 में जाके T O W S TOWS strategy, TOWS analysis start हुआ। ठीक है, four TOWS strategies, that is product of trade off between internal and external analysis. तो उसका मतलब उसको स्ट्रेटेजी में कन्वर्ट किया गया है कि कैसे हम स्वट एनालिसिस से स्ट्रेटेजी बनाएंगे। अब how different is SWOT from TOWS, ये आपको पहले समझना है। तो SWOT starts with internal analysis, वो इंटरनल एनालिसिस पहले करता है, पहले स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस देखता है, and with in that strength, ध्यान दो बहुत गहरी बात है ये कि स्वट की अप्रोच क्या है कि हम पहले देखते हैं कि हमारे स्ट्रेंथ वीकनेस क्या है और फिर हम एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को हमारे स्ट्रेंथ एंड वीकनेस के नजरिए से देखते हैं। वो एक फिल्टर लग जाता है कि हमारे जो स्ट्रेंथ्स है, हमारे जो कैपेबिलिटीज है, उसके दायरे में रह के क्या अपॉर्चुनिटीज को हम टैप कर सकते हैं। मतलब हम स्ट्रेंथ को चेंज नहीं करते हैं, स्ट्रेंथ को हम फिक्स कर देते हैं और उसके दायरे में कौन-कौन से अपॉर्चुनिटीज टैप आप कर सकते हो तो वो आप देखते हो। तो इससे देखो नजरिया बदल जाता है कि आप स्ट्रेंथ को चेंज नहीं करते हो, आप स्ट्रेंथ को अज्यूम कर लेते हो कि वो जो है वो है, अब वो दायरे में रह के कौन से अपॉर्चुनिटीज आप टैप कर सकते हो वो आप देखते हो। तो ये एक फ्लो हो गया, एक नजरिया हो गया जो स्वट एनालिसिस यूज करता है। लेकिन इससे बेटर तरीका T O W S TOWS analysis से आया कि आपको एक्चुअली पहले मार्केट को स्टडी करना चाहिए, पहले एक्सटर्नल एनालिसिस करना चाहिए, सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटी जो है वो आपको लेनी चाहिए। आपको क्यों ये देखना है कि वो मेरे दायरे में आ रहा है कि नहीं, फिल्टर लगाओ ही मत, पहले मार्केट स्टडी करो, देखो क्या क्या अपॉर्चुनिटीज हैं, क्या क्या थ्रेट्स हैं। अब अपॉर्चुनिटी को टैप करने के लिए क्या स्ट्रेंथ आपको चाहिए वो आप देखो, है तो अच्छी बात है, नहीं है तो डेवलप करो। समझ रहे हो, नजरिया अलग है, पूरा फ्लो अलग है और बहुत फर्क पड़ जाता है इससे। आप अपने आप को चेंज करने के लिए रेडी रहते हो, बरोबर। स्वट में क्या है, आप अपने स्ट्रेंथ वीकनेस को चेंज ही नहीं कर रहे हो, उसके हिसाब से आप मार्केट के अपॉर्चुनिटीज और थ्रेट्स को फिल्टर कर रहे हो, जो कि अच्छी बात नहीं है। आपकी काफी अपॉर्चुनिटीज है जो आपके दायरे से बाहर निकल जाएगी, पर क्या पता आप स्ट्रेंथ डेवलप कर सकते हो। ठीक है, हो सकता है ऐसा भी हो ना कि भाई कोई अपॉर्चुनिटी है अभी आपके वो दायरे से बाहर है, अरे पर मैं स्ट्रेंथ अपनी बना सकता हूं ना, और पैसा ला सकता हूं, और लेबर ला सकता हूं, और मशीन ला सकता हूं, मैं अपने स्ट्रेंथ्स को डेवलप कर सकता हूं, टेक्नोलॉजिकली मैं इंप्रूव कर सकता हूं, काम को मैं आउटसोर्स कर सकता हूं, रास्ते निकाल सकता हूं।
तो क्यों आप अपनी रेंज को घटा रहे हो? तो टोज एनालिसिस कहता है आप पहले मार्केट देखो, एक्सटर्नल एनवायरनमेंट स्टडी करो, बेस्ट जो भी पॉसिबल अपॉर्चुनिटी है उसको आप टैप करने की सोचो और उसके हिसाब से देखो कि वो काम करने के लिए क्या चाहिए। फिर देखो आपके पास है तो अच्छी बात है, आप कर लोगे, नहीं है तो आप स्ट्रेंथ्स को डेवलप करो, वीकनेसेस को एलिमिनेट करो, अपने आप को चेंज करो। आए कुछ समझ में? तो ये बहुत बड़ा कंसेप्ट है, आप अपने ऊपर पढ़ाई में या रियल लाइफ में, अपने काम में, करियर में कहीं भी इसको लगा सकते हो। बहुत ही गोल्डन मतलब ये अप्रोचेस हैं, ठीक है, ध्यान देना। तो SWOT starts with internal analysis, TOWS matrix takes the other route with an external environment analysis, threats and, threats and opportunities are examined first, ठीक है। तो क्या पहले एनालाइज होता है इस पे आपको क्वेश्चन आ सकता है। तो स्वॉट एनालिसिस पहले इंटरनल एनालिसिस करता है और टोज एनालिसिस पहले एक्सटर्नल एनालिसिस करता है। फिर है strength and weaknesses are internal factors, ठीक है। इंटरनल एनवायरनमेंट स्कैन करके आपको क्या मिलता है, स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस पता चलती हैं, और एक्सटर्नल एनवायरनमेंट को स्कैन करके आपको क्या मिलता है, थ्रेट्स एंड अपॉर्चुनिटीज मार्केट में क्या है वो आपको पता चलती है, ठीक है। तो ये टोज एनालिसिस 1982 में आया था और ये वेरिच, वेरिच, ठीक है, W E I H R I C H, Weyrich ने ये बनाया था as the next step of SWOT analysis in developing the alternative strategies, बरोबर। ऑल्टरनेटिव स्ट्रेटजीज बनाने में स्वॉट को और इसने आगे यूज करके स्वॉट को ही स्ट्रेटजीज में कन्वर्ट कर लिया जो स्वॉट नहीं कर पाया था, ठीक है। तो अब कैसे स्ट्रेटजीज बनती है ध्यान दो, इस टेबल पे भी काफी बार क्वेश्चंस आए हैं, काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ध्यान दो। बेसिकली कॉम्बिनेशंस है, ठीक है। आपका एक जगह आपके स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस हैं, एक जगह आपके अपॉर्चुनिटीज एंड थ्रेट्स हैं। तो चार जो कॉम्बिनेशन पॉसिबल है वो चारों कॉम्बिनेशन दे दिया है, ठीक है। पहला है S O, S O stand for strength and opportunities. तो इस मैट्रिक्स में आप क्या करते हो, स्ट्रेटजीज दैट यूज स्ट्रेंथ्स। आप ऐसा स्ट्रेटजी यूज करोगे जिसमें आप स्ट्रेंथ को यूज करोगे to tap the opportunities, to maximise the opportunities, तो उसको कहते हैं एस ओ स्ट्रेटजी, यानी max max strategy. Maxi maxi लिखा है, मैक्स मैक्स आप पढ़ लो कि मैक्सिमाइज करेंगे, स्ट्रेंथ को मैक्सिमाइज करेंगे और मैक्सिमम अपॉर्चुनिटीज को टैप करने की कोशिश करेंगे, और इसी को कहते हैं एग्रेसिव स्ट्रेटजी। लिखते जाओ, हाँ? इसी को कहते हैं एग्रेसिव स्ट्रेटजी। तो अगर आप स्ट्रेंथ को यूज करके अपॉर्चुनिटीज को टैप करने की स्ट्रेटजी बना रहे हो तो आप एग्रेसिव स्ट्रेटजी यूज कर रहे हो, ठीक है। तो aggressive stands for S O, max max, ठीक है। कोई भी चीज से वो कनेक्ट करके आपको पूछ सकते हैं, ठीक है।
फिर सबसे इजी दूसरा, पहले एक्सट्रीम पढ़ लो, max max S O aggressive. फिर है डब्ल्यू टी मतलब मिन मिन, मतलब वीकनेस और थ्रेट्स। तो इसमें आप क्या करते हो, strategies that minimise the weaknesses. Upon weaknesses को मिनिमाइज कर रहे हैं, अपने जो ड्रॉबैक्स हैं, लिमिटेशंस हैं, उसको हम कवर अप कर रहे हैं एंड अवॉइड द थ्रेट्स। समझ रहे हो, मतलब हम कर क्या रहे हैं, हम वीकनेसेस को मिनिमाइज कर रहे हैं ताकि उसका नुकसान हमको ज्यादा न हो, और हम थ्रेट से भी बच रहे हैं, उनको किसी तरह से अवॉइड कर रहे हैं। आ रहा है कुछ समझ में? तो ये होता है डिफेंसिव स्ट्रेटजी, आप डिफेंस कर रहे हो, डिफेंसिव स्ट्रेटजी। आ रहा है कुछ समझ में? तो एग्रेसिव, डिफेंसिव, ये दो में तो कोई कंफ्यूजन होना ही नहीं चाहिए, दोनों एक्सट्रीम है। एस ओ डब्ल्यू टी, ध्यान देना, जो भी एक कॉम्बिनेशन है इसमें एक इंटरनल फैक्टर है और एक एक्सटर्नल फैक्टर है, दोनों इंटरनल भी नहीं हो सकते हैं, दोनों एक्सटर्नल भी नहीं हो सकते हैं, ठीक है। चलो क्लियर है क्या? तो ये दो ख्याल में आ गया। अब आते हैं एस टी, मैक्स मिन। ध्यान दो, हम स्ट्रेंथ्स को मैक्सिमाइज करेंगे टू मिनिमाइज द थ्रेट्स, मतलब स्ट्रेंथ को मैं यूज कर रहा हूं, स्ट्रेंथ को मैं यूज कर रहा हूं, लेकिन मैं वीकनेसेस को कवर अप करने के लिए सोच रहा हूं, मतलब मैं डरा हुआ हूं, क्योंकि अगर मैं एग्रेसिव हूं तो मैं स्ट्रेंथ को काय के लिए यूज करूंगा, अपॉर्चुनिटीज को टैप करके। लेकिन यहां पे मैं क्या कर रहा हूं, मैं स्ट्रेंथ को यूज कर रहा हूं, मेरे पास स्ट्रेंथ है, मेरे पास स्ट्रेंथ है, लेकिन मैं उसको कहां यूज कर रहा हूं, मेरे थ्रेट्स को मिनिमाइज करने के लिए, थ्रेट से बचने के लिए मैं यूज कर रहा हूं। मतलब मैं क्या हूं, मैं कंजर्वेटिव हूं, मैं कंजर्वेटिव हूं, डरपोक हूं, ये डरपोक स्ट्रेटजी है, ठीक है, कंजर्वेटिव। तो उसको कहते हैं मैक्स मिन स्ट्रेटजी, ठीक है, strategies that use the strengths लेकिन to minimise the threats. Clear है? तो ये कंजर्वेटिव स्ट्रेटजी है, एस टी। और फिर है आपका डब्ल्यू ओ, ये उल्टा है, मिन मैक्स, मतलब हम वीकनेसेस को मिनिमाइज करते हैं, और कैसे मिनिमाइज करेंगे, by maximising the opportunities. Opportunities को यूज करके हम अपनी वीकनेसेस को घटाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। Strategies that minimize the weaknesses by taking advantage of the opportunities. आई ख्याल में उल्टा हो रहा है, तो इसको कहते हैं कॉम्पिटिटिव स्ट्रेटजी। क्यों कॉम्पिटिटिव? क्योंकि आप अपॉर्चुनिटीज टैप कर रहे हो, अपॉर्चुनिटीज टैप कर रहे हो ना, आप लड़ रहे हो, तो आप कॉम्पिटिटिव हो, ठीक है। लेकिन आप अपने स्ट्रेंथ के बेसिस पे नहीं लड़ रहे हो, क्योंकि आपके पास स्ट्रेंथ्स कम है, वीकनेसेस ज्यादा है, बरोबर। ये जो सिचुएशन है ये आप समझो, ये स्ट्रेटजी उन बिजनेसेस के लिए जहां पे स्ट्रेंथ्स कम है, वीकनेसेस ज्यादा है।
स्ट्रेंथ है ही कम तो आप स्ट्रेंथ को कैसे यूज करोगे? सोच के देखो, कोई बिजनेस है, उसके स्ट्रेंथ कम है, उसके वीकनेसेस ज्यादा है, तो वो क्या करेगा? वो करेगा क्या? अपॉर्चुनिटीज अगर आ भी रही हैं तो वो करेगा क्या? वो तो वीकनेसेस को ही कवर अप करने की कोशिश करेगा ना, क्योंकि वीकनेसेस आपके बिजनेस में बहुत ज्यादा हैं। तो ये आप समझ, समझो, ये स्ट्रैटेजी हर बिजनेस हर सिचुएशन में नहीं आती है। तो आपको थोड़ा पहले सिचुएशन को समझना पड़ेगा कि अगर कोई ऐसा बिजनेस है जिसके स्ट्रेंथ ज्यादा है तो वो स्ट्रेंथ वाले यूज करेगा ना स्ट्रेटेजीज, बरोबर। और अगर कोई बिजनेस ऐसा है जिसके स्ट्रेंथ बहुत कम है, स्ट्रेंथ के मुकाबले वीकनेसेस ज्यादा है, तो वो नीचे वाले स्ट्रेटेजी यूज करेगा। कुछ समझ में आ रहा है? ठीक है, तो ऐसे चार स्ट्रेटेजीज होते हैं। ठीक है, एस ओ स्ट्रेंथ अपॉर्चुनिटीज, तो वो एग्रेसिव है, मैक्स मैक्स स्ट्रेटेजी। फिर है डब्ल्यू टी वीकनेस और थ्रेट स्ट्रेटेजी, दोनों को आप मिनिमाइज करना चाहोगे और वो होता है डिफेंसिव स्ट्रेटेजी। फिर है, बस ये दो में कंफ्यूजन होगा आपको, कंजर्वेटिव और कॉम्पिटिटिव में, इसमें थोड़ा मुझे भी कभी भी कंफ्यूजन हो जाता है, तो इट्स वेरी नेचुरल। ठीक है, तो एस टी यानी स्ट्रेंथ और थ्रेट्स, स्ट्रेंथ को मैं क्या करूंगा मैक्सिमाइज, तो मैक्स, और वीकनेस को मैं क्या करूंगा, थ्रेट्स को क्या करूंगा मिनिमाइज, तो मैक्स मिन। स्ट्रेंथ को मैं मैक्स कर रहा हूं लेकिन मैं थ्रेट्स को मिनिमाइज करने के लिए अपने स्ट्रेंथ को यूज कर रहा हूं, तो ये कंजर्वेटिव अप्रोच दिखाता है। और अगर मैं डब्ल्यू ओ बरोबर डब्ल्यू ओ कर रहा हूं, वीकनेसेस को घटा रहा हूं by using the opportunities, opportunities use कर रहा हूं मैं, अपॉर्चुनिटीज को टैप कर रहा हूं, लेकिन मैं उसको अपने वीकनेसेस को घटाने के लिए यूज कर रहा हूं, तो मैं कॉम्पिटिटिव हूं। ठीक है, चलो क्लियर है क्या? काफी इंपॉर्टेंट है, तीन स्टार मार्क कर लो भैया, बढ़े आगे। चलो लिख लो, हाँ बोलना नहीं, स्क्रीन नहीं दिया, स्क्रीन दिया हुआ है, पॉज करके लिख लो। चलो अब आते हैं सीपीएम पर्ट, आ जाओ। सीपीएम पर्ट क्या है? बेसिकली प्रोजेक्ट मैनेजमेंट टूल्स हैं, project management tools, project scheduling tools, project control tools. ठीक है, प्रोजेक्ट को पूरा मैनेज करने के लिए टूल्स हैं, प्लान करने से लेके कंट्रोल करने तक सब आप इस टूल से कर सकते हो। अब एक प्रोजेक्ट नॉर्मली क्या होता है कि भाई एक तो वो लंबा होता है, दूसरा कि भाई उसमें बहुत सारे स्टेप्स होते हैं, बहुत सारे रूट्स हो सकते हैं, बहुत सारे अलग-अलग ऑल्टरनेटिव रूट्स हो सकते हैं वो एक काम करने का। तो कौन सा रूट आपने लेना चाहिए, कौन सा बेस्ट है आपके लिए, कौन सा फिर रूट क्रिटिकल है, कौन सा रूट क्रिटिकल है। हम ये क्रिटिकल <coughs> ठीक है, <clears throat> तो ये पूरा जो एनालिसिस है ये कहीं ना कहीं रिस्क मॉनिटरिंग के लिए, रिस्क मिटिगेशन के लिए है कि आप तो शॉर्टेस्ट रूट ही लोगे, ठीक है, रिसोर्सेज जितने हैं आपके पास उसके हिसाब से जो बेस्ट पॉसिबल रूट है आप तो वही रूट से, वही फ्लो से कोई प्रोजेक्ट को आप अप्रोच करोगे, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि कोई एक रूट है जो लॉन्गेस्ट है, मतलब वो क्रिटिकल है। अगर आप वो रूट पे आ गए या वो रूट आप फॉलो कर रहे हो और उसमें फिर अगर आपकी कोई भी गलती हुई, कोई चीज एक स्टेप एलोंगेट हो गई, तो पूरा प्रोजेक्ट डिले हो सकता है। तो हम पूरे रिस्क को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं कि भाई हम कुछ भी करके हमको प्रोजेक्ट डिले नहीं करना है। हमको कोई प्रोजेक्ट अगर एक लिमिटेड टाइम में कंप्लीट करना होता है तो वहां पे ये यूज होता है, ठीक है। तो पर्ट एंड सीपीएम, ठीक है। Project management is a systematic way of planning, scheduling, executing, monitoring, controlling, ठीक है। इतने सारे स्टेप्स होते हैं प्रोजेक्ट में। The different aspects of the project in order to attain the goal made at the time of project formulation, ठीक है। प्रोजेक्ट जब आप बना रहे हो तो आप एक स्टैंडर्ड बनाते हो, भाई कितना क्या लेवल का हमारा प्रोजेक्ट है और हमको कितने समय के अंदर उसको कंप्लीट करना है, एग्जीक्यूट करना है, ठीक है। अब ये जो दोनों अप्रोचेस हैं ये दोनों कॉम्प्लीमेंट्री हैं, दोनों साथ में यूज होती हैं, दोनों का पर्पस थोड़ा थोड़ा अलग होता है, तो साथ में भी यूज किए जा सकते हैं। The PERT and CPM are two complementary statistical techniques utilized in the project management. अब किसने क्या बनाई थी, स्टार्ट करते हैं। PERT was developed by, first developed by US Navy. US Navy ने ये बनाया था इन 1950s। ये ईयर्स सारे एक जगह लिस्ट बना के आपको करने पड़ेंगे, थोड़ी आपको मेहनत करनी पड़ेगी। मैंने पॉकेट बुक में दिए हुए हैं, आप जो सेल्फ स्टडी कर रहे हैं आप खुद बनाते जाओ। खुद बनाओगे ना तो जल्दी याद हो जाएंगे, ठीक है। लोग एक्चुअली क्या कर रहे हैं ना, सब आप दे दो, सब आप देने से मेरे को लगता है आपका और कम फायदा होता है, क्योंकि बनाते बनाते भी पढ़ाई होती है, लोग ये भूल जाते हैं। जब मैंने ये एंड गेम नोट्स बनाए थे तो मेरी सोचो कितनी तगड़ी तैयारी हो गई होगी, कितने अच्छे से मैंने सारे पन्ने छाटे, सारे पॉइंट्स निकाले, तो मेरा फायदा आपसे ज़्यादा हुआ है। एंड गेम नोट्स सिर्फ पढ़ना और एंड गेम नोट्स बनाना, फायदा किसमें है? बनाने में ज़्यादा फायदा होता है, क्योंकि उसके वजह से आपको पढ़ना पड़ता है, फिर इवेल्युएट करना पड़ता है, इंपॉर्टेंट चीज़ें निकालनी होती है, तो वो प्रिपरेशन के थ्रू भी आपकी पढ़ाई होती है। तो आप ये सारे ईयर्स की बढ़िया एक लिस्ट बना लो, एक आध ही क्वेश्चन आएगा, एक से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आता है, तो जिनको ये एक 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 मार्क पूरे कवर करने हैं, जो प्रैक्टिकल से डरे बैठे हैं और उनको थ्योरी से ही निकालना है पूरा, तो फिर आप ये सब करो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। बनाते बनाते ही आपको पूरा आपका सिलेबस देखना हो जाएगा, काफ़ी चीज़ें याद हो जाएंगी और आपको रिकॉल भी फिर बहुत आसानी से हो जाएगा।
तो 1950s में ये पहली बार डेवलप हुआ था। यूएस नेवी ने इसको पहली बार यूज किया था to support the US Navy's Polaris nuclear submarine project. ठीक है, इस प्रोजेक्ट के लिए पहली बार उन्होंने इस स्ट्रैटेजी का यूज किया था। PERT is commonly used in conjunction, ठीक है, कॉम्प्लीमेंट्री है, साथ साथ में यूज होता है। PERT is commonly used in conjunction with the CPM analysis. ठीक है, अब सीपीएम भी 1950s में ही डेवलप हुआ था। Critical path method is a project modelling technique developed in the late 1950s। ठीक है, लेट 1950s में बना था by Morgan R Walker of DuPont and James E Kelly junior. ठीक है, इन दोनों ने मिला के बनाया था, Morgan J Walker and James E Kelly junior. ठीक है, इन्होंने बनाया था और 1950s, लेट 1950s वाले डिकेड में इन्होंने ये बनाया था। ठीक है, अब सीपीएम क्या बताता है? सीपीएम बताता है क्रिटिकल पाथ, जैसे उसका नाम है क्रिटिकल पाथ मेथड नाम है, तो क्या बताता है? क्रिटिकल पाथ बताता है। और क्रिटिकल पाथ क्या होता है? लॉन्गेस्ट, क्योंकि हम क्या नहीं चाहते हैं, क्रिटिकल क्या होता है? क्रिटिकल क्या है? जहां रिस्क है, जो हम, जो हमारा कोर पॉइंट है, हमारा कोर पॉइंट क्या है प्रोजेक्ट में, हमारा कोर पॉइंट क्या है कि प्रोजेक्ट डिले नहीं होना चाहिए। तो हमारे लिए सबसे क्रिटिकल पाथ क्या है कि प्रोजेक्ट डिले नहीं होना चाहिए। अब प्रोजेक्ट डिले कब होता है? जब आप लॉन्गेस्ट पाथ पे हो और उसमें भी अगर आपका कहीं डिले हो गया, कोई स्टेप में कहीं कुछ प्रॉब्लम आ गई और डिले हो गया और आप लॉन्गेस्ट पाथ पे ही हो, तो तब आपका प्रोजेक्ट डिले हो जाएगा। जितने दिन एक आध स्टेप में भी आपने ज्यादा ले लिए उतना पूरा प्रोजेक्ट आपका डिले हो जाएगा। आए ख्याल में? तो लॉन्गेस्ट पाथ ही आपका क्रिटिकल पाथ होता है। ठीक है, तो क्रिटिकल पाथ और on the longest path and having total float. ठीक है, टोटल फ्लोट क्या है कि आपके पास बफर है। अब बफर क्यों है? क्योंकि आप लॉन्गेस्ट पाथ पे नहीं हो, आप लॉन्गेस्ट पाथ चूज करते ही नहीं हो, आप तो शॉर्टेस्ट रूट चूज करोगे ना, तो शॉर्टेस्ट रूट जो आप अपना रहे हो और जो लॉन्गेस्ट रूट है उसका जो डिफरेंस है वो होता है टोटल फ्लोट। एग्जाम्पल देता हूं, अगर एक पाथ है 35 डेज का है, 35 डेज का पाथ है, वो लॉन्गेस्ट रूट है, मतलब ज्यादा से ज्यादा 35 डेज इस प्रोजेक्ट को लग सकते हैं। और एक ऑल्टरनेटिव रूट है जो 24 डेज का है और आपके पास रिसोर्सेज हैं कि आप वो 24 डेज वाला कर सकते हो, तो आप 24 वाला करोगे या 35 वाला करोगे? आप 24 वाला ही अपनाओगे ना भाई। आप कोशिश करोगे कि मैं 24 वाला पाथ लूं, ठीक है। तो ये जो 24 डेज वाला पाथ एक्चुअली यूज कर रहे हो और जो लॉन्गेस्ट पाथ है 35 डेज का, इसका जो डिफरेंस है ये होता है टोटल फ्लोट। तो 11 डेज का बफर आपके पास है। अगर आप 24 डेज वाले पाथ पे हो और आपका अगर दो चार दो चार दिन डिले हो भी रहा है तो भी प्रोजेक्ट डिले नहीं होगा, क्योंकि लॉन्गेस्ट रूट कितना था 35 डेज, 35 डेज के अंदर ही वो हो जाएगा, समझ रहे हो? तो वो होता है टोटल फ्लोट। <clears throat> चलो फिर आगे बढ़ते हैं।
The tool to identify the strengths, weaknesses of a company is a product portfolio analysis. अब यहां से हम सब multi product, multi category business की बात करेंगे कि अगर मेरे पाँच पाँच, दस दस, पंद्रह पंद्रह प्रोडक्ट्स हैं तो मैं कैसे एक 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 प्रोडक्ट की स्ट्रैटेजी कैसे बनाऊंगा। तो वो सारे मॉडल्स अभी आएंगे जिसमें मल्टी प्रोडक्ट बिजनेस है और आपको एक एक प्रोडक्ट कौन से कैटेगरी में आता है, उसके लिए क्या सूटेबल स्ट्रैटेजी होगी, ये आप कैसे डिसाइड करोगे, कहां प्रायोरिटाइज करोगे, वो सब वाले स्ट्रैटेजीज अभी हम पढ़ेंगे। ठीक है, आ जाओ। तो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो एनालिसिस, पोर्टफोलियो ही बोलते हैं ना उसको, मल्टी प्रोडक्ट को कलेक्टिवली आप क्या बोलते हो, पोर्टफोलियो। तो product portfolio analysis was proposed in 1973। मतलब अभी तक 1973 के पहले तक क्या था, एक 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 चीज को ही हम एट अ टाइम देखते थे, एट अ टाइम एक ही प्रोजेक्ट के बारे में सोचते थे। मल्टी बिजनेस वाला क्या करेगा, कैसे रिसोर्सेज को प्रायोरिटाइज करेगा, कहां मोबिलाइज करेगा, क्योंकि पैसा तो लिमिटेड ही होता है ना। मैं सारे बिजनेस में जितना भी पैसा चाहिए सारा पैसा मेरे पास नहीं होता है, मेरे पास एक लिमिटेड फंड्स है। अब मुझे ये सोचना होता है कि मैं कौन से प्रोजेक्ट में कितना डालूं, प्रोजेक्ट्स में एलोकेशन कैसे करूं, उसके लिए कोई मॉडल ही नहीं था। तो वहां से अब यहां से सारे वो मॉडल्स डेवलप होना चालू हो गए। तो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो एनालिसिस पहली बार 1973 में बनाया था पीटर ड्रकर ने। Peter Drucker as a way to classify the current and expected profitability. ठीक है, क्योंकि आप ओवरऑल प्रॉफिटेबिलिटी आपको मैक्सिमाइज करनी है, आप एक एक इंडिविजुअल बिजनेस पे फोकस नहीं करते हो। जब आप पूरे कॉर्पोरेट लेवल पे देखते हो तो आप टोटल प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ाने की सोचते हो और कौन सा प्रोडक्ट, कौन सा बिजनेस आपको हेल्प कर सकता है उसमें, वहां पे आप पैसा लगाने के लिए रेडी रहते हो। ठीक है, तो प्रोडक्ट पोर्टफोलियो एनालिसिस 1973, पीटर ड्रकर। आगे बढ़ते हैं। अब ये काफी बच्चों ने नहीं पढ़ा होता है, ध्यान दो कि ड्रकर ने क्या किया है। ड्रकर ने सेवन कैटेगरीज बनाई है प्रोडक्ट पोर्टफोलियो एनालिसिस के लिए, सेवन कैटेगरीज बनाई है और उन सेवन कैटेगरीज के नाम है टुडेज ब्रेड विनर, ठीक है, आज जो आपको कमा के दे रहे हैं, टुमारोज ब्रेड विनर जो आगे चल के कमा के देने वाले हैं, फिर है येस्टरडेज ब्रेड विनर जो पास्ट में हमको कमाने में हेल्प कर चुके हैं। अब आप वही समझो, ये एक चीज की बात नहीं हो रही है, अलग अलग प्रोडक्ट्स हैं। मेरे अगर 50 प्रोडक्ट हैं तो मैं उस 50 प्रोडक्ट्स को इन सेवन कैटेगरीज में बांटूंगा कि कौन से प्रोडक्ट्स थे जिन्होंने पहले मुझे कमा के दिया हुआ है, कौन से प्रोडक्ट्स हैं जो मुझे आज कमा के दे रहे हैं और कौन से ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो मुझे फ्यूचर में कमा के देने वाले हैं। ठीक है, फिर है डेवलपमेंट्स, कौन से प्रोडक्ट्स डेवलपमेंट स्टेज पे हैं, कौन से स्लीप है, मतलब कुछ काम के नहीं है, ऐसे ही जिंदा है बस। और फिर है इन्वेस्टमेंट्स इन मैनेजमेंट ईगो, कि ऐसे ईगो के वजह से कौन से प्रोडक्ट चल रहे हैं जो मैनेजमेंट के ईगो की वजह से आपने वो बिजनेस में पैसा डाला था, एक्चुअल बिजनेस काम का नहीं है, ईगो की वजह से वो डाला गया है। और फिर है फेलियर्स, जो फेल हो चुके हैं। तो आप सारे अपने प्रोडक्ट्स को इन सेवन कैटेगरीज में क्लासीफाई करोगे।
और अब इसका करेंगे क्या, तो उन्होंने अब बताया है कि इसमें से आपकी स्ट्रेंथ कौन है, ठीक है, स्ट्रेंथ्स कौन कौन है जो आपके पहले तीन हैं, पहले तीन जो बिजनेस हैं, पहले थ्री जो कैटेगरीज हैं, which is today's bread earner winner, tomorrow's bread winner and yesterday bread winner. ये जो भी ब्रेड विनर वाले हैं ये सारे आपके स्ट्रेंथ्स हैं, और जो भी लास्ट टू वाले हैं मैनेजमेंट ईगो और फेलियर्स, ये आपके वीकनेसेस हैं। समझ रहे हो? तो स्ट्रेंथ्स एंड वीकनेसेस इन्होंने बताए हैं। ख्याल में आ गया? ख्याल में आ गया क्या? पहले तीन वाले जो हैं जिसमें ब्रेड विनर नाम है वो सारे स्ट्रेंथ्स हैं, और फेलियर और मैनेजमेंट ईगो वाले जो बिजनेस हैं, इन्वेस्टमेंट्स हैं, वो सारे आपके वीकनेसेस हैं। ठीक है, ध्यान देना, क्वेश्चन इस पे आई थिंक काफी कम आए हैं, आए नहीं है ज्यादा, तो ये आ सकता है। ठीक है, प्रोडक्ट पोर्टफोलियो एनालिसिस ये टॉपिक पे ज्यादा क्वेश्चन नहीं आए हैं। अब आगे बढ़ते हैं, सबसे बेसिक सबसे इंपॉर्टेंट बीसीजी। ठीक है, आ जाओ, बीसीजी एनालिसिस सबसे फेमस सबसे सॉर्ट आफ्टर, ये भी वही है, multi product multi business model वालों के लिए है। ठीक है, कि आप प्रोडक्ट को कैसे एनालाइज करोगे, कौन सा प्रोडक्ट कौन सी स्टेज में, किसको क्या चीज की नीड है, ये कैसे पता करोगे, तो ये मैट्रिक्स उनके लिए बनाया गया है। अब इन मैट्रिक्स से जितने भी मैट्रिक्स पढ़ेंगे उसमें एक्स एक्सिस पे क्या लेते हैं, वाई एक्सिस पे क्या लेते हैं, इस पे भी क्वेश्चन आते हैं। जब तक आप ये अलग से सोच के पढ़ोगे नहीं, 10-12 बार पढ़ोगे नहीं, एग्जाम में आपको रिकॉल होने का कोई चांस नहीं। मतलब कैजुअल रीडिंग यहाँ पे कोई काम की नहीं है। जैसे आप पूरा सिलेबस पढ़ रहे हो वैसे ही बस आपने मैट्रिक्स एक्स वाई पे क्या आता है ऐसे ही बस एक दो बार रैंडमली पढ़ लिया है, बिल्कुल रिकॉल नहीं होगा। ऑप्शन में आपको कंफ्यूजन होगा ही होगा, लिख के ले लो। तो ऐसे सारे एरियाज को अलग करना है और उनको 10-10 12 बार हर दो दिन में तीन दिन में बार बार पढ़ना है, तो आपको अच्छे से याद हो जाएगा। ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि ऐसे कौन से एरियाज हैं जो एक दो बार में नहीं होने वाले। ठीक है, तो ये वन सच चीज ऐसी है, एक्स एंड वाई मैट्रिक्स पे क्या क्या लेते हैं, तो ये आपको अलग से एक बढ़िया एक पेज पे लिख लो, चार या पांच ही हैं, चार या पांच ही हैं, बहुत ज्यादा नहीं है। तो चार या पांच जो है उनके क्या क्या एक्स वाई एक्सिस हैं एक जगह लिख लो और रोज दो तीन दिन में उनको देखते रहो। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। चलो, तो बीसीजी मैट्रिक्स क्या है भाई? बीसीजी मैट्रिक्स कंपनी का नाम है बोस्टन कंसल्टिंग ग्रुप, बीसीजी। उन्होंने ये मैट्रिक्स बनाई थी और उन्होंने पहली बार ये काई के लिए यूज की थी, मार्केटिंग एंड सेल्स के लिए, product portfolio in marketing and sales. ठीक है, मार्केटिंग एंड सेल्स के लिए उन्होंने ये पूरा मैट्रिक्स पहली बार बना के यूज किया था। ठीक है, उनकी प्लानिंग के लिए। फिर ये काई के लिए है, mainly use for multi category multi product companies. ठीक है, अब इसमें क्या है, एक होता है आपका मार्केट शेयर और एक होता है आपका मार्केट ग्रोथ, ठीक है। दो ये चीजें हैं। क्या दो चीजें यूज होती हैं? Market share, relative market share, relative market share and market growth, ठीक है। आपका इंडस्ट्री कितने रेट से ग्रो हो रहा है, ठीक है। अब ये कैसे मैट्रिक्स में आप प्लॉट करोगे, इसके स्टेप्स भी उन्होंने दिए हैं। सबसे पहला यूनिट चूज करो। यूनिट मतलब प्रोडक्ट, कौन से प्रोडक्ट को आप मैट्रिक्स पे प्लॉट करना चाहते हो, तो वो यूनिट पहले चूज करो। फिर वो यूनिट आपने सिलेक्ट कर लिया, ठीक है, तो उसका मार्केट डिफाइन करो कि वो क्या कैटेगरी में डील करता है, उसकी टारगेट ऑडियंस क्या है, उसका मार्केट क्या है, ठीक है। और फिर आप आपका रिलेटिव मार्केट शेयर निकालो कितना है, ठीक है। ये एक्स एक्सिस है, पहले एक्स एक्सिस आती है, बाद में वाई एक्सिस आती है, ठीक है। तो वो सीक्वेंस में आप ध्यान में रखो। तो पहले यूनिट सिलेक्ट करो, यूनिट का मार्केट डिफाइन करो, फिर उसका जो एक्स एक्सिस है रिलेटिव मार्केट शेयर निकालो, ठीक है। कैलकुलेट रिलेटिव मार्केट शेयर, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है कि यूनिट का मार्केट शेयर, जितना आपका मार्केट शेयर है, divided by largest competitors market share, market largest competitors market share, ठीक है। मतलब ये टोटल से डिवाइड नहीं होता है, समझ रहे हो। नॉर्मल मार्केट शेयर क्या होता है, आपका डिवाइडेड बाय पूरे मार्केट का, ऐसा नहीं है ये, ये रिलेटिव मार्केट शेयर है, ठीक है। रिलेटिव मतलब as compare to your competitor, लिखा तो था यार, लिख लो, ठीक है। ये है रिलेटिव मार्केट शेयर, ठीक है। मेरा market share upon competitors market share. तो अगर मेरा अब मार्केट शेयर परसेंटेज में भी दिया जा सकता है, आपको आउटपुट भी दिया जा सकता है, या आपको वैल्यू भी दिया जा सकता है। क्वेश्चन जैसा आया, बस आपका जो भी शेयर है उसको आपके जो लार्जेस्ट कॉम्पिटिटर है उससे डिवाइड करके इनटू हंड्रेड करना है, तो आपको पता चलेगा रिलेटिव मार्केट शेयर। क्लियर है? और फिर है मार्केट ग्रोथ रेट निकालो कि वो मार्केट जो है, वो जो इंडस्ट्री है जो आपका यूनिट कैटर करता है, वो क्या रेट से ग्रो हो रहा है, ठीक है। और फिर सर्कल ड्रॉ कर लो कि आपका कौन सा मैट्रिक्स में आता है, ठीक है। तो ये मैट्रिक्स कैसे बनेगी, एक्स एक्सिस में आएगा रिलेटिव मार्केट शेयर और फिर ये आएगा ग्रोथ रेट, ठीक है। अब दो दो क्लासिफिकेशन है, हाई लो, लो हाई, ठीक है। तो हाई हाई क्या होगा, स्टार, बरोबर। तो आप अगर आपका ऐसा मैट्रिक्स आता है, ठीक है, तो आप स्टार कैटेगरी में हो। फिर अगर आपका ग्रोथ रेट हाई है, इंडस्ट्री बहुत फास्ट ग्रो हो रही है पर आपका शेयर कम है, आप बहुत नए हो, तो आप क्वेश्चन मार्क कैटेगरी में आओगे कि इंडस्ट्री अच्छी है, इंडस्ट्री बहुत फास्ट ग्रो हो रही है, पर आपका मार्केट शेयर उसमें काफी कम है, ठीक है, तो आप क्वेश्चन कैटेगरी में हो। फिर है लो लो, इंडस्ट्री भी थकी हुई है, ग्रो हो नहीं रही और आपका भी उसमें शेयर बहुत ही कम है, तो आप डॉग कैटेगरी में आते हो। और फिर है कैश काउ, मतलब आपका शेयर बहुत ज्यादा है, आप एक डोमिनेंट प्लेयर हो कोई मार्केट में, लेकिन वो बहुत ही स्लो ग्रोइंग मार्केट है, ओवरऑल मार्केट ग्रो नहीं हो रही है, ग्रोथ रेट काफी लो है, कम है, पर आपका मार्केट शेयर बहुत अच्छा है, ठीक है, तो वो कैश काउ कैटेगरी में आता है, ठीक है। तो high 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 share high growth star, फिर है लो शेयर हाई ग्रोथ तो आएगा आपका क्वेश्चन मार्क, फिर है हाई शेयर लो ग्रोथ तो आएगा कैश काउ, और लो लो वो आएगा डॉग, ठीक है। अब इसमें आपको स्ट्रेटजीज होती हैं कि अगर आप क्वेश्चन मार्क कैटेगरी में हो तो क्वेश्चन मार्क वाले बिजनेसेस को आपको क्या करना चाहिए, क्वेश्चन मार्क बिजनेस को आपको बिल्ड करना चाहिए, क्वेश्चन मार्क वालों को आपको बिल्ड करना चाहिए और आपको उसका जो मार्केट शेयर है उसको आपको बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए, ठीक है। क्वेश्चन देखो कुछ भी आ सकता है, घुमा के कंसेप्चुअल क्वेश्चन भी आ सकते हैं, तो बिल्कुल कंसेप्ट पे फोकस करें, ठीक है। तो क्वेश्चन मार्क आपको ख्याल में आ गया। अब क्वेश्चन मार्क में क्या लो है आपका मार्केट शेयर, मार्केट शेयर कम है ना, तो उसको कहते हैं बिल्ड स्ट्रेटजी। कि आप अपना मार्केट शेयर बिल्ड करो तो आप अपना जो मार्केट शेयर है उसको बढ़ाने वाले मार्केट स्ट्रेटजीज यूज कर सकते हो, जिससे आपका मार्केट शेयर बढ़े। कस्टमर एक्विजिशन, मार्केटिंग, बरोबर, ये सब आपका प्रायोरिटी होना चाहिए। फिर अगर आप स्टार कैटेगरी में हो, दोनों ऑलरेडी हाई हैं, तो आपको बस सस्टेन करना है, ठीक है, और ग्रो करना है और अपनी जो पकड़ है उसको मजबूत करते जाना है, ठीक है। तो आपका स्ट्रेटजी होगा होल्ड, क्योंकि इससे फेवरेबल सिचुएशन है नहीं, तो ऐसी फेवरेबल सिचुएशन को बनाए रखो, जितने समय तक बनाए रख सकते हो तो होल्ड करो, बरोबर। कस्टमर्स जाने मत दो, एग्जिस्टिंग कस्टमर्स पे फोकस करो, उनके कस्टमर सेटिस्फैक्शन पे ध्यान दो, कस्टमर रिटेंशन पे ध्यान दो, तो उस टाइप के आपके स्ट्रेटजीज बनते हैं। फिर कैश काउ है तो भाई पूरा हार्वेस्ट कर लो, क्योंकि मार्केट तो स्लो है ना, मार्केट आप बढ़ा नहीं सकते, आपका जो अब डोमिनेशन है उसको बनाए रखो, जितना कैश कमा सकते हो, कैश काउ है तो हार्वेस्ट कर लो। और फिर डॉग वाला होता है डाइवेस्ट, कि यहां से निकल जाओ, क्योंकि ना मार्केट में दम है ना आपका मार्केट शेयर बढ़ रहा है, तो यहां से निकल जाओ, ठीक है, नहीं तो जो पैसा लगा हुआ है वो भी आपका डूब जाएगा, ठीक है। तो ऐसे ये आपका बीसीजी मैट्रिक्स है, ठीक है, क्लियर है क्या? तो ये सब है, फटाफट पढ़ लेते हैं। बोलो कैश काउ क्या है?
कैश काउ क्या है? हार्वेस्ट स्ट्रेटेजी आएगी, high share low growth, industry grow नहीं हो रही पर आपका मार्केट शेयर बहुत अच्छा है, तो cash cows are most stable product और service line and hence strategy includes retention of the market share. ठीक है, जो हाई है उसको हाई मेंटेन रखो, क्योंकि इंडस्ट्री को आप ग्रो नहीं कर सकते, इंडस्ट्री अपने हिसाब से ग्रो होती है, ठीक है, वो आपके कंट्रोल में नहीं होती, तो आप अपना शेयर बचा के रखो, retention of market share. As the market growth rate is low, acquisition is less and customer retention is higher. Customer retention पे ही आपको पूरा पूरा ध्यान देना है, क्योंकि इंडस्ट्री ग्रो नहीं हो रही, नए कस्टमर्स नहीं आ रहे हैं, तो क्या करोगे? एग्जिस्टिंग वालों को जाने मत दो एटलीस्ट, ठीक है। तो कस्टमर रिटेंशन आपको ध्यान देना है। दस कस्टमर सेटिस्फैक्शन प्रोग्राम, ध्यान दो, इस पे भी अभी तक क्वेश्चन नहीं आया है, कौन से कैटेगरी में क्या टाइप के प्रोग्राम्स हैं वो अभी तक क्वेश्चन नहीं आया है, ठीक है। तो कैश काउ में क्या करेंगे? Customer satisfaction programs, customer loyalty programs and such promotional methods forms the core of marketing plan of each cash cow. फिर है स्टार, ठीक है, स्टार में क्या करेंगे? होल्ड करेंगे, क्योंकि शेयर भी ज्यादा है, ग्रोथ रेट भी ज्यादा है, तो बने रखो, जितना ज्यादा समय बिताओगे उतना ज्यादा अच्छा रहेगा। तो आप इसमें हर टाइप की मार्केटिंग होती है, इसमें मतलब कुछ डायरेक्शन नहीं है, ग्रोथ रेट भी ज्यादा है, नए कस्टमर्स भी आ रहे हैं, एग्जिस्टिंग भी बहुत ज्यादा है, तो मार्केट भी ग्रो हो रहा है, आपका भी शेयर ज्यादा है, तो आप हर जगह एफर्ट लेते हो, हर जगह, क्योंकि हर चीज फेवरेबल है। तो all types of marketing, sales promotion, advertising strategies are used for stars. Similarly in stars, because of the high competition and rising market share, the concentration investment needs to be high in the marketing activity so as to increase and retain the market share. Increase भी करना है और retain भी करना है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत हाई है, जिनका भी शेयर ऑलरेडी हाई होता है ना, उनको रिटेन करने पे भी ध्यान देना होता है, ठीक है। तो होल्ड। फिर है क्वेश्चन मार्क, उसको हम क्या करेंगे? बिल्ड। क्या बिल्ड करेंगे? जो लो है, मार्केट शेयर कम है ना, तो मार्केट शेयर बिल्ड करो। अब मार्केट शेयर बिल्ड करने के लिए क्या करना है? नए कस्टमर्स कैसे लाने, उन्हीं पे आपको ध्यान देना है। एग्जिस्टिंग शेयर है ही नहीं, आप रिटेन क्या करोगे? यहां रिटेंशन स्ट्रेटेजी क्या काम आएगी? अरे आपका मार्केट शेयर ही लो है, क्या रिटेन करोगे? है ही नहीं, मार्केट ही नहीं है आपका, तो रिटेंशन पे तो आपको ध्यान देना ही नहीं है ना, आपको नए पे ध्यान देना है, ठीक है। तो इसकी मार्केटिंग स्ट्रेटेजीज अलग ही होंगी, ठीक है, तो वो दिया है। New customer acquisition strategies are the best strategies for converting question mark to the stars और कैश काउ। इसमें एक और अच्छा पॉइंट आएगा, ध्यान देना कि furthermore time to time market research also helps in determining the customer psychology for the product as well as the possible future of the product, and a hard decision might have been taken if the product turns into negative.
इसमें वो लाइन नहीं है, वो लाइन नीचे है डॉग में, ठीक है। फिर डॉग में क्या करेंगे, डाइवेस्ट, क्योंकि कोई होप नहीं है, ग्रोथ रेट भी कम है और मार्केट शेयर भी कम है, ठीक है। अब इसमें एक ऑप्शन होता है कि आप कोशिश करो कि मार्केट शेयर बढ़ाओ या ग्रोथ रेट बढ़े, तो आप डॉग को कन्वर्ट करो, ठीक है, थोड़ा रिवाइव कर सकते हो, बट बहुत चांसेस कम होते हैं, ठीक है, ध्यान दो। Depending, depending on the amount of cash which is already invested in the quadrant, मतलब ऑलरेडी बहुत ज्यादा पैसा लगाया हुआ है और लगाने की गुंजाइश ही नहीं है, तो आप रिवाइव नहीं करोगे क्योंकि ऑलरेडी बहुत ज्यादा लग चुका है और ज्यादा रिस्क बढ़ेगा। पर अगर आपने पैसा उतना ज्यादा नहीं लगाया है तो आप रिवाइव करने की कोशिश कर सकते हो। तो कैपिटल कितना ऑलरेडी इन्वेस्टेड है उस पर डिपेंड करता है। बहुत हाई ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट हो चुका है तो आप रिवाइव करने की कोशिश नहीं करोगे, लेकिन कैपिटल कम लगा हुआ है, गुंजाइश है और पैसे लग सकते हैं, तो आप रिवाइव करने की कोशिश कर सकते हो। Depending on the amount of cash which is already invested, the company can either divest altogether or it can revamp the product through rebranding, innovation, adding features. अब यहां से ध्यान दो, ये लाइन पे क्वेश्चन आया नहीं है बट मेरे हिसाब से आना चाहिए। मैं पेपर बनाता तो मैं डालता। Moving a dog towards a star और cash cow is very difficult, ठीक है, क्योंकि लो लो है, लो लो से हाई हाई कैसे पहुंचोगे, सोच के देखो, इंपॉसिबल है। मार्केट ग्रोथ रेट आपके हाथ में नहीं होता है ना, मार्केट शेयर आप बढ़ा सकते हो, ठीक है, पर एकदम डॉग से एकदम छलांग मार के स्टार पहुंच गए, ऐसा रियल लाइफ में बहुत रेयर होता है कि आप भी पिकअप कर रहे हो और इंडस्ट्री भी पिकअप कर रही है एक साथ, ऐसे पिक्चरों में होता है, ठीक है, रियल लाइफ में नहीं होता, तो बहुत मुश्किल है। डॉग सीधे स्टार नहीं बन सकता, डॉग सीधे कैश काउ भी नहीं बन सकता, ठीक है। एट द मैक्स आप क्या कर सकते हो, it can move only to the question mark region where again the future of the product is unknown. Question mark को क्वेश्चन मार्क ही क्यों कहते हैं, क्योंकि वो अनसर्टन है। बिल्ड कर पाया तो स्टार बन जाएगा या कैश काउ बन जाएगा, लेकिन नहीं बिल्ड कर पाया तो वो डॉग बन जाएगा, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट लाइन है कि जो डॉग है वो at the max question mark region में जा सकता है, ठीक है, वो स्टार या कैश काउ में नहीं जा सकता। Thus in the cases of dog products divestment strategy is used. Clear है? क्लियर है क्या? यहां तक देखो हमने बहुत अच्छे से बहुत डिटेल में सारे पंचवर्ड्स कवर कर लिए, ठीक है। एक्स वाई मैट्रिक्स भी मैंने आपको बता दी है, फॉर्मूला भी बता दिया है, प्रोसीजर भी बता दिया है, और स्ट्रैटेजीज क्या टाइप के यूज होते हैं वो भी बता दिया है, हाई लो हाई लो सब, ठीक है, मैंने अच्छे से आपको बता दिया है। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब ये एक बहुत बड़ी स्ट्रैटेजी होगी, तो आप पॉज करके 10 मिनट पढ़ लो, खुद ही करना है, ठीक है। हर इसके बाद 5-10 मिनट खुद की प्रोसेसिंग के लिए टाइम देना है, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब है Ansoff product market growth matrix, which is also known as ways to grow a business. Growth strategies इन्होंने बताई है, ठीक है। क्या नाम है? Ansoff आइगोर एनसॉफ इनका नाम है, एनसॉफ मैट्रिक्स कहते हैं और इसी को कहते हैं four ways to grow a business model. ठीक है, ग्रोथ स्ट्रेटजीज इन्होंने बताई है। ठीक है, it first appeared in Harvard Business Review in 1957। 1957 में पहली बार ये आया था और ये आइगोर इगोर एनसॉफ ने बताया था to help the management teams to focus on the options of the business growth. तो इसने फोर ग्रोथ ऑप्शंस बताए थे। पहला है मार्केट पेनिट्रेशन, जिसमें आप क्या करते हो, एग्जिस्टिंग मार्केट में ही एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट को ज्यादा बेचते हो, मतलब आप कुछ नया नहीं कर रहे हो, करंट प्रोडक्ट करंट मार्केट में और ज्यादा एग्रेसिवली आप बेच रहे हो, पेनिट्रेट कर रहे हो। ठीक है, तो ये भी एक ग्रोथ स्ट्रेटेजी है, ऑर्गेनिक ग्रोथ आप कह सकते हो इसको। The emphasis is on escalating the market share. ठीक है, आपको मार्केट शेयर बढ़ाना है, एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट का एग्जिस्टिंग मार्केट में ही मार्केट शेयर बढ़ाना है by making rigorous marketing promotions और by creating more customer value. Business as usual, same business है, same product, same market, but on steroids. ठीक है, स्टेरॉइड्स क्या है सब आपको पता ही है। तो आपकी एनर्जी लेवल बढ़ जाएगी, आप ज्यादा एग्रेसिव हो जाओगे। ये एग्रेसिव नेचर का मतलब ये है, एग्जिस्टिंग एग्जिस्टिंग ये है, लेकिन आप मार्केट शेयर बढ़ाने के लिए कर रहे हो। ठीक है, तो करंट करंट वो आएगा मार्केट पेनिट्रेशन। ठीक है, इसका डायग्राम भले आप बना लो। ठीक है, बोलो करंट प्रोडक्ट करंट मार्केट, तो ये आएगा मार्केट पेनिट्रेशन। ठीक है, न्यू प्रोडक्ट करंट मार्केट, जो भी न्यू है उसका नाम आएगा। प्रोडक्ट न्यू है तो इसको हम कहेंगे प्रोडक्ट डेवलपमेंट। ठीक है, फिर है करंट प्रोडक्ट लेकिन न्यू मार्केट, तो मार्केट न्यू है तो इसको कहेंगे मार्केट डेवलपमेंट, और दोनों न्यू है तो उसको कहते हैं डाइवर्सिफिकेशन। ठीक है, ऐसे चार स्ट्रेटजीज इन्होंने बताए हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर है प्रोडक्ट डेवलपमेंट। बोलो प्रोडक्ट डेवलपमेंट मतलब प्रोडक्ट नया है, मार्केट एग्जिस्टिंग है। ठीक है, new product in the current market to replace the present product profile with the new and better products. ठीक है, आप प्रोडक्ट इनोवेशन कर रहे हो, प्रोडक्ट डेवलप कर रहे हो, नए नए प्रोडक्ट बना रहे हो जिससे और अच्छा एक्सपीरियंस मिले, और ज्यादा यूटिलिटी मिले, और ज्यादा नीड्स को आप सेटिस्फाई कर सकते हो। To provide products which complement the main product. ठीक है, ये एक होता है एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट से कनेक्टेड प्रोडक्ट्स ये आप बनाते हो, थोड़े थोड़े से वेरिएशंस आप बनाते हो। ठीक है, थोड़े थोड़े जैसे हर फील्ड में होता है।
टूथपेस्ट ले लो, ब्रश ले लो, कार ले लो, हर जगह वेरिएंट्स मिलते हैं। तो वो क्या कर रहे हैं, वो प्रोडक्ट डेवलपमेंट कर रहे हैं। मेन प्रोडक्ट एक है, उसी में थोड़े थोड़े चेंजेस कर रहे हैं और एक नया प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हैं जो अलग अलग टारगेट सेगमेंट्स को कवर अप करता है। तो इसी को कहते हैं to provide one shop stop. One stop shop आपको बनाना है भाई, कोई भी कस्टमर हो, कोई भी टेस्ट का हो, कोई भी प्रेफरेंस का हो, आपकी नीड हमारे शॉप पे हो जाएगी, ठीक है। हर टाइप के, हर टेस्ट के प्रोडक्ट्स हम बनाते हैं, ठीक है। By adding new products to the value chain to strengthen और leverage the relationship and to provide added convenience. फिर है मार्केट डेवलपमेंट, ठीक है, कि हम नए मार्केट में जा रहे हैं एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट लेके, मतलब एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट हमारा एग्जिस्टिंग मार्केट में सक्सेस हो गया है, मार्केट पेनिट्रेशन भी हो गया है, अब क्या करोगे, उसी मार्केट में उसी प्रोडक्ट को कितना बेचोगे भाई, एक लिमिट होती है ना। तो आपके पास चॉइस क्या है, नए मार्केट में जाओ, सेम प्रोडक्ट है, एस्टैब्लिश्ड है, मार्केट लीडर हो और उसमें कोई डाउट भी नहीं है, कोई मतलब प्रूव नहीं करना है आपको, आप ऑलरेडी एक मार्केट में हो, अब बस आप नए मार्केट में जाओ तो आप एक्सपांड हो जाओगे, ठीक है। तो करंट प्रोडक्ट ही है लेकिन न्यू मार्केट में जाएंगे। Opening up previously excluded market segment through pricing policy, ठीक है। हो सकता है उस मार्केट में आप इसलिए नहीं गए क्योंकि वहां पे प्राइस सेंसिटिव ऑडियंस है, वहां की प्राइसिंग अलग है, तो आपको अपनी प्राइसिंग हो सकता है चेंज करनी पड़े, पर अब आप रेडी हो क्योंकि एग्जिस्टिंग मार्केट आप पूरा खा गए हो, एग्जिस्टिंग मार्केट पूरा खा गए हो, आपको बचा ही नहीं है ना, तो आप नए मार्केट्स में भी कॉम्प्रोमाइज करके प्राइस कम करके जाने के लिए रेडी हो। तो वो है market development. New marketing distribution channels आपको लगेंगे। Entering new geographical market by moving from local to regional, regional to national and national to international, ठीक है। धीरे धीरे आप लेवल अप कर रहे हो, लोकल से रीजनल, रीजनल से नेशनल, नेशनल से इंटरनेशनल, ठीक है। ऐसे आप मार्केट डेवलप कर सकते हो। लास्ट है सबसे इंपॉर्टेंट डाइवर्सिफिकेशन, ठीक है। ये सबसे डिफिकल्ट है, सबसे ज्यादा <clears throat> रिस्की है। Diversification is the most risky growth strategy in the Igor Ansoff matrix and specially if it requires, जो हम पढ़ेंगे अभी, तो उसमें भी तीन तरीके हैं। तो डाइवर्सिफिकेशन क्या है, न्यू न्यू, नया प्रोडक्ट नया मार्केट, ठीक है, बहुत रिस्क ले रहे हो आप, नए प्रोडक्ट नए मार्केट, इसमें भी स्टेजेस होती हैं। पहला है रिलेटेड मार्केट में जाओ, मतलब मार्केट नया है पर रिलेटेड है, उसमें थोड़ी ऑडियंस सेम है या मार्केट बहुत कनेक्टेड है, ठीक है। तो डाइवर्सिफिकेशन इनटू रिलेटेड मार्केट, नया प्रोडक्ट रिलेटेड मार्केट में लेके जाओ तो हल्का सा रिस्क कम हो जाता है। फिर है डाइवर्सिफिकेशन इनटू अनरिलेटेड मार्केट, लेकिन using existing resources and capability, कुछ ना कुछ एग्जिस्टिंग आप ले रहे हो तो रिस्क कम हो जाता है। तो एग्जिस्टिंग रिसोर्सेज एग्जिस्टिंग कैपेबिलिटी लेके अनरिलेटेड मार्केट में जा रहे हो, ठीक है। और लास्ट है डाइवर्सिफिकेशन इनटू अनरिलेटेड मार्केट, और मतलब इसमें न्यू कैपेबिलिटीज है, सब नया है, कैपेबिलिटीज नहीं है, सब नया है, मार्केट भी नया है, सब नया है, नए सिरे से चालू कर रहे हो आप, तो वो सबसे ज्यादा रिस्की है ये वाला। और यही वो लिखा हुआ है। <coughs> ठीक है, तो ये वहां पे लिखा भी हुआ है, देखो, specially if it requires development of new resources and capabilities, और उसी को कहते हैं सुसाइड सेल। आए ख्याल में? तो ये आपका सुसाइड सेल है, अनरिलेटेड मार्केट है और न्यू कैपेबिलिटीज, न्यू सब न्यू है, कुछ भी एग्जिस्टिंग नहीं है, ठीक है। तो इसी को सुसाइड सेल भी कहा गया है और यही सबसे ज्यादा रिस्की सिचुएशन है। क्लियर है? तो ये है four ways of growing a business, Igor Ansoff 1957, ठीक है, 1957 हार्वर्ड बिजनेस रिव्यू, ठीक है। तो ये हमने बना लिया, ये भी आप बना सकते हो। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं। फिर है एडीएल मैट्रिक्स। चलो तो एडीएल मैट्रिक्स, ठीक है, आर्थर डी लिटिल, ठीक है, पर्सन का नाम क्या है जिसने बनाया है, आर्थर डी लिटिल, इसलिए उसका नाम है एडीएल मैट्रिक्स। अब ये अलग ही कंसेप्ट है, ये बेस्ड है ऑन प्रोडक्ट लाइफ साइकिल, बराबर, इंडस्ट्री लाइफ साइकिल पे बेस्ड है कि इंडस्ट्री क्या स्टेज पे है उस पे डिपेंड करता है कि आप क्या स्ट्रैटेजी यूज करोगे, ठीक है। इंडस्ट्री के हिसाब से ये पूरा एनालिसिस किया गया है। Arthur D Little provides ADL matrix that is a portfolio management method, same जैसे बाकी सब हम पढ़ रहे हैं, based on the thought of product life cycle. कोई और है नहीं जिसने प्रोडक्ट लाइफ साइकिल के हिसाब से प्रोजेक्ट मैनेजमेंट, प्रोडक्ट मैनेजमेंट बताया हो। अब इसमें क्या डायमेंशंस हैं? It involves dimensions of environmental assessment and business strength assessment, ठीक है। तो इसमें पहले तो हम पढ़ लेते हैं कि क्या स्टेजेस हैं ऑफ इंडस्ट्री लाइफ साइकिल, ठीक है, कितने में उन्होंने डिवाइड किया, तो फोर स्टेजेस में डिवाइड किया। सबसे पहला स्टेज जो इंडस्ट्री लाइफ साइकिल का होता है वो है एम्ब्रियोनिक, यानी कि जस्ट आप पैदा हुए हो, जस्ट वो इंडस्ट्री क्रिएट हुई है, ठीक है, तो वो स्टेज को कहते हैं embryonic. It involves introduction stage by following rapid market growth, no और लिटिल कंपटीशन। आप अकेले प्रोडक्ट हो, आपने प्रोडक्ट इनोवेशन किया हुआ है, अकेले आप मोनोपोली सिचुएशन में हो, ठीक है, नो और little competition, high prices, investments and new technology, ठीक है। जब फील्ड इंडस्ट्री नई नई क्रिएट होती है, पायोनियरिंग स्टेज भी हम इसी को पढ़ चुके हैं, तो पायोनियरिंग स्टेज को ही आप कहते हो एम्ब्रियोनिक स्टेज। फिर आपका एबनॉर्मल जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी प्रॉफिट है, क्योंकि आप एक या दो ही प्लेयर हो, हाई प्राइजेस हैं, तो आपका प्रॉफिट भी बहुत ज्यादा होगा और आपका प्रॉफिट देख के बाकी प्लेयर्स भी आ जाएंगे, तो थोड़ा सा कंपटीशन बढ़ जाएगा, ठीक है। तो वो स्टेज होती है ग्रोथ स्टेज कि इंडस्ट्री ग्रो हो रही है, In this stage market is strengthening as the sales increases, few competitors make an appearance and company achieves excellence in bringing up the new product. ठीक है, मार्केट एस्टैब्लिश होता जाए और मार्केट ग्रो होने लग जाता है और नंबर ऑफ कॉम्पिटिटर्स भी धीरे धीरे बढ़ने लगते हैं और फिर कंटिन्यूअसली ये चलते रहता है, तो आप मैच्योरिटी स्टेज पे आ जाते हो जहां पे बहुत ही हाई कंपटीशन है। ठीक है, maturity stage market is completely stable. ठीक है, स्टेबल है, न बहुत ज्यादा बढ़ रहा है न डिक्लाइन हो रहा है, स्टेबल है, लगभग लगभग उतना ही मार्केट का टोटल साइज है। With well established base of customers, market shares are also stable. Customers are making repeated orders, but a lot of with a lot of competitors. Company has to make efforts in differentiating their product from the competitor. Competitor से आप कैसे लड़ोगे? डिफरेंशिएशन। ठीक है, तो आप डिफरेंशिएशन आपने चालू कर दिया है और आप डिफरेंशिएशन के थ्रू कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट में आप स्टेबली काम कर रहे हो। और फिर आता है एजिंग स्टेज, कि मतलब पूरा जो मार्केट है वो डिक्लाइन हो रहा है, मार्केट साइज जो है, मार्केट डिमांड जो है वो डिक्लाइन स्टेज पे है, नए कस्टमर्स आ ही नहीं रहे। ठीक है, तो आप एजिंग स्टेज पे हो। The last stage of market in which market volume shrinks. ठीक है, टोटल वॉल्यूम, पूरा मार्केट का जो डिमांड है वो अब एग्रीगेट डिमांड जो है वो डिक्लाइन होना स्टार्ट हो गई है। As the demand declines, snatching market shares from the competitors become difficult. तो अब आप ग्रो नहीं हो सकते क्योंकि मार्केट ही ग्रो नहीं हो रहा, मार्केट डिक्लाइन हो रहा है। तो अब आप अगर आपको स्टेबल भी रहना है तो भी आपको कॉम्पिटिटर्स से छीनना पड़ेगा। ग्रो होना है तो आपको कॉम्पिटिटर्स से कस्टमर छीनने पड़ेंगे क्योंकि पूरा मार्केट जो है वो डिक्लाइन हो रहा है, नए कस्टमर्स तो आ ही नहीं रहे हैं, एग्जिस्टिंग वाले भी जा रहे हैं। ठीक है, तो यहां आपको एक दूसरे से शेयर छीनना पड़ेगा। Then the company requires innovating और मॉडिफाइंग द प्रोडक्ट और टू मेक एन एग्जिट। और अगर आप लड़ नहीं पा रहे हो, सस्टेन नहीं कर पा रहे हो, तो आपको एग्जिट लेना पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि फ्यूचर नहीं है, इंडस्ट्री एजिंग स्टेज पे आ गई तो इंडस्ट्री में भी कुछ बचा नहीं है ना, आप नया इन्वेस्टमेंट क्यों करोगे? एजिंग वाली इंडस्ट्री में आप नया पैसा क्यों लगाओगे भाई? आए ख्याल में? तो वहां एग्जिट लेना ज्यादा अप्रोप्रिएट ऑप्शन होता है। तो चार ऐसे इंडस्ट्री लाइफ साइकिल के स्टेजेस हैं, embryonic, growth, maturity, ageing. Clear है? आगे बढ़ते हैं। तो दो ऐसे उनके पैरामीटर्स हैं, पहला है एनवायरमेंटल असेसमेंट और दूसरा है business strength assessment. Environmental assessment ही एक्चुअली है इंडस्ट्री मैच्योरिटी। दो डायमेंशंस होते हैं ना मैट्रिक्स में, तो एक है एनवायरमेंटल असेसमेंट, एनवायरमेंटल असेसमेंट को ही कहा गया है इंडस्ट्री मैच्योरिटी, इंडस्ट्री मैच्योरिटी को ही कहा गया है प्रोडक्ट लाइफ साइकिल या इंडस्ट्री लाइफ साइकिल, ठीक है, जो भी कहो, तो वो उससे गुजरता है। और सेकंड वाला जो है वो है बिजनेस स्ट्रेंथ, यानी आपका कॉम्पिटिटिव पोजीशन, कि आपका मार्केट में डोमिनेंस कितना है, मार्केट शेयर आपका कितना है। ठीक है, ऐसे दो मतलब पैरामीटर्स होते हैं, एक है प्रोडक्ट या इंडस्ट्री लाइफ साइकिल, एक पैरामीटर ये है, एक मैट्रिक्स ये है, और सेकंड है आपका स्ट्रेंथ, यानी कि आपकी कॉम्पिटिटिव पोजीशन उसमें क्या है, आप डोमिनेंट में हो, अलग अलग जो पोजीशंस है। ठीक है, क्या नाम है मैं आपको दिखा देता हूं, ठीक है, एडीएल मैट्रिक्स। तो एक आपका है इंडस्ट्री लाइफ साइकिल या प्रोडक्ट लाइफ साइकिल जो भी कहो, तो उसको देखो ये चार में बांटा है, एम्ब्रियोनिक, ग्रोथ, मैच्योरिटी, एजिंग। और सेकंड मैट्रिक्स जो है वो है कॉम्पिटिटिव पोजीशन, जिसको आप कह सकते हो बिजनेस स्ट्रेंथ। और वो क्या-क्या होती हैं, डोमिनेंट हो आप, स्ट्रांग हो, फेवरेबल है, टीनेबल है, या आप वीक पोजीशन में हो, ठीक है। तो पांच में ये डिवाइड किया गया है, ठीक है। ये चार हैं और ये पांच हैं, ठीक है, डोमिनेंट, स्ट्रांग, फेवरेबल, टीनेबल और वीक, ठीक है, पांच ऐसे आपके हो सकते हैं। अब ये पूरा अंदर का मसाला आपको याद नहीं करना है, कोशिश करके भी नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो बस ये मैट्रिक्स के जो दो डायमेंशंस हैं, कितने में कैटेगराइज किए गए हैं, इस पे आप ध्यान दो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर है जीई मैकेंजी मैट्रिक्स, ठीक है, ये बीसीजी का एडवांस वर्जन है, बीसीजी से ही डिराइव किया गया है, ठीक है। बीसीजी क्या था, टू बाई टू मैट्रिक्स था, ठीक है, टू बाई टू मैट्रिक्स था, और मार्केट शेयर और मार्केट ग्रोथ, ये दो उसके फैक्टर्स थे, ठीक है। अब इसी को आगे और डिटेल किया गया। अब इसमें दो टू बाई टू मैट्रिक्स थी, हाई लो हाई लो, ऐसे दो थे ना। अब इन्होंने बीच में एक मीडियम डाल दिया है, हाई मीडियम लो, ऐसे तीन तीन वेरिएंट्स हैं। तो ये थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स है, थ्री बाय थ्री मैट्रिक्स है, मतलब ये नाइन बॉक्स मैट्रिक्स है, इसलिए उससे थोड़ी एडवांस्ड है, थोड़ी डिटेल्ड है। क्लियर है क्या? तो ये सेम जैसे बीसीजी क्या था, मल्टी बिजनेस है, ये भी मल्टी बिजनेस के लिए है, ठीक है। Used in brand marketing and product management, brand marketing and product management that assist a company to decide about the products to be added, ठीक है, कौन से नए प्रोडक्ट्स ऐड करने हैं, products to be added and opportunities to be prioritised in the market for investment. कहां पैसा इन्वेस्ट करें, क्योंकि आपके पास इन्वेस्टमेंट लिमिटेड है और नंबर ऑफ प्रोडक्ट्स या अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा है। और ये कंसेप्चुअली जो है सिमिलर है टू बीसीजी। तो एक क्वेश्चन आ सकता है, कंसेप्चुअली क्या बीसीजी से सिमिलर है? जीई मैकेंजी मैट्रिक्स, ये कंसल्टिंग फर्म का नाम है जीई मैकेंजी, ठीक है, उसी ने मैट्रिक्स बनाया था। अब इसमें देखो डायमेंशन क्या है, one dimension comprise of industry attractiveness, जो क्या होता है ग्रोथ, इंडस्ट्री अट्रैक्टिवनेस क्या है ग्रोथ, मार्केट ग्रोथ। और सेकेंड है इंटरनल बिजनेस स्ट्रेंथ, जो है आपका मार्केट शेयर, ठीक है।
Keeping in this mind, BCG matrix and its improved version, GE McKinsey matrix was developed. The 9 box matrix plots business units on 9 cells that indicates whether the company should invest in the product, harvest or divest it, यानी investment, and or do a further research on the product and invest in it if it still have some resources left. थोड़ा मतलब डिटेल है, इन्होंने एक चीज और एक्स्ट्रा ऐड कर दी है, विच इज होल्ड और सिलेक्टिव। होल्ड और सिलेक्टिव वाला ऑप्शन बीसीजी में नहीं था, ठीक है। बीसीजी में क्या था? इन्वेस्ट, डाइवेस्ट, हार्वेस्ट, ठीक है, ये सब था, या बिल्ड। इसमें होल्ड का भी ऑप्शन इन्होंने डाला हुआ है, ठीक है, ध्यान दो। तो मैट्रिक्स सेम है, बिजनेस स्ट्रेंथ मतलब क्या है, मार्केट शेयर, बिजनेस स्ट्रेंथ, और एक है इंडस्ट्री अट्रैक्टिवनेस मतलब ग्रोथ रेट। नाम लेकिन यही टेक्निकल है, नाम क्या लेना है मैट्रिक्स के, जी मैकेंजी के दो मैट्रिक्स क्या है, एक्स पे है आपका बिजनेस यूनिट स्ट्रेंथ और वाई पे है इंडस्ट्री अट्रैक्टिवनेस। नाम ऐसे ही याद रखने क्योंकि टेक्निकल है, ठीक है, ध्यान दो। और इसने थ्री थ्री वो प्रोबेबिलिटीज डाल दी है, high medium low, high medium low, ठीक है। अब ध्यान दो, कॉम्बिनेशंस को समझो, ठीक है। हाई हाई इन्वेस्ट, ठीक है, हाई हाई इन्वेस्ट, ठीक है, फिर मीडियम हाई हाई मीडियम, ठीक है, ये कॉम्बिनेशन समझो, हाई हाई या मीडियम हाई हाई मीडियम, ये जो कॉम्बिनेशंस हैं इन दोनों के, हाई मीडियम के जो कॉम्बिनेशंस हैं, जितने भी हाई मीडियम के कॉम्बिनेशंस आप बना सकते हो, तीन ही बनते हैं, ठीक है। तो ये तीनों में इन्वेस्ट या ग्रो का है। सिमिलरली मीडियम और लो के जितने भी कॉम्बिनेशन बनेंगे, लो लो, मीडियम लो या लो मीडियम, ठीक है, ये तीन में हार्वेस्ट या डाइवेस्ट है। और तीन ऐसे हैं जो एक्सट्रीम वाले हैं, high low low high, high low low high, तो ये होल्ड में आएंगे, और मीडियम मीडियम वाला भी कॉम्बिनेशन आएगा होल्ड में। कुछ समझ में आ रहा है? तो ये आप याद कर सकते हो, कुछ क्वेश्चन अभी तक नहीं आया है, चांसेस भी बहुत कम है, ठीक है। चलो, तो ये जीई मैकेंजी का है, 9 बॉक्स मैट्रिक्स है, ये आपको पता होना चाहिए। जीई मैकेंजी कंपनी ने इसको बनाया हुआ है, जीई मैकेंजी ने इसको बनाया हुआ है, ठीक है। और ये क्या बताता है, वेदर टू इन्वेस्ट, हार्वेस्ट और डू फर्दर रिसर्च, ठीक है, ये सब बताता है। मल्टी बिजनेस है, brand marketing and project management के लिए इसको बनाया गया था, यूज किया गया था। और दो मैट्रिक्स क्या है, इंडस्ट्री अट्रैक्टिवनेस बताता है और इंटरनल बिजनेस स्ट्रेंथ के हिसाब से बनाता है। और तीन तीन क्लासिफिकेशंस हैं, हाई, मीडियम, लो, ठीक है। और कंसेप्चुअली एक ऐसे सिमिलर है बीसीजी मैट्रिक्स। क्लियर है? चलो आगे बढ़ते हैं।
अब है Glueck and Jauch generic strategic alternative. अब ये आपको कॉर्पोरेट स्ट्रेटजीज के हिसाब से पढ़ना है। ये क्या है? कॉर्पोरेट स्ट्रेटजी। कॉर्पोरेट स्ट्रेटजी के बारे में क्या पढ़ा था कि वो कॉर्पोरेट लेवल पे, ठीक है, वो टॉप लेवल मैनेजमेंट बताता है, लॉन्ग टर्म के लिए बनाता है। और फिर इसमें हमने एग्जाम्पल भी पढ़े थे, वो एग्जैक्टली यही वाले हैं। देखो क्या था, स्टेबिलिटी, ग्रोथ, रिट्रेंचमेंट, याद आ रहा है? स्टेबिलिटी, ग्रोथ, रिट्रेंचमेंट, ये कौन सी स्ट्रेटजीज थी? कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटजीज, ठीक है, कॉर्पोरेट लेवल के हिसाब से आपको पढ़ना है। तो Glueck and Jauch generic strategic alternatives, ठीक है, जेनरिक मतलब एक स्पेसिफिक बिजनेस के लिए नहीं है, जेनरिक से ही आप समझ सकते हो कि ये कॉर्पोरेट लेवल स्ट्रेटजी है, स्ट्रेटेजिक ऑल्टरनेटिव्स, ठीक है। तो इसमें उन्होंने चार, तीन के जगह चार क्लासिफिकेशन दिया है। ग्रोथ को इन्होंने दो में डिवाइड कर दिया है, इंटरनल ग्रोथ, एक्सटर्नल ग्रोथ, ठीक है। तो स्टेबिलिटी सेम है, ग्रोथ को दो में डिवाइड कर दिया, इंटरनल एक्सटर्नल ग्रोथ, और रिट्रेंचमेंट वैसे का वैसा है, उसमें भी इंटरनल एक्सटर्नल आएगा सब क्लासिफिकेशन पर। फोर ग्रैंड स्ट्रेटेजिक ऑल्टरनेटिव्स बताए थे, फोर ग्रैंड स्ट्रेटेजिक ऑल्टरनेटिव्स बताए थे ग्लुइक एंड जॉर्ज ने, और वो चार क्या थे? Stability, internal growth, external growth and retrenchment, ठीक है। चलो अब स्टेबिलिटी ग्रोथ क्या कहता है, स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी क्या बोलता है? स्टेबिलिटी बोलता है बने रहो, कुछ भी नया मत करो, पर वो बनाए रखने के लिए जो भी करना है, जो भी आपका मार्केट शेयर है, जो भी आपकी पोजीशन है, उसको मेंटेन करने के लिए जो भी करना है वो करो, पर कुछ भी नया मत करो, ठीक है। तो stability strategy involves maintenance of current business definition by safeguarding the existing interest and strength instead of do nothing strategy. Do nothing नहीं बोल रहा है वो, डू नथिंग नहीं बोल रहा है, instead of do nothing strategy it is a do nothing new strategy. कुछ भी नया नहीं करना है, एक्सपांशन नहीं करना है, बस जो भी पोजीशन होल्ड करने के लिए जो भी आपको करना पड़े वो करते रहो। तो डू नथिंग न्यू स्ट्रेटजी को आप स्टेबिलिटी स्ट्रेटजी कह सकते हो। फिर है इंटरनल ग्रोथ। अब ग्रोथ देखो दो प्रकार की होती है, एक है आप इंटरनली चेंजेस करते हो, इंटरनली आप टेक्नोलॉजी बना सकते हो, प्रोडक्ट में डेवलपमेंट कर सकते हो, नए मार्केट में जा सकते हो, जो अपन ने चार ग्रोथ मॉडल नहीं पढ़े थे, आए कुछ समझ में? प्रोडक्ट डेवलप करो, मार्केट डेवलप करो, एम्प्लॉय को ट्रेनिंग दो, टेक्नोलॉजी को अडॉप्ट करो, ये सब इंटरनल होते हैं। आप अपने आप को चेंज कर रहे हो और आप ऑर्गेनिकली ग्रो हो रहे हो, ये ऑर्गेनिक ग्रोथ होता है। इंटरनल ग्रोथ जो होता है वो ऑर्गेनिक ग्रोथ होता है। और एक्सटर्नल ग्रोथ क्या है कि आपने किसी बिजनेस को एक्वायर कर लिया, अमालगमेशन, एक्विजिशंस, तो वो होता है एक्सटर्नल ग्रोथ।
इसी को आप कहते हो इनऑर्गेनिक ग्रोथ, शॉर्टकट, ठीक है। शॉर्टकट आपने बना बनाया बिजनेस, रेडीमेड बिजनेस है, आपने सीधे एक्वायर कर लिया और आप उसको सीधे चला रहे हो, ठीक है। तो वो होता है एक्सटर्नल ग्रोथ अप्रोच, ठीक है। तो सबसे पहले पढ़ते हैं internal growth approach. Involves redefining business definition by sustainably scaling, sustainably लिखा हुआ है, सब्सटैंशियली, सॉरी सब्सटैंशियली बहुत बड़ा आपको चेंज करना है, scaling the level of operations through internal development and not taking the help of other businesses. External कोई इंडिपेंडेंट बिजनेस है उनको टेक ओवर करके आप नहीं कर रहे हो, आप अपने आप को, अपने प्रोडक्ट्स को, अपने सेटअप को, अपनी टेक्नोलॉजी को, अपने आप को आप इंटरनल चीजों को चेंज कर रहे हो। मार्केट पेनिट्रेशन, ठीक है, सारे देखो ग्रोथ स्ट्रेटेजीज आएंगे जो अपन ने पढ़े थे, याद आ रहा है, आइगोर एंसॉफ वही वाले। Market penetration, market development, product development, ये सब होते हैं आपके इंटरनल ग्रोथ अप्रोचेस जिसमें आप अपने आप पे काम करते हो, आउटसाइड इंडिपेंडेंट बिजनेस को खरीदते नहीं हो। और फिर है external growth approach includes acquisitions, ठीक है, मर्जर, एक्विजिशंस, कंसोलिडेशंस, ठीक है, जॉइंट वेंचर, जिसमें एक्सटर्नल बिजनेसेस इन्वॉल्व है, आप अकेले नहीं हो या आप अपने आप को सिर्फ चेंज नहीं कर रहे हो, उसमें आप आउटसाइड बिजनेस की हेल्प ले रहे हो, या तो उसके साथ जॉइंट वेंचर कर रहे हो, या तो आप उसको उसका पूरा बिजनेस यूनिट खरीद रहे हो, या उसके साथ आप मर्ज हो जा रहे हो। तो ये होता है एक्सटर्नल ग्रोथ। फिर है रिट्रेंचमेंट, ठीक है, मतलब आप बिजनेस को कम कर रहे हो, एसेट्स बेच रहे हो, या आप level of scale of operations को घटा रहे हो ताकि आप कॉस्ट या लॉस को घटा पाओ, ठीक है, तो वो होता है retrenchment strategy. This has three dimensions, retrenchment has three dimensions. पहला है improvement in performance by scaling down the level और scope of products market objective. Current level of operations को आप घटा रहे हो क्योंकि आप लॉस में हो या बहुत ज्यादा आपका फिक्स खर्चा है तो आपको उसको घटाना है। फिर एक कट बैक इन कॉस्ट, ठीक है, कॉस्ट कट बैक करो, ऑपरेशंस को कम मत करो, कॉस्ट को कम करो, पर यूनिट कॉस्ट जो है या जो भी सेटअप की कॉस्ट है आप उसको घटाओ, लेवल ऑफ ऑपरेशंस मत घटाओ, आप कॉस्ट को घटाओ, cost of production, cost of maintenance को घटाओ। और फिर है reduction in the scale of operations through divestments of some units और डिवीजन, मतलब जो भी अनप्रॉफिटेबल डिविजन्स हैं, प्रोडक्ट्स हैं, एसेट्स हैं, आप उनको बेच दो, लॉस मेकिंग चीजों को हटा दो, तो थोड़ा आपका ओवरऑल प्रॉफिट इंप्रूव हो जाएगा। तो ऐसे तीन चीजें आप कर सकते हो रिट्रेंचमेंट में। परफॉर्मेंस इंप्रूव करो by scaling down, scale down करने से भी फायदा होता है अगर आप लॉस मेकिंग हो। फिर या तो कॉस्ट पे हमला करो, ज्यादा कॉस्ट आ रही है इसलिए आपको प्रॉब्लम हो रही है, प्रॉफिट कम आ रहा है, आपका लॉस आ रहा होगा तो कॉस्ट ज्यादा लगने से होता है, तो आप कॉस्ट पे हमला करो, कट डाउन द कॉस्ट, ठीक है। और थर्ड है कि कुछ सिलेक्टेड बिजनेसेस हैं, कुछ सिलेक्टेड प्रोडक्ट्स हैं, या कुछ सिलेक्टेड कोई एक अलग डिवीजन है जिसके वजह से लॉस हो रहा है, बाकी सब अच्छा चल रहा है, तो बस वो डिवीजन को बेच दो। नॉन परफॉर्मिंग जो डिवीजन है, यूनिट्स है, एसेट्स है, उनको बेच दो, डाइवेस्ट कर दो, लिक्विडेट कर दो।
तो जो अच्छे चल रहे हैं बस उनको रखो तो वो भी चल जाएगा, आप सर्वाइव कर जाओगे। तो इसमें भी दो होते हैं, इंटरनल एक्सटर्नल, ठीक है, internal retrenchment and external retrenchment. Internal retrenchment में सेम, मतलब आप अपने आप में चेंजेस कर रहे हो, इसमें आउटसाइड पार्टी इन्वॉल्व नहीं है। तो अगर आप जैसे ये है ना डाइवेस्टमेंट, ये डाइवेस्टमेंट वाला एक्सटर्नल माना जाता है क्योंकि आप अपना डिवीजन किसी और को बेच रहे हो, उसमें एक्सटर्नल पर्सन इन्वॉल्व हो जाता है, ठीक है, ध्यान दो। इंटरनल में क्या आएगा, labelled as operating turn around, आप अपने ऑपरेशंस को चेंज कर रहे हो, कॉस्ट स्ट्रक्चर पे आप काम कर रहे हो, एफिशिएंसी को इंप्रूव कर रहे हो, तो वो होता है operational turn around. Loss making से आप प्रॉफिट मेकिंग होना चाहते हो by changing the cost structure, where the emphasis is on reducing cost, increasing revenues, reducing assets और reorganizing the products and market to great greater efficiency. इसीलिए इसको कहते हैं इंटरनल, आप अपने आप को चेंज कर रहे हो, आउटसाइड पार्टी इसमें इन्वॉल्व नहीं है। और सेकंड है एक्सटर्नल, कि जो भी लॉस मेकिंग यूनिट्स हैं उसको बाहर किसी एंटिटी को बेच दो, डाइवेस्टमेंट, ठीक है। Constitutes more serious form of strategic turnaround, including some measures such as divestiture और लिक्विडेशन। वो यूनिट्स को बंद कर दो या वो किसी और को बेच दो। क्लियर है क्या? तो ऐसे आपके चार हैं, stability, internal growth, external growth, retrenchment, ठीक है। चार टाइप के ग्रैंड स्ट्रेटजी है, Glueck and George generic strategic alternative, ठीक है। अब आते हैं आपके फेवरेट पीटर पार्कर, नहीं नहीं पॉटर, सॉरी। तो पॉटर के जो स्ट्रेटजीज हैं ये आपको बिजनेस स्ट्रेटजीज से कंपेयर करने हैं, ठीक है। ये बिजनेस स्ट्रेटजीज हैं, कॉर्पोरेट स्ट्रेटजीज नहीं है, ये बिजनेस लेवल स्ट्रेटजीज हैं जो मिडिल लेवल मैनेजमेंट बनाता है। और आपने ये पढ़ा भी है, देखो क्या क्या एग्जाम्पल्स हैं। कॉस्ट लीडरशिप, डिफरेंशिएशन, फोकस, याद आ रहा है? ये तीन आपने बिजनेस लेवल स्ट्रेटेजी में पढ़ा था। तो ये बिजनेस लेवल स्ट्रेटेजी है, पॉटर्स जेनरिक स्ट्रेटजीज, ठीक है। बिजनेस के लिए इंडिविजुअल एसबीयू या बिजनेस के लिए स्ट्रेटजीज होती हैं। In 1985, in his book Competitive Advantage Creating and Sustaining Superior Performance, याद हो पाए तो याद कर लो, ऑथर के नाम आते हैं, ठीक है, तो दो तीन दो तीन एटलीस्ट जितने याद हो उतना तो भी कर लो। तो कॉम्पिटिटिव एडवांटेज पे किसने बुक लिखी है? Porter. Michael Porter pronounced the three generic strategies, cost leadership, यानी कि नो फ्रिल्स, नो फ्रिल्स मतलब नो स्पेशल फीचर्स, मतलब बहुत ही बेसिक सा प्रोडक्ट आप देते हो, क्योंकि फीचर्स दोगे तो कॉस्ट बढ़ जाएगा। लो कॉस्ट आप तभी कर पाओगे जब आप कोई भी स्पेशल फीचर नहीं देते हो, बहुत ही बेसिक काम चलाऊ प्रोडक्ट आप बनाते हो, वो ही आप लोएस्ट कॉस्ट में ऑफर कर सकते हो। तो no frills, no special features, ठीक है। फिर है डिफरेंशिएशन, बरोबर, इसमें आपको फीचर्स देने पड़ते हैं। Creating uniquely desirable products and services, और फिर है फोकस, कि आपको पूरे मार्केट पे फोकस नहीं करना है, आपको एक टारगेट करना है सेगमेंट को, मार्केट सेगमेंटेशन भी इसको कहते हैं या नीश मार्केटिंग भी इसको कहते हैं। Focus strategy, offering a specialised service in a niche market, मतलब आपकी टारगेट ऑडियंस पूरा मार्केट नहीं है, हर कोई बंदा जो वो प्रोडक्ट यूज कर रहा है वो आपकी पूरी ऑडियंस नहीं है। आप उसमें, उसमें आपने सेगमेंटेशन कर रखा है, जिसमें आपको एग्जाम्पल भी दिया था कि आप क्लोथिंग में हो लेकिन आप सिर्फ बच्चों के कपड़े बनाते हो, तो आपकी ऑडियंस आपने सेगमेंट कर ली कि बच्चों के लिए ही हम बनाएंगे, या बूढ़ों के लिए बनाएंगे, या जवान के लिए बनाएंगे, या वर्किंग प्रोफेशनल्स के लिए बनाएंगे, हाउस वाइफ्स के लिए बनाएंगे, समझ रहे हो? सब कैटेगरीज आप बना सकते हो, तो वो फोकस स्ट्रेटेजी में आता है। फिर है, फिर फोकस में भी आप जब आपने एक सेगमेंटेशन बनाया है, जैसे मैं बच्चों के लिए कुछ बनाऊंगा, अब बच्चों की कैटेगरी में भी तो कंपटीशन होगी ना, फिर वहां मैं कैसे लड़ूंगा? तो उसके लिए भी फिर मेरे को या तो कॉस्ट लीडरशिप लेनी पड़ेगी या डिफरेंशिएशन अपनाना पड़ेगा, समझ रहे हो? तो उसके अंदर भी दो पार्ट्स हो सकते हैं। फोकस में आपने मार्केट छोटा कर लिया, मार्केट सेगमेंट कर लिया, पर उसमें भी फिर आपको काई पे फोकस करना है, कॉस्ट के बेसिस पे फोकस करके लड़ना है या आपको डिफरेंशिएशन करना है, ये भी आपको चूज करना पड़ेगा। फिर है कॉस्ट लीडरशिप में क्या करते हैं, नो फ्रिल्स, ठीक है, बेसिक सा प्रोडक्ट बनाते हैं, लोएस्ट पॉसिबल कॉस्ट पे, इकोनॉमीज ऑफ स्केल का हम बेनिफिट लेते हैं। Involves firm winning the market share by appealing to the cost conscious और कॉस्ट प्राइस सेंसिटिव कस्टमर्स, ठीक है, ये उसी से, उसी मार्केट में पॉसिबल है जहां पे आपके कस्टमर प्राइस सेंसिटिव है। पाँच पाँच सौ रुपए, दो दो सौ रुपए से अगर फर्क पड़ता है, सौ सौ रुपए से अगर किसी को फर्क पड़ता है, तो प्राइस सेंसिटिव मार्केट है जहां बहुत ज्यादा नेगोशिएशंस होती हैं, तो वहां पे ये स्ट्रैटेजी ज्यादा काम आएगी। This is achieved by having lowest price. Cost leadership मतलब क्या है? Lowest price in the target market segment और at least the lowest price to value ratio. जो वैल्यू आप दे रहे हो, जो टाइप का प्रोडक्ट दे रहे हो, उसमें आपका लोएस्ट प्राइस है, तो वो भी चल जाएगा। मतलब जिसमें मल्टीपल थोड़े वेरिएशंस हो सकते हैं, अलग-अलग टाइप के प्रोडक्ट्स होते हैं, तो उसमें प्राइस टू वैल्यू रेशियो आप निकाल सकते हो। फिर है डिफरेंशिएशन, कि अगर आपका कस्टमर पैसे दे सकता है, वो पैसे फेंक रहा है, ये लो पैसे, मेरे को प्रोडक्ट ऐसा चाहिए जिसकी स्पेशल डिमांड है, ठीक है, जो हाई अर्निंग वाले जो कस्टमर्स होते हैं, जो लग्जरी प्रोडक्ट्स, प्रीमियम प्रोडक्ट्स खरीदने के लिए रेडी होते हैं, उसके लिए एक्स्ट्रा प्राइस भी पे करने के लिए रेडी है, ऐसे मार्केट में डिफरेंशिएशन स्ट्रेटेजी ही चलती है। तो लग्जरी गुड्स हैं, प्रीमियम प्रोडक्ट्स हैं, वहां पे आप कॉस्ट लीडरशिप यूज नहीं कर सकते क्योंकि वहां प्राइस सेंसिटिव ऑडियंस नहीं होती है। Price sensitive audience luxury products में नहीं आती है ज्यादा, समझ रहे हो? तो लग्जरी प्रोडक्ट है, प्रीमियम प्रोडक्ट है, तो वहां डिफरेंशिएशन ही बनेगी, हाई प्राइसेस ही आप चार्ज करोगे क्योंकि वो लग्जरी प्रोडक्ट है। मतलब जो कस्टमर्स हैं वो प्राइस सेंसिटिव नहीं होते। क्लियर है? The differentiation strategy is appropriate where the target customer segment is not price sensitive, the market is competitive और सैचुरेटेड, ठीक है, या तो कॉम्पिटिटिव है, सैचुरेटेड है, मतलब बहुत ज्यादा प्लेयर्स हैं, मोनोपोली वाली सिचुएशन नहीं है। Customers have very specific needs, बिल्कुल कॉम्प्रोमाइज नहीं करना है क्वालिटी में, पैसा लो पर प्रोडक्ट ऐसा ही चाहिए, सर्विस ऐसी ही चाहिए, प्रीमियम या लग्जरी सेगमेंट है। Very specific needs which are possibly underserved and the firm has unique resources and capabilities which enable it to satisfy those needs in a way which are difficult to copy, difficult to be copy होनी चाहिए। फिर है आपके कॉम्पिटिटर्स भी same similar services differentiation create कर सकते हैं, तो फिर वो डिफरेंशिएशन कैसे रहेगा, वो तो जेनरिक हो जाएगा। तो ऐसी चीजें डिफरेंशिएशन में आपको लानी है जो कॉपी कोई न कर पाए। Differentiation is deemed to be successful when a company is able to fetch a premium price. बराबर, अगर आप प्रीमियम प्राइस फेच नहीं कर पा रहे हो तो मतलब आपने सक्सेसफुली डिफरेंशिएशन क्रिएट नहीं कर किया है, क्योंकि डिफरेंशिएशन क्यों क्रिएट किया जा रहा है, ताकि आप हाई प्राइस चार्ज कर पाओ। ठीक है, for its products and services has increased the revenue per unit और is able to retain the loyalty of the customer. ठीक है, या तो आपकी पर यूनिट रेवेन्यू बढ़ गई है, या तो आपने कस्टमर्स को रिटेन कर लिया है, किसी और के बाद जाने से रोक लिया है, तो भी सक्सेसफुली आपने डिफरेंशिएशन कर लिया है। ठीक है, तो ऐसे तीन उन्होंने दिया है, या तो आप हाई प्राइस फेच कर पा रहे हो, या आपका रेवेन्यू पर यूनिट बढ़ गया है, या फिर आप कस्टमर्स को रिटेन कर पा रहे हो। फिर है फोकस स्ट्रैटेजी, इसी को आप कहते हो नीश स्ट्रैटेजी या इसी को आप कहते हो मार्केट सेगमेंटेशन स्ट्रैटेजी। ठीक है, तो इसमें आप क्या करते हो, is often used by the small firms. ठीक है, जिसको पता है, जिसको पता है कि पूरे मार्केट में तो अपन लड़ ही नहीं सकते, ठीक है, जो पूरी दुनिया पे कब्जा नहीं कर पाते या उनको लगता है कि यार मैं नहीं कर पाऊंगा, तो वो अपना छोटा सा आशियाना बना लेते हैं। तो ये स्मॉल यूनिट्स के लिए होता है, स्मॉल कंपनीज के लिए होता है। और फिर जब आप एक फोकस बना लेते हो, मार्केट्स को डिफरेंशिएट करके आप एक मार्केट चूज कर लेते हो, अब उसमें भी आपको कॉम्पीट कैसे करना है उसके लिए भी आपको फोकस देखना पड़ेगा कि या तो आप कॉस्ट पे फोकस कर सकते हो या तो आप डिफरेंशिएशन पे फोकस कर सकते हो। सेम है concept, while the cost focus will have the lowest cost producer within such niche segment and differentiation will create competitive advantage through differentiation within that niche segment. ठीक है, क्लियर है? क्लियर है क्या? तो ये था Glueck and George corporate level strategies थे, और पोर्टर्स के थे business level strategy, cost leadership, focus, differentiation. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर ये चैप्टर का लास्ट पॉइंट है एनवायरमेंटल स्टडी, सबसे बेसिक, जो बहुत ज़्यादा डिटेल में मैंने नहीं दिया है, बहुत ही बेसिक है, ज़्यादा क्वेश्चंस भी नहीं आते। बोलो एनवायरमेंट, इंटरनल, एक्सटर्नल, याद आ रहा है? थोड़ा बहुत हम पिछले चैप्टर में ही पढ़ चुके हैं। While the policy makers and managers on the top, ध्यान दो ये भी बहुत क्वालिटेटिव लाइन है कि टॉप मैनेजमेंट कैसे कंसर्न होती है एक्सटर्नल फैक्टर से, क्योंकि आपको झुकना पड़ता है एक्सटर्नल फैक्टर्स में, आप उसको चेंज नहीं कर सकते, वो अनकंट्रोलेबल होती है, उसके हिसाब से आपको चेंज होना पड़ता है, तो ये सबसे ज्यादा कंसर्निंग होती है। तो टॉप मैनेजमेंट एक्सटर्नल फैक्टर्स के बारे में ध्यान देती है और मिडल और लोअर लेवल जो मैनेजमेंट है वो इंटरनल फैक्टर्स पे ध्यान देती है। ठीक है, While the policy makers and managers on the top are concerned with the external factors, external environment, and the middle and lower management is, are more concerned with the internal environment. ठीक है, क्वेश्चन आ सकता है। फिर है बिजनेस एनवायरनमेंट इंटरनल या एक्सटर्नल होते हैं। एक्सटर्नल में भी आपको पता ही है, जो भी आउटसाइड प्लेयर्स हैं, suppliers, government, public at large, customers, government, ठीक है, ये सारे आपके एक्सटर्नल एनवायरनमेंट। फिर लोग मैक्रो फैक्टर्स हैं, technology, government policy, tax policy, inflation, recession, बरोबर, करेंसी फ्लक्चुएशंस, ये सब मैक्रो फैक्टर्स भी एक्सटर्नल एनवायरनमेंट का पार्ट होते हैं। Consist of all those factors which affect a business enterprise from outside its boundaries, जो आपके कंट्रोल में नहीं है, जो आपके लिए काम नहीं करते हैं, जिस पे आपका कोई कंट्रोल नहीं है, तो वो सब आउटसाइड वाले एक्सटर्नल एनवायरनमेंट में आएंगे। Consist of shareholders, legal, competitors, customer, society, government rules, regulations, policies, technology, ठीक है, सब चीजें आएंगी। और ये नॉर्मली क्या है, अनकंट्रोलेबल है, ठीक है, ये आपके हिसाब से चेंज नहीं होती है, आपको इसके हिसाब से चेंज होना पड़ता है। These are uncontrolled factors and the firm have to adapt to the components of this environment, subdivided into micro and macro. जो immediately आपसे interaction होता है जिसका, वो micro होता है, और जो सबको अफेक्ट करता है एक साथ क्योंकि वो इकोनॉमी लेवल पे होते हैं, वो होता है मैक्रो फैक्टर्स। तो माइक्रो में क्या क्या आएगा, जो आपसे इमीडिएटली कनेक्टेड है, ठीक है, आपके सप्लायर्स डे टू डे आपसे इंटरेक्ट करते हैं, जिसका फर्क आप ही को पड़ेगा सिर्फ, आपके कस्टमर्स, आपके मार्केटिंग इंटरमीडियरीज, आपके कॉम्पिटिटर्स और आपका जो एरिया में जनरल पब्लिक है, ये सब इमीडिएटली आपसे कनेक्टेड है और डे टू डे आपका आपको अफेक्ट करती है, तो ये माइक्रो एनवायरनमेंट में आती है। और फिर आता है मैक्रो, जो वन टू वन आपसे कनेक्टेड नहीं है, वो पूरी फील्ड से रिलेटेड है, पूरे कंट्री से रिलेटेड है, ठीक है। तो सारे economic environment, political, legal, socio cultural, global, technological, demographical, natural, ecological, ये सब कॉमन फैक्टर्स हैं मैक्रो लेवल पे, जो इकोनॉमी लेवल पे रिएक्ट करते हैं और सबको अफेक्ट करते हैं, और इसीलिए ये अनकंट्रोलेबल भी है। फिर है डेमोग्राफिक क्या होता है, ये नाम से एक्चुअली याद नहीं आता इसलिए अलग से दिया हुआ है। डेमोग्राफिक मतलब जेंडर रेशो, ठीक है, male female ratio, size, growth of population, ठीक है, पॉपुलेशन के जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, लाइफ एक्सपेक्टेंसी क्या है, रूरल अर्बन डिवाइड कितना है, डिस्ट्रीब्यूशन कितना है, technological skills, education level, language skills, ठीक है, ये सब डेमोग्राफिक एनवायरनमेंट का पार्ट है। और फिर इंटरनल में आता है आपका वैल्यू सिस्टम, मिशन, ऑब्जेक्टिव, जो आप बनाते हो आपके कंट्रोल में है, ठीक है, वैल्यू सिस्टम, मिशन, ऑब्जेक्टिव्स, और ये सब कंट्रोलेबल है, to a certain extent controllable होते हैं, ठीक है। तो ये था आपका पूरा चैप्टर, ठीक है। थोड़ा बहुत रिवीजन नोट्स भी एक बार घुमा लेते हैं।
कुछ कुछ बहुत अंदर के पॉइंट्स हैं, ठीक है, वो मैंने कवर नहीं किए हैं, मेन मेन वाले सारे पंच वर्ड्स मैंने कवर कर लिए हैं, ठीक है। सबका आई थिंक डायग्राम भी हमने देख लिया है, ठीक है। सिचुएशनल एनालिसिस, फोर एरियाज, प्रॉब्लम क्या है, कौन लोग उसमें इन्वॉल्व हैं जिसको अफेक्ट होगा, ब्रॉड कॉन्टेक्स्ट क्या है, कौन सी प्रॉब्लम मतलब वो है, और फैक्टर्स क्या है, ठीक है, क्या फैक्टर्स को आपको ध्यान देना है, ठीक है। सिचुएशनल एनालिसिस को ही आप क्या कहते हो, एनवायरमेंटल एनालिसिस, ठीक है। सब पढ़ चुके हैं हम कि बिफोर आपको करना चाहिए, टाइमिंग भी पढ़ चुके हैं, एलिमेंट्स भी पढ़ चुके हैं, product situation, competitive, distribution, environment, opportunity and issue analysis, याद है पांच, ये पूरे वही पांच फैक्टर्स हैं। फिर है स्वट एंड टोस, ठीक है, सब देख चुके हैं अपन, फाइव फोर्स कब बना, टोस भी पढ़ चुके हैं, ठीक है, हार्वर्ड बिजनेस रिव्यू में आया था। फिर इसका फ्लो पढ़ा था अपन ने, ठीक है, स्वट का फ्लो क्या है और टोस का फ्लो क्या है, और फोर क्या स्ट्रैटेजीज उससे बनती हैं, सबका नाम भी मैंने बता दिया, ठीक है, एग्रेसिव, कंजर्वेटिव, कॉम्पिटिटिव, डिफेंसिव, ठीक है, सब पूरा इसमें हमने पंचवर्ड्स पढ़ लिए। पर्ट और ये भी हमने पढ़ लिया, ठीक है, program evaluation, review technique, PERT और सीपीएम कॉम्प्लीमेंट्री है, इन कंजंक्शन यूज हो सकती है, दोनों कब बनी थी ये भी हमने पढ़ लिया है, ठीक है। मॉर्गन वॉकर, ठीक है, ये कुछ डिटेलिंग वाली मैंने चीज़ें कवर नहीं की हैं, तो आप ये पढ़ सकते हो, पॉज करके आप पढ़ सकते हो, ठीक है, थोड़ा कवर अप कर लो। इतने एडवांटेजेस ये सब मैं डाल दूंगा फिर आपके नोट्स तो बहुत ज़्यादा ये हो जाएगा, और इसमें अभी तक कुछ आया भी नहीं है ज़्यादा, ठीक है, बट आपको कवर करना है, ठीक है, एडवांटेजेस, लिमिटेशंस, ये सब अभी आप कवर करो, पॉज करके कवर कर लो, ठीक है। ठीक है, बीसीजी ये पूरा चार्ट हमने पढ़ लिया है, पूरा ये मैट्रिक्स पढ़ लिया है, ठीक है, स्टेप्स पढ़ लिए हैं, सीक्वेंस भी पढ़ लेते हैं। चलो, success sequence, disaster sequence. Success sequence क्या है बीसीजी का? Success sequence of BCG is when the question mark become star, ठीक है, क्वेश्चन मार्क को अगर आपने बिल्ड कर लिया और वो स्टार बन गया तो ये सक्सेस सीक्वेंस है, ठीक है। And finally it becomes a cash cow, क्योंकि मार्केट ग्रो नहीं होगा तो अपने आप स्टार कैश काउ में बन जाएगा, इसमें आपको कुछ नहीं करना है। मार्केट का ग्रोथ रेट कम हो रहा है तो आप क्या कर लोगे, ठीक है। And this is the best sequence which really gives a boost to the company's profits and growth. Success sequence, unlike disaster sequence, is entirely dependent on the right decision making, क्योंकि इसमें आपके ऊपर है। क्वेश्चन मार्क में क्या है, आपका मार्केट शेयर कम है, मार्केट शेयर तो आपके डिसीजन से बढ़ेगा ना, तो अगर आप मार्केट शेयर बढ़ा रहे हो तो आप क्वेश्चन मार्क को स्टार में कन्वर्ट कर सकते हो। फिर है disaster sequence. Disaster sequence of BCG happens when a product which is a cash cow due to the competitive pressure, already low growth, market का लो ग्रोथ है, हाई शेयर है, ठीक है, तो आप कैश काउ हो। अब अगर आपका कॉम्पिटिटिव प्रेशर के जैसे आपका मार्केट शेयर भी कम हो गया, ग्रोथ मार्केट का ऑलरेडी कम है, आपका शेयर भी कम हो गया, तो आप तो डॉग में आ जाओगे ना, समझ रहे हो, which is a cash cow and due to the competitive pressure might be move to a star. एक मिनट मैं मॉड्यूल से देख लेता हूँ, इसमें आई थिंक चेंजेस हुए थे, एक सेकेंड, एक सेकेंड ना। चलो, तो ये आपके सिलेबस में ही नहीं है, ठीक है, हट गया, मतलब वही कह रहा हूँ, माइनर माइनर चेंजेस आईसीएसआई करते रहता है, बताता भी नहीं है, ठीक है, वो है ही नहीं डिजास्टर सीक्वेंस, ये सीक्वेंस है ही नहीं, ठीक है। ये देखो स्वॉट एनालिसिस है, ठीक है, तो उसमें सीक्वेंस ही नहीं है, कंसेप्ट ही हटा दिया है, ठीक है, चलो बच गए, ठीक है। तो ये आप कट कर सकते हो, सीक्वेंस अभी हटा दिया है, सीक्वेंस अभी हटा दिया है, ठीक है, कट कर दो, मॉड्यूल में नहीं है, ठीक है। <clears throat> चलो भाई, मेरे ख्याल से थोड़ा थोड़ा ये आपको कवर करना पड़ेगा, ठीक है, जहाँ जहाँ डिटेलिंग है वहाँ वहाँ आपको कवर करना पड़ेगा, ठीक है। एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस ये थोड़ा आप कवर कर लो, ठीक है, हर जगह, ठीक है, बेनिफिट्स लिमिटेशंस, ठीक है, ये दोनों ऑल्टरनेटिव्स हमने पढ़ लिए हैं, रिट्रेंचमेंट पढ़ लिया है, ठीक है, कॉस्ट लीडरशिप ये सब पढ़ लिया है, ठीक है। तीन चार ये जो कंसेप्ट्स हैं इसमें एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस हैं, सीपीएम पर्ट में, फिर आपका जी मैकेंजी में है, ठीक है, तीन चार जगह है, रिवीजन नोट्स में मैंने दिए हुए हैं, आप पॉज करके अभी बढ़िया 15 से 20 मिनट देके अभी के अभी आप पढ़ लो, ठीक है। वो पंचवर्ड्स में नहीं आते, बहुत डिटेल में आपको वो समझना पड़ेगा, और एक बार भी पढ़ के नहीं होगा, एक बार रीडिंग से नहीं होगा, मल्टीपल टाइम्स आपको उसका पढ़ना पड़ेगा, तब जाके आप क्वेश्चन को प्रॉपरली टैकल कर पाओगे, ठीक है। चलो, तो ये हमारा हो गया चैप्टर नंबर 14।
अब है chapter number 15, strategic implementation and control. चलिए let's start chapter 15, strategic implementation and control. चलो सबसे पहला पार्ट इसमें आता है discussion about comparison about strategy formulation and strategy implementation. ठीक है, फॉर्मुलेशन और इंप्लीमेंटेशन में क्या डिफरेंस है एज अ प्रोसेस, वो पहले हम पढ़ेंगे। ठीक है, तो फॉर्मुलेशन आपको पता ही है, सिर्फ सोचने का काम है। फॉर्मुलेशन में आप सिर्फ सोच रहे हो, फोरकास्ट कर रहे हो, प्रेडिक्ट कर रहे हो, प्लान कर रहे हो, बरोबर। तो वो एक इंटेलेक्चुअल प्रोसेस है, सोचने का काम है ना, इंटेलेक्चुअल काम है। कितना अच्छे से आप सोच सकते हो, कितना बेटर बारीकियां आप प्रेडिक्ट कर सकते हो, सोच सकते हो, प्रॉपरली उसको स्ट्रैटेजी में इनकॉर्पोरेट कर सकते हो। तो it's a intellectual process. And as compare to that implementation क्या है, ऑपरेशनल इन प्रोसेस है, उसमें प्रैक्टिकल चैलेंजेस ज्यादा है, उसमें सोचना कम है, क्योंकि उसमें हमको क्या करना है ये पता होता है, हमको सिर्फ उसको इंप्लीमेंटेशन पे ध्यान देना होता है, कितना एक्यूरेटली, कितने अच्छे से हम उसको इंप्लीमेंट करते हैं, कितना अच्छे से हम लोगों को इन्वॉल्व करते हैं उस पूरे प्रोसेस में, तो वो होता है आपका इंप्लीमेंटेशन प्रोसेस। तो वो more of a operational process होता है। ठीक है, तो सबसे पहला पॉइंट यही आता है कि formulation is an intellectual process and implementation is more of a operational in nature. ठीक है, फिर इंप्लीमेंटेशन क्या है भाई? सबसे पहले तो सीक्वेंस क्या होता है, पहले फॉर्मुलेशन होता है, उसके बाद इंप्लीमेंटेशन होता है। चार मेजर स्टेजेस हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। ठीक है, environmental scanning, strategy formulation, strategy implementation और फिर है स्ट्रैटेजी इवैल्यूएशन। तो हम ये दोनों चीजें इसमें पढ़ने वाले हैं, स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंटेशन भी पढ़ने वाले हैं, स्ट्रैटेजी इवैल्यूएशन भी इसी में पढ़ने वाले हैं। ठीक है, चलो तो क्या होता है implementation? Process through which a strategy is put into action. Implementation को ही क्या कहते हैं? पुट इनटू एक्शन। उसको लागू करो, जो आपने सोचा है वो करो, पुट इनटू एक्शन। ठीक है, तो जो भी आपका स्ट्रैटेजी है प्रोडक्ट लेवल पे, बिजनेस लेवल पे, जो भी आपने सोचा है, प्लान किया है, जो भी कॉम्पिटिटिव एडवांटेज प्लान किया है, उसको हम इंप्लीमेंट करेंगे। अब इंप्लीमेंटेशन के लिए क्या-क्या करना पड़ता है, तो वही सब हमको पढ़ना है कि हमको स्ट्रक्चरल इंप्लीमेंटेशन करना है, बिहेवियरल करना है, बिहेवियरल इंप्लीमेंटेशन करना है, प्रोसीजरल इंप्लीमेंटेशन करना है। तो अलग-अलग ऐसे इंप्लीमेंटेशन हमको करने होते हैं।
ठीक है, तो वही हम एक एक करके पढ़ेंगे। ठीक है, कैसे स्टेजेस में उनको इंप्लीमेंट करते हैं स्ट्रैटेजी को और क्या चीजों पे डिपेंडेंट होता है। इंप्लीमेंटेशन मतलब कोई वन शॉट ऐसा इंप्लीमेंटेशन नहीं हो जाता है, आपको माहौल बनाना पड़ता है, स्ट्रक्चर, प्रोसीजर्स, बरोबर, कनेक्शंस, इंटरलिंकिंग, ठीक है, हर चीज पे आपको ध्यान देना पड़ता है, तब जाके प्रॉपरली वो इंप्लीमेंट हो पाता है। ठीक है, हमको ये चैप्टर में वही समझना है कि इंप्लीमेंटेशन की तैयारी क्या होती है, इंप्लीमेंटेशन के लिए क्या करना होता है और फिर कैसे स्टेप बाय स्टेप सारी चीजों को आप उस तरह उस माहौल में बनाते हो ताकि हम सक्सेसफुल इंप्लीमेंटेशन स्ट्रैटेजी का कर पाए। ठीक है, चलो, strategy formulation requires good conceptual, integrative, analytical skills. देखो सब इंटेलेक्चुअल स्किल्स हैं, सोचने समझने की, कंपैरिजन करने की, एनालिटिकल स्किल्स आपकी अच्छी होनी चाहिए, कंसेप्ट आपके क्लियर होने चाहिए, तभी आप फ्यूचर में क्या होगा वो सोच पाओगे। आपको बिहेवियर हर चीज का पता होना चाहिए। But strategy implementation requires special skills in motivating and managing others, क्योंकि ये कोई इंप्लीमेंटेशन कोई एक इंसान का काम नहीं है। देखो जब फॉर्मुलेशन होता है तो वो टॉप मैनेजमेंट करती है, टॉप मैनेजमेंट फॉर्मुलेट करती है, लेकिन जब इंप्लीमेंटेशन की बारी आएगी पूरे ऑर्गेनाइजेशन को आना पड़ता है। All levels of people are required for proper implementation. आए ख्याल में? तो वो है, तो उसमें अलग ही टाइप के स्किल्स चाहिए, आपको मोटिवेट करना है, आपको लोगों से काम करवाना है इंप्लीमेंटेशन में। ये कोई दो चार लोगों का काम नहीं है, दो चार लोग मिलके कुछ भी नहीं कर सकते हैं इंप्लीमेंटेशन में। They have to have the support of all the staff. तो मोटिवेट करना पड़ेगा कि भाई लीडरशिप, मोटिवेशन पढ़ा है ना कि काम हमारा है पर हमको उनको मोटिवेट करना है, हमको उनको इंस्पायर करना है, हमको उनको इन्फ्लुएंस करना है ताकि वो मेरा काम अपना समझ के करें। याद आ रहा है? तो ये वही है। तो मोटिवेशन एंड मैनेजमेंट वाले स्किल्स आपको इसमें लगेंगे। फिर फॉर्मुलेशन, जैसे मैंने आपको बताया कि ये कॉर्पोरेट लेवल का काम है, जो भी टॉप मैनेजमेंट है वो स्ट्रैटेजी बनाती है, वो स्ट्रैटेजी फॉर्मुलेट करेगी, लेकिन इंप्लीमेंटेशन जो है वो all hierarchy levels, all levels का काम है, सबका इन्वॉल्वमेंट आपको लगेगा। किसी भी लेवल के बिना आप प्रॉपरली इंप्लीमेंट नहीं कर पाओगे। पूरे ऑर्गेनाइजेशन में जितने भी लेवल्स होते हैं उन सबका इसमें सपोर्ट लगता है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। तो ये एक हमारा डिस्कशन हो गया। अब इन दोनों में क्या लिंकेजेस हैं वो आपको समझना है। ठीक है, सबसे पहला आता है, दो लिंकेजेस हैं, forward and backward. Forward linkage, backward linkage. Forward linkage क्या है कि जो फॉर्मुलेशन है उसका फॉरवर्ड लिंकेज का मतलब क्या है कि implementation is dependent on formulation. Implementation is dependent on formulation.
आप वही इंप्लीमेंट कर सकते हो जो फॉर्मुलेट हुआ है। तो इंप्लीमेंटेशन का जो डायरेक्शन है, इंप्लीमेंटेशन का जो स्कोप है, that is limited by formulation. ऐसी कोई चीज आप इंप्लीमेंट नहीं कर सकते जो फॉर्मुलेट ही नहीं हुई है। तो इंप्लीमेंटेशन का जो बेस है वो फॉर्मुलेशन होता है। तो ये इसको आप कहते हो फॉरवर्ड लिंकेज, कि भाई फॉर्मुलेशन आगे के स्टेप को अफेक्ट करती है, फॉर्मुलेशन आगे के स्टेप को अफेक्ट करती है, फॉरवर्ड लिंकेज। फिर आता है बैकवर्ड लिंकेज। बैकवर्ड लिंकेज क्या है कि implementation is also, sorry, formulation is also dependent on implementation. Backward, उल्टा। नॉर्मली क्या है, आप पहले फॉर्मुलेशन करते हो फिर इंप्लीमेंटेशन करते हो, तो इंप्लीमेंटेशन का फॉर्मुलेशन पे डिपेंडेंट होना नॉर्मल सी बात है। जो भी सेकंड स्टेप होते हैं वो फर्स्ट स्टेप पे डिपेंडेंट है ना, ये तो बहुत नॉर्मल सा लिंकेज है, ये कोई बहुत बहुत बड़ा साइंस नहीं है। लेकिन सेकंड स्टेप पे भी फर्स्ट स्टेप डिपेंडेंट है, ऐसा कैसे? तो आप वो ही फॉर्मुलेट करते हो जो आप इंप्लीमेंट करने की कैपेबिलिटी रखते हो। आई रिपीट, आप वो ही फॉर्मुलेट करते हो जो आप इंप्लीमेंट कर पाओ। आपको पता होता है कि मेरी क्षमता क्या है, मेरी कैपेबिलिटीज क्या है, मैं क्या लेवल का स्ट्रेटेजी या ऑपरेशंस को इंप्लीमेंट कर सकता हूं, मेरे पास क्या कैपेबिलिटीज है, क्या रिसोर्सेज हैं, क्या एक्सपीरियंस है, वो आपको पता होता है। तो उसके दायरे में रह के आप स्ट्रेटेजी फॉर्मुलेशन करते हो, ठीक है, उसको कहते हैं बैकवर्ड लिंकेज। ठीक है, ख्याल में आ रहा है क्या? फटाफट पढ़ लेते हैं, आ जाओ। Forward linkage is concerned with the influence of formulation on implementation. Grammar समझो, ठीक है, influence of formulation on implementation कैसे इंफ्लुएंस करता है? In the sense that the total implementation are geared according to the strategy. Strategy जैसी फॉर्मुलेट हुई है, इंप्लीमेंटेशन उसी डायरेक्शन में आपको रखना पड़ेगा। Formulation is a limitation for implementation, ठीक है, आप वही इंप्लीमेंट कर सकते हो जो फॉर्मुलेट किया गया है, ठीक है। Thus implementation is dependent upon formulation, तो बहुत नॉर्मल सी बात है। अब बैकवर्ड लिंकेज क्या है? Strategy formulation as a backward linkage with implementation as organisation tends to adopt those strategies which can be implemented. आप वही बनाते हो जो आप इंप्लीमेंट कर पाओ with the help of existing structure and some additional efforts. Obviously थोड़ा हम स्ट्रेच भी करेंगे, थोड़ा सा रिसोर्सेज बढ़ाएंगे, पैसा ज्यादा लगाएंगे, ज्यादा लेबर रखेंगे, तो हमको एक पता होता है कि हमारा दायरा कितना है, हम कितना कैपिटल और रेस कर सकते हैं, हम कितने एम्प्लॉइज और रेस कर सकते हैं, रख सकते हैं, ये हमको एक अंदाजा होता है। तो हमारा एक दायरा हम समझ लेते हैं कि हम क्या इंप्लीमेंटेशन कर सकते हैं, हमारे पास कैपेबिलिटीज रिसोर्सेज कितनी है या कितनी लाई जा सकती है, फिर उसके दायरे में रह के आप फॉर्मुलेशन करते हो, ठीक है। तो इसको कहते हैं बैकवर्ड लिंकेजेस। क्लियर है? तो ये था हमारा लिंकेज।
ये था हमारा फॉर्मुलेशन वर्सेस इंप्लीमेंटेशन। अब आगे बढ़ते हैं। अब भैया हमारा मैकेंजी सेवन एस फ्रेमवर्क है पूरा, ठीक है, आ जाओ। मैकेंजी ने सेवन एस फ्रेमवर्क बनाया था, ठीक है। ये क्या है? मैनेजमेंट मॉडल है कि कैसे आप अपने बिजनेस को मैनेज करोगे, ठीक है। आपके बिजनेस में कितने पार्ट्स होते हैं, ठीक है, वो हमको देखना है, ठीक है। तो इसमें सेवन फैक्टर्स होते हैं, ठीक है। ऑर्गेनाइज करना है आपको सेवन फैक्टर्स में, एक ऑर्गेनाइजेशन को अपने आप को सेवन फैक्टर्स में क्लासिफाई करना चाहिए। तो उन्होंने वो सेवन फैक्टर्स डिफाइन किए हैं। Strategy, structure, system, strategy, structure, system, ये मेन वाले जो तीन पार्ट्स हैं, तीन फैक्टर्स हैं। फिर है style, skill, staff, shared value. ऐसे टोटल सेवन फैक्टर्स हैं। इसमें से ये जो पहले तीन हैं इसको आप कहते हो हार्ड एस, क्योंकि इनको आप चेंज नहीं कर सकते हो इतनी आसानी से, ये तीन फैक्टर्स को आप चेंज नहीं कर सकते हो। स्ट्रैटेजी एक बार फिक्स हो गई तो इतना मुश्किल मतलब होता है उसको चेंज करना, क्योंकि उसका बहुत बड़ा इंपैक्ट होता है, इजीली रिवर्सिबल नहीं है। स्ट्रक्चर एक बार डिसाइड हो गया, इंप्लीमेंट हो गया, उसके बाद उसको भी ऑल्टर करना बहुत मुश्किल होता है। सिस्टम्स जो एक बन गए, रूल्स, रेगुलेशन, प्रोसीजर्स सब आपने सॉफ्टवेयर बना लिए, उनको भी आप इतनी आसानी से चेंज नहीं कर सकते हो। तीनों कनेक्टेड पॉइंट्स हैं और ये थोड़ा इनका लॉन्ग टर्म इफेक्ट होता है, ये थोड़ा सा परमानेंट इन नेचर होते हैं, इसलिए ये हार्ड एस इनको कहा गया है कि इनको डिफिकल्ट है चेंज करना। और फिर आते हैं सॉफ्ट एस। ये चार जो एस हैं ये सॉफ्ट एस हैं, इनको आप आसानी से बदल सकते हो। स्टाइल ऑफ मैनेजमेंट बदल सकते हो, स्किल्स बदल सकते हो, स्टाफ बदल सकते हो, शेयर्ड वैल्यूज को भी आप ऑल्टर कर सकते हो। ये चार चीजें चेंज करना थोड़ा रिलेटिवली आसान है, ठीक है। To organise a company in a holistic and effective way with objective to diagnose the causes of organisational problem, ठीक है। आपको कुछ प्रॉब्लम हो रही है, अगर बिजनेस को अगर कोई प्रॉब्लम हो रही है, कोई सिचुएशन में आप फंस गए हो, आपको समझ में नहीं आ रहा कि क्या प्रॉब्लम है, कैसे हम इससे निकलें या कैसे हम अपने आप को एक ऑर्गेनाइज्ड वे में हम अपने आप को बनाएं, तो आप ये फ्रेमवर्क को यूज कर सकते हो, ठीक है। To diagnose the causes of problem, to diagnose the causes of organizational problem and formulate program for improvement due to the implementation of strategy which are associated with the change in an organization, ठीक है। तो आपको अगर कोई भी डायग्नोसिस करना है बिजनेस का, आपको कुछ प्रॉब्लम हो रही है, तो आप इस फ्रेमवर्क के थ्रू उसको देख सकते हो, उसको सॉल्व कर सकते हो, एक फ्रेमवर्क बना सकते हो, ठीक है। तो स्ट्रैटेजी, स्ट्रक्चर, सिस्टम बोलते जाओ साथ साथ में, स्ट्रैटेजी, स्ट्रक्चर, सिस्टम, ये चार हार्ड एस हैं, और staff, skills, shared values and स्टाइल। ठीक है, ये चार आपके सॉफ्टवेयर एस हैं। एक एक को समझते हैं, आ जाओ। स्ट्रैटेजी तो आपको पूरा सिलेबस ही स्ट्रैटेजी से रिलेटेड है। तो स्ट्रैटेजी क्या है भाई कि आप कैसे लड़ोगे, कैसे जीतोगे, आपकी स्ट्रैटेजी क्या है, आपका प्लान ऑफ एक्शन क्या है, बरोबर। आप कंपटीशन से कैसे लड़ोगे, कैसे जीतने का आपका इरादा है, क्या कॉम्पिटिटिव एडवांटेज आपको बनाना है, ठीक है, तो वो है आपका strategy. Actions the organisations plan, ठीक है, इन्हीं के बेसिस पे प्लान बनते हैं। Undertakes in response to और in anticipation of the external environment. तो स्ट्रैटेजी आप कैसे बनाते हो, internal external environment proper study करके, एंटिसिपेट करके आप बनाते हो। Includes purpose, mission, goals, objectives, major plan actions and policies, बरोबर। स्ट्रैटेजी से ही ये आप सब बनाते हो। और फिर है targets at gaining competitive advantage over the rivals, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट यही है। हमारी स्ट्रैटेजी हमको एक जीतने का एक रास्ता देती है कि हम कैसे लड़ेंगे, क्या बेसिस पे लड़ेंगे और क्या बेसिस पे लड़के जीतने के चांसेस आपके ज्यादा हैं। आप उन्हीं को अपना बेसिस बनाओगे, उन्हीं के बेसिस पे आप लड़ोगे। क्लियर है? तो वो आपकी स्ट्रैटेजी हो गई। फिर है जैसी आपकी स्ट्रैटेजी है उसके बेसिस पे आप अपना स्ट्रक्चर बनाओगे। Structure has to support the strategy. जैसा आपका स्ट्रैटेजी है वैसे ही आपके ऑर्गेनाइजेशन को आपको स्ट्रक्चर करना पड़ेगा, ठीक है। स्ट्रक्चर्स भी हम पढ़ेंगे, functional structure, divisional structure, matrix structure, free form structure, चार ऐसे ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर होते हैं। तो structure is also an important factor कि आपकी स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंट हो पाएगी नहीं हो पाएगी, आप सक्सेस होंगे नहीं होंगे, ये स्ट्रक्चर पे भी डिपेंड करता है। सब structure has to complement the strategy, ठीक है। It is a basic framework to designate the responsibility and functions. कौन क्या काम करेगा, आपका पूरा ऑर्गेनाइजेशन कैसे आप डिवाइड करोगे, डिवाइड करना है ताकि हम काम बांट पाए। वर्क एलोकेशन, रिस्पॉन्सिबिलिटी शेयरिंग, इसके लिए आपको ऑर्गेनाइजेशन को डिवाइड करना पड़ता है। अब आप क्या बेसिस पे डिवाइड करना चाहते हो, इसके बेसिस पे अलग-अलग टाइप के ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर्स होते हैं। Prescribes the formal relationship among the various positions and activities, ठीक है, अलग-अलग पोजीशंस में क्या रिलेशन है, कौन किसको रिपोर्ट करेगा, कौन किसके साथ काम करेगा, कौन किसके अंडर में है, कौन किसके ऊपर है, बॉस है, तो ये सब आपको पता चलता है। फिर है सिस्टम्स, बरोबर, स्ट्रक्चर के हिसाब से फिर आप सिस्टम्स बनाते हो। आपके जो इंटरनल प्रोसीजर्स हैं, इंटरनल जो आपके प्रोसीजर्स हैं वो सब आप बनाते हो। सिस्टम्स स्ट्रक्चर से बनते हैं, ठीक है, तो सब कनेक्टेड है, स्ट्रैटेजी से स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर से सिस्टम, ये तीनों कनेक्टेड होते हैं और इसीलिए तीनों ये हार्ड एस में होते हैं, इनको आप चेंज नहीं कर सकते हो, ठीक है। Signifies all rules, regulations, procedures, both formal informal, that complements the organizational structure, बराबर, स्ट्रक्चर के हिसाब से day to day internal movements, procedures, activities को कंडक्ट किया जाता है। Change in strategy is implemented through change in system. अगर आपको स्ट्रैटेजी बदलनी है तो आपको पहले ग्राउंड लेवल पे जो सिस्टम्स हैं, इंटरनल प्रोसीजर्स हैं, उनको बदलना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि प्रोसीजर्स बनते हैं स्ट्रैटेजी के हिसाब से, ठीक है, तो बिना सिस्टम्स को बदले बिना सिस्टम्स को बदले आप स्ट्रेटेजी को बदल नहीं सकते। उसको अगर आपको बदलना है तो पहले आपको उसके हिसाब से सिस्टम्स को चेंज करना पड़ेगा। तो change in strategy is implemented through change in systems. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो ये तीन हमारे हार्ड एस थे, अब है हमारे सॉफ्ट एस। आ जाओ। तो स्टाइल का मतलब है, स्टाइल का मतलब है आपका मैनेजमेंट का स्टाइल। जो भी आपका मैनेजमेंट है उनकी क्या स्टाइल है, कैसे काम करते हैं, कैसे डिसीजन लेते हैं, डेटा के बेसिस पे डिसाइड करते हैं या प्योरली अपने एक्सपीरियंस, अपनी गट फीलिंग, अपने हिसाब से वो डिसीजन लेते हैं। तो अलग अलग स्टाइल्स होती है मैनेजमेंट की। ठीक है, तो ध्यान देना है। Style stands for the patterns of behaviour and managerial style of the top management over a period. The style has to change with the change in strategy, system and structure. बरोबर, अगर इनमें से कुछ भी आप चेंज कर रहे हो तो मैनेजमेंट का स्टाइल भी बदलेगा। ठीक है, तो मैनेजमेंट का स्टाइल जो है वो हार्ड एस जो तीनों है उससे मैच करना पड़ेगा। अगर आपको डेटा देख के ही डिसीजन लेने की आदत है तो आपको स्ट्रैटेजी भी डेटा बेस्ड बनानी पड़ेगी, आपको स्ट्रक्चर भी ऐसा रखना पड़ेगा जो फैसिलिटेट करे डेटा को, सिस्टम्स भी ऐसे बनाने पड़ेंगे जिससे डेटा कम्युनिकेट किया जा सके। आपका स्टाइल है कि आपको डेटा के बेस पे है, पर आपके सिस्टम्स ऐसे बने हैं कि जिसमें डेटा का फ्लो ही नहीं है, तो फिर कैसे सपोर्ट होगा, समझ रहे हो? तो आपकी स्टाइल जो है वो इन तीनों से आपको मैच करके ही करनी होती है। ठीक है, फिर है स्टाफ, करेक्शन कर लो, स्टाफ। तो स्टाफ का मतलब क्या है? Employees. The staff refers to way organisation introduce. अब स्टाफ मतलब कि आपकी फिलोसॉफी क्या है, कि आप जो भी वर्कर्स को रख रहे हो, एम्प्लॉइज को रख रहे हो, उनको आप कैसे रखते हो, उनके बारे में कितना आप सोचते हो, उनको कैसे ट्रेनिंग देते हो, उनको आगे तक कैसे पहुंचाते हो, उनका पूरा करियर कैसे आप बनाते हो, या उनके बारे में आप क्या आपका प्लान है, वो होता है स्टाफ। ठीक है, ध्यान दो, the way way organizations introduce young recruits into the main streams of activities and the manner in which they manage their careers as the new entrants develop into future manager. आपको पता है कि अगर ये पंद्रह साल मेरे पास टिका तो ये मेरा मैनेजर बनने वाला है, तो इसको कैसे वहां तक पहुंचाना है, कैसे पंद्रह सालों में वो पूरा स्किल डेवलप करेगा, पंद्रह साल बाद अगर उसको वो काम करना है तो कैसे स्टेप बाय स्टेप उसको वो सारे स्किल, सारे एक्सपीरियंस आने चाहिए, तो उसको मैं आज क्या कराऊं कि वो आगे चल के मेरा मैनेजर बन पाए। तो इतना ये जो आप सोचते हो, पूरा लैडर प्लान करते हो एक एक एम्प्लॉय के लिए, वो होता है स्टाफ। ठीक है, फिर है स्किल्स। स्किल्स का मतलब है capabilities. As a team, as a organisation आप क्या अचीव कर सकते हो, और एक इंडिविजुअल लेवल पे जो लोग आपके पास है, जो मैनेजर्स आपके पास हैं, वो क्या काबिलियत रखते हैं, वो क्या चीजें हैंडल कर सकते हैं, क्या सिचुएशंस को हैंडल कर सकते हैं, तो वो होती है कैपेबिलिटीज, वो होती है स्किल्स।
Means organisation and individual capabilities, ability और proficiency in performing a particular task, ठीक है, कोई काम आप कितने अच्छे से कितनी जल्दी कर सकते हो, हैंडल कर सकते हो, कितना प्रेशर आप हैंडल कर सकते हो, ये आपकी स्किल है। Skills are developed over the period of time, ठीक है, वो कोई कोर्स नहीं होता उसका, उसका कोई डिग्री कोर्स, डिप्लोमा कोर्स नहीं होता है, ये आपको काम कर करके, प्रेशर ले लेके सीखना होता है, सिचुएशंस को हैंडल कर करके आप ये कैपेबिलिटीज डेवलप करते हो। Skills are the dominant capabilities and competencies possessed by organisation through its people. People के थ्रू जो आपका कैपेबिलिटी है कि आप क्या अचीव कर सकते हो, जो बाहर वाले देखते हैं, आपको कोई अगर कॉन्ट्रैक्ट दे रहा है, आपको कोई काम दे रहा है, तो वो स्किल्स चेक करता है कि आप ऐसे बड़े काम कर चुके हो क्या, आपके पास वैसे लोग हैं क्या, ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और फिर है शेयर्ड वैल्यूज, ठीक है, शेयर्ड वैल्यूज को ही आप कहते हो सुपर ऑर्डिनेट गोल, आ सकता है। शेयर्ड वैल्यूज को ही आप क्या कहते हो, सुपर ऑर्डिनेट गोल। अब शेयर वैल्यूज बेसिकली है कॉमनैलिटीज, कि कितना कॉमन सोच विचार है, बिलीफ सिस्टम कितना कॉमन है, जितना कॉमन होगा, जितने वैल्यूज हमारे एम्प्लॉय शेयर करेंगे उतना वो कनेक्ट हो पाएंगे, उतना उनमें टीम वर्क होगा, उतना उनमें कम्युनिकेशन का फ्लो अच्छा हो पाएगा, तो उतना अच्छे से वो काम कर पाएंगे, उतना जल्दी जल्दी कोऑर्डिनेटेड मैनर में आप प्रोजेक्ट्स को काम हैंडल कर सकते हो। और अगर वैल्यूज ही अलग है तो झगड़ा होगा, कम्युनिकेशन में टाइम लग जाएगा, ईगो क्लैशेस होंगे, तो शेयर्ड वैल्यूज होना बहुत ज्यादा जरूरी है। Superordinate goal stands for company's mission, vision, values, philosophy in the backdrop of which organization goals and objectives are set and strategies are formulated. ठीक है, तो ये कॉमन विजन यहां से क्रिएट होती है। आपका मिशन विजन सबको एक कॉमन गोल देता है, कॉमन एक पर्पस देता है, सेंस ऑफ कनेक्टेड वो फील करते हैं कि हमको ये कंपनी को यहां तक पहुंचाना है, मिल के साथ में यहां तक पहुंचाना है, तो एक शेयर्ड वैल्यू वो शेयर करते हैं इनके थ्रू। तो ऐसे सेवन एस आपके पास हैं, ठीक है, सेवन एस मैकेंजी फ्रेमवर्क। बोलो क्या क्या है, आंखें बंद करके मेरे साथ साथ बोलो। स्ट्रेटजी, सिस्टम्स, स्ट्रक्चर, ठीक है, तीन हार्ड एस है। Style, staff, skills, shared values, ये चार आपके हार्ड स्किल है, ठीक है। चलो, और सॉफ्ट स्किल है, सॉरी सॉफ्ट एस है। आगे बढ़ते हैं, तो ये हो गया मैकेंजी सेवन एस फ्रेमवर्क, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब है एक्टिवेटिंग स्ट्रेटजी, ठीक है। स्ट्रेटजी बना लिया, इंप्लीमेंटेशन आप स्टार्ट करने वाले हो, तो पहले एक्टिवेट करो। एक्टिवेट करो, जैसे वार्म अप करते हैं ना, आपको डंबल्स उठाने, पहले वार्म अप करना पड़ता है, डायरेक्ट जाके 50 किलो का डंबल उठा रहे हो, प्रॉब्लम हो जाएगी। तो पहले आपको एक मोमेंटम गेन करना पड़ता है। अगर आपको कोई चीज, बड़ी चीज करनी है, उसकी तैयारी करनी पड़ती है। वैसे ही अगर आपको स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंट करना है तो पहले उसका एक्टिवेशन करना पड़ेगा, एक्टिवेटिंग स्ट्रैटेजी। तो how do you activate a strategy, उसमें स्टेप्स हैं, ठीक है। Following activities are perform. Number one, institutionalisation of strategy, मतलब पहले स्ट्रैटेजी को कम्युनिकेट करो।
स्ट्रैटेजी चार लोगों ने, पांच लोगों ने, दस लोगों ने रूम में बना के बैठ गए, बैठ मतलब बना लिए। अब जब इंप्लीमेंटेशन की बारी आएगी, अब इंप्लीमेंटेशन कौन करेगा? पूरा ऑर्गेनाइजेशन, जिसमें हजारों लोग हो सकते हैं। उन हजारों लोगों को क्या पता आपने क्या फॉर्मुलेट किया है? सोच के देखो ना, बनाया है दस लोगों ने, इंप्लीमेंट करना है हजार लोगों को। अब वो हजार लोग तैयार है कि नहीं, उनको पता भी है कि उनको क्या करना है? तो पहले उनको बताओ, इंस्टीट्यूशनलाइजिंग द स्ट्रैटेजी, उनको कम्युनिकेट करो कि ये हमारी स्ट्रैटेजी है और हमको मिलके इंप्लीमेंट करनी है, और उनको उनको एक्सेप्ट भी करना है, उनको बिलीफ होना चाहिए कि हाँ ये सही स्ट्रैटेजी है और हाँ ये हम मिलके इंप्लीमेंट कर सकते हैं, पॉसिबल होनी चाहिए। तो वो एक्सेप्ट करेंगे और उसके लिए एफर्ट लेने के लिए रेडी रहेंगे, समझ रहे हो? तो उसमें आता है two element, strategy communication and strategy acceptance. क्योंकि अगर लोग ही एक्सेप्ट नहीं कर रहे, उनको ये अनबिलीवेबल लग रहा है कि ये कैसे हम करेंगे, हमारे पास ना स्किल है, ना हमने पहले ऐसा काम किया है, ना हमारे पास इतना टाइम है, ना हमारे पास इतना रिसोर्सेज है। अगर वो बिलीव ही नहीं करेंगे तो वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे, और एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो होल हार्टेडली एफर्ट्स नहीं देंगे और फिर उसके सक्सेस होने के चांसेस भी कम हो जाते हैं। तो इसीलिए आपको ध्यान देना है कि strategy across the organisation communicate होनी चाहिए एंड अक्रॉस द ऑर्गेनाइजेशन सब लोगों ने वो स्ट्रैटेजी को एक्सेप्ट करना चाहिए, ठीक है। उसको कहते हैं इंस्टीट्यूशनलाइजिंग अ स्ट्रैटेजी। फिर है formulation of action plan, phase wise implement होगा ना स्ट्रैटेजी। स्ट्रैटेजी लॉन्ग टर्म होता है, फेज वाइज, पहले तीन महीने में ये स्टेज वन, फिर स्टेज टू, फिर स्टेज थ्री, तीन तीन छह छह महीने में आप स्टेज वाइज इंप्लीमेंट करते हो, तो उसको एक्शन प्लान और प्रोग्राम में कन्वर्ट करो। फिर है translation of general into specific objective, बराबर। आपने जब पूरे ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से स्ट्रैटेजी बनाई है तो आप तो जनरिक चीजें ही लिखोगे ना, जनरल चीजें लिखते हैं ओवरऑल लेवल पे कि ये ऐसी एफिशिएंसी होनी चाहिए, इतना टाइम होना चाहिए, ऐसा माइंडसेट होना चाहिए, तो आपने सब चीजें जनरल लिखी होती है। अब जब आप उसको इंप्लीमेंट करने जाओगे तो वो तो प्रॉपर फंक्शन लेवल पे, डिपार्टमेंट लेवल पे जा जाके इंप्लीमेंट होगी। तो किसी को पहले जनरल को स्पेसिफिक में कन्वर्ट करना पड़ेगा कि ये जो जनरिक लाइन लिखी है उसका मतलब आपके लिए ये है, आपको ऐसा करना है, आप ऐसा करोगे तो वो जो कह रहे हैं वैसा हो पाएगा। तो आपको जनरल को स्पेसिफिक चीजों में, ऑब्जेक्टिव्स में कन्वर्ट करना है, ठीक है। और फिर है जो भी आपको स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव दिए गए हैं, जो भी आपके लिए प्लान बनाया गया है, उसके लिए फिर आपको रिसोर्सेज भी देने पड़ेंगे। Mobilisation of resources and allocation, department wise, function wise सारे रिसोर्सेज आपको बांटने पड़ेंगे जो भी स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव आपने उनको दिए हुए हैं, ठीक है। तो ऐसे चार स्टेप से आप स्ट्रैटेजी को एक्टिवेट कर सकते हो। Number one, institutionalising the strategy, फिर है formulation of action plan and programmes, फिर है conversion of general objective into specific objective, और फिर है resource allocation and resource mobilisation, ठीक है। ऐसे चार स्टेप में आप एक्टिवेट कर सकते हो। क्लियर है क्या यहां तक?
ठीक है, अब ध्यान दो, अब क्या प्रॉब्लम्स होंगे, प्रॉब्लम्स भी समझ लो कि इंप्लीमेंटेशन में हर जगह रिसोर्स एलोकेशन में क्या प्रॉब्लम्स होती हैं। ठीक है, रिसोर्स एलोकेशन में क्या प्रॉब्लम्स जा सकती हैं। जब आप रिसोर्सेज बांटोगे, अलग अलग डिपार्टमेंट्स, अलग अलग फंक्शंस, अलग अलग डिविजन्स, जो भी स्ट्रक्चर आपका होगा उसके हिसाब से आप बांटोगे, तो इसमें क्या प्रॉब्लम आएंगे। Number one, power play, politics, मतलब लोग अपना पावर शो करेंगे कि अगर कोई इंपॉर्टेंट काम कर रहा है, कोई सेल्स वाला फंक्शन है, सेल्स वाला काम इंपॉर्टेंट होता है, प्रोडक्शन वाला इंपॉर्टेंट होता है, अकाउंटिंग इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता है। ठीक है, जो सपोर्ट फंक्शन होते हैं ना, प्रोसीजरल काम होते हैं, उसको इतना तवज्जो नहीं दिया जाता है। और जिसपे आपका बिजनेस डिपेंडेंट है, सेल्स, मार्केटिंग, प्रोडक्शन, ये बहुत सेंसिटिव एरियाज होते हैं, तो लोग पावर प्ले करते हैं, पॉलिटिक्स खेलते हैं, तो वो होता है पावर प्ले। फिर है कमिटमेंट्स ऑफ पास्ट, पुराने पास्ट में अगर आपने किसी को वादा किया हुआ है, अगली बार तेरे को ज्यादा दूंगा, अगली बार पहले तेरे को दूंगा, तो ये जो अगली बार वाले कमिटमेंट्स आपने किए हुए हैं उसके वजह से भी रिसोर्स एलोकेशन में प्रॉब्लम जाती है। और फिर है रेजिस्टेंस टू चेंज, कि लोग चेंज को रेजिस्ट करते हैं, एक्सेप्ट नहीं कर पाते चेंज को। पहले मुझे इतना मिला था तो अब क्यों नहीं मिल रहा, मतलब अब मेरा इंपॉर्टेंस नहीं है। तो लोग चेंज होता है ना, बजट रिसोर्सेज चेंज होते हैं। पहले आपको दस लोग दिए गए, अब बोल रहे हैं नहीं नहीं आप पांच लोगों से काम चलाओ, तो आप रेजिस्ट करोगे ना। जब मेरे को दस लोग दिए जाते तो अब मैं पांच में क्यों काम चलाऊं? चेंज को लोग रेजिस्ट करते हैं। ठीक है, तो ऐसे तीन चीजें, तीन प्रॉब्लम्स आपको जाएंगी, power play, commitments of past and resistance to change. ये तीन चीजें प्रॉब्लम देंगे आपको इन रिसोर्स एलोकेशन। चलो बढ़े आगे। तो ये हो गया एक्टिवेटिंग स्ट्रेटजी। अब आते हैं स्ट्रक्चरल इंप्लीमेंटेशन। ठीक है, स्ट्रक्चर का तालमेल होना चाहिए, structure has to support the strategy. अगर वो मैच हो रहे हैं तो इंप्लीमेंटेशन अच्छे से हो जाएगा, पर अगर वो मैच ही नहीं हो रहे हैं, स्ट्रक्चर बहुत ही अलग है और आपका जो स्ट्रैटेजी है वो बहुत ही अलग है, तो वो प्रॉपरली सिंक्रोनाइज नहीं होंगे और आप प्रॉपरली उसको इंप्लीमेंट नहीं कर पाओगे। ठीक है, तो स्ट्रक्चरल इंप्लीमेंटेशन आप कैसे करोगे, आइए पढ़ते हैं। इन्वॉल्व्स डिजाइनिंग, ठीक है, डिजाइन कैसा होगा, involves design structure and interlinking of various departments and units created as a result of the organisation structure. ठीक है, तो इसमें स्ट्रक्चरल इंप्लीमेंटेशन में आप क्या करते हो कि कैसे हम डिजाइन बनाएं, कैसे अलग-अलग डिपार्टमेंट्स को या चीजों को पहले डिवाइड करें और फिर कैसे उनमें कनेक्शंस बिठाएं, क्योंकि डेटा फ्लो होना चाहिए ना। कोई भी काम अगर आप करोगे तो कोई एक डिपार्टमेंट, एक डिवीजन थोड़ी अकेले करेगा। It has to have the support of other departments, technical department, IT department, पता नहीं कितने अलग-अलग टाइप के डिपार्टमेंट्स होते हैं। तो आप कोई प्रोजेक्ट कर रहे हो तो चार पांच डिपार्टमेंट तो एट अ टाइम साथ में मिलके उनको काम करना होता है, तो उनको इंटरलिंक भी करना पड़ता है। ठीक है, Organization structure is the pattern in which various parts are interrelated और इंटरकनेक्टेड। ठीक है, कैसे आप अलग-अलग टुकड़ों को कनेक्ट करते हो वो ही आपका स्ट्रक्चर होता है। तो अगर फंक्शनल स्ट्रक्चर है तो आप फंक्शन के बेसिस पे डिवाइड कर रहे हो और फिर उनका कनेक्शन कर रहे हो। डिविजनल है तो फिर आप प्रोडक्ट्स या जो भी आपका लोकेशंस हैं उनके हिसाब से भी आप डिवाइड कर सकते हो। तो हम पढ़ेंगे स्ट्रक्चर्स बेसिकली अलग-अलग स्ट्रक्चर्स में क्या डिफरेंस है कि वो कैसे ऑर्गेनाइजेशन को डिवाइड कर रहे हैं, डिवाइड कैसे कर रहे हो, कैसे काम बांट रहे हो, ये इंपॉर्टेंट होता है। ठीक है, it involves how the organisation will be divided, लिखा हुआ है। ठीक है, how it will be divided and assigned among various positions, groups, departments, divisions and the coordination necessary to accomplish the organizational objective. तो टू एस्पेक्ट्स हैं आपके डिजाइन के, एक है डिफरेंशिएशन, कैसे आप उसको डिवाइड करोगे, बांटोगे, और कैसे फिर उसको जोड़ोगे। पहले बांटना है ताकि आप रिस्पॉन्सिबिलिटीज बांट पाओ, और फिर उनका कोऑर्डिनेशन भी तो लगेगा ना। बांट रहे हो लेकिन एक काम किसी एक टुकड़े को अकेले नहीं करना है, एक काम एट ए टाइम चार पांच अलग अलग डिविजन्स को साथ में मिलके करना है, तो उनको इंटीग्रेट करना भी जरूरी है। ठीक है, बढ़े आगे। तो ये है स्ट्रक्चरल इंप्लीमेंटेशन। अब है फॉर्म्स ऑफ स्ट्रक्चर्स। ठीक है, ध्यान दो, तो चार फॉर्म्स होते हैं। ठीक है, फोर फॉर्म्स हैं। पहला है फंक्शनल, डिविजनल, मैट्रिक्स और फ्री फॉर्म। ठीक है, चार ऐसे पैटर्न है। पहला है फंक्शनल। ठीक है, नाम में मीनिंग है कि आप फंक्शंस के हिसाब से बांटोगे। What are the functions? Marketing, sales, HR, accounting, legal, बराबर, कॉम्प्लायंस। तो ये ऐसे अलग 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 आपके फंक्शंस होते हैं, तो उसके हिसाब से आप प्रोडक्ट्स को बांट सकते हो। अब ये स्ट्रक्चर कौन से बिजनेसेस को सूट करेगा, क्या फीचर्स आपके बिजनेस में होने चाहिए तब जाके फंक्शनल स्ट्रक्चर आपको सूट करेगा। नंबर वन, आपका बिजनेस एनवायरनमेंट स्टेबल होना चाहिए। अगर आपका बिजनेस का एनवायरनमेंट बार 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 बदल रहा है, बहुत डायनेमिक है, तो फंक्शनल स्ट्रक्चर आपको सूट नहीं करेगा। आपका बिजनेस जो है, एनवायरनमेंट जो है, जो एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है, जो फैक्टर्स आपको अफेक्ट करते हैं, वो स्टेबल होने चाहिए। मोर और लेस सेम सिमिलर अगर आपका एनवायरनमेंट है, बहुत ज्यादा बड़े डायनेमिक चेंजेस नहीं होते हैं, तो फंक्शनल स्ट्रक्चर आपको सूट करेगा। उसके बाद है कि आपका एक ही प्रोडक्ट होना चाहिए, सिंगल बिजनेस और रिलेटेड बिजनेस। ठीक है, बहुत डाइवर्स प्रोडक्ट्स में आपका काम नहीं होना चाहिए। बहुत मल्टीपल प्रोडक्ट्स हैं, बहुत डाइवर्स हैं एक दूसरे से, तो भी फंक्शनल स्ट्रक्चर आपको सूट नहीं करेगा। एक मेजर प्रोडक्ट है और उससे जुड़े हुए छोटे मोटे प्रोडक्ट्स होंगे तो ठीक है, तो आपको फंक्शनल स्ट्रक्चर सूट करेगा। फिर है कि आप फंक्शन के बेसिस पे बांटते हो, ठीक है, वो तो ठीक है। अब फायदे क्या है भाई, ऐसे स्ट्रक्चर के क्या फायदे हैं? पहला है इकोनॉमीज ऑफ स्केल, ठीक है, आप लार्जर वॉल्यूम बना सकते हो, स्पेशलाइजेशन हो जाएगा क्योंकि फंक्शन वाइज डिवाइड कर रहे हो तो एक इंसान एक ही काम कर रहा है, मार्केटिंग वाला सिर्फ मार्केटिंग कर रहा है, उसमें स्पेशलाइज कर रहा है तो उसमें एक्सपर्ट हो जाएगा, अच्छे से मार्केटिंग कर पाएगा, तो उसका आपको फायदा होगा, ठीक है। Which increases operational efficiency, organisational efficiency, economic flexibility, greater motivation to the people, ठीक है, एक ही काम वो अच्छे से कर रहे हैं तो उनका अटैचमेंट हो जाता है, स्पेशलिटी हो जाती है, उनको अपने करियर में एडवांसमेंट मिलता है, प्रमोशन मिलता है, या वो स्विच भी कर सकते हैं, ठीक है। तो एक ही एरिया में काम करने से आपकी एक्सपर्टीज भी डेवलप होती है, लर्निंग कर्व इफेक्ट भी मिलता है, तो बहुत सारे ऐसे फायदे होते हैं। फिर है ड्रॉबैक्स क्या है कि आप रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स नहीं कर सकते, लैक ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, क्योंकि अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है वो किसी एक फंक्शन के वजह से नहीं होता। आप अपना जो भी रॉन्ग परफॉर्मेंस है, जो भी खराब परफॉर्मेंस है, वो किसी एक फंक्शन से कनेक्ट नहीं कर पाओगे, किसी एक फंक्शन की वजह से आप फ्लॉप नहीं हो सकते, तो आप रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स नहीं कर सकते। कॉम्प्लेक्स एक्टिविटी में आपको प्रॉब्लम होगी, कोऑर्डिनेशन में प्रॉब्लम होगी, lack of responsiveness, line and staff conflict, मतलब लोग ढकेलते रहेंगे, ये उसका काम है, ये मार्केटिंग वाले का काम है, ये मेरे से क्यों पूछ रहे हो, ये तो उसने सैंक्शन किया था, उससे जाके पूछो। तो लोग रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेते हैं, कॉन्फ्लिक्ट्स अराइज होते हैं, ठीक है। फिर है डिविजनल स्ट्रक्चर। अब ये होता है मल्टी प्रोडक्ट या मल्टी सर्विस बड़े बिजनेसेस में, ठीक है। ध्यान दो कि अगर आपका बिजनेस ऐसा है कि आपके मल्टीपल प्रोडक्ट्स हैं, या आपका भले प्रोडक्ट एक ही होगा या जो भी है, आप लोकेशनल बिजनेस है आपका, लोकेशनल बिजनेस है मतलब लोकेशन वाइज आपका सेटअप है, भाई आपका पूरे इंडिया में चार जगह आपके मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, तो आप अपने बिजनेस को वो चार लोकेशन के हिसाब से डिवाइड कर सकते हो। लोकेशनल स्ट्रक्चर है तो लोकेशन को एक डिवीजन बनाना आपके लिए बेटर होगा, और लोकेशन एक ही है, प्रोडक्ट्स बहुत सारे हैं, तो प्रोडक्ट के हिसाब से बांटना बेटर रहेगा, ठीक है। तो आपको आइडेंटिफाई करना है आपका बिजनेस कैसा है, क्या बेसिस पे आपको डिविजन्स क्रिएट करने चाहिए, ठीक है। The activities are grouped according to the types of product और डिफरेंट मार्केट टेरिटरीज, यानी लोकेशन, ठीक है। तो ये यहां लिखा है देखो, the two traditional basis of departmentalisation are products and territory. या तो प्रोडक्ट आपके होंगे मल्टीपल, तो आप प्रोडक्ट के हिसाब से पूरे प्रोडक्ट को ही बांट दो, हर प्रोडक्ट के लिए अलग अलग पूरा स्ट्रेटजी बनाओ, अलग उसको इंप्लीमेंट करो, ठीक है। प्रोडक्ट के हिसाब से आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन को बांट दो। अगर प्रोडक्ट प्री डोमिनेंट है, प्रोडक्ट के हिसाब से ही सारा काम चलता है, या अगर प्रोडक्ट के हिसाब से काम नहीं चलता है, लोकेशन ज्यादा रेलेवेंट है आपके बिजनेस में, तो आप लोकेशंस को भी डिविजन्स बना सकते हो। मतलब जो भी चीज को इंडिपेंडेंट आप रखना चाहो, जो भी चीज अपने आप काम करती है उसको आप सेपरेट करो, जिसको आप एसबीयू कहते हो। तो एसबीयू बेसिकली आप प्रोडक्ट को बनाना चाहते हो, एसबीयू आप एक लोकेशन को बनाना चाहते हो, आपके ऊपर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
और फिर इससे क्या होगा, जो भी आप डिविजन्स क्रिएट करोगे वो इंडिपेंडेंटली काम करेगी, और इंडिपेंडेंटली काम करेगी मतलब उसकी स्ट्रैटेजी अलग बनेगी, उसको एसबीयू मानेंगे अपन, ठीक है। Organizational units so structured are treated as autonomous segments of the business. Each division becomes self-contained block and that division has a separate set of functional department. ठीक है, प्रोडक्ट वाइज डिपार्टमेंट, तो प्रोडक्ट के अंदर फिर आप अलग-अलग फंक्शंस आप बना लो, मतलब हर प्रोडक्ट के अपने अपने फंक्शंस होंगे। प्रोडक्ट ए है तो उसका अपना मार्केटिंग डिपार्टमेंट है, प्रोडक्ट बी है तो उसका अपना अलग मार्केटिंग डिपार्टमेंट है, प्रोडक्ट सी है तो उसका अपना अलग मार्केटिंग डिपार्टमेंट है। तो प्रोडक्ट वाइज अगर आपने बांटा है तो तीनों प्रोडक्ट्स के अपने अपने अलग-अलग फंक्शनल डिपार्टमेंट्स आप बना सकते हो, ठीक है। फिर है कि अगर आपके टेरिटोरियल डिविजनल है तो रीजनल सेंटर्स आप बना सकते हो, रीजनल, कॉर्पोरेट, हेड ऑफिस, ये सारे उसी में होते हैं। In a multi product और multi geographical area companies, divisions are created in form of various SBU, ठीक है, वही एसबीयू से कनेक्ट होता है concept. The fundamental concept of strategic business units to identify the independent product or independent market segment. कौन सी चीज इंडिपेंडेंट है, किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, अपने आप में मतलब वो फंडिंग रेस कर सकते हैं, अपने आप में उनका कस्टमर बेस है, अपने आप पे वो परचेसिंग या प्रोडक्शन कर सकते हैं, ठीक है। तो जो भी यूनिट्स इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंटली उनका एक कस्टमर बेस है, इंडिपेंडेंटली वो फंड्स भी रेस कर सकते हैं, तो उनको आप एसबीयू बना सकते हो, ठीक है। Divisional structure is more appropriate for dynamic environment. Dynamic environment है तो आप एक एक प्रोडक्ट को अलग डिवीजन बना लो, इंडिपेंडेंट बना लो, वो अपना खुद हैंडल करेगा क्योंकि वो डायनेमिक है। डायनेमिक है मतलब उनको स्पेस चाहिए, उनको अलग अपने फंक्शन चाहिए, अपने हिसाब से काम करना है, तो डायनेमिक एनवायरनमेंट में ऐसा करना पॉसिबल है। अब क्या फायदे हैं? स्ट्रिक्ट फाइनेंशियल कंट्रोल, क्योंकि आप अलग अलग है ना, ए का अलग, बी का अलग, सी का अलग, तो अच्छा कंट्रोल है, सबका अकाउंटिंग अलग अलग होता है, सबका क्लब्ड होता है, तो आप बच जाते हो, पता ही नहीं चलता ना किसका क्या है। पर अगर आपका अलग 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 हिसाब है तो फिर स्ट्रिक्ट फाइनेंशियल कंट्रोल आप पे होगा। मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन, आप देखो प्रॉब्लम हो मेरे से पूछ लेना, मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन, ठीक है, तो दे दो, छोड़ दो उन पे, सब करने दो, कुछ भी वहां प्रॉब्लम होगी, कुछ अटकेंगे जहां पे, जहां पे आपको कॉम्प्लेक्स इशू हो रहा है, आप खुद सॉल्व नहीं कर पा रहे हो, आप हमारे पास आ जाना, तो वो होता है मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन। फिर है एनहांसमेंट ऑफ मोराल, ठीक है, मोराल बढ़ता है क्योंकि आप इंपॉर्टेंस देते हो, आप सबको डिवाइड करते हो, ए प्रोडक्ट को आपने अपना अपना पूरा डिपार्टमेंट दे दिया है, तो उनका मोराल बढ़ेगा कि यार मैं इंपॉर्टेंट हूं, मैं प्रोडक्ट इंपॉर्टेंट हूं, मैं इंडिपेंडेंट एसबीयू हूं, तो एक मोराल बढ़ जाता है जब आपको इंडिपेंडेंट समझा जाता है। Care for strategic task, high efficiency level.
और ड्रॉबैक्स क्या है कि ये बहुत महंगा काम है, सबके मार्केटिंग डिपार्टमेंट अलग है, मतलब जो काम एक बंदा करता था अब वो तीन तीन बंदे लगा के रखे हैं आपने, सबके तीनों के अलग एचआर डिपार्टमेंट, तीनों के अलग आपका पूरा कॉम्प्लायंस, लीगल, अकाउंटिंग, सब अलग अलग अलग, एक मतलब समझ रहे हो, तो वो बहुत ज्यादा कॉस्टली स्ट्रक्चर होता है as compare to other structures. Competition among divisions, ये आपस में ही लड़ रहे हैं, मतलब इनको दुश्मनों की जरूरत ही नहीं है, आपस में ही लड़ रहे हैं, एक दूसरे का ही परफॉर्मेंस और रिसोर्सेज के लिए वो कॉम्पीट करते हैं। अच्छा परफॉर्म करूंगा, ज्यादा कमा के दूंगा तो ज्यादा रिसोर्सेज मेरे तरफ ऑर्गेनाइजेशन डाइवर्ट करेगी, तो इनका आपस में ही अलग ही खेल चल रहा है, तो वो भी एक प्रॉब्लम है, आपस में एक दूसरे के दुश्मन बन जाते हैं। कोऑर्डिनेशन इशू, ठीक है, ईगो इश्यूज होते हैं, मैं ज्यादा कमा के दे रहा हूं, मेरी ज्यादा सेल होती है, मेरे पास ज्यादा एसेट्स हैं, तो थोड़ा कोऑर्डिनेशन में भी इशू होता है। और चेंज ऑफ प्रायोरिटीज, ऑर्गेनाइजेशन की भी प्रायोरिटीज चेंज होती है, जो मैंने आपको बताया, आज कोई प्रोडक्ट ज्यादा कमा रहा है तो मैं ज्यादा रिसोर्सेज डाइवर्ट कर रहा हूं, पर अगर वो नहीं कमा के देगा तो, तो मेरी प्रायोरिटी चेंज हो जाएगी, जो ज्यादा कमाएगा वो, वो मेरी प्रायोरिटी में आएगा, तो वो बदलते रहती है, तो इससे भी बहुत ज्यादा इश्यूज होते हैं। क्लियर है? तो ये होता है आपका डिविजनल स्ट्रक्चर, ठीक है। पंचवर्ड्स, आई जस्ट होप कि आप ध्यान दे रहे हो, ठीक है। दो ट्रेडिशनल है, प्रोडक्ट और टेरिटरी, ये डायनेमिक एनवायरनमेंट्स के लिए ज्यादा बेटर है, इसमें आप इंडिपेंडेंट प्रोडक्ट या इंडिपेंडेंट टेरिटरी ढूंढते हो, उसको आप एसबीयू कह देते हो, ठीक है। तो ये सब आप पंचवर्ड्स ध्यान दो, ठीक है। ये सिंगल बिजनेस के लिए ज़्यादा बेटर है, स्टेबल एनवायरनमेंट्स के लिए ज़्यादा बेटर है, फंक्शन के हिसाब से आप इसमें बांटते हो, तो फीचर्स, कोर फीचर्स पे आपको ध्यान देना है, और इनके एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस पे भी क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, तो ध्यान देना है। तो स्ट्रिक्ट फाइनेंशियल कंट्रोल, तो आपको डिविजनल स्ट्रक्चर याद आना चाहिए, मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन, ठीक है, काफी अलग अलग है, तो दो चार बार पढ़ोगे तो थोड़ा सा ऑप्शन में पकड़ लोगे कि हाँ नहीं यार ये इसका था, ये उसका था, आप थोड़ा सा कनेक्ट कर जाओगे, एग्जैक्टली बताओ क्या एडवांटेजेस हैं, फड़ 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 चार पांच बता दिए, इतना इजीली याद नहीं होगा ऑप्शन से, लेकिन आपको जब चूज करने की बारी आएगी ना, थोड़ा दिमाग आपका चलेगा, भरोसा रखो, ठीक है। चलो फिर है मैट्रिक्स स्ट्रक्चर, ठीक है, मैट्रिक्स स्ट्रक्चर डिविजनल जैसा ही है बट थोड़ा और अलग है। Each project and product becomes strategic, समझ रहे हो, यहां प्रोडक्ट नहीं है, मतलब जो भी एक काम आप कर रहे हो हर चीज आपके लिए स्ट्रैटेजिक है, हर चीज आपके लिए इंडिपेंडेंट है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, तो वो होता है matrix structure. Two dimensional structure which emanates from two dimensions authority, that is pure project structure and functional structure. मतलब प्रोजेक्ट वाइज भी आपका काम है, एक प्रोजेक्ट भी इंडिपेंडेंट होना चाहिए और अलग अलग फंक्शंस हैं वो भी इंडिपेंडेंट होना चाहिए, ड्यूअल स्ट्रक्चर है, ठीक है। इसका डायग्राम मैं आपको दिखा देता हूं कुछ, नहीं है, रुक जाओ। ठीक है, ऐसा कुछ डायग्राम होता है इसका, मैट्रिक्स स्ट्रक्चर। ठीक है, तो आपके फंक्शंस भी होते हैं, फंक्शंस भी हैं, देखो मार्केटिंग, पर्सनल, प्रोडक्शन, फाइनेंस, फिर आपके अलग से प्रोजेक्ट्स भी हैं, समझ रहे हो? मतलब मैट्रिक्स है, मतलब ड्यूल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। जो भी बंदा काम कर रहा है, जैसे मैं मार्केटिंग वाला हूं तो मेरा मार्केटिंग का एक ऑलरेडी हेड है, मार्केटिंग का अपना एक हेड है, तो मैं अगर मार्केटिंग का एक पर्सन हूं तो मुझे मार्केटिंग के हेड को भी रिपोर्ट करना है। अब मैं मार्केटिंग में काम कर रहा हूं तो मैं किसकी मार्केटिंग करूंगा? मैं प्रोजेक्ट्स की मार्केटिंग करूंगा ना। तो प्रोजेक्ट वन का अगर मैं मार्केटिंग संभाल रहा हूं तो मुझे मार्केटिंग वाले को भी हेड को रिपोर्ट करना है, मुझे प्रोजेक्ट वन वाले को भी रिपोर्ट करना है। डबल रिस्पॉन्सिबिलिटी है। फंक्शनल हेड को भी बताना है, प्रोजेक्ट हेड को भी बताना है। कुछ समझ में आ रहा है क्या? तो ऐसे ऐसा स्ट्रक्चर होता है, ध्यान दे रहे हो? तो ऐसा है प्रोजेक्ट एंड फंक्शन। ठीक है, ये दो आपके ड्यूल ऐसा कंसेप्ट है। Authorities flows vertically within the functional department, ठीक है, with in the functional vertical, अभी डायग्राम दिखाया, वर्टिकल फ्लो फंक्शंस है, ठीक है, फंक्शनल है वर्टिकली। वाइल द अथॉरिटी, ध्यान दो, while the authority of project manager flows horizontally crossing the vertical lines, जो आपको डायग्राम दिखा, crossing the vertical lines, project manager की जिम्मेदारी प्रोजेक्ट वाइज चलती है। ठीक है, authority flows vertically within the functional department और authority of the project manager flows horizontally crossing the vertical lines. ठीक है, under this structure people have to report to two bosses. ठीक है, दो दो बॉस हैं। One is the functional head, marketing वाला हूं तो मार्केटिंग का खुद का हेड है, तो मुझे मार्केटिंग वाले को बताना है क्योंकि मैं मार्केटिंग का काम कर रहा हूं। फिर मैं मार्केटिंग कोई ना कोई प्रोजेक्ट की कर रहा हूं, तो जो प्रोजेक्ट की मैं मार्केटिंग संभाल रहा हूं मुझे उस प्रोजेक्ट के हेड को भी रिपोर्ट करना है। तो फंक्शनल हेड को भी बताना है, प्रोजेक्ट हेड को भी बताना है। ठीक है, being the functional head of the department in which they are working and other being the leader or the coordinator of the project, यानी प्रोजेक्ट हेड को भी मुझे रिपोर्ट करना पड़ेगा। ठीक है, दो बॉसेस होंगे। अब इसके फायदे क्या है भाई? डायरेक्ट रिलेशन, हर चीज डायरेक्ट है, प्रोजेक्ट से भी कनेक्टेड है, फंक्शन से भी कनेक्ट है, कनेक्टेड है, तो सब डायरेक्ट कनेक्शन है। समझ में आ रहा है? और ज्यादा एक्यूरेटली आप कनेक्टेड हो, क्वालिटी डिसीजन होगा क्योंकि क्रॉस कनेक्शन है ना, फंक्शन वाले को भी बता रहे हो, प्रोजेक्ट वाले को भी बता रहे हो, तो इतना डीप कनेक्शन है तो डिसीजन की क्वालिटी भी बढ़ती है, उसकी एक्यूरेसी बढ़ जाती है। और फिर है पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट, ठीक है, सारे लोग पार्टिसिपेट करके बरोबर आप उसको ये डिसाइड करते हो।
अब क्योंकि ये इतना हाई डिग्री ऑफ इंटीग्रेशन है तो इससे कॉन्फ्लिक्ट भी अराइज होते हैं। लोगों को लगता है कि यार बहुत ज्यादा आप घुस रहे हो चीजों में, समझ रहे हो, आप अपना काम देखो, थोड़ा फ्रीडम फील नहीं होती है। हर चीज में हर इंसान की ओपिनियन है, क्योंकि इतना आप डीपली इंटीग्रेटेड हो तो आप किसकी किसकी सुनोगे, समझ रहे हो। तो वो है हाई डिग्री ऑफ इंटीग्रेशन से भी प्रॉब्लम होती है। डिसीजन डिले हो जाते हैं क्योंकि बहुत ज्यादा लोग हैं, सबकी सुननी पड़ेगी ना, सबकी सुननी पड़ेगी, सबको बोलने का मौका देना पड़ेगा, डेमोक्रेसी है तो आपको सबको सुनना पड़ेगा। तो डिसीजन अच्छे होते हैं, क्वालिटी होते हैं, लेकिन डिले हो जाते हैं। ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, बहुत टाइम लग जाता है एक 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 डिसीजन लेने में, और क्योंकि बहुत ज्यादा लोग इन्वॉल्व हैं, कॉन्फ्लिक्ट एंड कंफ्यूजन भी हो जाता है, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम्स एंड एडवांटेजेस हैं ऑफ मैट्रिक्स स्ट्रक्चर। लास्ट है ओपन सिस्टम, यानी free system, free form of organisation की मतलब कोई फॉर्म है ही नहीं, मतलब हम क्ले की तरह हैं, जो शेप दोगे वैसा प्रोजेक्ट के हिसाब से जो शेप चाहिए होगा हम वैसा हम ढल जाएंगे अपने आप को, ठीक है। तो वो होता है फ्री फॉर्म, मतलब आपका एनवायरनमेंट बहुत ही हाईली डायनेमिक है, हर प्रोजेक्ट अलग एनवायरनमेंट फेस करता है, तो एक प्रोजेक्ट, हर प्रोजेक्ट में आपको अलग अलग स्ट्रक्चर चाहिए, हर प्रोजेक्ट में अलग अलग स्ट्रक्चर की नीड है, बहुत ही डायनेमिक एनवायरनमेंट है, रोज बदल रहा है, तो एक एक स्ट्रक्चर आप रख ही नहीं सकते ना। तो जब आपका कोई एक स्ट्रक्चर थ्रू आउट एक स्ट्रक्चर है ही नहीं, तो उसको कहते हैं फ्री फॉर्म। प्रोजेक्ट के हिसाब से आपका स्ट्रक्चर चेंज होते रहता है क्योंकि आपका एनवायरनमेंट हाईली डायनेमिक है, ठीक है। हाईली वर्ड को भूलना नहीं, हाईली डायनेमिक, सिर्फ डायनेमिक है तो डिविजनल, हाईली डायनेमिक है तो आपका फ्री फॉर्म आएगा। तो इसमें हम क्या करते हैं, हम ओपन सिस्टम मानते हैं। हमारा स्ट्रक्चर क्या है, ओपन है, मतलब कोई स्ट्रक्चर ही नहीं है, ओपन सिस्टम है। हम प्रोजेक्ट टू प्रोजेक्ट नीड देखेंगे और उसके हिसाब से अपने आप को चेंज करते जाएंगे, ठीक है। Based on the premise that organization open system and the basic task of the manager is to facilitate the change. आपको सिर्फ हेल्प करनी है, काम वो लोग करेंगे, आपको सिर्फ एक एनवायरनमेंट बनाना है, कैसे अपने आप को बदलोगे उसके लिए आपको एक, एक हमको फ्रेमवर्क देना है बस, ठीक है। Free form is rapidly changing adaptive temporary system, temporary है क्योंकि हर नए प्रोजेक्ट के साथ आपको बदलना है। Temporary system organized around the problems to be solved by the groups of relative strangers with diverse professional skills, ठीक है। तो प्रॉब्लम के हिसाब से आप स्ट्रक्चर बदलो, जैसा स्ट्रक्चर की नीड है, प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए जैसी रिपोर्टिंग चाहिए, जैसा स्ट्रक्चर चाहिए, आप वैसा प्रॉब्लम टू प्रॉब्लम चेंज करो। और ये उस इंडस्ट्रीज में है जहां पे हाईली डायनेमिक एनवायरनमेंट आप फेस करते हो। क्लियर है? क्लियर है? तो ये चार आपके स्ट्रक्चर्स हैं, ठीक है। फंक्शनल स्ट्रक्चर, Functional structure, divisional structure, matrix structure, free form structure, सबके पंचवर्ड्स हाईलाइट करवा दिए, आई होप आपने नोट कर लिए, ठीक है। तो कौन सा स्ट्रक्चर ओपन सिस्टम मानता है अपने आप को? फ्री फॉर्म। कौन सा हाईली डायनेमिक के लिए? फ्री फॉर्म। कौन सा टेम्पररी है? फ्री फॉर्म, ठीक है। ऐसे आपको पंचवर्ड्स कनेक्ट करने हैं। आगे बढ़ते हैं। फिर है प्रोसीजरल इंप्लीमेंटेशन। अगर आपको कुछ स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंट करनी है तो उसके लिए आपको लॉ भी तो फॉलो करना पड़ेगा ना। लॉ का जो कॉम्प्लायंस होता है, जो लॉ के रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, प्रोसीजर्स होते हैं, कहीं रजिस्ट्रेशन लेना है, कोई फाइल फॉर्म फाइल करना है, कुछ अपॉइंट करना है, कुछ कमेटी बनानी है, तो प्रोसीजरल कॉम्प्लायंसेस भी तो करने पड़ेंगे ना। भले वो फॉर्मेलिटीज हैं पर उसके बिना आप काम नहीं कर सकते, बराबर। तो वो भी उसको कहा जाता है प्रोसीजरल इंप्लीमेंटेशन। तो जो भी स्टैट्यूटरी कॉम्प्लायंसेस हैं, स्टैट्यूटरी प्रोसीजर्स हैं, उनको यहां पे कवर किया जाएगा। Procedural implementation level concerned with the completion of all statutory and other formalities which have been prescribed by the government under both central and state level. Major क्या क्या है? पहला है IRDA licensing requirement, ठीक है, कि अगर आपको मैन्युफैक्चरिंग करनी है, कोई सेटअप डालना है, तो आपको पहले रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है। IRDA में इंडस्ट्री एज अ फैक्ट्री आपको लाइसेंस लेना पड़ता है, बिना लाइसेंस लिए आप काम नहीं कर सकते। फिर है फेमा, बाहर से पैसा आ रहा है तो फेमा के जो कॉम्प्लायंसेज हैं वो आपको करने पड़ेंगे। अगर आप टेक्नोलॉजी शेयरिंग कर रहे हो, कुछ फॉरेन कोलैबोरेट कर रहे हो, तो फॉरेन कोलैबोरेशन एग्रीमेंट्स करने पड़ेंगे। फिर है कैपिटल इशू रिक्वायरमेंट, अगर आप फंड रेजिंग कर रहे हो तो आपको आईसीडीआर फॉलो करना है। फिर इंपोर्ट एक्सपोर्ट है तो इंपोर्ट एक्सपोर्ट के जो रिक्वायरमेंट गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के वो आपको फॉलो करने पड़ेंगे। तो बेसिकली लॉ का जो कॉम्प्लायंस है उसको प्रोसीजरल इंप्लीमेंटेशन में कवर किया जाएगा, ठीक है। फिर है बिहेवियरल इंप्लीमेंटेशन, कि लोगों का बिहेवियर कैसा है, वो कैसे चीजों को टैकल करते हैं, कैसे एक दूसरे से कम्युनिकेट करते हैं, वो भी आपको चेंज करना पड़ सकता है। कि एक माइंडसेट, एक एटीट्यूड चाहिए आपको स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंट करने के लिए, जो भी आपको एक बिहेवियर चाहिए अक्रॉस द ऑर्गेनाइजेशन, उसको भी आपको इंप्लीमेंट करना पड़ेगा। लीडरशिप रोल यहां पे निभाना पड़ेगा। लीडरशिप, आपको देख के लोग इंस्पायर हो कि ओवर टाइम करना है, तो ओवर टाइम करने के लिए लोग रेडी भी तो हो ना। कुछ समझ में आ रहा है? तो ऐसा है। तो क्या-क्या चीजें आपको करनी पड़ेंगी to make a behavioural change, ध्यान दो। The strategy implementation is also influenced by the behaviour and attitude of the strategist along with the organisational factors such as corporate culture. Corporate में क्या कल्चर है, क्या काम करने का तरीका है, पहनावा क्या है, टाइमिंग्स क्या है, बैठने का सिस्टम कैसा है, विजुअल अपीयरेंस कैसा है। तो कॉर्पोरेट कल्चर बहुत चीजों से बनता है, ठीक है। कॉर्पोरेट वैल्यूज क्या है, डिसीजन मेकिंग कैसे करते हो, सोशल वैल्यूज का आपका ध्यान है कि नहीं है, एथिक्स आप फॉलो करते हो कि नहीं करते हो, समझ रहे हो। तो आपके कॉर्पोरेट वैल्यूज क्या है।
एथिक्स क्या है, बरोबर, organisational sense of social responsibility, socially आप रिस्पॉन्सिबल हो नहीं हो, सोसाइटी वाले जो एंगल्स हैं अगर वो कंसिडर करने पड़े, वहां आपको कुछ पैसा इन्वेस्ट करना पड़ा, उसके लिए कुछ करना पड़ा, तो आप करोगे या भाड़ में जाए, मतलब आपका क्या एटीट्यूड है। सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने के लिए आप रेडी हो, कहीं उसके लिए कमिटमेंट करना पड़ेगा तो आप रेडी हो कि नहीं हो, तो वो भी एक होता है, ठीक है। क्या इश्यूज आएंगे चेंज लाने में? पहला है लीडरशिप, कि आपको लीडरशिप रोल निभाना पड़ेगा। अगर कोई सामने आके लीडरशिप रोल निभाएगा, जो चीज आप चाहते हो वो खुद करेगा, तो उसको देख के बाकी लोग भी करेंगे। लीडरशिप क्या है भाई, किसी को देख के आप इंस्पायर हो जाते हो कि यार ये कर सकता है तो मैं भी कर सकता हूं, मैं भी करूंगा, मैं भी इसके जैसा बनूंगा, तो लीडरशिप रोल वही है, ठीक है। तो बिहेवियर चेंज पहले आपको लीडरशिप बनना पड़ेगा, जिस टाइप का बिहेवियर चाहिए वैसा आपको करना पड़ेगा, फिर आपको देख के लोग इंस्पायर होके चेंज होंगे, ठीक है। Leadership is basically the ability to persuade other, ability to inspire others to achieve the defined objectives willingly and enthusiastically. दस बार बता चुका हूं, ठीक है। आप कर मेरा काम रहे हो, मेरे हिसाब से कर रहे हो, पर आपको लग रहा है कि आप अपना अपना काम कर रहे हो, आप भी यही चाहते थे और आप खुश हो रहे हो, ठीक है, जबकि आपको नहीं पता कि इनडायरेक्टली आप मेरे हिसाब से चल रहे हो, ठीक है। Strategist leadership role is strategy implementation is as important as the architect of the strategy. जितना स्ट्रेटजी बनाना इंपॉर्टेंट है उतना इंप्लीमेंटेशन भी इंपॉर्टेंट है, उसमें लीडरशिप रोल निभाना जरूरी है, क्योंकि आपको एक स्टैंड लेना पड़ता है। जो भी स्ट्रैटेजी बनाता है ना उसको बेवकूफ समझा जाता है, क्योंकि उनको लगता है कि यार ये तो सिर्फ स्ट्रैटेजी बना रहा है, इंप्लीमेंट तो उसको करना नहीं है, इंप्लीमेंटेशन तो हमको करना है, हमको पता क्या प्रॉब्लम्स है, ये तो एसी के रूम में बैठ के इनको लगता है सब आसान है। ऐसा एटीट्यूड होता है। इंप्लीमेंटेशन वाले फॉर्मुलेशन वाले के बारे में ऐसा सोचते हैं कि लॉ बनाना आसान है, हमको पता है इंप्लीमेंटेशन में क्या प्रॉब्लम होती है। तो वो एक, समझ रहे हो ना, एक कॉन्फ्लिक्ट होता है। तो वहां लीडरशिप रोल निभाना बहुत जरूरी है, मोटिवेट करना जरूरी है कि नहीं ऐसा बाकी लोग कर चुके हैं, ये जो चीज हमने बनाई है ये ऑलरेडी ये दस ऑर्गेनाइजेशन ऑलरेडी कर रही हैं, या फॉरेन में ऐसा लोग कर चुके हैं, तो आप क्यों नहीं कर सकते, हम आपको फंड्स दे रहे हैं, हम आपको रिसोर्सेज दे रहे हैं, हम आपको टेक्नोलॉजी दे रहे हैं, आप भी करो। मोटिवेट लीडरशिप रोल आपको निभाना पड़ता है, आपको अपनी स्ट्रैटेजी पे फर्म बिलीफ होनी चाहिए, ठीक है, कि ये आप कर सकते हो। वही होता है leadership role. Leadership styles are the patterns of behaviour which a leader adopts. आपको खुद वैसा बनना पड़ता है जैसा बाकी लोगों को बनाना चाहते हो, पहले आपको खुद करना पड़ता है, फिर आपको देख के लोग इंस्पायर होंगे। In influencing the behaviour of this subordinates in the organisational context. Clear है? फिर है ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर, ठीक है, एक कल्चरल चेंज भी होगा, कल्चरल चेंज भी लाना पड़ेगा जो आपके इंप्लीमेंटेशन को सपोर्ट करे। कि अगर काम बहुत ज्यादा है तो आपको ओवर टाइम को नॉर्मलाइज करना पड़ेगा कि एक दो घंटा एक्स्ट्रा बैठना आपके लिए कोई बड़ी बात नहीं होना चाहिए, ऐसा कल्चर डेवलप करना पड़ेगा। सब लोग अगर एक आध दो घंटा ओवर टाइम कर रहे हैं तो आप उसको नॉर्मल समझोगे। और उल्टा भी होता है कि अगर आप चाहते हो कि सब लोग टाइम पे जाएं, सबका एक वर्क लाइफ बैलेंस हो ताकि वो कंसिस्टेंटली परफॉर्म कर पाए, मोटिवेटेड रहें, तो वो भी एक कल्चर हो सकता है। तो आपके ऊपर है आप कैसा कल्चर डेवलप करना चाहते हो। It is defined as a set of assumptions, beliefs, values, norms which are shared by the people and groups in the organization and control the way they interact with each other and with stakeholder outside the organization. ठीक है, उनका क्या बिलीफ सिस्टम है, कॉन्फिडेंस लेवल क्या है, क्या चीज उनको लगता है पॉसिबल है नहीं है, एक समझ रहे हो ना, common connection. Two types of elements decide the culture. Number one abstract, second material. ठीक है, एब्स्ट्रैक्ट वैल्यूज क्या है, एब्स्ट्रैक्ट एलिमेंट्स क्या है, वैल्यूज और बिलीफ, बरोबर, जो आपको कनेक्ट करती हैं आपके बिजनेस की जो वैल्यूज हैं। जैसे आप टाटा ग्रुप नाम लेते हो तो आपको एक अपने आप एक इमेजिनेशन आ जाती है कि टाटा का एक जो वैल्यू सिस्टम है वो कम्युनिकेट हो जाता है, उनके डिसीजंस, उनकी ब्रांडिंग, उनका काम करने का तरीका, उनका जो भी एक सिस्टम है उससे उनका एक सिस्टम दिखता है। रिलायंस का अलग दिखता है, समझ रहे हो, इन्फोसिस का, सबका ऐसा एक कल्चरल एक इमेज होता है, तो वो यहां पे फर्क करता है। एब्स्ट्रैक्ट कहेंगे उसको क्योंकि वो दिखता नहीं है। एब्स्ट्रैक्ट मतलब इंटेंजिबल, तो बिलीफ्स, वैल्यूज, ये इंटेंजिबल एलिमेंट्स होते हैं जो दिखते नहीं है पर ये वर्क करते हैं, ये कनेक्ट करते हैं लोगों को। और एक होता है मटेरियलिस्टिक, ठीक है, मटेरियल एलिमेंट जो दिखता है, टेंजिबल चीजें लाइक बिल्डिंग, प्रोडक्ट्स, ठीक है, ये सब, फैसिलिटी, सेटअप, लोकेशन, कुछ भी जो दिखता है, टेंजिबल चीजें, क्लियर है, वो भी एक कल्चरल का पार्ट है। और थर्ड है values and ethics. Business ethics generates from value forming the institutions, organizational values and goals, colleagues और कोड ऑफ कंडक्ट। ठीक है, ये तीन चीजों, चार चीजों से आपके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर वैल्यू सिस्टम क्रिएट होता है, एक वर्क कल्चर एथिक्स क्रिएट होता है। ठीक है, तो आपने पढ़ा ही है कोड ऑफ कंडक्ट, याद आ रहा है, सेबी में भी पढ़ा है। तो कोड ऑफ कंडक्ट इसलिए बनाए जाते हैं ताकि सबको एक जैसा रूल हो, सबका एक जैसा कॉन्डक्ट हो, तो उनको एक सेंस ऑफ टुगेदरनेस फील होगी। ठीक है, ये अलग नहीं है, ये भी हमारे साथ ही बैठता है, हमारे साथ ही काम करता है, हम जैसा ही है। ठीक है, तो वो एक कोड ऑफ कंडक्ट के तहत सबको लाना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो ऐसी तीन चीजें हैं बिहेवियरल चेंज लाने के लिए। क्या है, पहला है लीडरशिप, एक इशू है, लीडरशिप आपको निभानी पड़ेगी, ऑर्गेनाइजेशनल कल्चर बनाना पड़ेगा, और फिर है वैल्यूज एंड एथिक्स एस्टैब्लिश करनी पड़ेगी, तब जाके आप एक बिहेवियरल चेंज ला सकते हो अक्रॉस द ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है, ये तीन चैलेंजेस आप फेस करोगे, ये तीन इश्यूज आप फेस करोगे। अगर आप इन तीन इश्यूज से जीत गए तो आप बिहेवियरल चेंज ला पाओगे। क्लियर है, बढ़े आगे।
फिर है फंक्शनल इंप्लीमेंटेशन, ठीक है, कि हर फंक्शन को क्या करना है हमारी स्ट्रैटेजी के इंप्लीमेंटेशन के लिए, हर फंक्शन को क्या करना पड़ेगा। जैसी स्ट्रैटेजी है वैसा उस स्ट्रैटेजी से ही एक नीड एमर्ज होती है कि ऐसा करना है तो फिर ये डिपार्टमेंट को ऐसा करना पड़ेगा। जैसे आपको ज्यादा बेचना है या ज्यादा सेलिंग वाला एंगल बहुत ज्यादा है स्ट्रैटेजी में, सेल्स पे ज्यादा फोकस है, तो सेल्स एंड मार्केटिंग वालों का एक अलग टारगेट बनेगा। समझ रहे हो? मतलब स्ट्रैटेजी को ब्रेक करो, general objectives into specific objective, तो वो उसी का पार्ट है कि आपको फंक्शनल लेवल पे देखना पड़ेगा कि ये चीज हासिल करनी है तो ये फंक्शन को इतना काम करना पड़ेगा, इसको ऐसा काम करना पड़ेगा, इसको ये करना पड़ेगा, ठीक है। तो वो फंक्शनल इंप्लीमेंटेशन भी आपको सोचना पड़ेगा। Implementation of strategy also requires development of functional policy. Functional policy बनानी पड़ेगी, मार्केटिंग की अलग, सेल्स की अलग, फाइनेंस की अलग, सबकी पॉलिसीज बनानी पड़ेगी जिसके तहत उनको काम करना है, और अगर उन्होंने अपना अपना काम कर लिया तो हमारी स्ट्रेटेजी इंप्लीमेंट हो जाएगी। Provides the direction to the middle management on how to make the optimal use of allocated resources. They guide the middle level of executives in framing the operational plans and tactics to make strategy implementable. समझ में आ रहा है? तो फंक्शनल स्ट्रेटेजी को मैंने बताया था कि वो टैक्टिकल डिसीजन होते हैं। एक एक फंक्शनल लेवल पे जब आप डिसाइड कर रहे हो कि हम मार्केटिंग कैसे करें, पैसा रेस कहां से करें, अकाउंटिंग सिस्टम कैसा बनाएं, खुद करें या आउटसोर्स करें, ये जो ये पॉलिसीज होती हैं, हर फंक्शन को कैसे करना है, क्या अप्रोच रखनी है, वो ही आपकी फंक्शनल पॉलिसीज होती हैं, वही आपके टैक्टिकल डिसीजंस होते हैं, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, स्ट्रैटेजिक कंट्रोल, ठीक है। अभी तक क्या था? इंप्लीमेंटेशन। अब हम स्ट्रैटेजिक कंट्रोल जो सेकंड पार्ट ऑफ चैप्टर है वो अब स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। अभी तक क्या था? इंप्लीमेंटेशन था। तो क्या क्या टाइप के इंप्लीमेंटेशन थे देखो, functional implementation, behavioural implementation, procedure implementation, structural implementation, activating strategy, ठीक है। ऐसे पांच चीजों में हमने डिवाइड किया इंप्लीमेंटेशन को, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अब है आपका कंट्रोल, स्ट्रैटेजिक कंट्रोल। कंट्रोल अब हम ऑलरेडी देख चुके हैं, कोई भी कंट्रोल हो, कंट्रोल तो कंट्रोल ही होता है ना। पहले आपको एक टारगेट सेट करना पड़ेगा, स्टैंडर्ड सेट करना पड़ेगा, जो हमारे लिए स्ट्रैटेजी है, स्ट्रैटेजी ऑलरेडी बनी हुई है ना, फॉर्मुलेट की हुई है, तो हमारा पहला स्टेप है फॉर्मुलेट करो। फिर जो एक्चुअल हुआ है उसको रिकॉर्ड करो, फिर जो हमको करना था फॉर्मुलेशन वाला जो है और जो इंप्लीमेंटेशन है उसको आपको कंपेयर करना है, तो उससे आपको डेविएशंस मिलेंगे, उसमें हमको पता चलेगा कि कहाँ क्या सोचा था पर कहाँ क्या नहीं कर पाए, डेविएशंस क्या है, फेवरेबल अनफेवरेबल डेविएशंस पता चलेंगे, और फिर वहां आप एक करेक्टिव एक्शन ले सकते हो। तो ये पूरा स्ट्रैटेजिक कंट्रोल प्रोसेस है, ताकि अगली बार जब आप स्ट्रैटेजी बनाओगे और इंप्लीमेंट करोगे तो ये गलतियां फिर से रिपीट नहीं होनी चाहिए।
तो strategic control system, strategic control involves monitoring and evaluation. जब आप उसको बना रहे हो, इंप्लीमेंट कर रहे हो, तो आपको मॉनिटर करना पड़ेगा कि आप क्या कर रहे हो, उसको सब रिकॉर्ड करना पड़ेगा, मॉनिटर करना पड़ेगा और उसको फिर इवेल्युएट करना पड़ेगा। जो जैसा सोचा था वैसा हुआ कि नहीं हुआ, अच्छा हुआ खराब हुआ, अच्छा हुआ तो चलो अगली बार भी ऐसा ही करेंगे, खराब हुआ तो क्यों खराब हुआ, किसी इंसान की गलती थी या कोई प्लानिंग में गड़बड़ थी या कोई आउटसाइड फैक्टर अनसर्टन चीज आ गई इसलिए हो गया, तो आइडेंटिफाई करो, ठीक है। Monitoring and evaluating of plan, activity, results of with a view towards the future action. तो कंट्रोल सिस्टम होता ही किसके लिए? फ्यूचर के लिए होता है। भाई आज जो हुआ वो हुआ, उसको हम बदल नहीं सकते। ऐसा नहीं कि कंट्रोल करेंगे तो पुरानी गलतियां माफ हो जाएंगी, वो चेंज नहीं होने वाली, उसका जो इंपैक्ट है वो आपको आ चुका है। लेकिन अब आगे चल के जब मैं सिमिलर काम करूंगा तो मुझे उससे सीखना है, लर्निंग इफेक्ट के लिए कंट्रोल रहता है, ठीक है, फ्यूचर एक्शन के लिए। Providing a warning signal towards through the diagnosis of data, ठीक है, डायग्नोसिस करो, फिर से ऐसा हुआ तो मतलब फिर से आप गलती करने जा रहे हो तो आपको सिग्नल मिल जाएगा, पिछली बार भी ऐसा ही हुआ था, अगली बार भी जब वैसी सिचुएशन बनेगी, वही सिचुएशन में आप फंस जाओगे या वही प्रॉब्लम फेस करोगे तो एक सिग्नल की तरह काम करेगा कि यार ये सिचुएशन मैं पहले भी फेस कर चुका हूं, तो मतलब आप फिर से वही गलती करने वाले हो, आपको एक सिग्नल मिलेगा, ठीक है। And triggering the appropriate intervention, be they tactical adjustments और स्ट्रैटेजिक रीओरिएंटेशन। या तो आप छोटे छोटे टैक्टिकल चीजें चेंज कर दो, मतलब अवॉइडेबल है कि अनअवॉइडेबल है, अवॉइडेबल है तो आप चेंज करो ना, लोगों को रिप्लेस करो, लोगों को चेंज करो, किसी को निकालना पड़े तो निकालो, एसेट रिप्लेस करना, एसेट यानी जो चीजें करनी है कर लो। और अगर वो अनकंट्रोलेबल है, मेरे हाथ में ही नहीं है, मैं कुछ भी कर लूं ना वो मेरे हाथ में ही नहीं है, तो मुझे स्ट्रैटेजी को ही चेंज करना पड़ेगा। स्ट्रैटेजी रीओरिएंटेशन मतलब स्ट्रैटेजी का ही डायरेक्शन जो फॉर्मुलेशन है उसको चेंज कर दो, क्योंकि वो हमारे हाथ में नहीं है, मतलब फॉर्मुलेशन में ही गलती थी, हमने कोई एक प्रॉब्लम है या जो एक लिमिटेशन है उसको फॉर्मुलेशन में कंसिडर ही नहीं किया कि ये प्रॉब्लम हो सकती है, समझ रहे हो। तो अगर वो अवॉइडेबल है, आप उसके लिए कुछ कर सकते हो तो करो। क्या करोगे? टैक्टिकल एडजस्टमेंट, मटेरियल का सप्लायर चेंज कर दो, कहीं और से खरीदो, सिस्टम बदल दो, सेंट्रलाइजेशन, डिसेंट्रलाइजेशन, समझ रहे हो। तो जहां जो प्रॉब्लम है फिक्स कर दो, उसको कहते हैं टैक्टिकल एडजस्टमेंट, क्योंकि वो कंट्रोलेबल है। और अगर वो अनकंट्रोलेबल है तो आप कुछ भी नहीं कर सकते, आपको स्ट्रेटेजी को ही चेंज करना पड़ेगा, तो उसको कहते हैं स्ट्रैटेजिक रीओरिएंटेशन। फिर है स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट, जो पूरा कॉन्सेप्ट है, is divided into two parts. Strategic evaluation जो आपका लास्ट स्टेप होता है, याद आ रहा है स्ट्रैटेजिक मैनेजमेंट प्रोसेस में क्या होता है, Environmental scanning, strategy formulation, strategy implementation, strategy evaluation, तो ये वही है स्ट्रैटेजिक इवैल्यूएशन एंड कंट्रोल, ठीक है। कंट्रोल भी मतलब एक पार्ट है, ऐसा इनका मानना है। सिर्फ इवैल्यूएट करके क्या होगा, इवैल्यूएशन से तो सिर्फ इंफॉर्मेशन मिलती है, इवैल्यूएशन तो सिर्फ इंफॉर्मेशन है ना कि क्या हुआ, जैसा सोचा था वैसा हुआ नहीं हुआ, जो भी है। अब आगे चेंज लाने के लिए तो आपको कंट्रोल करना पड़ेगा ना, एक्शन लेना पड़ेगा, तो वो एक्शन भी एक पार्ट है। तो strategic evaluation and strategic control. Effective control process should ensure that the organization setting out to achieve the right things and that the methods being used to achieve this are working. ठीक है, राइट थिंग्स के पीछे पड़ो जो आपके काम के हैं, जो आप कंट्रोल कर सकते हो। राइट थिंग्स का ही मतलब क्या है कि जो आपके कंट्रोलेबल है, क्योंकि अगर आप अनकंट्रोलेबल के पीछे भागोगे तो आप कुछ नहीं कर सकते। ठीक है, आपके कुछ लिमिटेशंस होते हैं, आपके कुछ लिमिटेशंस होते हैं, तो जो चीज चेंज हो सकती है प्रैक्टिकली आप चेंज कर सकते हो। मटेरियल सप्लायर चेंज करना है, कोई बड़ी बात नहीं है, सप्लायर आप चेंज कर सकते हो। एक आध दो एम्प्लॉय को चेंज करना है, डिपार्टमेंट बदलने हैं, तो वो भी हो जाएगा। अब पूरी का पूरा ऑर्गेनाइजेशन का लेबर आप चेंज थोड़ी कर सकते हो, मतलब बहुत बड़ा ड्रास्टिक चेंज भी नहीं कर पाते हो आप, ठीक है, तो दिक्कत है, ग्रेजुअली होता है वो। तो राइट थिंग्स करनी है और सही तरीके से करनी है तो ही वो काम करेगा। अब ध्यान दो, ठीक है, यहां से काफी इंपॉर्टेंट पार्ट है, रोल ऑफ कंट्रोल, ठीक है, role of strategic control. When strategic control is undertaking properly, it contributes to the following specific areas, that is measurement of organizational progress, ठीक है, कंट्रोल करोगे तो आपको पता चलता जाएगा कि आपका प्रोग्रेस क्या है, मेजरमेंट हो जाएगा, इतना हो गया, इतना हो गया, इतना काम हो गया, प्रोग्रेस का एक फ्लो, एक परसेंटेज, कुछ एक मेजरमेंट आपको पता चल जाएगा। फीडबैक फॉर फ्यूचर एक्शंस, बराबर, फीडबैक मिल जाएगा, क्या चेंजेस करने हैं, क्या सेम करनी है, क्या चीजें अलग से करनी है, अलग ढंग से करनी है, क्योंकि हमने गलत तरीके से की थी, तो आपको एक फीडबैक मिलेगा। और फिर है लिंकिंग परफॉर्मेंस विद रिवॉर्ड, बराबर, रिवॉर्ड उन्हीं को दो जिनका परफॉर्मेंस अच्छा है। Rewards has to be linked to performance. पहले से मत करो तेरे को इतना रिवॉर्ड मिलेगा, तेरे को इतना मिलेगा, परफॉर्म किया तो मिलेगा, अच्छा परफॉर्म किया तो ज्यादा मिलेगा, खराब परफॉर्म किया तो नहीं मिलेगा। परफॉर्मेंस से आप रिवॉर्ड लिंक करो, ठीक है, तो ये आपका स्पेसिफिक एरिया में आपको फायदा होगा। गोल मेजर होंगे, फीडबैक मिलेगा फ्यूचर एक्शन के लिए, परफॉर्मेंस रिवॉर्ड का लिंकिंग हो जाएगा, ठीक है, क्लियर है क्या? तीन चीजें, तीन चीजें बढ़े आगे। अब आपके क्या सिस्टम्स होते हैं, मेजर ऑर्गेनाइजेशनल सिस्टम्स, ठीक है, सिस्टम्स क्या क्या हैं? पहला है इंफॉर्मेशन सिस्टम, बराबर, कि इंफॉर्मेशन कैसे जनरेट होगी, उसी को आप क्या कहते हो, MIS, मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम। ये सॉफ्टवेयर्स आप मान सकते हो, सॉफ्टवेयर्स हैं जो डेटा जनरेट करते हैं, रिपोर्ट्स जनरेट करेंगे, तो इंफॉर्मेशन सिस्टम आपके पास होना चाहिए। Management information and control systems are closely interrelated, बरोबर। Management information and control system दोनों कनेक्टेड हैं, क्योंकि इंफॉर्मेशन के बेस पे ही कंट्रोल किया जाएगा। Information system is design on the basis of control system, बरोबर। इंफॉर्मेशन कैसे जनरेट होनी चाहिए, कौन-कौन सी इंफॉर्मेशन जनरेट होनी चाहिए, कौन-कौन से फॉर्मेट में होना चाहिए, ये सब कंट्रोल सिस्टम से कनेक्टेड होता है। जो चीज आपको कंट्रोल करनी है वो सब रिकॉर्ड होनी चाहिए। जो चीजें कंट्रोल करनी है, जो चीजें, जो पैरामीटर्स मायने रखते हैं, वो सब आपके रिपोर्ट्स में होने चाहिए। दोनों कनेक्टेड हैं। बचपन में चैप्टर 11 में भी पढ़ा, planning and control are interconnected, ठीक है, तो ये वही है। फिर है प्लानिंग सिस्टम, मतलब आपके पास प्लानिंग सिस्टम होना चाहिए। अब ये भी एक टीम हो सकती है, एक सॉफ्टवेयर भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। मतलब आपके ऑर्गेनाइजेशन में एक सिस्टम होना चाहिए जो प्लान करे, हर चीज को आगे पहले से ही प्लान करे, ऐसा सिस्टम आपके बिजनेस में होना चाहिए। अब ये आपने एक टीम बना रखी है, एक कमेटी बना रखी है, एक सॉफ्टवेयर ले रखा है, या एक पर्सन हायर किया हुआ है, जो भी है वो तरीका फ्लेक्सिबल है, पर एक प्लानिंग सिस्टम आपके इधर होना चाहिए। And control are closely interlinked and there should be there should be proper integration between the two. This integration can be achieved by developing consistency of strategic objectives and performance measure. बराबर, क्या आपके टारगेट्स हैं, क्या अचीव करना चाहते हो वो क्लियरली सेट होने चाहिए, और परफॉर्मेंस को कैसे मेजर करोगे वो भी आपको पता होना चाहिए। मतलब वेल एस्टैब्लिश्ड स्टैंडर्ड्स होने चाहिए कि आप कैसे मेजर करोगे। फिर है डेवलपमेंट सिस्टम, क्या डेवलप करना है एम्प्लॉय को, एम्प्लॉय को डेवलप करने का एक सिस्टम होना चाहिए, मतलब ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट वाला डेवलपमेंट, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट कि एम्प्लॉयज को अगर आपको एक एक स्टेप, एक एक हायरार्की ऊपर पहुंचाना है तो उनको ट्रेनिंग डेवलपमेंट देना पड़ेगा ताकि वो हायर रिस्पॉन्सिबिलिटीज एक्सेप्ट कर पाए, उनको कर पाए और उसमें ज्यादा गलतियां न करें, हमारा नुकसान न करें। तो ट्रेनिंग डेवलपमेंट का एक सिस्टम हर ऑर्गेनाइजेशन में होना चाहिए, तो आप कंट्रोल अच्छे से कर पाओगे, चेंज को अच्छे से हैंडल कर पाओगे। Development system is concerned with developing personnel, यानी employees, to perform better in their existing position and likely future positions that they are expected to occupy. फिर है अप्रेजल सिस्टम, बरोबर, परफॉर्मेंस अप्रेजल, एम्प्लॉइज जो काम कर रहे हैं उनका एक अप्रेजल भी सिस्टम होना चाहिए, रेटिंग सिस्टम होना चाहिए, भाई ये रेटिंग मिली, कंसिस्टेंटली मिली तो प्रमोशन, रेटिंग सिस्टम होना चाहिए, तो वो अप्रेजल सिस्टम होता है। Appraisal, performance appraisal system involves systematic evaluation of the individual with regard to his performance and his potential for development. ठीक है, क्या क्या आप काम कर सकते हो, क्या रोल्स रिस्पॉन्सिबिलिटी आप निभा सकते हो, तो हर इंडिविजुअल एम्प्लॉय को आपको अप्रेज करने का एक सिस्टम होना चाहिए, तो ऑटोमेटिक मतलब वो हर साल होते जाए। फिर है मोटिवेशन सिस्टम, बराबर, एम्प्लॉइज को मोटिवेट करने का भी एक सिस्टम होना चाहिए। मोटिवेशन अब आप सेमिनार रख सकते हो, जो भी तरीके से मोटिवेट हो, इंसेंटिव्स दे सकते हो, एम्प्लॉय वेलफेयर दे सकते हो, छुट्टियों पे भेज सकते हो, जैसा आपको लगता है कि आपका एम्प्लॉय मोटिवेट होता है उसमें एक सिस्टम बनाना है, ठीक है। Motivation system. Since the basic objective of control is to ensure that organizational objectives are achieved, motivation plays a crucial role in the control process. ठीक है, तो ऐसे अलग-अलग टाइप के सिस्टम्स आपके ऑर्गेनाइजेशन में होने चाहिए। इंफॉर्मेशन का सिस्टम होना चाहिए कि इंफॉर्मेशन कैसे जनरेट होगी, फिर आपके एम्प्लॉइज का डेवलपमेंट सिस्टम होना चाहिए, एम्प्लॉइज का अप्रेजल सिस्टम होना चाहिए, एम्प्लॉय का मोटिवेशन सिस्टम होना चाहिए, और एक था प्लानिंग सिस्टम। ठीक है, क्या क्या है फिर से बोलो मेरे साथ साथ, आँखें बंद करके बोलो। पहला, अब सीक्वेंस तो कोई भी चलता है जो याद आ जाए बोलो। पहला है मेरे ख्याल से डेवलपमेंट सिस्टम, ठीक है, एम्प्लॉइज को डेवलप करो, फिर उनको अप्रेज करो, appraisal system, motivation system, planning system, information system. ठीक है, पांच टाइप के सिस्टम्स है। क्लियर है? चलो <clears throat> बढ़े आगे, बढ़े क्या आगे, चलो कंट्रोल प्रोसेस, ये तो हम चैप्टर 11 में ही पढ़ चुके हैं। ठीक है, सेटिंग स्टैंडर्ड्स, अब यहां परफॉर्मेंस का होगा तो परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड सेट करो, फिर एक्चुअल परफॉर्मेंस को मेजर करो रिपोर्ट्स के थ्रू, और फिर कंपैरिजन करो, उससे आपको वेरिएंस पता चलेगा, वो वेरिएंस को एनालाइज करो और एनालिसिस के बेस पे करेक्टिव एक्शन ले लो। ठीक है, बहुत ही नॉर्मल सा कंट्रोल प्रोसेस है। अब यहां इंपॉर्टेंट है, स्टार मार्क कर लो। ठीक है, strategic control techniques, strategic control techniques, ठीक है, काफी इंपॉर्टेंट है, कंफ्यूजिंग है। ठीक है, चलो, sometimes the strategy formulated may not work effectively as devised by the strategist. बरोबर, कितना भी प्लान कर लो, कितना भी आप एक्सपर्ट हो, कितना भी आप एक्सपीरियंस्ड हो, फ्यूचर हमेशा अनसर्टन ही होगा। Past exactly same future repeat नहीं होगा, कुछ ना कुछ चेंजेस, चैलेंजेस, अनसर्टन इवेंट्स होते ही रहते हैं। तो उसको कंट्रोल करने के लिए आप क्या करोगे? अगर स्ट्रैटेजिस्ट ने जो बनाया है अगर वैसा नहीं हो रहा है तो आप क्या करोगे? तो आपको कुछ कंट्रोल टेक्निक्स होनी चाहिए कि वापस आप वो ट्रैक पे अपने आप को ला सको, बहुत ज्यादा डायरेक्शन ऑफ बीट न जाए, तो उसके लिए आपको कुछ कंट्रोल टेक्निक्स यूज करनी चाहिए। ठीक है, नंबर 1, प्रीमाइस कंट्रोल, कि सबसे बड़ा ब्लंडर क्या हो सकता है कि स्ट्रेटेजिस्ट ने कुछ अजम्पशन लिए होते हैं फ्यूचर के बारे में, इकोनॉमी के बारे में, जीडीपी, अनएम्प्लॉयमेंट, ये जो भी स्टेट ऑफ अफेयर्स होता है एक इकोनॉमी में, उसका अजम्पशन लिया जाता है। अब अगर आपके अजम्पशन ही गलत निकले, आपने सोचा इंडिया 8% पे कंसिस्टेंटली ग्रो होगा, फिर अचानक से कोविड आ गया, ग्रोथ रेट हो गया 4%, 3%, जमीन ही पूरा वो बदल गया, समझ रहे हो। तो अजम्पशंस पे आपको ट्रैक रखना चाहिए कि जो आपने स्ट्रैटेजी बनाते वक्त अजम्पशन लिए हैं और जब आप उसको इंप्लीमेंट कर रहे हो, अजम्पशन अभी भी सेम है या नहीं है, क्योंकि अगर अजम्पशन ही बदल गए तो वो strategy implement as it is नहीं हो पाएगी, आपका डायरेक्शन ही गलत हो जाएगा। तो आपको कहीं ना कहीं स्ट्रैटेजी को रिवाइज करना पड़ेगा on the basis of assumption, समझ रहे हो। तो अजम्पशंस पहले कंट्रोल करो, अजम्पशंस अभी भी सेम है कि नहीं, अभी भी आपने जो अजम्पशन लिया है वो रियल लाइफ में इंप्लीमेंट करते समय वैलिड है कि नहीं, ये बार बार चेक करना जरूरी है। तो एक कंट्रोल लगा लो जो कंसिस्टेंटली इंप्लीमेंटेशन के पूरे टाइम के दौरान कंपेयर करते रहे कि यार हमने जो अजम्पशन लिया है वो अभी भी वैलिड है या उसको बदलने की जरूरत है। तो ये साइड में बैकग्राउंड में प्रोसेसिंग चलते रहनी चाहिए। प्रीमाइस कंट्रोल, तो प्रीमाइस बोले तो assumption, premises includes assumptions और forecast of future and known conditions that affect operation of a strategy. Premises are usually concerned with environmental industry factors. ठीक है, जो फैक्टर्स मैंने बताए, GDP rate, unemployment rate, inflation rate, foreign exchange rate, ठीक है, ये सब rules and regulation, income tax rate, कुछ भी हो सकता है। Premise control is designed to check systematically whether the assumptions set during the formulation and implementation process are still valid. समझ रहे हो, अभी भी वो वैलिड है कि नहीं, या उनको सूटेबली हमको चेंज तो नहीं करना है फ्यूचर के लिए, वो आपको बार बार चेक करना है। ठीक है, प्रीमाइस कंट्रोल। फिर है momentum control, strategic momentum control. Momentum का मतलब क्या है? स्पीड, क्योंकि हर प्रोजेक्ट हर चीज में स्टेजेस होती हैं, तो आपका प्रॉपर मोमेंटम है कि नहीं, हर स्टेज पे जितना चीजें कंप्लीट होनी चाहिए, जो स्पीड आपको बनाए रखनी है, जैसे क्रिकेट में रन रेट होता है, वैसे रन रेट बनाए रखोगे तो ही आप वहां तक पहुंचोगे ना। तो रन रेट पे ध्यान रखना है। रन रेट अगर बहुत कम है तो आपका मोमेंटम पे कंट्रोल नहीं है, मोमेंटम आपको बढ़ाने के लिए अलग से कुछ करना पड़ेगा। ठीक है, तो मोमेंटम कंट्रोल, उसके लिए क्या करेंगे ध्यान दो। Suitable for organizations working in a relatively stable environment, क्योंकि रन रेट कब निकालेंगे, जब आपको सिमिलर पूरा एनवायरनमेंट है, सेम चीजें हैं, कुछ ज्यादा चेंज नहीं हो रहा है, ठीक है, तो आप रन रेट निकाल सकते हो, मोमेंटम को कंपेयर कर सकते हो, क्योंकि एवरेज सेम होना चाहिए। ऑन एन एवरेज भाई सेम चीजें होती है तो सेम क्या कह सकते हैं, इंप्लीमेंटेशन पूरा सेम होता है। ठीक है, जैसे आपकी पढ़ाई का है, आपकी पढ़ाई का देखो रन रेट कैसे होता है, आपको पता है कि भाई स्टार्टिंग में हमारी स्पीड स्लो होती है पढ़ाई की, नंबर ऑफ आवर्स भी हम कम पढ़ते हैं क्योंकि हम कंसेप्ट बिल्डिंग कर रहे होते हैं, तो हमारा स्पीड भी स्लो होता है और नंबर ऑफ आवर्स भी हम कम पढ़ते हैं, तो हमको पता होता है ना, धीरे धीरे हमको पता है कि हमारे नंबर ऑफ आवर्स भी बढ़ने वाले हैं। धीरे धीरे हमको ये भी पता है कि आखिरी दो महीने में तो हम सुपरमैन बन जाएंगे, हमारी पूरी पढ़ाई कंप्लीट हो चुकी होगी और हमको सिर्फ रिवीजन करना है और हमारे नंबर ऑफ आवर्स भी बढ़ जाते हैं। समझ रहे हो, ये आपको पता होता है ना, एनवायरमेंट स्टेबल नहीं होता है, तो ये आप कैसे लगाओगे? पहले मंथ, पढ़ाई की जो पहला मंथ है और पढ़ाई का जो आखिरी मंथ है, क्या ये सेम होता है? नहीं, जमीन आसमान का फर्क है। कहां आप दो घंटे पढ़ रहे हो, कहां आप बारह घंटे पढ़ रहे हो, फर्क है ना। तो ये वहां कैसे वर्क करेगा? अगर आप पहले दो महीने को आखिरी दो महीने से कंपेयर करोगे, मोमेंटम इज नेवर सेम, तो आपको ये कंट्रोल नहीं लगा पाओगे आप। तो ये कंट्रोल कहां लगेगा? जहां एनवायरमेंट बहुत स्टेबल है, हर स्टेज कंपेरेबल है, समवॉट सिमिलर है, तो मोमेंटम कंट्रोल वहां पे वर्क करेगा, लॉजिकल लगेगा। क्लियर है? तो यहां स्टेबल एनवायरमेंट में ही ये ज्यादा सूटेबल है। The major assumptions made at the time of strategy formulation remains valid for a quite long time, क्योंकि आपका स्टेबल एनवायरमेंट है। स्टेबल एनवायरमेंट है तो अजम्पशंस लॉन्ग टर्म तक वैलिड होंगे ना, क्योंकि कुछ चेंज हो ही नहीं रहा है, तो अजम्पशन क्यों सूटेबल नहीं होंगे? सोच के देखो। There may be change in the environmental factors but such change is gradual and on a predicted line, क्योंकि एनवायरमेंट चेंज नहीं हो रहा तो आप प्रेडिक्ट कर सकते हो कि क्या चेंज होंगे, क्या चीजें होने वाली है। ठीक है, फिर है there are three approaches for a strategic momentum control. बोलो तीन अप्रोचेस क्या है? Number one, responsibility control centre. ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर आप बना लो। रिस्पॉन्सिबिलिटी सेंटर हम सीएमए में पढ़ चुके हैं, याद होगा आपको, आपको वो भी सेम था, कॉस्ट सेंटर, ये सेंटर, वो सेंटर, तो आप रिस्पॉन्सिबिलिटी बांट दो और वो अपना काम करते रहेंगे। अंडरलाइंग सक्सेस फैक्टर, बरोबर, अंडरलाइंग सक्सेस फैक्टर आप डिफाइन करो कि ये इतना आया तो भाई हमारा मोमेंटम सही चल रहा है, उसको आप क्वांटिफाई करो। एंड जेनरिक स्ट्रेटजीज, ठीक है, कुछ जेनरिक स्ट्रेटजीज बना के आप मोमेंटम को कंट्रोल कर सकते हो। ठीक है, तीन तरीके हैं, थ्री अप्रोचेस हैं। Number one, responsibility control centre, underlying success factor and generic strategies. आगे बढ़ते हैं, तो ये था मोमेंटम कंट्रोल। अब है लीप कंट्रोल। लीप, लीप मतलब छलांग, ठीक है, तो ये कहां पे काम आती है? जब आपका अनस्टेबल एनवायरनमेंट हो, अनस्टेबल या टर्बुलेंट एनवायरनमेंट है, तो वहां पे आपको एक छलांग मारनी पड़ती है क्योंकि अनसर्टन एनवायरनमेंट है। लीप ऑफ फेथ आपने सुना ही होगा, तो ये वही लीप है, leap control, strategic leap control. Strategic leap control enables organization operating in a relatively unstable and turbulent environment, वहां पे ये बनाना पड़ता है आपको। Following techniques are generally used for exercising the leap control, namely strategic issue management, ठीक है, इशू मैनेजमेंट का आपका एक सिस्टम होना चाहिए। स्ट्रैटेजिक फील्ड एनालिसिस, ठीक है, फील्ड एनालिसिस आप कर पाओ क्योंकि टर्बुलेंट है ना एनवायरनमेंट, अनस्टेबल है, टर्बुलेंट है, तो आपको जब तक फील्ड यानी जो एनवायरनमेंट है, जो चीजें आउटसाइड फैक्टर्स है, जब तक वो समझेंगे नहीं आप कैसे लीप करोगे। लीप करने के लिए आपको पहले समझना पड़ेगा भाई at a certain time, at a given time क्या सिचुएशन है, उसको आपको समझना पड़ेगा। और फिर है सिस्टम्स मॉडलिंग, कि सिस्टम्स की मदद से फोरकास्ट करो कि ये बिहेवियर कैसा होगा। जैसे हमारा वेदर हम फोकस करते हैं, तो वो सिस्टम मॉडलिंग के थ्रू आप थोड़ा सा प्रेडिक्ट कर सकते हो कि क्या रेंज में चीजें होने वाली है, उसकी हेल्प से आप लीप को कंट्रोल कर सकते हो। ठीक है, तो क्या तीन चीजें हैं बोलो, अब इसमें कंफ्यूजन होगा, देखो क्या क्या है, थोड़ा सा बना लेते हैं, आ जाओ बोलो <clears throat> क्या है। पहला हम्म मोमेंटम कंट्रोल क्या है? मोमेंटम कंट्रोल पहला है responsibility, control centre, underlying success factors और जेनरिक स्ट्रेटजीज। ठीक है, ये मोमेंटम कंट्रोल में है। फिर लीप कंट्रोल में क्या है? Strategic issue management, issue management, systems modelling और एक है स्टडी, क्या था वो? स्ट्रेटेजिक फील्ड एनालिसिस। क्लियर है क्या? इसमें कंफ्यूजन होगा तो इसलिए अलग से लिख लो ताकि आप बार बार पढ़ो। ठीक है, तो मोमेंटम कंट्रोल में क्या है? Responsibility centre, underlying success factors और जेनरिक स्ट्रेटजी। और लीप कंट्रोल में है strategic issue management, systems modelling और आपका फील्ड एनालिसिस। ठीक है, मिक्स करके पूछा जाएगा, which of the following is not a momentum control, which of the following is not a leap control. बहुत बारीकी से याद करके आपको आंसर लिखना पड़ेगा। ठीक है, चलो फिर है implementation control. Implementation control, this is designed to assess whether the overall strategy should be changed. बराबर, डायरेक्शन ही अगर गलत हो गया, जो मैंने आपको बताया, ठीक है, डायरेक्शन ही गलत हो गया ना, तो आपको आप गलत स्ट्रैटेजी इंप्लीमेंट नहीं कर सकते। कितनी भी अच्छी तरीके से आप इंप्लीमेंट करो, स्ट्रैटेजी ही गलत फॉर्मुलेटेड है तो इंप्लीमेंटेशन भी गलत ही होगा। तो आपको इंप्लीमेंटेशन भी एक कंट्रोल डालना पड़ेगा कि अभी भी वो स्ट्रैटेजी वैलिड है क्या।
अजम्पशंस की वजह से या कोई भी चीजें, चीजों की वजह से अगर स्ट्रैटेजी में ही बदलाव की जरूरत है तो वो भी आपको करना पड़ेगा, ठीक है। Assess whether the overall strategy should be changed in light of unfolding events and the results associated with the incremental steps and actions to implement the overall strategy, ठीक है। ओवरऑल स्ट्रेटजी में चेंज करने की जरूरत है क्या, because of the unfolding events जो आपने सोचे ही नहीं थे, अनएंटिसिपेटेड इवेंट्स की वजह से। In designing the implementation control, the following two aspects are taken into consideration. Number one, monitoring the strategic thrust. ठीक है, थ्रस्ट जिस पे डिपेंडेंट है चीजें, वो थ्रस्ट आपको मॉनिटर करना है। और फिर है माइलस्टोन रिव्यू। माइलस्टोन, हर माइलस्टोन पे चेक करो कि अभी भी अजम्पशंस वैलिड है क्या, अभी भी स्ट्रेटेजी वैलिड है क्या। मतलब रोज रोज थोड़ी आप इंप्लीमेंटेशन कंट्रोल करोगे, तो उसके लिए माइलस्टोन बनाओ कि चलो हर माइलस्टोन पे अपन चेक करेंगे कि स्ट्रैटेजी अभी भी वैलिड है या स्ट्रैटेजी को चेंज करने की रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो monitor strategic thrust and milestone review, ठीक है, ये है आपके इंप्लीमेंटेशन कंट्रोल, ठीक है। फिर है सर्विलियंस, स्ट्रैटेजी सर्विलियंस। सर्विलियंस क्या होता है भाई? नजर रखना, मतलब कुछ गलत हुआ नहीं है, हम बस नजर रख रहे हैं, सब बरोबर हो रहा है नहीं हो रहा है, और अगर नहीं हो रहा है तो हमको पता चल जाएगा। सर्विलियंस उसको आप कहते हो, ठीक है। It's a non focus control, क्योंकि कुछ गलत हुआ ही नहीं है ना। फोकस कंट्रोल क्या है भाई, गलत हुआ है, ये आ गया है, फिर अपन आ गए उसको ठीक करने, अरे यहां कुछ हुआ ही नहीं है भाई, हम तो सिर्फ नजर रख रहे हैं, ठीक है। There is, this is non focus control and is designed to monitor, सिर्फ मॉनिटर करना है, ठीक है, कुछ करना नहीं है। Monitor a broad range of events inside and outside the organization which are likely to threaten the course of strategy, ठीक है। तो आप बस नजर रखो, सर्विलेंस रखो, ताकि आपको तुरंत पता चल जाए, कुछ भी गलत हो रहा है ना, तुरंत पता चल जाना चाहिए। लेट पता चला तो फिर आप क्या कर लोगे। एक्शन जो होता है ना, करेक्टिव एक्शन, वो एक विद इन टाइम लेना बहुत जरूरी होता है, इसीलिए सर्विलेंस रखो। सर्विलेंस से क्या होता है, तुरंत पता चल जाता है और आप चीजों को फटाफट रेक्टिफाई कर सकते हो, नुकसान जो भी है ना उसको मिनिमाइज कर सकते हो, ठीक है। तो सर्विलेंस इसलिए जरूरी है। फिर है स्पेशल अलर्ट कंट्रोल, कि आपको अलर्ट्स होने चाहिए कि अगर कोई मेजर चेंज आ गई है, फंडामेंटल शिफ्ट हो गया है, तो एक अलर्ट सिस्टम भी होना चाहिए। This measure is undertaken to assess the impact, alert control मतलब इंपैक्ट समझना है of any major environmental event, ठीक है। कोई भी बड़ा इवेंट हो रहा है तो उसका अलर्ट होना चाहिए कि ये आपको इंपैक्ट करेगा नहीं करेगा। अब इंपैक्ट करेगा तो फिर आपको वही देखना होगा कि इसके हिसाब से अब मुझे कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे या नहीं करने पड़ेंगे। तो जो भी मेजर एनवायरनमेंट में चेंज हो रहे हैं, जो भी हो रहे हैं, बैकग्राउंड में जो भी चल रहा है, गवर्नमेंट बदल गई, इनकम टैक्स लॉ नया आ गया, कोई भी चीज, कोई भी मेजर एनवायरनमेंट में चेंजेस हैं, टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट आ गया है, कोई दो कंट्रीज के बीच में लड़ाई चल रही है, ट्रेड वॉर्स चल रहे हैं, या अभी जैसे रशिया और यूक्रेन का चल रहा है, या चाइना और यूके का, यूएस का भी ट्रेड वॉर चलते रहता है, समझ रहे हो? तो बहुत सारे ऐसे आपके इंटरनेशनल इश्यूज होते हैं, उनका भी फर्क पड़ता है। तो आप अलर्ट कंट्रोल रखो, स्पेशल अलर्ट कंट्रोल, इसलिए इसमें नाम दिया है स्पेशल, स्ट्रैटेजिक अलर्ट कंट्रोल नहीं है, स्पेशल, ठीक है। तो इशू आपका ये स्पेशल है, स्पेशल अलर्ट कंट्रोल, क्लियर है? तो ये क्या बताएगा, जो भी मेजर इवेंट्स हो रहे हैं, एनवायरमेंटल इवेंट्स हो रहे हैं, उसका इंपैक्ट आपको अलर्ट करेगा, ठीक है। Assess the impact of any major environmental event such as technological invention, नई टेक्नोलॉजी आ गई, रीजनल डिस्टर्बेंसेस चल रहे हैं, ठीक है, between countries affecting the business, strategic actions taken by country और countries together in controlling some critical issues, ठीक है। तो सप्लाई या कोई कंपोनेंट को वो कर रहे हैं, मतलब कुछ उससे आपको इंपैक्ट पड़ सकता है, बरोबर। तो ये चीजें आपको अफेक्ट कर सकती हैं, आपके रॉ मटेरियल, आपके इनपुट्स को अफेक्ट कर सकती है, तो आपको अलर्ट होना चाहिए कि कैसे आप फिर वो मटेरियल सिक्योर करोगे। अगर उसमें कोई रेस्ट्रिक्शन लग गई, इंपोर्ट रेस्ट्रिक्शन लग गई, या कोई कंट्री उसको होर्डिंग कर रहा है, तो फिर आपको अलर्ट मिलना चाहिए कि अब आपको रास्ते निकालने पड़ेंगे, ठीक है। तो इतने टाइप के स्ट्रैटेजिक कंट्रोल टेक्निक्स होते हैं। Number one, premise control, assumptions का control, second momentum control, leap control, implementation control, surveillance control, special alert control, ठीक है। छह टाइप के ऐसे आपके स्ट्रैटेजिक कंट्रोल टेक्निक्स हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, फिर आते हैं बैलेंस स्कोर कार्ड, ठीक है। नया टॉपिक आपके इसमें इंसर्ट हुआ था एक आध डेढ़ साल पहले। तो बैलेंस स्कोर कार्ड क्या है भाई, ये भी एक एवेल्युएशन टेक्निक है जिसमें आप चार चीजों में डिवाइडेशन करते हो, ठीक है। फोर उसके मेन एरियाज हैं balance score card, balance score card, ठीक है, ध्यान दो, वर्ड से ही कनेक्ट करो। तो आप उसको फोर एरियाज में डिवाइड करते हो। Balance score card is divided into four groups areas. पहला है फाइनेंशियल पर्सपेक्टिव, ठीक है, फाइनेंशियल जो भी चीजें हैं उसको आपने बांट ली। फिर है कस्टमर पर्सपेक्टिव, मतलब ये आपके फोकस एरियाज हैं कि एक बिजनेस को क्या चीजों से फर्क पड़ता है। तो ये बोल रहे हैं चार चीजों से ही फर्क पड़ता है, चार चीजें ही मेन है। एक है पैसा, फाइनेंशियल पर्सपेक्टिव, दूसरा है आपका कस्टमर, कस्टमर पर्सपेक्टिव, तीसरा है प्रोसेस, बिजनेस प्रोसेस पर्सपेक्टिव, और थर्ड है लर्निंग एंड ग्रोथ पर्सपेक्टिव, मतलब एचआर, मतलब लोग, एम्प्लॉइज।
समझ रहे हो क्या? तो ये चार एरियाज पे आपको ध्यान देना चाहिए, पैसा, फाइनेंशियल, कस्टमर, प्रोसेस और employees, learning and growth perspective. ठीक है, ऐसे चार एरियाज होते हैं कोर। इन चार चीजों से आप पूरा बिजनेस मैनेज कर सकते हो। Used as a strategic planning and a management technique. ठीक है, प्लान भी कर सकते हो ये चार पर्सपेक्टिव के हिसाब से और बिजनेस को मैनेज भी कर सकते हो। चार चीजों को मैनेज कर दिया, बाकी सब हो जाएगा। Widely used to align the organizational performance to its vision and objective, कि आप सही ट्रैक पे हो कि नहीं, सही ट्रैक पे हो कि नहीं। हर साल एक एक साल अगर आप सही ट्रैक पे हो तो पांच साल में आप अपने जो भी आपका विजन है, मिशन है, आप पहुंच जाओगे। तो ये आपको अलाइन करता है। अगर आप रास्ते से भटक गए तो आपको फिर से ट्रैक पे ला लेगा। तो ये चार चक्के हैं, एक गाड़ी के चार चक्के की तरह है। अलाइनमेंट चेंज हुआ तो आपको फिर से रीअलाइन करके सही डायरेक्शन में आपको लेके जाएगा। ठीक है, it is used as a tool to monitor the performance of the organizational objectives. अब क्या नीड है इसकी? इंक्रीजेस द फोकस. ठीक है, क्योंकि इतनी सारी नॉइज होती है बिजनेस में, इतने सारे रोज के टेंशन होते हैं, रोज के इतने प्रॉब्लम्स होते हैं कि आप फोकस नहीं कर पाते हो। ठीक है, तो आप चार एरियाज इसलिए अलग कर लेते हो ताकि मैं चार पे तो फोकस करूं, और जिससे फर्क पड़ता है, जिससे बिजनेस बनता है, कस्टमर से बनता है, एम्प्लॉय से बनता है, पैसों से बनता है और प्रोसेस से बनता है। चार ही मेन चीज है ना। ठीक है, तो फोकस आपका बनेगा। Increases the focus on the business strategy and its outcome, leads to improvised performance through measurements, align the workforce to meet the strategy on a day-to-day basis. ठीक है, अलाइनमेंट होगा। Targeting the key determinants और ड्राइवर्स ऑफ फ्यूचर परफॉर्मेंस। क्या हो सकता है की डिटर्मिनेंट्स जो मैंने आपको बताया, कस्टमर सेटिस्फैक्शन। कस्टमर सेटिस्फैक्शन का आप एक बैरोमीटर बना सकते हो। आपका फाइनेंशियल पर्सपेक्टिव, उसमें आप आरओआई, पीएनएल, जो भी आपको नेट प्रॉफिट, जो भी इंडिकेटर रखना है आप वो रख सकते हो। फिर जो एम्प्लॉइज का जो परफॉर्मेंस है, रेटिंग्स है, वो भी लर्निंग एंड ग्रोथ पर्सपेक्टिव में यूज कर सकते हो। तो आपको पास की डिटर्मिनेंट्स होंगे जिससे आप फ्यूचर परफॉर्मेंस पे कंट्रोल रख सकते हो। Improves the level of communication in relation to organization strategy and vision. ठीक है, स्ट्रेटजी को आप अच्छे से कम्युनिकेट कर पाओगे क्योंकि आपने प्रॉपर फोर डिवाइडेशंस किए हुए हैं। मतलब जिसको जिसका स्ट्रेटजी में जिसका जितना रोल है उसको उसका रोल समझा दोगे, भाई एम्प्लॉय से जो रिक्वायर्ड है वो एम्प्लॉय को समझा दोगे, बरोबर। अपना अपना जो भी है आप उसको प्रॉपरली समझा पाओगे तो बेटर कम्युनिकेशन होगा। Helps to prioritize projects according to the time frame and other priority factors. ठीक है, आपकी प्रायोरिटी जैसी है आप उसके हिसाब से इसको बांट सकते हो। तो ऐसे आपका फायदा है बैलेंस स्कोर कार्ड बना के, जिसमें आप चार एरियाज में डिवाइड करते हो, financial perspective, customer perspective, learning and growth perspective, business process perspective. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फिर हमारा इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है which is strategic change management. ठीक है, आ जाओ। स्ट्रैटेजिक चेंज मैनेजमेंट, कि आप स्ट्रैटेजिक लेवल पे जो चेंज है, जो ओवरऑल बिजनेस के लेवल पे जो चेंजेस आ रहे हैं बिजनेस में, जैसे मैंने आपको बताया टेक्नोलॉजी बदल गई है, कोई आपका स्ट्रक्चर आपको बदलना है, आपकी स्ट्रैटेजी बदल गई है, जो भी एक मेजर चेंज आता है, स्ट्रैटेजिक चेंज आता है, छोटे मोटे नहीं, छोटे मोटे नहीं, ठीक है, कुछ छोटा सा चेंज हो गया वो तो कोई एम्प्लॉय छोड़ के चले गया तो वो तो रोज होते रहता है ना, इतने छोटे छोटे चेंज को कोई मैनेज करने की जरूरत नहीं है। ऐसा चेंज जो पूरे ऑर्गेनाइजेशन को इफेक्ट कर सकता है, ठीक है, आपके सिस्टम्स का सॉफ्टवेयर बदल गया, जैसे अगर आप एक बैंक हो, बैंक का सॉफ्टवेयर पूरे इंडिया में लागू होता है, सब कनेक्टेड है ना, कोर बैंकिंग, तो अगर आप सॉफ्टवेयर ही बदल गया तो, तो बहुत बड़ा इशू है। अब ये कैसे होगा, कैसे एक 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 ब्रांच वाले को एक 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 सॉफ्टवेयर सिखाओगे, बड़ा इशू है। तो कैसे ये चेंज होगा, कैसे आप इसको स्मूथली मैनेज करोगे, तो आपको यहाँ ये पढ़ाई काम आएगी, स्ट्रैटेजिक चेंज मैनेजमेंट। ठीक है, कैसे एक बड़े चेंज को मैनेज करते हैं, ध्यान दो क्या बड़े चेंजेस हो सकते हैं, तो इन्होंने उसको डिवाइड किया हुआ है, ध्यान दो। Three kinds of strategic changes, तीन चेंजेस हो सकते हैं। नंबर वन, री इंजीनियरिंग, क्या बिजनेस को री इंजीनियर कर रहे हो, मतलब आपका मैन्युफैक्चरिंग सेटअप है या कोई टेक्नोलॉजी ड्रिवन आपका प्रोसेस है, उसको आप पूरा नए तरीके से कर रहे हो, बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग, जो अपन नेक्स्ट चैप्टर में भी पढ़ने वाले हैं। तो हर जो आपका एक सेट प्रोसेस है उसको आप इग्नोर कर रहे हो और आप नए सिरे से सोच रहे हो कि अगर आज मैं पहली बार ये गुड्स को प्रोड्यूस करता तो मैं कैसे बनाता। ठीक है, तो क्या है, नए सिरे से अगर आज मैं बनाऊं, पहली बार अगर मैं कोई प्रोडक्ट बना रहा हूं, जैसे जीरो बेस्ड बजटिंग आपने पढ़ा था सीएमए में, वैसे ही है कि नए सिरे से आज की टेक्नोलॉजी, आज जो भी नो how है, आज के हिसाब से अगर हम बनाते तो क्या उसको हम कुछ अलग तरीके से बना सकते हैं, बेटर तरीके से बना सकते हैं। तो आप री इंजीनियरिंग कर रहे हो, रेडिकल, बहुत बड़ा आप चेंज लाना चाहते हो, ठीक है, तो वो होता है री इंजीनियरिंग। फिर है रीस्ट्रक्चरिंग, बिजनेस का सेटअप चेंज कर रहे हो, डिपार्टमेंटल चेंजेस कर रहे हो, फंक्शनल था अभी डिविजनल कर रहे हो, या जो भी कोई मेजर रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी में अगर कोई मेजर चेंज है तो उसको कहते हैं आप रीस्ट्रक्चरिंग। और फिर है इनोवेशन, ठीक है, आपको टेक्नोलॉजिकल कोई इनोवेशन करना है तो वो भी एक बहुत बड़ा चेंज है, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल भी दिया, सॉफ्टवेयर बदल गया, इनोवेशन, नया सॉफ्टवेयर आ गया, तो अब कैसे चेंज होगा, कैसे स्विच करोगे, नए पुराने से नए पे कैसे स्विच करोगे, कस्टमर्स को कैसे हैंडल करोगे, एम्प्लॉयज को कैसे सिखाओगे, कॉस्ट जो बैठेगी उसको कैसे रिकवर करोगे, समझ रहे हो? तो ये आपको मैनेज करना पड़ेगा, अपने आप चीजें नहीं होती, ठीक है। तो तीन टाइप के स्ट्रैटेजिक चेंजेस हैं, री इंजीनियरिंग, रीस्ट्रक्चरिंग एंड इनोवेशन, ठीक है।
चलो स्टार्ट करते हैं। Strategic change management is a process of delivering the strategy, कि कैसे आप वो डिलीवर करोगे, कैसे उसको आप इंप्लीमेंट करोगे। सेम जैसे हमने पढ़ा कि सबको आपको ध्यान देना पड़ेगा, फैसिलिटेट करना पड़ेगा। जैसे हमने इंप्लीमेंटेशन में पढ़ा ना, प्रोसीजरल इंप्लीमेंटेशन, बिहेवियरल, स्ट्रक्चरल, ये वो, तो आप फैसिलिटेट कर रहे हो, एक एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहे हो ताकि वो इंप्लीमेंटेशन हो पाए। वैसे ही है, कोई चेंज करना है तो आपको एक एनवायरनमेंट बनाना पड़ेगा ताकि वो चेंज फैसिलिटेट हो पाए, वो चेंज हो पाए, उसमें कोई प्रॉब्लम्स ना हो। तो delivering the strategy of an organization in a controlled, efficient and effective manner. ठीक है, प्रॉब्लम एरियाज पहले से ही पता होने चाहिए कि नया सॉफ्टवेयर आ रहा है, चलो एम्प्लॉय नाटक करेंगे तो हम उनको मोटिवेट करेंगे, थोड़े इंसेंटिव्स देंगे, उनको अलग से ट्रेनिंग देंगे, सिखाएंगे, मोटिवेट करेंगे, बताएंगे कि क्यों टेक्नोलॉजी चेंज हुई है और उसमें हमारा कोई रोल नहीं है, तो उनको समझ रहे हो, अपने तरफ लेंगे। तो पहले से ही कंट्रोल्ड वे में करो, आपको प्रॉब्लम्स पहले से ही पता होना चाहिए क्योंकि ये चेंज हो रहा है तो अब ये होगा, फिर वो होगा, फिर ये होगा, आपको पूरा ऐसा चेन पता होना चाहिए तो आप उसको इफेक्टिवली मैनेज कर पाओगे। ठीक है, it is basically the process of governing a portfolio of programs, projects, initiatives with the context of a wider strategy for the organization. मतलब पूरा जो आपका ओवरऑल स्ट्रेटजी है उसमें कहीं बीच में चेंज कहीं होगा, भाई अब आपका स्ट्रेटजी पहले से अलग है तो अब नई स्ट्रेटजी के लिए फिर पहले आपको चेंज को भी तो फैसिलिटेट करना पड़ेगा ना, तो ये उसके लिए है कि with in the overall strategy आपको कहीं ना कहीं स्ट्रेटेजिक चेंजेस करने पड़ेंगे, तो आप कैसे करोगे? The term change refers to alteration of a system, whether physical, biological और सोशल। कोई भी टाइप का सिस्टम अगर आपको बदलना है तो वो चेंज में आएगा। कोई भी चीज चेंज हो रही है, सोशल चेंज भी हो सकता है, बायोलॉजिकल चेंज हो सकता है, ठीक है, या फिजिकल चेंज हो सकता है, तो ये सब चेंजेस में आएंगे। ठीक है, मतलब बिजनेस के एंगल से आपको ये सोचना है, बिजनेस का फिजिकल सेटअप है, बिजनेस का भाई कोई सोशल एंगल है, या आपका सीएसआर है, समझ रहे हो, कुछ इमेज बदलनी है या कुछ भी अगर आपको बदलना है, कुछ जो इंटेंजिबल चीजें हैं, टेक्नोलॉजी हो गई, समझ रहे हो, तो वो भी आएगा। बायोलॉजिकल मतलब टेक्नोलॉजिकल इंटेंजिबल चीजें भी हो सकता है आपको चेंज करनी पड़े। तो तीन टाइप में क्लासिफाई किया गया है, री इंजीनियरिंग, रीस्ट्रक्चरिंग एंड इनोवेशन। अब धीरे धीरे आपको ख्याल में आएगा कहाँ फिजिकल आता है, कहाँ क्या आता है, क्या चेंज कर रहे हो, प्रोसेस चेंज कर रहे हो। अब प्रोसेस क्या है भाई? प्रोसेस ना फिजिकल है ना कुछ है, प्रोसेस हो सकता है बायोलॉजिकल प्रोसेस को कहा गया हो, समझ रहे हो, तो वो है। तो पहला है बीपीआर, बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग। तो इसमें आप क्या करते हो, रीडिजाइन।
मतलब ऑलरेडी एक डिजाइन है, हम उसको नए सिरे से नए पर्सपेक्टिव से डिजाइन करेंगे ताकि उसमें कुछ बेनिफिट मिले, या तो वो डिजाइन इंप्रूव हो जाए, या वो कम कॉस्ट में बन जाए, या उसमें कम टाइम में आप मैन्युफैक्चर कर लो, कोई ना कोई एडवांटेज मिलना चाहिए रीडिजाइन से। Redesign of the business processes, processes and associated systems and organizational structures to achieve a dramatic improvement in the performance. Business process reengineering is the examination and change of business components such as strategy, processes, technology, culture. ठीक है, कोई भी चीज को आपको चेंज करना पड़ सकता है इन द बीपीआर। ठीक है, नाम प्रोसेस ही है तो प्रोसेसेस तो आएगा ही, बिजनेस प्रोसेस है ना री इंजीनियरिंग, तो प्रोसेसेस तो चेंज होंगी होंगी। ठीक है, फिर है रीस्ट्रक्चरिंग। रीस्ट्रक्चरिंग में क्या क्या आता है भाई? Down sizing, reducing the number of employees, number of products, number of departments. तो वो आप रीस्ट्रक्चर कर रहे हो बिजनेस को, सिंप्लीफाई कर रहे हो स्ट्रक्चर को, चीजों को कंबाइन कर रहे हो या चीजों को स्प्लिट कर रहे हो। ठीक है, तो ये चलते रहता है बिजनेस में। तो क्या क्या हो सकता है? Reducing the level of differentiation and integration, मतलब या तो किसी को आप स्प्लिट कर रहे हो या तो आप किसी को क्लब कर रहे हो। ठीक है, वो by reducing the divisions, departments और hierarchy levels, reducing the number of employees to bring the operating to bring down the operating cost. तो ये दो तरह से आप रीस्ट्रक्चरिंग कर सकते हो। Restructuring and downsizing becomes necessary due to unforeseen changes in business environment, मतलब आपके अनफेवरेबल नहीं है सिचुएशन। इन्फ्लेशन जैसे हुआ, इन्फ्लेशन अचानक से बढ़ गया, इनपुट के प्राइसेस आपके बढ़ गए, जैसे काफी होते रहता है। गवर्नमेंट ने हाल ही में आई थिंक एक्सपोर्ट टैक्स लगाया था, एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाई थी ऑन स्टील। एक्सपोर्ट टैक्स आज तक नहीं लगाया भाई। एक्सपोर्ट एक्सपोर्ट टैक्स बहुत रेयर होता है अपने कंट्री में, क्योंकि हम एक्सपोर्ट को प्रमोट करते हैं। एक्सपोर्ट पे टैक्सेस नहीं लगता है भाई, इंपोर्ट पे लगता है। तो एक्सपोर्ट पे भी टैक्स लग गया था स्टील पे, क्योंकि डिमांड सप्लाई को एक्सपोर्ट को रोकना था। ठीक है, तो उन्होंने एक्सपोर्ट टैक्स लगाया। अब एक्सपोर्ट टैक्स आप इमेजिन भी नहीं कर सकते हो और उससे आपको फर्क पड़ेगा। एक्सपोर्ट पे टैक्स लग गया तो आपका कॉस्ट बढ़ जाएगा, समझ रहे हो? तो ऐसे बहुत सारे बिजनेस में प्रॉब्लम्स होते रहते हैं, चेंजेस होते रहते हैं, तो उसकी वजह से आपको चीजें बदलनी पड़ती हैं। New technological development, reduction in demand, excess production capacity, higher bureaucratic and operating cost, improving the competitive advantage. तो इस वजह से आपको रीस्ट्रक्चरिंग या बिजनेस को डाउन साइज करना पड़ सकता है। फिर है इनोवेशन यानी टेक्नोलॉजी। टेक्नोलॉजी नई आ गई है, बेटर टेक्नोलॉजी आ गई है और उसको जितना जल्दी अडॉप्ट करोगे उतना अच्छा होता है, उतना ज्यादा बेनिफिट मिलता है। Process by which organization use their skills and resources to create new technologies or goods or services so that they can change and better respond to the needs of the customer. कहीं ना कहीं customer service performance quality improve होती है टेक्नोलॉजी से। ठीक है, ऐसा रेयरली होगा कि टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट हुआ है और परफॉर्मेंस डेटोरिएट हुआ है, ऐसा रेयर होता है, टेम्परेरीली हो सकता है, पर इवेंचुअली लॉन्ग टर्म में हमेशा टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट से बिजनेस के परफॉर्मेंस क्वालिटी पे फायदा होता ही है। तो इसीलिए फटाफट उसको अडॉप्ट करना आपके फेवर में रहेगा। ठीक है, ये पूरा एक हो गया। ठीक है, ये पूरा एक पॉइंट है स्ट्रैटेजिक चेंज मैनेजमेंट। ठीक है, तीन पार्ट्स में तीनों का डेफिनेशन या उसके अंदर क्या होता है हमने देख लिया। अभी अलग टॉपिक है, problems of overcoming resistance to change. ठीक है, आप चेंज करोगे तो रेजिस्टेंस आएगा, लोग मना करेंगे, नाटक करेंगे, एफिशिएंसी कम होगी, समझ रहे हो, रेजिस्टेंस उनका आएगा, वो अपोज करेंगे, तो उसको आप कैसे ओवरकम करोगे? Number one, education and communication. उनको समझाओ, उनको बताओ कि ये क्यों हो रहा है और हम भी इससे खुश नहीं है, ऑर्गेनाइजेशन को भी नुकसान हो रहा है या बहुत ज़्यादा कॉस्ट बैठ रहा है, स्टिल हम कर रहे हैं, हमारे फ्यूचर के लिए ज़रूरी है। अगर हमने नहीं किया, कॉम्पिटिटर्स ने हमसे पहले ही अडॉप्ट कर लिया तो प्रॉब्लम हो सकती है। आप ही का फ्यूचर, आपका इंक्रीमेंट, प्रमोशन, सैलरी बढ़ेगी नहीं तो आपको अच्छा लगेगा। तो आपको एजुकेट करो कि ये चेंज क्यों इंपॉर्टेंट है और ये चेंज क्यों अर्जेंट है। फिर है पार्टिसिपेशन, उनका सजेशन पूछो, कैसे करें तुम बताओ, ऐसे नहीं तो कैसे, अब नहीं तो कब, तुम बताओ, पार्टिसिपेट करो तो वो थोड़ा सा फेवरेबल आपको ये करेंगे। ऑब्टेनिंग कमिटमेंट, ठीक है, कमिटमेंट ऑब्टेन करो कि हाँ आप हमारा साथ दोगे, कल चल के थोड़ा ट्रेनिंग लेना पड़ा तो आप ले लोगे, दो घंटे ज्यादा बैठना पड़ा तो बैठोगे, संडे को आना पड़ा तो आओगे, कमिटमेंट लोन की। और फिर है लीडरशिप ट्रेनिंग, साइकोलॉजिकल काउंसलिंग करो। <laughs> कुछ पागल लोग हैं बहुत ज्यादा अपोज कर रहे हैं तो काउंसलिंग भी कर सक करनी पड़ सकती है, या कोअर्शन, मतलब आप डिक्टेट करो, आप जो करेगा वो रहेगा, जो जिसको नहीं करना है वो जाओ। इलॉन मस्क, ठीक है, इलॉन मस्क भी ऐसे ही करता है, ये रूल है, ऐसा जो करेगा वो रहेगा, जो नहीं करना है आप जा सकते हो, कोअर्शन, ठीक है, तो वो भी एक आपको रास्ता चूज करना पड़ सकता है। फिर एक अलग ही टॉपिक है leadership style, classic leadership style, modern leadership style. Classic style में तीन है, ऑटोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक एंड लेजिक फेयर, ठीक है, ये भी आपको थोड़ा याद रखना पड़ेगा। क्लासिक, क्लासिक लीडरशिप स्टाइल क्या है? ऑटोक्रेटिक, डेमोक्रेटिक, लेजिक फेयर। और फिर है मॉडर्न टेक्निक्स। मॉडर्न टेक्निक्स में बहुत सारे हैं, सिक्स टोटल हैं। विजनरी, ठीक है, जो विजन आपका रहेगा, कोचिंग, कोच स्टाइल जो लीडरशिप होती है, affiliative, democratic, pace setting and commanding, ठीक है, एक कॉमन है, डेमोक्रेटिक दोनों में है, पर ठीक है, ठीक है, तो तीन क्लासिक हैं और छह मॉडर्न टेक्निक्स हैं, बस नाम आपको ख्याल में रखना है। क्लियर है? इस पे अभी तक कोई क्वेश्चन मेरे ख्याल से नहीं आया।
तो ये है आपका लंबा चैप्टर इंप्लीमेंटेशन एंड कंट्रोल, ठीक है। तो काफ़ी डिटेल में हमने इसमें पढ़ लिया है, मुझे नहीं लगता इससे ज़्यादा आप पढ़ पाओगे, ठीक है। अच्छा खासा डिटेल में ही सारे सब पॉइंट्स, मेन मेन पॉइंट्स हमने कवर कर लिए हैं, ठीक है। तो आप पॉज करके 10-15 मिनट खुद से पढ़ लो, थोड़ा देख लो, ठीक है, ओवरऑल देख लो। कुछ आपको डबल से 2-3 बार अभी के अभी पढ़ना है ताकि आपको याद हो जाए, मूड में बैठे हो तो भाई पढ़ लो अभी। तो ब्रेक ले लो 10-15 मिनट का, बढ़िया पैकी एक बार थोड़ा सा मेन मेन पॉइंट्स या जो मैंने आपको लिखवाया है ये थोड़ा सा आप भी बना लो या थोड़ा सा 2-4 बार रीड कर लो, ठीक है, तो हेल्प हो जाएगी। और फिर मैं स्टार्ट करता हूं chapter 16 which is the last chapter of this video, analysing strategic edge, ठीक है। चलिए let's start analysing strategic edge, ठीक है, लास्ट चैप्टर स्टार्ट करते हैं। आई होप आप ब्रेक ले लेके ही पूरा वीडियो देख रहे हो, ठीक है। चलो, तो इसमें इन टोटलिटी हम 9 टॉपिक्स पढ़ेंगे, ठीक है। 9 टॉपिक्स आपको इस चैप्टर में है, ठीक है। बीपीआर, बिजनेस प्रोसेस री इंजीनियरिंग, फिर है आपका बेंचमार्किंग, फिर है आपका टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, फिर है सिक्स सिग्मा, फिर है आपका ईआरपी, फिर है इंडस्ट्री 4.0, फिर है आपका, अ, एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, फिर है आपका, अ, ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी और फिर है आपका फिनटेक, ठीक है। ऐसे टोटल 9 टॉपिक्स इसमें हम पढ़ने वाले हैं। कोशिश करेंगे सारे पंचवर्ड, सारे इंपॉर्टेंट एरियाज को हम इसमें कवर कर लें। थोड़ा बहुत डायग्राम्स और जो भी चीज़ें मॉड्यूल्स में दी हैं वो भी हम कोशिश करेंगे कि पूरा कवर करें, ठीक है। एक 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 पॉइंट चुन चुन के हम कवर करने की कोशिश करेंगे। चलो आ जाओ, सबसे पहला टॉपिक है बीपीआर, ठीक है, जो हमने पिछले चैप्टर में भी थोड़ा सा टच किया था, ठीक है। तो उसमें री इंजीनियरिंग हमने पढ़ा था, ठीक है। तो बीपीआर मैंने आपको बताया था कि नेक्स्ट चैप्टर में भी आने वाला है। तो व्हाट इज बीपीआर, कि हम रेडिकल चेंज लाना चाहते हैं, बहुत बड़ा सिग्निफिकेंट इंप्रूवमेंट अगर आप करना चाहते हो, और वो कब आएगा, जब आप नए तरीके से सोचोगे, बरोबर। पहली बार जैसे हम सोचते हैं कोई चीज को, वैसे अगर आप रेडिकल रीथिंकिंग करोगे नए सिरे से, बिना एग्जिस्टिंग डिजाइन, बिना एग्जिस्टिंग प्रोसेस को देखे हुए अगर आप नए सिरे से कोई डिजाइन को करते हो with an objective to simplify, उसको इंप्रूव करने के हिसाब से, कम टाइम में प्रोडक्ट बनाने के हिसाब से, ज्यादा बेहतर प्रोडक्ट बनाने के हिसाब से अगर आप उसको बनाते हो तो that is called as BPR, ठीक है। अब ये कैसे होता है, क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, सब हमको पढ़ना है। आ जाओ, सबसे पहला इसके कुछ अदर नेम्स हैं। क्या क्या अदर नेम्स हैं?
बिजनेस प्रोसेस चेंज मैनेजमेंट, ठीक है, चेंज मैनेजमेंट है क्योंकि एग्जिस्टिंग ऑलरेडी आप कुछ फॉलो कर रहे हो, अब आप नया कुछ बना रहे हो तो एग्जिस्टिंग से पूरा सेटअप, पूरा मशीनरी, पूरा इक्विपमेंट, पूरा जो प्रोसेस है वो पूरा चेंज हो जाएगा, तो it's a change management also. फिर है बिजनेस प्रोसेस रीडिजाइन, बराबर, रीडिजाइन कर रहे हो आप प्रोसेस को। और फिर है बिजनेस ट्रांसफॉर्मेशन भी इसको कहते हैं, ठीक है। Adopting BPR as a change management tool requires organization to makes, make an introspection about the fundamentals of the company itself, that is what they do, ठीक है, क्या करते हैं। मैं वही कह रहा हूं, जैसे हम, हमने पहले साल में जब पहली पहली बार हमने इंजीनियरिंग की होगी, हमने पूरा सेटअप बनाया होगा, पूरा प्रोसेस बिल्डअप किया होगा, तो पहली बार बिना कुछ एग्जिस्टिंग बेस के जैसे हमने सोचा होगा, बस वैसे ही आपको सोचना है, आपको हर चीज को जीरो से सोचना है। जैसे आप जीरो बेस बजटिंग करते हो, सिमिलर अप्रोच होती है कि हम क्या करते हैं, क्यों करते हैं, हमारे जो बेसिक्स नीड है, हम क्यों हमने कंपनी बनाई है, क्या प्रोडक्ट्स में हम डील करते हैं, इतने फंडामेंटल सवाल आपको अपने आप से फिर से करने पड़ेंगे जैसे आपने पहले साल में पहली पहली बार किया होगा। तो क्या सवाल पूछने हैं, व्हाट दे डू, मतलब हम क्या करते हैं, क्या प्रोडक्ट्स, क्या सर्विसेज में हम डील करते हैं, why things, why they do things, ठीक है, कोई भी एक एक्टिविटी हम कर रहे हैं, कोई भी एक प्रोसेस हम कर रहे हैं, वो तो क्यों कर रहे हैं, उसका क्या पर्पस है, क्या हासिल होता है कोई एक एक्टिविटी, कोई एक प्रोसेस, कोई एक स्टेप परफॉर्म करके। हर एक्टिविटी को सवाल करेंगे कि ये हम क्यों करते हैं। जैसे हमने जीरो बेस्ड बजटिंग में पढ़ा है कि कोई भी खर्चा करते ही क्यों है, कितना करना है, करना ही नहीं करना है वो अलग बात है, पहले उसको जस्टिफाई करो कि ये काम करे क्यों, बंद क्यों ना कर दें। वैसे ही हर स्टेप को हम सवाल करेंगे कि ये स्टेप की क्या रिक्वायरमेंट है, स्टेप बंद क्यों नहीं कर सकते, एलिमिनेट क्यों नहीं कर सकते, ठीक है। तो वाई दे डू थिंग्स, यानी थिंग्स यानी कोई भी एक एक्टिविटी, कोई भी एक प्रोसेस, स्टेप आप परफॉर्म करते हो तो क्यों करते हो, क्या वैल्यू एडिशन होता है एक फाइनल आउटपुट में उसका, वो आपको समझना है। और फिर है why do we do things the way we do, कोई एक तरीका जो हम अपनाते हैं वो हम क्यों अपनाते हैं, कुछ लॉजिक होना चाहिए ना। कोई भी चीज एक पर्टिकुलर पैटर्न में अगर आप करते हो तो वो क्यों करते हो, बस पहले पिछले साल किया था तो इस साल भी कर रहे हैं, तो वो ऐसा नहीं होना चाहिए। उसको हर साल आपको जस्टिफाई करना है कि अभी भी रेलेवेंट है क्या, इससे कोई बेटर तरीका तो नहीं है जिससे आप वही चीज कर सकते हो कम टाइम में, कम रिसोर्सेज में, बेटर तरीके से with the use of technology. तो ये सारे सवाल आपको करने हैं। तो ये तीन सवाल कौन से हैं, व्हाट दे डू, ठीक है, क्या करते हैं, वाई दे डू थिंग्स, कोई भी चीज हम क्यों करते हैं, कोई एक पर्टिकुलर एक्टिविटी, कोई पर्टिकुलर स्टेप क्यों करते हैं, और the way we do it, कोई एक पर्टिकुलर तरीके से हम कोई चीज कर रहे हैं तो वो उसी तरीके से क्यों की जाती है, उसका सवाल का जवाब आपको ढूंढना है, ठीक है।
अगर वो सवाल का जवाब मिल रहा है, आज भी वो रेलेवेंट है, आज भी वो सबसे बेस्ट तरीका है, तो आप कंटिन्यू करो, तो कंटिन्यू करो। पर अगर आज उससे बेटर तरीके अगर आ गए हैं, पुराना तरीका जो फॉलो कर रहे थे आज वो आउटडेटेड हो चुका है, उसका कोई मतलब नहीं रहा है, उससे बेटर चीजें आज अवेलेबल हैं, तो आप उसको चेंज करते जाओ, ठीक है। इन सवालों से चीजें आइडेंटिफाई होती हैं कि क्या फालतू की चीजें हम कर रहे हैं, क्या चीजों को हम एलिमिनेट कर सकते हैं, कैसे हम अपना प्रोडक्शन टाइम कम कर सकते हैं, कैसे हम जो स्टेप्स परफॉर्म कर सकते हैं उनको हम रिड्यूस कर सकते हैं, क्योंकि जितना टाइम कम लगेगा, जितने स्टेप्स कम लगेंगे, उतना प्रोडक्ट जल्दी बनेगा, बेटर बनेगा, इंप्रूव बनेगा और कम खर्चे में बनेगा, ठीक है। फिर है क्या प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स हैं। Primary objective of BPR is number one, eliminate redundancies, बराबर। रिडंडेंसीज मतलब डुप्लीकेशंस, वही वही चीजें बार बार कर रहे हैं जिससे कोई वैल्यू एडिशन ही नहीं हो रहा है। तो ऐसे रिडंडेंसीज जो हैं, जो नॉन वैल्यू एडिंग स्टेप्स हैं, उनको हमको एलिमिनेट करना है। सेम फ्यूटाइल लेयर्स, मतलब वही जो ऐसे स्टेप्स हम कर रहे हैं जिससे कुछ वैल्यू एडिशन नहीं हो रहा है, कोई कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं हो रहा है, फाइनल प्रोडक्ट में कुछ हेल्प नहीं हो रही है, कुछ इंप्रूवमेंट नहीं हो रहा है, बस क्योंकि हम पहले ये कर चुके थे हम वो चीजें रिपीट करते हैं, उसको हम सवाल नहीं कर रहे हैं कि उनकी क्या जरूरत है। तो वो होता है फ्यूटाइल। फ्यूटाइल मतलब नॉन वैल्यू एडिंग, जिसका कोई फायदा ही नहीं हो रहा है, ठीक है। रिडंडेंसी यानी डुप्लीकेशंस, तो डुप्लीकेशंस हटाने हैं, नॉन वैल्यू एडिंग स्टेप्स भी हमको हटाना है in the whole process and eliminate the enterprise cost. मतलब ये जो रिडंडेंसीज हैं इनके और फ्यूटाइल लेयर्स हैं, इनका कॉस्ट आपको हटाना है, कॉस्ट को रिड्यूस करना है, कम खर्चे में बेटर प्रोडक्ट आपको बनाना है, ये है बीपीआर। तो दो ऐसे प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स हैं, दो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव्स हैं, क्लियर है। फिर है कि बीपीआर क्या है भाई। BPR is the fundamental rethinking, radical redesign, ठीक है। रेडिकल होना चाहिए, मतलब बहुत फंडामेंटल चेंज होना चाहिए, हल्के मुल्के माइनर इंप्रूवमेंट्स नहीं करने जो हम हर साल करते आते हैं। हमको रेडिकल रीथिंकिंग करनी है, नए सिरे से सोचना है, नए सिरे से आज की टेक्नोलॉजी, आज का जो एनवायरनमेंट है उसके हिसाब से एज if कि आप पहली बार बना रहे हो, ऐसा सोच के आपको बनाना है, ठीक है। बीपीआर इज द फंडामेंटल, ठीक है, aimed at achieving the radical improvements in essential contemporary measures of performance such as cost, quality, service या speed, ठीक है। जो contemporary तरीके होते हैं परफॉर्मेंस मेजर करने के, में से कोई ना कोई फैक्टर में आपको इंप्रूवमेंट लाना है, या तो कॉस्ट रिड्यूस करनी है, या तो टाइम कम लगना चाहिए, बरोबर, या तो क्वालिटी इंप्रूव होनी चाहिए, या तो स्पीड बढ़नी चाहिए, कोई ना कोई एक कॉन्टेम्पररी मेजर में परफॉर्मेंस इंप्रूव होना चाहिए, ठीक है।
फिर है बीपीआर पॉपुलर कब हुआ भाई? 1990s में, ठीक है, 1990s में ये काफी पॉपुलर हो गया। Inspired by an article called as re engineering work don't automate obliterate, an article in the Harvard Business Review, ठीक है, रिव्यू बाय माइकल हैमर, ठीक है, माइकल हैमर ने ये आर्टिकल लिखा था, re engineering work don't automate obliterate. तो ये इससे री इंजीनियरिंग का कंसेप्ट पॉपुलर हो गया इन 1990s, ठीक है। और वो जो प्रोफेसर थे ये मतलब हार्वर्ड में क्या पढ़ाते थे, professor of computer science at MIT, ठीक है, एमआईटी में ये कंप्यूटर साइंस पढ़ाते थे, ठीक है, क्लियर है क्या? फिर कौन से कंपनीज है जिन्होंने स्टार्टिंग स्टार्टिंग में एडॉप्ट किया बीपीआर को, तो आपको ये नाम भी ख्याल में रखने हैं, हॉलमार्क एंड कोडैक, कोडक, कोडैक जो भी कहो, ठीक है। तो हॉलमार्क एंड कोडैक ये दो कंपनीज ने जो उस वक्त मतलब बहुत बड़ी कंपनीज थी, तो उन्होंने ये पहली बार बीपीआर को अपनाया, ठीक है। अब इसमें हर कंसेप्ट में कंपनीज के नाम आएंगे, तो इसका आप टेबल भी बना सकते हो, ठीक है, इसका आप टेबल भी बना सकते हो। चलो बनाते जाते हैं भाई, आ जाओ बनाओ, बोलो बीपीआर, हॉलमार्क, कोडैक, ठीक है, इन्होंने एडॉप्ट किया था। आगे बढ़ते हैं, ईयर्स भी लिख सकते हो, पर ईयर्स पे बहुत ज्यादा क्वेश्चन आए नहीं है, ठीक है। चलो फिर है objectives for entities to opt for BPR, ठीक है, कंपनीज के लिए क्या फायदा है। पहला है बूस्ट इफेक्टिवनेस, ठीक है, इफेक्टिवनेस बढ़ेगा, क्यों? क्योंकि आप रिडंडेंसीज हटा रहे हो, फ्यूटाइल लेयर्स हटा रहे हो, सब हटा रहे हो, तो आपका इफेक्टिवनेस, आपकी एफिशिएंसी इंप्रूव होती है। Boost effectiveness and produced higher quality products for the end consumer, improve efficiency, same effectiveness efficiency बढ़ेगी। कॉस्ट सेविंग, क्योंकि आप लेयर्स हटा रहे हो, कुछ steps non value adding steps हटा रहे हो, तो वो स्टेप परफॉर्म करने में जो भी खर्चा लगता होगा अब वो नहीं लगेगा। हर स्टेप परफॉर्म करने में खर्चा तो लगता ही है, या तो टाइम लगता है, कुछ तो लगता होगा ना, तो वो सब एलिमिनेट हो जाएगा, तो आपका कहीं ना कहीं खर्चा भी बचेगा, कॉस्ट सेविंग होगी in the long run. Provide more meaningful work to employees, बराबर, जो रिडंडेंसीज हैं, जो फालतू के काम है, मैनुअल काम है, रिपीटेटिव काम है, जिसमें दिमाग नहीं लगाना पड़ता, वो सब आप ऑटोमेट कर दो, वो सब आप मशीन के थ्रू करो। और जहां दिमाग लगाना है, डिसीजन मेकिंग है, कॉम्प्लेक्स इश्यूज हैं, वो सब एम्प्लॉइज को दो। तो एम्प्लॉइज को थोड़ा ढंग का काम मिलता है, मैनुअल काम, मैकेनाइज्ड काम, जो बार बार रिपीटेटिव काम है, जिसमें कोई दिमाग नहीं लगाना है, जिसमें एनालिटिकल काम नहीं है, वो सब आप मशीन्स को दे दो। और सोचने समझने, डिसीजन मेकिंग का, कंपैरिजन का, लर्निंग वाला जो काम है वो आप एम्प्लॉइज को दे दो, तो बेटर काम मिलता है एम्प्लॉइज को।
More meaningful work, to be more adaptable and flexible towards the future changes. तो अगर आप बीपीआर हो तो आप कभी भी अपने आप को चेंज कर सकते हो, आप अपने आप को चैलेंज कर सकते हो कि भाई मैं कोई भी चीज को नए सिरे से सोच के फिर से बना सकता हूं, तो आप एडेप्टेबल बन जाते हो, ठीक है। Enable new businesses growth and expansion, ठीक है, इसी से आप ग्रोथ और एक्सपांशन भी कर सकते हो। तो ये फायदे हैं कंपनीज को अगर वो बीपीआर ऑप्ट करते हैं तो। अब ध्यान दो, अब इन्होंने चार पार्ट्स में इसको डिवाइड किया है, फोर स्ट्रैंड टाइपोलॉजी। तो चार क्या प्रोसेसेस में डिवाइड किया है। पहला है कोर प्रोसेस, सारी प्रोसेसेस को, चीजों को डिवाइड किया है कि पहला है कुछ ना कुछ ऐसे प्रोसेसेस होते हैं जो कोर होते हैं, कोर यानी एकदम फंडामेंटल, जिसके बिना वो काम हो ही नहीं सकता। तो पहले आप कोर प्रोसेसेस को आइडेंटिफाई करो। फिर कुछ ऐसे प्रोसेसेस होते हैं जो सिर्फ सपोर्ट करते हैं, सपोर्टिंग प्रोसेसेस होते हैं, उनको आप आइडेंटिफाई करो। फिर है बिजनेस नेटवर्क प्रोसेस, जो कनेक्टेड है, ऐसे स्टेप्स हैं जो अदर चीजों को भी अफेक्टेड है या अदर चीजों से कनेक्टेड है, कॉमन चीजें हैं। और फिर है मैनेजमेंट प्रोसेसेस, ऐसे कुछ प्रोसेसेस जो मैनेजमेंट करती है। तो ऐसे चार प्रोसेसेस में आप डिवाइड कर दो, core process, support process, business network process और मैनेजमेंट प्रोसेस, ठीक है। इसके एग्जाम्पल्स भी आते हैं मॉड्यूल में, आई थिंक दिए हुए हैं, मैं बता देता हूं, ये है, ठीक है, एग्जाम्पल्स भी देख लो, आ सकता है। तो कोर प्रोसेस का एग्जाम्पल है, देखो ऑर्डर फुलफिलमेंट प्रोसेस, मतलब मैन्युफैक्चरिंग का जो मेन ये है, यानी ऑर्डर का मतलब क्या है भाई, सर्विस भी हो सकती है, प्रोडक्ट भी हो सकता है। तो मेन जो आपका काम है प्रोडक्ट बनाना, सर्विस डिलीवर करना, उसका जो फुलफिलमेंट का जो प्रोसेस है, मतलब जो बेसिक मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है, वो आपके कोर प्रोसेस होते हैं, ठीक है। ऑर्डर फुलफिलमेंट प्रोसेस, आपको ऐसे एग्जाम्पल ख्याल में रखने हैं, ठीक है। ऑर्डर फुलफिलमेंट प्रोसेस, ठीक है, ऑर्डर फुलफिलमेंट प्रोसेस। फिर आते हैं सपोर्ट प्रोसेस क्या क्या होते हैं, तो दिया है देखो आईटी, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी, फिर आपका financial systems, human resource systems, ठीक है, ये सब सपोर्ट करते हैं। ये कोर थोड़ी है, ये थोड़ी प्रोडक्ट बनाते हैं, ये प्रोडक्ट बनाने में, सर्विस डिलीवर करने में हेल्प करते हैं, अपने आप में ये कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो IT, financial systems and HR system, ये सारे सपोर्ट प्रोसेसेस होते हैं। फिर है बिजनेस नेटवर्क प्रोसेस, तो उसमें एग्जांपल आते हैं आपके processes which extend beyond the boundaries of organization into other organization such as supplier and customers. आए ख्याल में कि जो प्रोसेस ऐसा है जो कनेक्टेड है, जैसे ऑर्डर लेना, ऑर्डर लेना, कस्टमर से फॉलो अप करना, रिमाइंडर्स देना, सप्लायर आपको नोटिसेस देगा, आपको रिमाइंडर्स देगा, तो समझ रहे हो। तो ये जो कस्टमर्स और सप्लायर से आप डे टू डे कम्युनिकेशन करते हो, प्रोसेसेस करते हो, वो सारे नेटवर्क प्रोसेस में आते हैं। और फिर है मैनेजमेंट प्रोसेसेस, तो ये सब पूरा जो है strategy formulation, strategy development, direction setting and managing the organisation, ये सारे जो प्रोसेसेस होते हैं ये मैनेजमेंट प्रोसेस होते हैं। क्लियर है? तो ध्यान देना, एग्जाम्पल्स नोट करते जाना, ठीक है।
चलो, तो चार में डिवाइड किया है, फोर स्ट्रैंड टाइपोलॉजी। अब क्या प्रॉब्लम्स हैं? बीपीआर बहुत अच्छा है, बहुत फायदे हैं, सबके लिए फायदे हैं, पर इसमें क्या ड्रॉबैक्स हैं? नंबर वन, रेजिस्टेंस, बरोबर, क्योंकि ये चेंज मैनेजमेंट टूल है। चेंज जहां भी होगा, रेडिकल चेंज होगा, फंडामेंटल चेंजेस आप कर लोगे तो वो रेजिस्ट होगा ही होगा, ठीक है। अचानक से आप कहोगे कि ये तरीका नहीं, अब ऐसा करना है, तो एम्प्लॉइज रेजिस्ट करेंगे, ठीक है, क्योंकि उनको एक्स्ट्रा पैसा थोड़ी मिल रहा है, उनको और सीखना पड़ेगा, उनको और हार्डवर्क करना पड़ेगा। तो जब भी बिना कुछ सैलरी बढ़े आप कुछ नया एक्स्ट्रा काम करवाओगे तो वो रेजिस्टेंस उसमें होगा ही होगा। तो employees resistance towards change, communication breakdown, बराबर, कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम हो सकता है, लोग अगर नाराज हैं, काम नहीं कर रहे हैं, सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, तो कम्युनिकेशन में भी बहुत ज्यादा इशू होता है। और फिर है turnover, personal turnover during transition, लोग जॉब छोड़ के चले जाते हैं, नाराज है ना, रेजिस्टेंस है, तो रेजिस्टेंस है मतलब नाटक तो कर ही रहे हैं वो लोग, पर जो लोग बहुत ही नाराज हैं, बात ही नहीं कर रहे हैं, तो उनको आपको निकालना भी पड़ सकता है, या वो खुद जॉब छोड़ के भी जा सकते हैं। तो टर्नओवर बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, लोग आते जाते रहते हैं, तो उससे भी हमारा जो प्रोसेस है वो स्लो हो जाता है और हायरिंग करने में भी एक्स्ट्रा खर्चा लग जाता है, तो वो भी हमारा ड्रॉबैक है। तो तीन ऐसे ड्रॉबैक्स हैं, employees resistance to change, communication का प्रॉब्लम जो है, कम्युनिकेशन ब्रेकडाउन, और फिर है turnover, personal turnover during transition. तीन ऐसे ड्रॉबैक्स हैं। अब आते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट पे, स्टेप्स, ठीक है, इस पे क्वेश्चन आता है, steps for BPR, steps for BPR, आ जाओ। तो D I S F I, D I S F I, ठीक है, डिफाइन, डिफाइन करो आपका ऑब्जेक्टिव, कस्टमर की नीड्स आइडेंटिफाई करो, क्योंकि प्रोडक्ट क्यों बन रहा है, सर्विस क्यों बन रहा है, कस्टमर नीड सेटिस्फाई करने के लिए। हर प्रोडक्ट का एंड गोल क्या है, to satisfy the need of the consumer. तो कंज्यूमर की नीड क्या है, ये प्रोडक्ट क्यों बन रहा है, सर्विस क्यों डिलीवर की जा रही है, क्या हमारा एंड टारगेट है, वो आप आइडेंटिफाई करो। फिर स्टडी करो एग्जिस्टिंग प्रोसेस कि हम अभी तक क्या कर रहे हैं, उसमें से क्या चीजें हैं जो हम कंटिन्यू कर सकते हैं, तो स्टडी करो एग्जिस्टिंग प्रोसेस, और फिर रीडिजाइन फॉर्मुलेट करो, formulate the redesign business plan या स्ट्रेटेजी, और फिर है इंप्लीमेंट द रीडिजाइन। आ रहा है ख्याल में? तो क्या है D I S F I, design, identify, study existing process, formulate the new redesign, implement the redesign. D I F, D I S F I, D I S F I, ठीक है, क्या है? Define the framework, identify the customer needs, study the existing process, formulate F, formulate the redesign, implement the redesign. ठीक है, बहुत सिंपल है। चलो बढ़े आगे।
तो ये हो गया आपका बीपीआर का स्टेप्स। क्लियर है? तो ये पूरा हमारा एक टॉपिक हुआ, ठीक है। इसमें क्या क्या था, अदर नेम्स थे, फिर इसमें जो पंच वर्ड्स हैं, ठीक है, radical rethinking, radical redesign, fundamental rethinking, ठीक है, और कोई ना कोई कॉन्टेम्प्रेरी मेजर्स में आपको इंप्रूवमेंट होना चाहिए, कॉस्ट, क्वालिटी, टाइम, स्पीड, ठीक है, ये सब में सर्विस में आपको ये सब में फायदा होना चाहिए। फिर कौन सी कंपनीज ने अडॉप्ट किया, हॉलमार्क एंड कोडैक। फिर ये पॉपुलर कब हुआ, नाइनटीन नाइंटीज़। किसने ये आर्टिकल लिखा था, माइकल हैमर, और ये कहाँ पढ़ाते थे, कंप्यूटर साइंस पढ़ाते थे एट एमआईटी, ठीक है। फिर ऑब्जेक्टिव्स और लिमिटेशंस, फिर चार में इन्होंने फोर स्ट्रैंड टाइपोलॉजी बनाई थी, और चार क्या था, core, support, business network, management, चार में इन्होंने डिवाइड किया था। और चैलेंज भी है इसमें, वो भी एक पॉइंट है, बाय फोल्ड चैलेंज, मतलब टू चैलेंजेस हैं इसमें। एक है टेक्निकल, क्योंकि रीडिजाइन है, टेक्नोलॉजी ड्रिवन है, तो टेक्निकल इश्यूज तो आपको आएंगे ही कि कैसे कम टाइम में करें, कैसे ये स्टेप्स को एलिमिनेट करके डायरेक्टली करें, तो री इंजीनियरिंग हो रही है तो टेक्निकल तो एक प्रॉब्लम आएगा ही आएगा। दूसरा है सोशो कल्चरल, मतलब एम्प्लॉइज का जो एक सेटबैक आता है, एम्प्लॉइज से जो आपको रेजिस्टेंस मिलता है उसको कहा जाता है सोशो कल्चरल, कि एम्प्लॉइज को एक आदत है, एम्प्लॉइज को एक आदत है एक पर्टिकुलर स्टेप करने की, वो हैबिचुअल है, सालों से वो एक स्टेप एक चीज कर रहे हैं, कंफर्टेबल हो गए हैं। अब आप अचानक से बोलोगे नहीं अब नहीं ऐसा करना है, तो वो रेजिस्टेंस आएगा, उसी को कहते हैं सोशो कल्चरल इशू, ठीक है। तो ऐसे दो आपको प्रॉब्लम्स जाते हैं, एक है टेक्निकल इश्यूज एंड एक है सोशो कल्चरल इश्यूज। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। फिर है सेकंड बेंचमार्किंग। बेंचमार्किंग, ठीक है, बेंचमार्किंग। तो बेंचमार्किंग बेसिकली क्या है कि आपकी इंडस्ट्री में जो भी बेस्ट है आप डायरेक्टली अपने आप को उनसे कंपेयर करो, आप कोई चीज कैसे कर रहे हो, वो लोग कैसे कर रहे हैं, वन टू वन कंपेयर करो, कैसे वो हर चीज आपसे बेटर कर रहे हैं, उनका पूरा प्रोसेस समझो और वैसे का वैसा आप भी करने की कोशिश करो। तो आप भी जो भी बेस्ट है वैसा प्रोडक्ट बनाओगे, वैसी सर्विस दोगे, वैसा कस्टमर सेटिस्फेक्शन दोगे, तो आप भी बेस्ट बन जाओगे। तो ये अप्रोच, ये थिंकिंग को कहते हैं बेंचमार्किंग। तो आपको एक बेंचमार्क ढूंढना है जो भी इंडस्ट्री में बेस्ट है, जो भी आपके जैसा काम कर रहा है और आपसे बेहतर काम कर रहा है, पूरी इंडस्ट्री में बेहतर काम कर रहा है, उनके पूरे वन टू वन चीजों को आप कंपेयर करो। तो आपको कहां बेहतर होना है पहले आप वो आइडेंटिफाई करो। काई की बेंचमार्किंग करोगे, क्या मतलब आपको क्या सीखना है, तो वो पहले वो सोचना है। तो उसके हिसाब से थ्री टाइप्स ऑफ बेंचमार्किंग होती है। स्ट्रेटेजिक बेंचमार्किंग, कि आपको स्ट्रेटेजी कंपेयर करनी है कि जो भी इंडस्ट्री में बेस्ट है वो कैसे स्ट्रेटेजी बनाता है, मैं कैसे स्ट्रेटेजी बना रहा हूं, तो स्ट्रेटेजिक बेंचमार्किंग हम कर सकते हैं। प्रोसेस बेंचमार्किंग कर सकते हैं, आए ख्याल में। और एक और है परफॉर्मेंस बेंचमार्किंग कर सकते हैं। ऐसे तीन चीजें आप वन टू वन कंपेयर कर सकते हो, स्ट्रैटेजी, प्रोसेसेस और performance. Strategy, processes, performance, strategy, processes, performance, ये तीन टाइप के बेंचमार्किंग होते हैं। ठीक है, चलो लेट्स स्टार्ट। तो बेसिकली ये क्या है, एक कंपैरिजन का टूल है, अ टूल फॉर कंपैरिजन। ठीक है, आप अपने आप को इंडस्ट्री के या पूरे कंट्री में या पूरे उस फील्ड में जो भी बेस्ट है उससे आप कंपेयर कर रहे हो। That's a basically a tool of comparison. फिर है finding and implementing the best business practices. ठीक है, पहले आपको ढूंढना पड़ेगा कि बेस्ट कौन है और फिर उससे समझ के वो चीज को अपने बिजनेस में इंप्लीमेंट करना पड़ेगा, तब जाके ड्रास्टिक इंप्रूवमेंट आप कर पाओगे। Use to compare the performance of the business processes, products of the company with that of the best performances of the other companies inside or outside the industry which the company is a part of. तो पहली कंपनी कौन थी जिसने इंट्रोड्यूस किया? Xerox. Xerox introduce the process benchmarking technique. ठीक है, प्रोसेस बेंचमार्किंग इन्होंने लाई थी। ठीक है, चलो आगे बढ़े। फिर पूरी हिस्ट्री दी है, आपको याद करना पड़ेगा कि पहला, सबसे पहला इंजीनियरिंग आया था रिवर्स बेंचमार्किंग, रिवर्स इंजीनियरिंग, तो वो है 1950 से लेके 1975 तक चला। फिर कॉम्पिटिटिव बेंचमार्किंग आया 1976 से 1986। फिर प्रोसेस बेंचमार्किंग आया 82 टू 86। स्ट्रेटेजिक बेंचमार्किंग आया 88 से अभी तक, और फिर एक ग्लोबल बेंचमार्किंग आया 1993 से अभी तक। तो ये हिस्ट्री रही है बेंचमार्किंग की। इसमें मैच द पेयर्स भी आ सकते हैं, प्योरली मगअप करना है और कोई आपके पास ऑप्शन नहीं है। ठीक है, तो रिवर्स इंजीनियरिंग 50 टू 75, कॉम्पिटिटिव 76, देखो ओवरलैपिंग हो रही है, 75 के बाद 76, तो कनेक्टेड वाले याद रखो। ठीक है, कि सबसे पुरानी कौन सी थी, रिवर्स फिफ्टीज। ठीक है, ऐसे आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। फिफ्टीज, फिफ्टीज वाली जो भी है वो मतलब रिवर्स इंजीनियरिंग है, सबसे पहले जो आई थी। फिर सबसे लेटेस्ट जो है ग्लोबल बेंचमार्किंग 1993 से अभी तक, तो ये ऐसे एक्सट्रीम वाले पहले याद कर लो। फिर रिवर्स इंजीनियरिंग के बाद क्या आया था, कॉम्पिटिटिव बेंचमार्किंग, तो वो 75 तक था, तो 76 से ये आ गई, तो कनेक्शन में आप याद रख लोगे 76 टू 86। फिर प्रोसेस उसी के बीच में आ गया 82 टू 86, और स्ट्रेटेजिक बेंचमार्किंग आया 1988 से आगे तक। ठीक है, दो चार बार पढ़ोगे दिमाग लग जाएगा। ठीक है, चलो बढ़े आगे। फिर मैंने बताया आपको types, major types of benchmarking, three types हैं, यानी क्या चीज आप कंपेयर करोगे, व्हाट, बेंचमार्किंग ऑफ व्हाट, क्या, क्या बेंचमार्किंग करोगे, ठीक है। तो पहला है स्ट्रैटेजी, आप बेंचमार्क कर सकते हो। स्ट्रैटेजी क्यों बनाते हैं कि हम कैसे मार्केट में कॉम्पीट करेंगे, हमारा कॉम्पिटिटिव एडवांटेज क्या होगा। तो बेस्ट जो भी इंसान है वो कैसे स्ट्रैटेजी बना रहा है, क्या बेस्ट स्ट्रैटेजी है मार्केट में, वो आप आइडेंटिफाई करो, ठीक है। तो आप स्ट्रैटेजिक बेंचमार्किंग कर सकते हो। This type of benchmarking is used to identify the best way to compete in the market, जो कि स्ट्रैटेजी का काम होता है। फिर है परफॉर्मेंस बेंचमार्किंग। आप परफॉर्मेंस को कंपेयर कर सकते हो कि कोई प्रोडक्ट है, कोई सर्विस है, आपकी क्वालिटी कैसी है, उनकी क्वालिटी कैसी है, क्यों वो बेस्ट हैं, क्या वो कैसे प्रोडक्ट बनाते हैं, कैसे वो सर्विस को डिलीवर करते हैं, पूरा आप परफॉर्मेंस को कंपेयर करो, ठीक है। अब परफॉर्मेंस कैसे आता है, प्रोडक्ट अच्छा कैसे बनता है, प्रोसेस से। तो कहीं ना कहीं परफॉर्मेंस से ही प्रोसेस बेंचमार्किंग बनता है, क्योंकि जो भी आपका परफॉर्मेंस है that is because of the processes you follow, ठीक है। तो परफॉर्मेंस बेंचमार्किंग आप कर सकते हो। Performance benchmarking determines how strong a company's product और service are when compared to the competition, ठीक है। आपके प्रोडक्ट सर्विसेज कितने अच्छे हैं, quality wise, service level wise कितने अच्छे हैं, वो आप परफॉर्मेंस कंपेयर कर सकते हो। परफॉर्मेंस की बेंचमार्किंग कर सकते हो कि मुझे भी ऐसी ही क्वालिटी का, ऐसे फीचर्स का प्रोडक्ट बनाना है या ऐसे सर्विस लेवल का सर्विस देना है, ठीक है। और फिर है आप कोई इंडिविजुअल प्रोसेस में अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है, अब जरूरी नहीं है ना कि आप पूरा प्रोडक्ट स्टडी करो, मतलब आपको बेसिकली क्या प्रॉब्लम है वहीं से स्टार्ट होता है कि अगर मुझे कोई एक पर्टिकुलर स्टेप में ही प्रॉब्लम हो रहा है तो मैं उसी प्रोसेस को ही कंपेयर करूंगा ना भाई। जबरदस्ती पूरा परफॉर्मेंस, सारे स्टेप्स ओवरऑल लेवल पे क्यों मैं कंपैरिजन करूं? तो डिपेंड करता है आपको प्रॉब्लम कहाँ है। पूरे बिजनेस में ही आपको प्रॉब्लम है, आपको मजा नहीं आ रहा, तो आप पूरे इसको भी कंपेयर कर सकते हो। आपको लगता है बाकी चीजें हम अच्छी कर लेते हैं, बस हम एक या दो चीजों में ही थोड़ा सा हमारा एक्सपर्टीज नहीं है या हमारा ग्रिप नहीं है, तो आप उसका सिर्फ बेंचमार्किंग कर सकते हो। तो it all depends on the need, need क्या है, तो आप प्रोसेस बेंचमार्किंग भी कर सकते हो। It requires to look at other companies that engage in similar activities and to identify the best practices that can be applied to your own processes in order to improve them. It usually derives from the performance benchmarking. ठीक है, तो प्रोसेस बेंचमार्किंग परफॉर्मेंस बेंचमार्किंग से ही बनती है, क्योंकि परफॉर्मेंस प्रोसेसेस से ही आता है, ठीक है। चलो, तो याद रहेगा SPP, strategic performance process, strategic performance process, strategic performance process. तीन टाइप के बेंचमार्किंग होते हैं इसमें, क्योंकि आपको क्या पूछा जाएगा, which of the following is not a type of benchmarking. तो आपको बीच में जो अपन अभी आगे पढ़ने वाले हैं अप्रोच कोई बीच में घुसा दिया जाएगा तो आपको कंफ्यूजन हो जाएगा, ठीक है। तो तीन नाम एग्जैक्टली आपको पता होने चाहिए, strategic performance process, strategic performance process, ठीक है। तीन टाइप्स हैं, बाकी जो भी नाम है वो सब अप्रोचेस है, ठीक है, कि कैसे आप बेंचमार्किंग करोगे।
क्या और कैसे अलग अलग है, ठीक है। तो अब आते हैं approaches, approaches of benchmarking, approaches to benchmarking. तो पहला है कि किससे बेंचमार्किंग करोगे, किससे बेंचमार्किंग करोगे। तो एक है इंटरनल, एक है एक्सटर्नल। इंटरनल मतलब खुद से नहीं, अगर आप एक multi product, multi service, multi divisional, multi departmental type के बिजनेस हो, मतलब आप बहुत जायंट हो, मल्टी बिजनेस हो, बहुत ज़्यादा बिजनेसेस हैं आपके, टाटा ग्रुप है, रिलायंस ग्रुप है, अडानी ग्रुप है, ये जो बड़े बड़े ग्रुप्स हैं बहुत सारे हैं, ठीक है। तो ये अपने आप में ही मल्टीपल बिजनेसेस चलाते हैं। तो आप घर के घर में अंदर ही अंदर में आप उसमें भी कंपैरिजन कर सकते हो ना कि मेरे ही बिजनेस में, मेरे ही ग्रुप में कौन मेरे से बेटर परफॉर्म कर रहा है, क्योंकि इंटरनल में थोड़ी हेल्प मिल जाती है, क्योंकि इंटरनल में कंपटीशन नहीं होती है, डेटा शेयरिंग आसानी से हो जाती है। अगर आप अपने कॉम्पिटिटर से कंपेयर कर रहे हो तो आपको डेटा नहीं मिल पाता, अंदर की इंफॉर्मेशन निकालना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि वो एक्चुअल कॉम्पिटिटर है। विद इन द कंपनी थोड़ा आसान हो जाता है, डेटा शेयरिंग में आपको हेल्प बहुत ज्यादा मिल जाती है और आप कॉपी पेस्ट करके जल्दी से उसको इंप्लीमेंट कर सकते हो। तो अगर आप अपने ही ग्रुप के अंदर, ग्रुप कंपनी या ग्रुप डिवीजन में ही कंपैरिजन कर रहे हो तो that is called as internal benchmarking. In large organization that have operations in multiple geographical locations within or outside the national and regional boundaries, or organizations having plentiful products and services duplicating functions, बराबर, अलग-अलग प्रोडक्ट के लिए सेम फंक्शंस हैं, तो एक कम परफॉर्म कर रहा है, एक ज्यादा परफॉर्म कर रहा है, तो कंपेरेबल फंक्शंस हैं, प्रोसेसेस हैं, usually perform among, uh, usually performed among the different teams, business units और divisions of the same organization. तो मल्टी प्रोडक्ट, मल्टी डिविजनल आपका बिजनेस है, तो आप अंदर ही अंदर अपने ही बिजनेसेस, अपने ही प्रोडक्ट्स में कंपैरिजन कर सकते हो। फिर है एक्सटर्नल, और उसी का एक और पार्ट है कॉम्पिटिटिव बेंचमार्किंग। एक्सटर्नल बेंचमार्किंग होती है कि आपकी कंपनी के बाहर कोई भी, अब आपकी इंडस्ट्री वाला हो या इंडस्ट्री के भी बाहर वाला हो, जैसे अगर मैं बैंक हूं तो मैं कोई ना कोई बैंक से ही कंपेयर करूंगा ना, तो अगर मैं बैंक को एक बैंक से कंपेयर कर रहा हूं तो वो होती है कॉम्पिटिटिव बेंचमार्किंग, क्योंकि वो सेम इंडस्ट्री का है। कंपटीशन किससे होती है? सेम इंडस्ट्री वालों से होती है ना, तो वो होती है कॉम्पिटिटिव बेंचमार्किंग। और एक्सटर्नल बेंचमार्किंग क्या बोलता है? किसी से भी कंपेयर कर सकते हो। अगर आप बैंक हो, आप इंश्योरेंस वाले से कंपेयर करो, आप किसी से भी कंपेयर करो, तो आउटसाइड योर फर्म किसी से भी अगर आप कंपेयर कर रहे हो, whether it is within the industry और आउटसाइड द इंडस्ट्री, तो उसको आप कहते हो एक्सटर्नल। आपके बाहर जो भी है पूरा स्कोप जो है वो होता है एक्सटर्नल। उसी के अंदर फिर अगर आप विद इन इंडस्ट्री कंपेयर कर रहे हो तो उसको कहते हैं कॉम्पिटिटिव बेंचमार्किंग। तो competitive benchmarking is a part of external benchmarking, ठीक है।
क्लियर है क्या? तो कॉम्पिटिटिव बेंचमार्किंग क्या है? विद इन द इंडस्ट्री, क्योंकि कॉम्पिटिटर्स जो होते हैं वो विद इन द इंडस्ट्री होते हैं। और फिर एक्सटर्नल वाले क्या है? दोनों, बोथ इनसाइड और आउटसाइड द इंडस्ट्री, वो कोई भी हो सकता है। इंटरनल छोड़ के, मतलब अपने ही ग्रुप कंपनीज को छोड़ के बाहर वालों से अगर आप कंपेयर कर रहे हो तो वो होता है एक्सटर्नल। अब वो विथ या आउटसाइड, विद इन और आउटसाइड हो सकते हैं। फिर है कि कंपैरिजन कैसे करोगे, बेंचमार्किंग कैसे करोगे, काय का बेंचमार्किंग करोगे, ठीक है। तो उसमें भी दो होते हैं। पहला होता है फंक्शनल, तो फंक्शन टू फंक्शन कंपैरिजन करो, फंक्शन टू फंक्शन कंपैरिजन करो। भाई मैं मार्केटिंग कैसे कर रहा हूं, वो मार्केटिंग कैसे कर रहे हैं, मैं फाइनेंस कैसे संभाल रहा हूं, वो फाइनेंस कैसे संभाल रहे हैं, मेरा लॉजिस्टिक्स कैसा है, उनका लॉजिस्टिक्स कैसा है। तो फंक्शन टू फंक्शन आप कंपेयर कर रहे हो तो वो भी एक अप्रोच होती है functional benchmarking. Managers of functional department find it useful to analyze how well their functional area performs compared to the functional areas of the other companies. और फिर है जेनरिक बेंचमार्किंग। जेनरिक बेंचमार्किंग मतलब कोई भी प्रोसेस और किसी से भी। जेनरिक, जेनरिक मतलब आप बाइंडेड नहीं हो, आप बाइंडेड नहीं हो, आप किसी से भी कंपैरिजन कर सकते हो। और क्या कंपेयर करोगे? प्रोसेस, ठीक है। तो ये प्रोसेस का ही अप्रोच है, ऊपर जो हमने पढ़ा ना, प्रोसेस बेंचमार्किंग में ही, प्रोसेस बेंचमार्किंग में ही जेनरिक बेंचमार्किंग की जाती है, ठीक है। ध्यान दो, generic benchmarking refers to comparison which focus on excellent work process, कि ये काम कौन सबसे बेस्ट कर रहा है। अब वो कोई भी हो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो इनसाइड है, आउटसाइड है, नेशनल है, इंटरनेशनल है, कोई फर्क नहीं पड़ता। ये स्टेप, ये प्रोसेस सबसे बेस्ट कौन करता है, तो मैं जेनरिक बेंचमार्किंग कर रहा हूं, मेरा कोई दायरा नहीं है, कोई लिमिटेशन नहीं है, ठीक है। तो ओपनली अगर आप सोच रहे हो तो वो होता है जेनरिक बेंचमार्किंग, ठीक है, rather than on the business practices of a particular organisation. आप पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन पे ध्यान नहीं दे रहे हो, आप एक स्टेप पकड़ रहे हो और देख रहे हो कि ये ऐसा काम और कौन-कौन करता है और सबसे बेस्ट कौन करता है, ठीक है। तो चार अप्रोचेस हैं, दो तो आसान है, इंटरनल, एक्सटर्नल, फिर है फंक्शनल और जेनरिक। फंक्शन टू फंक्शन या जेनरिक बेंचमार्किंग आप कर सकते हो, ठीक है। क्लियर है क्या? क्लियर है क्या? ठीक है, चलो बढ़े आगे। अब सिंपल चीजें बोलो, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस, ठीक है। क्या फायदा है? Easy to understand and use, ठीक है, कंपेयर करना आसान होता है, खुद से इंजीनियरिंग करना या सिर्फ कंपेयर करना, ठीक है, कंपेयर करने की तो इंसान की आदत होती है, तो ये आसान लगता है अपन को, तो easy to understand and use. If properly done it's a low cost activity that offers huge gain, क्योंकि आपको रिसर्च नहीं करनी है, आपको टेक्नोलॉजी बनानी नहीं है, आपको सिर्फ कंपेयर करना है। फिर है brings innovative ideas, provides an insight of how other companies do their operation and processes. तो आपको एक इंसाइट आता है, आपको नॉलेज आता है कि बाकी लोग क्या कर रहे हैं कोई एक पर्टिकुलर चीज पे। अवेयरनेस आती है कॉस्ट और लेवल ऑफ परफॉर्मेंस की अपनी एज कंपेयर टू राइवल्स की, हम उनके मुकाबले कहां स्टैंड करते हैं ये भी आपको पता चलता है। फिर है facilitate cooperation between teams, units and division. अगर आपको कोई बेंचमार्किंग करनी है तो एक ये मोटिवेटिंग फैक्टर होता है कि हमको ऐसा बनना है, हमको इसको बीट करना है, तो एक कोऑपरेशन डेवलप होता है टीम्स में, एक मोटिवेशन बिल्डअप हो जाता है कि उनको एक कॉमन कुछ पर्पस मिल गया, उनके लिए एक कॉमन गोल है, तो ये फायदा हो जाता है जब भी कोई कॉमन गोल आपको मिल जाता है। फिर है नुकसान कि ये बहुत मुश्किल है आइडेंटिफाई करना एक बेंचमार्किंग पार्टनर, आए ख्याल में, तो आइडेंटिफाई करना ही मुश्किल है क्योंकि वो सही बेंचमार्किंग पार्टनर नहीं मिला, गलत इंसान से कंपेयर करोगे तो फिर पूरा वेस्ट हो जाएगा, ठीक है। तो एक सही बेंचमार्किंग पार्टनर आइडेंटिफाई करना सबसे बड़ा चैलेंज है। फिर कहीं कहीं एक मेट्रिक असाइन करना मुश्किल है कि मेजर कैसे करें, परफॉर्मेंस है, कुछ प्रोसेस है, इसको मेजर करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो काफी स्टेप्स, काफी प्रोसेसेस, काफी एलिमेंट्स ऐसे होते हैं जिनको मेजर करना थोड़ा मुश्किल है। अब मेजर ही नहीं कर पाए तो कंपेयर कैसे करोगे, इंप्रूव कैसे करोगे? तो फंडामेंटल चीज होती है मेजर करना, तो वो मेजर करना कहीं कहीं मुश्किल हो जाता है, तो उस वजह से आप बेंचमार्किंग ही नहीं कर पाते हो। फिर ये इतना कॉम्प्लेक्स हो जाता है कि काफी बार आपको कंसल्टेंट हायर करना है, काफी टेक्निकल चीजों में आप खुद कंपैरिजन नहीं कर पाते हो, तो आपको कंसल्टेंट हायर करना पड़ता है, तो ये काफी कॉस्टली हो सकता है। Initial cost are huge, compare करना प्रोसेस बहुत टाइम कंज्यूमिंग है, बहुत पैसा लगता है। फिर यस फायदा भी होता है बट कॉस्ट बहुत ज्यादा इन्वॉल्व है, तो छोटे मोटे कंपनीज नहीं कर सकते। और फिर है managers often resist to changes, ये तो हर जगह है, ये हर जगह है, कहीं भी आप चेंज करोगे तो रेजिस्टेंस वाला पॉइंट कॉमन आपको मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट पॉइंट पे ध्यान दो, बेंचमार्किंग व्हील, इस पे भी क्वेश्चन आता है, इसका भी आप अलग से एक टेबल बना सकते हो। बीपीआर का स्टेप्स, ये स्टेप, उसके स्टेप, इसके स्टेप, सारे स्टेप टोटल पूरे आपके एसएम में 10 से 12 स्टेप्स हैं, 10 से ज़्यादा, 10 से 12 टॉपिक्स हैं जिसमें स्टेप्स हैं। एक जगह लिख लो, बार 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 पढ़ लो, कुछ शॉर्टकट बना लो, एब्रीविएशन बना लो, हो जाएगा याद, ठीक है। और एक आध एक आध आता है बीच में, ठीक है। तो बेंचमार्किंग व्हील आपको ख्याल में रखना है। बोलो, P F C A I, P F C A I, ठीक है। सबसे पहला है प्लान, प्लान करो, फिर है ढूंढो, प्लान करो कि क्या बेंचमार्क करना है, क्या अप्रोच या जो भी है, पहले आप पूरा प्लान कर लो। कुछ समझ में आ रहा है? टाइप और फंक्शन अप्रोच आप ये बना लो, फिर ढूंढो बेंचमार्किंग पार्टनर, फिर है डेटा कलेक्ट करो, बरोबर, और फिर एनालाइज करो कि हमारा, हम क्या कर रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं, एनालाइज करो और फिर अपने आप को इंप्रूव करो, ठीक है। तो क्या क्या है? P F C A I, P F C A I, ठीक है, प्लान, फाइंड, कलेक्ट, एनालाइज, इंप्रूव, ठीक है, तो हो जाएगा। पी एफ सी ए आई ऐसा माइंड में रखो, आ जाएगा, ठीक है, पी एफ सी ए आई। तो ये है आपका बेंचमार्किंग व्हील, फाइव स्टेजेस हैं, फाइव स्टेज बेंचमार्किंग व्हील है जो इन्होंने बनाया है, ठीक है। तो ये था हमारा सेकंड टॉपिक बेंचमार्किंग, ठीक है। सब पॉज करके थोड़ा खुद भी पढ़ते जाना, ठीक है। अपन ये बनाते जा रहे हैं, कंपनी के नाम मैं आपको बना के दे रहा हूं, ये भी आपको लिखते जाने। चलो अब थर्ड टॉपिक पे आते हैं, टीक्यूएम, टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, ठीक है, टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। चलो लेट्स स्टार्ट। तो ये कंसेप्ट दिया था W Edward Deming, W Edwards Deming ने ये कंसेप्ट दिया था। ओरिजिनली ये नाइनटीन फिफ्टीज में आया, पर पॉपुलर हुआ नाइनटीन एटीज में, अर्ली नाइनटीन एटीज में पॉपुलर हुआ। ओरिजिनली ये कहां से आया था? जापान, ठीक है, आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू, नाइनटीन फिफ्टीज, मतलब आफ्टर वर्ल्ड वॉर टू ही है, ठीक है। तो लिख सकते हो। अब इसमें कंपनी का भी नाम आएगा, ठीक है, कंपनीज, ठीक है। तो इसमें मैं लिखते जाता हूं, चलो फोर्ड मोटर, ठीक है, कंपनीज का पूरा लिस्ट है, Ford Motors, Philip semiconductor, S G carbon motor, ठीक है, फोर्ड, टोयोटा, फिर है फिलिप्स सेमीकंडक्टर जो मोटर कार से रिलेटेड है, सेमीकंडक्टर्स, एसजीएल कार्बन, और एक है मोटोरोला, ठीक है। कंपनीज ने टीक्यूएम एडॉप्ट किया था, ठीक है। अब इंसानों के नाम की भी आप लिस्ट बना सकते हो, ठीक है। सब आप पढ़ते पढ़ते ही आपको अगर क्लिक हो गया तो आप बना सकते हो, ठीक है। जहां जहां इंसानों के नाम है आप वो भी एक जगह बना सकते हो, ठीक है। डब्ल्यू एडवर्ड्स डेमिंग ने ये कंसेप्ट दिया था, जापान में पहली बार ये यूज किया गया था, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं। तो मेन फोकस क्या है? Main focus of TQM was and is continuous quality improvement. ठीक है, इनका बोलना है कि ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है, ये कोई वन टाइम एक्टिविटी नहीं है, एक बार इंप्रूवमेंट कर लिया फिर सो गए, ऐसा नहीं है। कंटिन्यूअसली थोड़ा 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 आपको क्वालिटी में इंप्रूवमेंट करना है, तो आप धीरे धीरे बहुत आगे पहुंच जाओगे। तो क्वालिटी इंप्रूवमेंट करना है और वो भी कंटिन्यूअस। ठीक है, continuous quality improvement in the areas of products, service, employer employee relations, consumer business relations. ठीक है, अलग अलग डायमेंशंस में आपको इंप्रूवमेंट करते जाना है। और टोटल का मतलब क्या है? टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, नाम में ही है ना, क्वालिटी मैनेजमेंट है तो क्वालिटी का ही होगा। टोटल का मतलब क्या है? तो टोटल मतलब हर चीज, हर चीज की क्वालिटी। टोटल क्वालिटी मतलब हर चीज की क्वालिटी, काई की काई की क्वालिटी, हर प्रोसेस की, हर जॉब की, हर रिसोर्स की, हर आउटपुट की, हर पर्सन की, हर टाइम की, हर प्लेस की, मतलब टोटल हर चीज जो भी आप कर रहे हो उन सब में क्वालिटी इंप्रूव करनी है। फिर एक क्वालिटी क्या है भाई? डिग्री ऑफ एक्सेलेंस। ठीक है, एक्सेलेंस जिसमें कोई गलती ना हो, बेस्ट चीज जो आप कर सकते हो वो है आपका क्वालिटी। फिर है सिंपल ऑब्जेक्टिव्स क्या है, ठीक है, ध्यान दो, ये भी आ सकता है क्वेश्चन में। डू द राइट थिंग्स, ठीक है, हमेशा सही चीजें करो, गलतियां मत करो। ठीक है, राइट थिंग्स मतलब गलत चीजें नहीं करनी है। राइट द फर्स्ट टाइम, पहली बार कर रहे हो तो भी सही करो और हर बार सही ही करो, मतलब गलती करो ही मत। पहली बार है, दूसरी बार है, तीसरी बार है, जब भी आप कोई काम कर रहे हो आपको सही तरीके से ही करनी है, गलती नहीं करनी है। यह है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट। ठीक है, अब इसका दायरा काफी बढ़ गया है। ऑल्दो ओरिजिनली ये मैन्युफैक्चरिंग के लिए स्टार्ट हुआ था, now it is become recognized as a generic management tool and is being widely used in a number of service and public sector organizations all over the world. तो ये मतलब जेनरिक है, कहीं भी यूज किया जा सकता है। अब इसके कुछ प्रिंसिपल्स हैं, ध्यान दो। सबसे पहला है continual improvement. Total quality management क्या है? कंटीन्यूअस इंप्रूवमेंट होना चाहिए। फिर ये कस्टमर फोकस्ड होना चाहिए कि कस्टमर को क्या चाहिए, कस्टमर क्या एक्सपेक्ट कर रहा है क्वालिटी में, वो आपको डायरेक्शन देता है। तो ये कस्टमर फोकस्ड क्वालिटी इंप्रूवमेंट है। फिर इसमें सारे एम्प्लॉइज को इन्वॉल्व होना पड़ेगा। ये किसी एक पर्सन, कोई एक डिपार्टमेंट, कोई एक मैनेजर, किसी एक की जिम्मेदारी नहीं है, क्योंकि ये टोटल है। टोटल मतलब every process, every this, every that, पढ़ा ना, सब एवरी एवरी था, मतलब टोटल एम्प्लॉय का इन्वॉल्वमेंट इसमें लगेगा। कोई भी एम्प्लॉय ऐसा नहीं कह सकता कि इसमें मेरा क्या काम है, मैं क्यों टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट करूं, मैं थोड़ी डिसीजन लेता हूं, ऐसा नहीं है। जो भी छोटा छोटा कोई भी काम कर रहा है, जॉब कर रहा है, उसको भी टीक्यूएम लागू हो जाता है। तो टोटल एम्प्लॉय इन्वॉल्वमेंट इसमें होता है। फिर ये प्रोसेस सेंट्रिक है, बरोबर, प्रोसेस पे ज्यादा ध्यान देता है, प्रोसेस को परफेक्ट बनाता है और प्रोसेस पे ही इनका सेंटरिंग है, ठीक है। फिर है इंटीग्रेटेड, पूरे ऑर्गेनाइजेशन को इंटीग्रेट करना है। फिर है strategic and systematic approach, fact based decision making, ठीक है, ओपिनियन बेस्ड या एक्सपीरियंस बेस्ड नहीं है, फैक्ट के बेसिस पे ही आप डिसीजन लेते हो। और फिर है कम्युनिकेशन। तो ये प्रिंसिपल्स हैं टीक्यूएम के, आठ प्रिंसिपल्स हैं टीक्यूएम के। बोल के देखते हैं, चलो बोलो। पहला कस्टमर फोकस्ड, फिर है process centric, customer focus, process centric, total employee involvement, continuous improvement, ठीक है, चार तो हो गए, आठ ही हैं। फिर है कम्युनिकेशन, ठीक है, कम्युनिकेशन पे आपको ध्यान देना पड़ेगा, पांच हो गए। फिर है पांच ही याद आ रहे हैं, तीन और है, क्या क्या है? इंटीग्रेटेड सिस्टम है, ठीक है, सारे वही, इसको एक्चुअली आप कनेक्ट कर सकते हो। टोटल एम्प्लॉय इन्वॉल्वमेंट मतलब वो इंटीग्रेटेड सिस्टम हो गया। फिर है स्ट्रेटेजिक एंड सिस्टमैटिक अप्रोच होनी चाहिए और फैक्ट बेस्ड डिसीजन मेकिंग होनी चाहिए, ठीक है। आठ प्रिंसिपल्स हैं टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट के, क्लियर है। फिर कंपनीज के नाम हमने देख लिए, Ford Motor, Toyota, Motorola, SGL Carbon, Philips Semiconductor, ठीक है, इन कंपनीज ने इंप्लीमेंट कर रखा है टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट, ठीक है। और सबसे सिंपल ऑब्जेक्टिव क्या है? Do the right things first time and every time, ठीक है, क्लियर है क्या? चलो आगे बढ़ते हैं। तो हमारे तीन टॉपिक्स हो गए। अब आते हैं चौथा टॉपिक, सिक्स सिग्मा, ठीक है। सिक्स सिग्मा भी क्या है? क्वालिटी मैनेजमेंट टूल है, ठीक है, ये भी क्वालिटी मैनेजमेंट टूल है, ठीक है। अब ये किसने डेवलप किया था? Motorola, developed by Motorola and popularised by General Electric, ठीक है, ये आपको ऐसे ही याद रखना है। Developed by Motorola in middle 1980s and popularised by John F Welch Junior of General Electric in 1990s, ठीक है। मिडल एटीज में ये बना और 1990s में जाके ये पॉपुलराइज हुआ था, ठीक है। फिर इसमें क्या होता है कि ये एक्यूरेसी पे डिपेंडेंट है। इसकी एक्यूरेसी होती है 99.999, तीन बार 9 6 6, ठीक है। और इसमें डिफेक्ट रेट क्या आता है? 3.44 डिफेक्ट्स पर मिलियन अपॉर्चुनिटीज। डीपीएमओ मतलब है डिफेक्ट्स पर मिलियन अपॉर्चुनिटीज, कि एक मिलियन में सिर्फ 3.4 टाइम्स डिफेक्ट होते हैं, इतना मतलब डिफेक्ट फ्री है, ठीक है। इसमें मॉड्यूल में आपको बढ़िया पूरे सिक्स सिग्मा दिए हुए हैं कि स्टेज वाइज कैसे सिक्स सिग्मा होता है, ठीक है, ध्यान दो।
ठीक है, ये भी बेंचमार्किंग का है, टाइप्स और अप्रोचेस, बेंचमार्किंग व्हील, ठीक है, PFC AI, PFC AI, plan, plan, find, ठीक है। बेंचमार्किंग का कंसेप्ट याद है ना तो आ जाता है। प्लान करो भाई क्या बेंचमार्किंग करनी है, फिर ढूंढो, फाइंड, फिर उसमें से डेटा कलेक्ट करो, कलेक्ट, फिर है एनालाइज करो उसको और अपने आप को इंप्रूव करो, पीएफसी एआई। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, जेरोक्स का एग्जाम्पल इसमें आता है, ठीक है। फिर आते हैं टीक्यूएम, ये हो गया, ठीक है, 8 प्रिंसिपल्स हमने पढ़ लिए, सिक्स सिग्मा, ठीक है, ये पूरा एक टेबल दिया हुआ है। अब ये मुझे नहीं लगता आपको पूरा याद करना चाहिए, ठीक है, पॉसिबल ही नहीं है। सिर्फ सिक्स सिग्मा, सिक्स्थ सिग्मा पे क्या है, 3.44 DPMO, defects पर मिलियन ऑब्जर्वेशंस। तो आपकी एक्यूरेसी कितनी है, 99.999, पॉइंट के बाद 3 बार 9 है, 99966। आए ख्याल में? चलो क्लियर है क्या? बढ़े आगे। तो ये सब दिया है, देखो ग्रेजुअली कैसे सिक्स सिग्मा आगे बढ़ते गया, डिफेक्ट्स कैसे कम होते गए, और आज आप सिक्स्थ सिग्मा पे हो तो 3.44 का डिफेक्ट रेट अब बचा है इन अ 1 मिलियन ऑब्जर्वेशन, ठीक है, क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं, ये सब आने वाला है अभी, आ जाओ। तो six sigma developed by Motorola, developed by Motorola and popularized by General Electric, ठीक है, उसका नाम क्या था भाई? John F Welch junior, John F Welch junior of General Electric in 1990s, ठीक है, बना था 1950s में, पॉपुलर, सॉरी 1980s में, और पॉपुलराइज हुआ था 1990s में। क्लियर है ना? यस, चलो ठीक है। अब इसके कुछ फीचर्स दिए, ध्यान दो कि six sigma is a disciplined statistical based data driven quality control program, ठीक है, क्वालिटी कंट्रोल करना है, डेटा से ही करना है, स्टैटिस्टिकल है, डेटा ड्रिवन है, ठीक है, और ये बहुत ही डिसिप्लिन्ड अप्रोच है, ठीक है। अब इसको आप अलग-अलग नजरिए से देख सकते हो कि सिक्स सिग्मा क्या है। सिक्स सिग्मा एक बिजनेस स्ट्रेटेजी हो सकती है, विजन हो सकती है, किसी का बेंचमार्क हो सकता है, किसी का गोल हो सकता है, स्टैटिस्टिकल मेजर हो सकता है, एक रोबस्ट मेथोडोलॉजी हो सकता है। मतलब इसको आप क्या नजरिए से देखोगे, ये अलग-अलग नजरियों से आप इसको देख सकते हो।
अब ये कैसे वर्क करता है? सबसे पहला है, दो सिचुएशन आते हैं। पहला है कि ऑलरेडी आपके पास कुछ है, आपका ऑलरेडी कुछ प्रोसेस है, ठीक है, तो फिर अलग ढंग से उसको करेक्ट किया जाता है, सिक्स सिग्मा लायक बनाया जाता है। और फिर है कि आप एक नए कंपनी हो, आपका कोई एग्जिस्टिंग प्रोसेस है ही नहीं, नए कंपनी हो आप, तो उसका अप्रोच अलग होता है, ठीक है। तो एग्जिस्टिंग वाले सिचुएशन वन में आते हैं, एग्जिस्टिंग वाले सिचुएशन वन में आते हैं, तो उनका जो प्रोसेस है वो है DMAIC, ठीक है। DMAIC stands for define, measure, analyse, improve and control, ठीक है। Define, measure, analyse, improve and control, DMAIC, ये एग्जिस्टिंग बिजनेस के लिए प्रोसेस लगेगा। और अगर आप नए हो, आपके पास कोई एग्जिस्टिंग प्रोसेस ही नहीं है कंपैरिजन करने के लिए, तो आप पे अप्लाई होता है डी I D O V, आप पे अप्लाई होता है I D O V, identify, design, ठीक है, डिजाइन है क्योंकि डिजाइन एग्जिस्टिंग कोई प्रोसेस ही नहीं है ना, एग्जिस्टिंग कोई प्रोसेस ही नहीं है, तो आपको डिजाइन करना पड़ेगा, ठीक है। आइडेंटिफाई कि आपकी नीड्स क्या है, उसके हिसाब से आप अपना प्रोसेस डिजाइन कर लो, उसको ऑप्टिमाइज करो, कुछ गलतियां हैं ट्रायल रन करके देखो, उसको चेंज करो, ऑप्टिमाइज करो और उसको वैलिडेट करो कि ये परफेक्ट है कि नहीं, और फिर सीधे इंप्लीमेंट कर लो, ठीक है। तो एग्जिस्टिंग वालों के लिए क्या है, DMAIC, ठीक है, DMAIC, define, measure, analyse, analyse, improve, control, yes, ठीक है, DMAIC। और फिर है IDOV, identify, design, optimise, validate. Identify, design, define नहीं है, डिजाइन है, identify, identify, design, optimise, validate, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। फिर है सबसे unique point, training and certification levels, ठीक है। अलग ही कंसेप्ट है कि इन्होंने ट्रेनिंग देना भी स्टार्ट किया है कि भाई अगर आपको सिक्स सिग्मा लागू करना है तो इसमें इनके सर्टिफिकेशन कोर्सेज भी चलते हैं। तो इन्होंने अलग अलग सर्टिफिकेट कोर्स बनाए हैं और इनके नाम जो है वो मार्शल आर्ट्स से इंस्पायर्ड है, मार्शल आर्ट्स से इंस्पायर्ड है, एम्यूलेटेड है, वहां से उन्होंने कंसेप्ट उठाया है, ठीक है। तो सबसे पहला है चैंपियन, चैंपियन सिक्स सिग्मा। तो ये क्या कर सकता है, ये सिर्फ थ्योरी समझ सकता है, बहुत ही बेसिक फॉर्म है, most basic form of certification, understands the theory, सिर्फ थ्योरी, थ्योरेटिकल नॉलेज है इसके पास सिक्स सिग्मा का, but has not yet have the quantitative skills to function as a Six Sigma project manager, ठीक है। टीम मैनेजर के तरह काम करने जितना क्वांटिटेटिव स्किल नहीं है उसको, सिर्फ सिक्स सिग्मा का पूरा जो थ्योरी है वो उसको आता है, तो वो चैंपियन वाला सर्टिफिकेशन है। फिर है येलो बेल्ट, येलो बेल्ट ऐसा है जिसने एक लेवल ऊपर की एग्जाम पास की हुई है, who have passed the green belt, ठीक है, ग्रीन बेल्ट एग्जाम पास की है, सर्टिफिकेट पास कर लिया है, लेकिन उसने कोई प्रोजेक्ट पे काम नहीं किया है, क्योंकि उसमें प्रोजेक्ट पे काम करना भी है तब जाके आप क्वालिफाई हो जाते हो। तो इसने एग्जाम पास कर लिया है लेकिन उसकी ट्रेनिंग कंप्लीट नहीं की है, कोई सिक्स सिग्मा प्रोजेक्ट पे काम नहीं किया है, ठीक है, but has not yet completed a Six Sigma project. A yellow belt should have a basic understanding of Six Sigma, statistical tool and DMAIC methodology. Existing वालों को कैसे सिक्स सिग्मा में कन्वर्ट करना है, उसका जो DMAIC method है वो आपको उसका नॉलेज होना चाहिए, अंडरस्टैंडिंग होना चाहिए। और फिर है जो सबसे बीच वाले हैं वो है ग्रीन बेल्ट, इन्हीं को कहते हैं वर्क हॉर्सेस, क्योंकि इनको नॉलेज भी है और ये काम भी कर चुके हैं, ठीक है, भले वो एक्सपर्ट नहीं है, ब्लैक बेल्ट नहीं है, बहुत वो नहीं है, पर एक बीच वाले हैं, ठीक है। ग्रीन बेल्ट वर्क हॉर्सेस भी इनको कहा जाता है। Individual who works on projects part time, कैसे? इधर as a team member for complex project, ठीक है, कॉम्प्लेक्स है तो चलो आप सिर्फ मेंबर रहे तो भी चलता है, हेड रहने की जरूरत नहीं है। कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट्स में अगर आप सिर्फ एक टीम मेंबर हो तो भी चलता है, और as a project leader for simpler projects. Simple project है तो लीडर की तरह काम करना है, कॉम्प्लेक्स प्रोजेक्ट है तो एज अ मेंबर काम करना है, ठीक है। Most manager in a mature Six Sigma are green belt, समझ रहे हो? तो जो भी मैच्योर आपके कंपनीज हैं, सिक्स सिग्मा कंपनीज हैं जो सिक्स सिग्मा यूज करते हैं, उनके मैक्सिमम मैनेजर्स जो हैं जनरली वो ग्रीन बेल्ट वाले सर्टिफिकेशन उनके पास होते हैं, ठीक है। तो वर्क हॉर्सेस हैं और most managers in a mature Six Sigma companies are green belts, ठीक है। फिर आते हैं उसका एक और higher level which is black belt, सुना होगा आपने, ब्लैक ब्लैक बेल्ट काफी रिकॉग्नाइज्ड है लेवल। तो ब्लैक बेल्ट कब आएगा? Highest level of training in statistical tool of Six Sigma, develop plans for Six Sigma project implementation. ये लोग हैं जो पूरा प्लान बनाते हैं सिक्स सिग्मा प्रोजेक्ट के इंप्लीमेंटेशन का। कोई कंपनी में अगर इनको इंप्लीमेंट करना है तो ब्लैक बेल्ट पर्सन आपको लगता है। और फिर है मास्टर ब्लैक बेल्ट, जो ब्लैक बेल्ट वालों को मॉनिटर करता है, मेंटोर करता है, उनको कुछ ब्लैक बेल्ट वालों को कुछ प्रॉब्लम जा रही है तो वो ये लोग सॉल्व करते हैं। मास्टर ब्लैक बेल्ट वाले उनको मेंटोर करते हैं, उनको हेल्प करते हैं जहां भी वो स्ट्रक हो जाते हैं। क्लासिकली ट्रेंड, ठीक है, हाईएस्ट लेवल नहीं है ये, क्लासिकली ट्रेंड है in statistical tool, Six Sigma methodology, management processes. Master black belt mentor and direct the groups of black belts and Six Sigma teams through various problems that need to be reviewed, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम जो भी है उन्हीं को बस सॉर्ट करते हैं। जैसे जो हाईएस्ट लेवल ऑफ मैनेजमेंट है वो भी यही करते हैं ना, हाईएस्ट लेवल ऑफ मैनेजमेंट जो है वो सिर्फ मैनेज ही करते हैं, वो एक्चुअली काम नहीं करते हैं। जहां फंसोगे अटकोगे मेरे पास आ जाना, प्रॉब्लम सॉल्विंग वाला ही काम उनका होता है। तो ये भी हाईएस्ट लेवल जो है मास्टर ब्लैक बेल्ट वाले वो भी यही करते हैं, ठीक है। क्लियर है क्या?
तो ऐसे पांच सर्टिफिकेशंस हैं और जो नाम जो है वो मार्शल आर्ट वाले इन्होंने मोटिवेट होके लिए हैं। क्लियर है? तो ये था आपका सिक्स सिग्मा। आगे बढ़ते हैं, तो हमारे चार कंसेप्ट्स हो गए, ठीक है। पॉज करके बढ़िया पैकी चार पूरे एक बार और फिर से पढ़ लो। नाम या जो थोड़े से चीजें ना वो आपको मल्टीपल टाइम्स पढ़नी पड़ेगी, अचानक से आपको नाम याद नहीं आएंगे, ठीक है। क्लियर है क्या? आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो ये देखो दिया हुआ है। अच्छा, इसमें मुझे वही एक कुछ पॉइंट बताना था, ये नोट डाउन कर लो। वो है ये लास्ट वाला जो इसमें पॉइंट है ना, रिस्क रिटर्न। रिस्क रिटर्न का कंपैरिजन है बीपीआर और सिक्स सिग्मा में। तो बीपीआर में रिस्क रिटर्न है हाई लो, हाई रिस्क है लेकिन लो रिटर्न है, ठीक है। लिख लो एक जगह, बीपीआर रिस्क हाई है, रिटर्न लो है, ठीक है। रिस्क हाई है, रिटर्न लो है बीपीआर में, और सिक्स सिग्मा में मीडियम हाई है, रिस्क मीडियम है लेकिन रिटर्न हाई है, ठीक है। ये आपको आ सकता है, तो नोट डाउन कर लो, ठीक है। तो बीपीआर का है हाई रिस्क लो रिटर्न और सिक्स सिग्मा में है मीडियम रिस्क हाई रिटर्न, ठीक है। बाकी इतना आपको समझेगा नहीं। चलो आगे बढ़ते हैं। अब पांच ये जो नए टॉपिक्स ऐड हुए थे वो हमको पढ़ने हैं। आ जाओ, अलग ही डायरेक्शन में है। चलो आ जाओ, चार अच्छे से पॉज करके आप भले थोड़ा सा एक बार पढ़ लो। यहां से अब हम आगे बढ़ते हैं। अब है फिफ्थ आइटम ईआरपी, ठीक है, एंटरप्राइज रिसोर्स प्लानिंग, ठीक है। अब यहां से थोड़ा जो आज की डेट में जो चीजें चल रही हैं वो हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। ईआरपी देखो क्या है, ईआरपी बेसिकली एक सॉफ्टवेयर है कि ईआरपी के पहले जो था बैकग्राउंड क्या है उसमें कि एमआरपी था। एमआरपी मतलब material resource planning. Manufacturing industry में मटेरियल रिसोर्स प्लानिंग करके सॉफ्टवेयर्स होते थे। हम मटेरियल की ही सिर्फ प्लानिंग करते थे, क्योंकि मटेरियल में आपको पता ही है इन्वेंट्री मैनेज करनी पड़ती है, प्रोडक्शन शेड्यूल बिगड़े ना तो हमारे पास एक हर वक्त एडिक्वेट मटेरियल यानी इन्वेंट्री होनी चाहिए। तो सिर्फ इन्वेंट्री से रिलेटेड ही प्लानिंग टूल्स, प्लानिंग सॉफ्टवेयर्स थे। आए कुछ समझ में? तो सबसे पहले था एमआरपी, एमआरपी था, ठीक है, वो किसने बनाया था? आईबीएम के इंजीनियर ने, जोसेफ ओली, ओली, ऑर्लिकी, जोसेफ ऑर्लिकी ने बनाया था, ठीक है, जिसमें सिर्फ मटेरियल और जो पार्ट्स हैं, कंपोनेंट्स हैं, उनका हम कैलकुलेशन और प्रेडिक्शन या प्लानिंग करते थे और मेंटेन करते थे। फिर एक इंप्रूव्ड वर्जन आया जो बनाया था ओलिवर विक या ओलिवर वाइट, जो भी कहो, ओलिवर वाइट ने बनाया था इंप्रूव्ड वर्जन, एमआरपी टू उसको कहा गया, which is an extension of MRP in 1983, ठीक है। और फिर एमआरपी टू को इंप्रोवाइज करके ईआरपी बनाया गया। तो ईआरपी ने क्या किया? ईआरपी ने पहले तो उसका जो बेस है वो बढ़ा दिया। ERP is now not just for material, ठीक है, वो सिर्फ मटेरियल के नहीं है, वो पूरे मैन्युफैक्चरिंग सेटअप के लिए, पूरे बिजनेस के लिए है, बेस बढ़ा दिया। दूसरा इनमें इशू था कि इनमें अलग-अलग जो चीजें थी वो कनेक्टेड नहीं थी, आइसोलेटेड थी, मतलब डिसेंट्रलाइज था, तो डुप्लीकेशन होता था, डेटा शेयरिंग होती थी, तो उसमें चेंजेस किए तो फिर चेंजेस बताना पड़ता था बार-बार, समझ रहे हो, मतलब बहुत दिक्कत होती थी क्योंकि डिसेंट्रलाइज डेटा था, सबके पास अपना अपना डेटा था, सबके पास एक कॉमन डेटा नहीं था जो आप पैरेलली अपडेट कर पाओ, तो वो बहुत बड़ा इशू था, वो भी ईआरपी ने रिमूव किया। अब ईआरपी ने सेंट्रलाइज कर दिया डेटा को, मतलब सबका डेटा एक सेंट्रलाइज डेटाबेस में सेव्ड होगा, कोई भी कहीं भी बैठा हो वो पूरा डेटाबेस वो एक्सेस कर सकता है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है आपका बैंकिंग सेक्टर, कोर बैंकिंग जिसको आप कहते हो। तो कोर बैंकिंग का ही कंसेप्ट है कि पहले हर ब्रांच के पास सिर्फ अपना अपना डेटा होता था, एक ब्रांच को दूसरे ब्रांच का डेटा नहीं पता रहता था, वन टू वन मांगना पड़ता था, और फिर उसमें अगर बाद में चेंजेस हो गए तो, तो फिर वो भी और अपडेट करना पड़ता था। तो कोर बैंकिंग स्टार्ट हुआ, भाई एक सेंट्रलाइज डेटाबेस होगा, कोई भी इंसान, कोई भी ब्रांच, कोई भी डेटा एक्सेस कर सकती है, आप उसको मैनेज करो किसको कितना एक्सेस देना है, पर एक ही जगह पे पूरा डेटा स्टोर होगा और आप कहीं भी बैठ के कहीं कोई भी डेटा को अपडेट कर सकते हो। तो ये फंडामेंटल चेंज हुआ ईआरपी में, ये फंडामेंटल चीजें चेंज हुई है, ठीक है, ध्यान दो। तो क्या-क्या चेंज हुआ है? तो ये एक मॉड्यूलर सॉफ्टवेयर सिस्टम है। मॉड्यूलर मतलब एक फंक्शन या एक चीज को मॉड्यूल कहा गया है, जैसे मटेरियल एक मॉड्यूल हो गया, एक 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 चीज को मॉड्यूल किया कहा गया है। मॉड्यूलर सॉफ्टवेयर सिस्टम है, अलग-अलग चीजों को इंटीग्रेट किया गया है, ठीक है। तो ये इंटीग्रेट करता है द मेन फंक्शन एरियाज, जो भी आपके फंक्शनल एरियाज हैं, एक फंक्शन को एक मॉड्यूल कहा जाता है और अलग-अलग मॉड्यूल्स को इन्होंने इंटीग्रेट कर दिया है ताकि आप डेटा शेयर कर पाओ, ठीक है।
of an organizational business processes into one unified system. Unified यानी वही सेंट्रलाइज्ड डेटाबेस इसका बना दिया है, ठीक है। और सारे बिजनेसेस के जो प्रोसेसेस होते हैं, फंक्शंस होते हैं, सबको कनेक्ट कर दिया है। जो पहले डिसेंट्रलाइज था उसको सेंट्रलाइज कर दिया है, ठीक है। ERP emerged as an expansion of MRP2, extending the scope beyond manufacturing to cover the business processes such as accounting, HR, supply chain management, all managed from a single centralized database. आए कुछ समझ में? विजुअलाइज करना पड़ेगा क्या प्रॉब्लम्स थी, फिर उन्होंने क्या प्रॉब्लम्स रिमूव कर ली। मतलब आज आप कहीं भी बैठ के, मैं अगर अकाउंटिंग वाला हूं तो मैं एचआर का डेटा देख सकता हूं, एचआर वाला हूं तो मैं फाइनेंस का डेटा देख सकता हूं। क्यों डेटा देखना है? क्योंकि आपको मिलके काम करना है। कोई ऐसा काम ही नहीं है जो सिर्फ एक फंक्शन करे। कोई भी काम करना है, सारे फंक्शंस का इन्वॉल्वमेंट होता है ना भाई। अब इन्वॉल्वमेंट होगा, साथ में मिलके काम करना है तो डेटा शेयरिंग करना पड़ेगा। One to one data sharing करते बैठोगे तो उसी में टाइम रहेगा, टाइम चले जाएगा, बहुत स्लो हो जाएगा काम। और अगर बाय डिफॉल्ट ही आपके पास एक्सेस होगा, आप अपने ही कंप्यूटर पे बैठ के अगर आपको एक्सेस दे दिया गया है तो आप बैठ के ही सब डेटा देख लो, यूज कर लो और अपना काम कर लो। फास्ट हो जाता है प्रोसेस, फास्ट हो जाता है, ठीक है। Major important feature of ERP is the common centralized database, ठीक है। बार बार आप चीजें रिपीट होने वाली है, तो यही सबसे यूनिक फीचर है जो ईआरपी के पहले नहीं था। ईआरपी के पहले क्या था? डीसेंट्रलाइज था। तो one to one, one to one, one to one reports, email to email, email to email खेलना पड़ता था और रुक वेट करना पड़ता था। यार वहां से मेरे को डेटा ही नहीं आया तो मैं क्या करूं, मेरी रिपोर्ट पेंडिंग है, मेरा डिसीजन पेंडिंग है, तो बहुत प्रॉब्लम्स होती थी। सेंट्रलाइज होने से वो सारी प्रॉब्लम्स रिमूव हो गई हैं, ठीक है। तो सबसे बड़ा ऑफरिंग ईआरपी का यही था कि अब वो सेंट्रलाइजेशन पे आ गए हैं, from which various ERP software modules access information. और ये मॉड्यूल्स क्या है? फंक्शंस है। कोई भी फंक्शन किसी भी दूसरे फंक्शन का डेटा एक्सेस कर सकता है, सब्जेक्ट टू आपको वो एक्सेस दिया गया है कि नहीं, कर सकते हो। अब देना है नहीं देना है वो ऑर्गेनाइजेशन डिसाइड करेगी। This means that companies using ERP largely save from having to make double entries to update information because the system shares the data, in turn enabling greater accuracy and collaboration between the departments. ठीक है। ERP implementation options includes, अब क्या सर्विस क्या देनी है, मतलब एक जो ईआरपी है ये एक सॉफ्टवेयर है। अब ये सॉफ्टवेयर आपको सिर्फ सॉफ्टवेयर चाहिए कि आपको उसमें डेटा भी मतलब स्टोर करना है, डेटा शेयरिंग भी चाहिए, मतलब क्या सर्विस चाहिए। ईआरपी में बहुत सारे पैकेजेस होते हैं, ईआरपी में बहुत सारे वेरिएंट्स होते हैं। तो क्या क्या होते हैं? ERP implementation options includes on premises, कि आपके यहां आके हम पूरा इंस्टॉल करके देंगे। फिर या तो आपका डेटा क्लाउड पे स्टोर होगा, ऑनलाइन, फिजिकल नहीं होगा, ऑनलाइन क्लाउड पे स्टोर होगा, या आप इसका मिक्स भी कर सकते हो, हाइब्रिड।
कुछ डेटा वहीं के वहीं पीसी में रखो और कुछ क्लाउड पे रखो या डुप्लीकेट कर लो, दोनों जगह रखो। फिजिकल डिस्ट्रॉय हो गया तो एटलीस्ट क्लाउड का तो सेव रहेगा। तो आपके ऊपर आप कैसी सर्विस लेते हो। फिर है such as platform as a service, आपको सिर्फ ईआरपी का प्लेटफॉर्म चाहिए या इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब पूरा सॉफ्टवेयर भी आएगा, डेटा भी हम स्टोर करेंगे, डेटा भी हम मैनेज करेंगे, उसको एडिट भी हम करके देंगे, तो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर एज अ सर्विस चाहिए। सिर्फ प्लेटफॉर्म चाहिए या पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, तो ऐसे अलग अलग पैकेजेस होते हैं। क्लियर है क्या? आगे बढ़ते हैं। अब क्या फायदे हैं, तो सब रिपीट होगा कि भाई पैसा बचेगा, save money in the long run, process streamline हो जाएंगे, प्रॉपर एक दूसरे का डेटा आप ये कर सकते हो, यूनिफाइड सिस्टम बन जाएगा तो आपका आईटी रिलेटेड एक्सपेंस भी कम हो जाएगा। और फिर है ग्रेटर विजिबिलिटी, ठीक है, एक दूसरे का आप डेटा देख सकते हो, बेटर प्लान कर सकते हो, ठीक है, better reporting, better planning due to better data. और फिर है offers better compliance, data security along with the improved data backup ability. Software के ये बहुत सारे फीचर्स हैं, क्योंकि आप इंटीग्रेट कर रहे हो तो प्रॉपर आप स्टोर करोगे, बैकअप ऑप्शंस दोगे, ठीक है, सब अप्रूवल्स, यूजर आईडी पासवर्ड रहेगा। फिर आप अलाउ डिसअलाउ कर सकते हो कि कोई दूसरा डिपार्टमेंट मेरा डेटा सिर्फ देख सकता है या एडिट भी कर सकता है, कॉपी कर सकता है क्या, समझ रहे हो? ऐसे अलग अलग आप एक्सेस दे सकते हो अपने हिसाब से। और नुकसान क्या है भाई, बहुत अपफ्रंट कॉस्ट है, हर जगह ही है, कोई भी आप सब पढ़ रहे हो सब में प्रॉब्लम है ही ना, बहुत ज्यादा कॉस्ट इन्वॉल्व है अपफ्रंट, बहुत ज्यादा सॉफ्टवेयर या इंफ्रास्ट्रक्चर जो आप लेते हो, प्लेटफॉर्म या इंफ्रास्ट्रक्चर लेते हो, उसमें बहुत हैवी इन्वेस्टमेंट है। फिर ये डिफिकल्ट है टू इंप्लीमेंट, क्योंकि सुनने में तो आसान लगता है, इंटीग्रेट कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, अरे कैसे होगा, कैसे डेटा एक कॉमन पे सेव होगा, उनके फॉर्मेट्स क्या होंगे, क्या डेटा स्टोर होगा, क्या नहीं हो पा रहा है, समझ रहे हो, ये बहुत टेक्निकल है, तो it's very difficult to implement. Requires change management, बरोबर, क्योंकि डेटा चेंज हो रहा है, शेयर हो रहा है, अलग ही प्रोसेस कैरी आउट हो रही है। पहले मेरा डेटा मेरे पास ही होता था तो मैं अपने हिसाब से रखता था, अब सब इंटीग्रेट हो रहा है तो कॉमन फॉर्मेट्स, कॉमन प्रोसीजर्स होंगे, तो मतलब आप चीजें चेंज कर रहे हो, प्रोसेसेस चेंज कर रहे हो, तो वहां प्रॉब्लम होगी, चेंज मैनेजमेंट करना पड़ेगा, रेजिस्टेंस मिलेगा तो उसको आपको हैंडल करना पड़ेगा during and after the implementation. और फिर है बेसिक कोर ईआरपी मॉड्यूल्स में भी लेस सोफिस्टिकेटेड, ठीक है, मतलब वो बहुत इजी हो सकते हैं, जो कोर वाले हैं, जो बेसिक वाले हैं वो इजी हो सकते हैं, और जो सारे मॉड्यूल्स इंप्लीमेंट करेगा तो वो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। Targeted compare to targeted stand alone software, तो स्टैंड अलोन सॉफ्टवेयर है, जैसे पहले एमआरपी था, एमआरपी क्या था, स्टैंड अलोन था, सिर्फ मटेरियल का डेटा रहेगा। अब सिर्फ मटेरियल का डेटा जो इजी था वो, क्योंकि एक ही था तो इजी रहता है। अब आप इंटीग्रेट कर दोगे, कोर सेंट्रलाइज से करोगे तो थोड़ा सोफिस्टिकेटेड हो जाएगा, कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो ये उसका ये है कि वो सोफिस्टिकेटेड है।
As compare to the stand alone software जो इंटीग्रेटेड नहीं होता है। क्लियर है? देखो बरोबर। तो ईआरपी ये जो वर्ड है ये किसने कॉइन किया था? कॉइन्ड बाय गार्टनर। गार्टनर ने कंसेप्ट लाया था इन 1990s, ठीक है, 1990s में ये कंसेप्ट आया था ईआरपी, ठीक है। इसमें देखो कहीं भी कंपनी का नाम नहीं है, कंपनी का नाम नहीं है। ईआरपी किसी कंपनी ने पहली बार यूज किया है ऐसा नहीं है, ठीक है। तो आप इसका नाम, इंसान का नाम लिख सकते हो कि ये टर्म किसने कॉइन किया था, ठीक है। कंपनी नहीं है, इंसान है। बढ़े आगे देख लो, कंसेप्ट अगर ख्याल में आ गया ना तो एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस आसानी से ख्याल में आ जाएगा, ठीक है। अब आपको पूरा ऐसा याद नहीं करना है, मतलब कर पाओ तो कर लो, लेकिन नहीं हो पाता है, ठीक है, पूरा ऐसा सब याद नहीं हो पाएगा, ठीक है। Save money, unified system, greater visibility, better reporting, better compliance, better better data security, ऐसे आपको ख्याल में रखना होगा। चलो आगे बढ़ें, फिर पढ़ते हैं इंडस्ट्री 4.0, ठीक है। ये अलग ही है, ये प्योरली मशीन से रिलेटेड है, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, मशीन ह्यूमन का जो रिलेशन है कि मशीन कितना ऑटोमेटेड है, कितना मशीन अपने आप चीजें कर सकती है बिना ह्यूमन इंटरवेंशन के, तो वो है इंडस्ट्री 4.0। कि जैसे आप बारकोड रीडर देखते हो, बराबर, बारकोड रीडर है या काफी मशीन्स में आप सेटिंग कर सकते हो तो अपने आप मैन्युफैक्चरिंग कर सकती है, बराबर। उसमें सेटिंग्स होती हैं, कितने समय तक चलना है, क्या स्पीड से चलना है, बराबर, प्रोग्रामिंग होती है, तो वो होता है इंडस्ट्री 4.0। तो इंडस्ट्री 4.0 एक स्टेज है कि कैसे कैसे मशीन को आप ऑटोमेट करते जा रहे हो, कैसे वो बिना ह्यूमन इंटरवेंशन के काम करते जा रही हैं। तो इंडस्ट्री 1.0, 2.0, 3.0, बराबर, ये सब स्टेजेस हैं, फेजेस हैं मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में कि मशीन्स को आप कैसे यूज कर रहे हो। तो अभी हम 4.0 तक आ चुके हैं। इसमें क्या फीचर्स होते हैं ध्यान दो। From a manufacturing company to be, for a manufacturing company to be considered 4.0, ठीक है, अगर आपको इंडस्ट्री 4.0 लेवल अचीव करना है, it must include interoperability. Interoperability मतलब अब एक एक थोड़ा डिटेल में पढ़ते हैं, आ जाओ मॉड्यूल में, ठीक है, बोलो। इंटरऑपरेबिलिटी मतलब क्या होता है? Having machines, devices, sensors and people then connect and communicate with each other, बराबर, मशीन्स और इंसान बातचीत कर सकें। आपको कुछ बोलना है तो आप उसमें इनपुट डाल पाओ, मशीन आपको कुछ आउटपुट देना चाहती है तो वो सेंसर या प्रिंट आउट दे के आपको कम्युनिकेट करे, तो मैन मशीन कम्युनिकेशन को कहते हैं इंटरऑपरेटिबिलिटी। फिर है information transparency, having systems that create a virtual copy. जैसे स्कैन होता है ना, तो वर्चुअल कॉपी आप बना सकते हो, या बारकोड रीडर्स होते हैं, तो having systems that create a virtual copy of physical thing through sensors data in order to put the information in context. ठीक है, तो कुछ अगर आपको वर्चुअल कॉपी किसी की बनानी है तो उसको कहते हैं कि वो इंफॉर्मेशन ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए। फिजिकल को soft copy machine readable form में कन्वर्ट करते आना चाहिए। ठीक है, फिर है technical assistance, having systems with the ability to help people in decision making, problem solving and to assist people with tasks that are too difficult or unsafe for humans to do. ठीक है, तो ऐसे काम आप मशीन से करवा सकते हो और उसको कहते हैं टेक्निकल असिस्टेंस। टेक्निकल का मतलब यहाँ पे क्या है? डिसीजन मेकिंग। ठीक है, जो लिखा है देखो, help people in decision making and problem solving. तो टेक्निकली आप हेल्प करो, डिसीजन मेकिंग प्रॉब्लम सॉल्विंग में मशीन्स अगर हेल्प कर सकती हैं तो वो इंडस्ट्री 4.0 लेवल पे आ गई हैं। और लास्ट है decentralised decision making, having cyber physical systems with the ability to directly make simple decisions and become an autonomous as autonomous as possible. मतलब छोटे छोटे टास्क आप खुद ही कर लो, जो कि रूटीन है, सिंपल है, उसमें कोई कॉम्प्लेक्सिटीज नहीं है, उसमें कुछ है नहीं। तो सिंपल सिंपल जो नॉर्मल काम है वो सीधे मशीन को आप प्रोग्राम कर दो कि मशीन खुद से ही कर ले, खुद से ही छोटे छोटे सिंपल सिंपल टास्क अगर आप मशीन कर पा रही है तो उसको कहते हैं डिसेंट्रलाइज्ड डिसीजन मेकिंग। मशीन को आपने डिसेंट्रलाइज कर दिया और एक काम उसको दे दिया, वो खुद ही करेगा। तो ये चार फीचर्स अगर आपके मशीन्स आपके सिस्टम्स में हैं तो आप इंडस्ट्री 4.0 में हैं। ठीक है, पहला है इंटरऑपरेबिलिटी, ह्यूमन मशीन इंटरेक्ट कर सकती है, कम्युनिकेट कर सकती है। सेकंड इंफॉर्मेशन ट्रांसपेरेंसी, फिजिकल को वर्चुअल कॉपी में कन्वर्ट किया जा सकता है। Third is technical assistance, decision making या प्रॉब्लम सॉल्विंग में मशीन हेल्प कर सकती है तो वो है टेक्निकल असिस्टेंस। और छोटे छोटे काम, सिंपलर काम आप खुद ही कर सकते हो, मशीन खुद ही कर सकती है, उसको कहते हैं डिसेंट्रलाइज्ड डिसीजन मेकिंग। आए ख्याल में? ठीक है, बोल रहे हो साथ साथ में। तो इंडस्ट्री 4.0 ही है और चार ही फीचर्स हैं तो याद रहेंगे। ठीक है, interoperability, information transparency, technical assistance, decentralised decision making. ठीक है, मेरे को तो याद हो गया भाई, चलो आप अपना देखो। <clears throat> चलो ठीक है, तो ये चार फीचर्स होने चाहिए। फिर है digitisation of manufacturing sector with embedded sensors in virtually all product components and manufacturing equipments, ubiquitous cyber physical systems and analysis of all relevant data. तो ये इसको कहते हैं डिजिटाइजेशन, कि सारे मशीन्स जो है वो इनपुट ले सकते, मशीन ह्यूमन से इलेक्ट्रॉनिकली इनपुट ले सके ऐप के थ्रू। जैसे आप देखते हो ना आजकल बहुत ज़्यादा फीचर्स आ गए, ऐप से ही एसी ऑन ऑफ हो जाती है घर बैठे या कहीं भी बैठ के, ऐप से ही आप डोर क्लोज लॉक कर सकते हो, बहुत सारे ऐसे सिस्टम्स आ गए हैं। तो यही चीज़ें अगर आप फैक्ट्री में लगा दो, मैन्युफैक्चरिंग वाली, कि मशीन अपने आप ऑन ऑफ कर दो, टाइम सेट कर दो, अपने आप फिर बंद हो जाए, ऐसे छोटे छोटे जो स्टेप्स होते हैं वो अगर आप मशीन को पहले से ही इंस्ट्रक्शन दे सकते हो और वो अपने आप कर सकती है, तो फिर वो इंडस्ट्री 4.0 में आ जाती है। ठीक है, Digitization help to ensure product quality, safety as well as faster service delivery which goes a long way with the customers. तो इससे क्या होगा, मैन्युफैक्चरिंग आसान हो जाएगा, बेटर क्वालिटी मिलेगा, बेटर सर्विस आप दे पाओगे। ठीक है, तो ये है इंडस्ट्री 4.0। फिर आगे बढ़ते हैं, सेवेंथ टॉपिक है एआई, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। ठीक है, इसमें ये पूरी जो ये है वो है कंप्यूटर्स एंड रोबोट से रिलेटेड, कि कौन-कौन से काम है बिजनेस में जो आप मशीन्स या रोबोट से करा सकते हो, मतलब टेक्नोलॉजी वाइज, टेक्नोलॉजी वाइज क्या ऐसे काम है बिजनेस के अंदर जो आप एआई से करा सकते हो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से आप कर सकते हो। ठीक है, अब एआई से क्या फर्क पड़ता है, जैसे आप अभी देख ही रहे हो ना, चैट जीपीटी और ये बहुत सारे जो एआई टूल्स आ गए हैं, तो आजकल ये सब आ गया है, ये कोई अब ऐसा नहीं है, अब तो पास्ट फ्यू मंथ से ये सब यही चल रहा है अभी। तो आप एआई टूल्स क्या है आपको सब पता है, सब ऑटोमेट हो गया है, बस आप बोल दो, ये कर दो, सब आपको मिल जाएगा। ठीक है, मतलब टेक्नोलॉजी या जो इन्फॉर्मेशन है वो सब अपने आप हो रही है। ठीक है, तो बेसिकली इसमें हम कर क्या रहे हैं, मशीन्स को इंसानों जैसा सोचना समझना, जो कुछ ह्यूमन क्वालिटीज होती हैं वो ह्यूमन क्वालिटीज जो है वो मशीन में हम डालने की कोशिश कर रहे हैं कि वो इंसानों जैसा काम कर सके, इंसानों जैसे डिसीजन ले सके। आए ख्याल में? और आपने मूवीज भी देखी है रजनीकांत की रोबो, तो ये सब वही है, रोबोट्स, और ये उससे पूरा इमोशन और वो जो सोचने की काबिलियत है, इमोशंस बेसिकली मशीन्स में डालना कि वो इमोशन को भी कंसिडर करे वाइल डिसीजन मेकिंग, जैसे इंसान करते हैं, सोसाइटी के बारे में सोचे, रेगुलेशंस के बारे में सोचे, बराबर। तो ये चीज़ें मशीन्स में आनी चाहिए कि मशीन को ये सब नहीं पता रहता, किसी को मार रहे हैं या कर रहे हैं या कुछ रेगुलेशंस ब्रीच हो रहे हैं, सोसाइटी के खिलाफ है कोई चीज़, उनको ये सब नहीं समझते ना। तो ये उनमें डालना ताकि वो डिसीजन करते समय, काम करते समय वो भी चीज़ें कंसिडर करें। This is the entire area of AI. चलो पढ़ते हैं।
AI is the field developing computers and robots capable of parsing data contextually. Contextually मतलब जो एक आपको काम दिया गया है उससे रिलेटेड उस पर्सपेक्टिव में डेटा को एनालाइज करना, देखना, उस नजरिए से देखना, उसको कहते हैं contextually. To provide requested information, supply analysis, trigger events based on the finding. तो छोटे मोटे काम, डेटा जनरेट करना, शेयर करना, ये सब आप करवा सकते हो। AI is the term used to describe machines ability to simulate human intelligence. समझ रहे हो, ह्यूमन जैसा काम करने जैसा आप उनको बना रहे हो, मशीन की एबिलिटी बना रहे हो ताकि वो इंसानों जैसा काम कर सके। A common example of AI in today's world are chatbots. ठीक है, ये भी आपने देखा होगा, आर्टिफिशियल चैटबॉट्स होते हैं। कोई भी वेबसाइट खोलो, इवन आईआरसीटीसी की वेबसाइट खोलो, किसी की भी वेबसाइट खोलो, एक पॉपअप साइट में आपको दिखता है छोटा सा, जिससे आप बातचीत कर सकते हो। छोटे मोटे जो आपके क्वेरीज हैं, जो आपके सवाल हैं, वो ऑटोमेटिक कंप्यूटर आपको जवाब देता है। एआई, वहां कोई इंसान नहीं बैठा है, वो चैटबॉट है। ऑटोमेटिक जो जनरलाइज क्वेश्चंस होते हैं, एफएक्यूज होते हैं, उनके वो आंसर उसमें फीड होते हैं। जो भी आप लिखोगे ऑटोमेटिक आंसर्स आते जाएंगे और वहां कोई इंसान नहीं बैठा है। ठीक है, तो chatbots are examples of AI, specially the live chat version that handle the basic customer service request on the company's website. बहुत सारे कंपनीज के हैं, मैं तो कह रहा हूं आईआरसीटीसी का देख लो, वहां पे भी है। ठीक है, आई थिंक दिशा नाम है उसका, देखो देख लेते हैं भाई, टिकट बुक नहीं कर रहे। ठीक है, ये रहा आस्क दिशा, आस्क दिशा 2.0। ठीक है, ये है, ये है एआई चैटबॉट। ठीक है, तो सब आप बात कर सकते हो, तो ये एआई टूल है। ठीक है, तो ऐसे बहुत सारे कंपनीज ने किया हुआ है। ठीक है, छोटे छोटे जो बेसिक कस्टमर सर्विस है वो एआई के थ्रू हैंडल कर लेते हैं, कोई इंसान बिठाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, फिर अब इन्होंने 9 एरियाज दिए हैं जहां पे बिजनेस के अंदर कहां कहां आप एआई को यूज कर सकते हैं। एआई क्या-क्या जगहों पे आपको काम आ सकता है, कौन-कौन से काम है जो आप एआई के थ्रू कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो। अब मशीन से कराने से क्या फायदा है, गलतियां नहीं होती, गलतियां इंसानों से होती है ना, इंसानों से ही गलतियां होती हैं, ऐसा कहावत है ना, मशीन से नहीं होती। तो अगर आपको एरर फ्री काम करवाना है तो एआई करेगा। स्पीड कंसिस्टेंसी से कराना है, बिना बीमार हुए, बिना छुट्टी मांगे, तो मशीन करेगा। समझ रहे हो? तो कुछ फीचर्स होते हैं एआई के। तो काम अगर ऐसा है जहां पे इंसान की जरूरत नहीं है, दिमाग लगाने की, सोचने की, ह्यूमन इमोशंस और ये सब अगर जरूरत नहीं है, रिपीटेटिव काम है, उसमें कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है या उसमें कुछ नयापन नहीं है, फिक्स काम है, रिपीटेटिव काम है, तो वहां वहां आप एआई को यूज कर सकते हो। तो एरियाज दिए हैं। अब एरियाज में भी सवाल दिए हैं कि क्या सवाल करोगे तो आपको समझ में आएगा कि एआई यूज करना है कि नहीं। इस पे कुछ क्वेश्चन नहीं आता, ठीक है ना आया है, तो आपको सिर्फ अभी एरियाज के नाम ख्याल में रखने हैं कि बिजनेस के अंदर कहां कहां मैं एआई को यूज कर सकता हूं। नंबर वन, बिजनेस स्ट्रैटेजी, कि बिजनेस स्ट्रैटेजी बनाने में मैं एआई का यूज कर सकता हूं। स्ट्रैटेजिक एआई प्रायोरिटीज, कि एआई अगर मुझे यूज करना है तो मैं उनको छोटे छोटे डे टू डे काम में भी यूज कर सकता हूं और मैं बड़े बड़े जो स्ट्रैटेजिक मेरे काम है वो भी करवा सकता हूं। तो वो है स्ट्रैटेजिक एआई प्रायोरिटीज। ये स्ट्रैटेजिकली आपकी क्या प्रायोरिटीज हैं, एआई आपको कहां यूज करना है लॉन्ग टर्म में। फिर एक है शॉर्ट टर्म में, भाई अगर आपको एआई यूज करना है तो फटाफट आज की डेट में ही छोटे छोटे कहां छोटे छोटे जगहों पे आप एआई को इंप्लीमेंट करना स्टार्ट कर सकते हो, वो है short term AI adoption priorities. कि तुरंत मुझे आज से ही एआई इंप्लीमेंट करना है तो मैं एकदम बड़े काम तो स्टार्ट नहीं करूंगा ना, छोटे छोटे जिसमें बहुत ज्यादा मेरा नुकसान ना हो, बहुत ज्यादा इंपैक्ट ना हो, छोटे छोटे कौन से काम है जो मैं एआई से करा सकता हूं, तो वो है short term AI adoption priorities. फिर है डेटा स्ट्रेटेजी आप बना सकते हो कि डेटा कैसे स्टोर हो, कैसे कम्युनिकेट हो, कैसे जनरेट हो, तो डेटा पूरा अक्रॉस द ऑर्गेनाइजेशन डेटा की जो आपकी स्ट्रेटेजी है वो उसमें आप कहीं ना कहीं एआई को भी यूज कर सकते हैं। फिर है एथिकल एंड लीगल इश्यूज, इसमें भी आप एआई को यूज कर सकते हैं, कैसे वो एथिकल इश्यूज रिजॉल्व हो या कैसे उसको आप हैंडल करोगे। टेक्नोलॉजिकल इशू, यहाँ तो एआई काम आएगा ही आएगा। स्किल्स एंड कैपेसिटी, एम्प्लॉइज को कैसे ट्रेन करना है, एम्प्लॉय को कैसे एक लेवल अप के लिए तैयार करना है, ठीक है। ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट, ओरिएंटेशन, तो इसमें भी कहीं एआई का यूज कर सकते हैं क्या। इंप्लीमेंटेशन, ठीक है, कोई भी चीज आप प्रोजेक्ट को इंप्लीमेंट कर रहे हो तो इंप्लीमेंटेशन में भी एआई को आप यूज कर सकते हो। चेंज मैनेजमेंट इश्यूज, जहां जहां आपको चेंज को मैनेज करना है, जैसे हमने पढ़ा ना कहीं काफी जगह आया था चेंज मैनेजमेंट, चेंज पूरा बीपीआर, ये सब चेंज मैनेजमेंट है। तो चेंज को मैनेज करने में भी कहां कहां एआई को आप यूज कर सकते हो ये भी आप देख सकते हो, ठीक है। तो ये सब एरियाज दिए हैं कहां कहां एआई को यूज कर सकते हैं। तो पहला है स्ट्रेटेजी बनाने में, AI strategic AI priorities, short term AI priorities, data strategy बनाने के लिए आप हेल्प कर सकते हो, ethical legal issues, technological issues, change management issues, implementation, skills and capacity. ऐसे नाइन एरियाज इन्होंने आइडेंटिफाई किए हैं कि ये आप कंसिडर कर सकते हो कि यहां एआई को यूज करना है। अब यूज कहां करें, कैसे करें, इनके लिए इन्होंने कुछ क्वेश्चन आयर दिए हैं कि ये सवाल पूछो अपने आप से तो आपको समझेगा कि आप एआई यूज कर पाओगे या नहीं कर पाओगे। समझ में आ रहा है? एक आध मैं आपको बता देता हूं, एक बता देता हूं तो आपको आइडिया आ जाएगी। बोलो क्या है, जैसे डेटा स्ट्रैटेजी बढ़ते हैं, Do we have the right sort of data to achieve the AI priorities? AI जो हमारी प्रायोरिटी है, जहां पे हमको एआई यूज करना है, उसके लिए जो डेटा लगेगा, क्या हमारे पास वो डेटा है? क्योंकि एआई को यूज करना है तो आपको डेटा लगेगा, तो वो राइट सॉर्ट ऑफ डेटा आपके पास अभी है, है तो फिर आप डायरेक्टली एआई इंप्लीमेंट करना स्टार्ट कर सकते हो। Do we have enough of that data? Data है पर एडिक्वेट डेटा नहीं है। पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड जैसे एक साल, दो साल, दस साल, एक वॉल्यूम होता है ना डेटा का, तो इनफ डेटा है कि हम वो एआई को सौंप दे काम। फिर है if you don't have the right type और volume of data, how will we get data? Data कहां से लाएं? जो एक्चुअल डेटा है, जो कैसा काम हुआ है, जो एक ऑब्जर्वेशंस होती हैं, पास्ट डेटा होता है, तो वो एआई के लिए यूज करना पड़ता है ना कि ऐसा हुआ था तो आपने क्या किया। इश्यूज का ऑब्जर्वेशन का डेटा रहता है कि ऐसा हुआ था तो इसको ऐसे सॉल्व किया, ऐसा प्रॉब्लम आया तो ऐसे सॉल्व किया। ये डेटा एआई यूज कर सकता है ताकि सिमिलर सिचुएशन आई तो वो सिमिलर टाइप का एक्शन लेके उसको सॉल्व कर सकता है। तो वो डेटा कहां से मिलेगा? Do we have to set up the new data collection method, कि अपन को खुद इंटरनली पूरा सेटअप लगा के डेटा कलेक्ट करना चाहिए या हम बाहर से खरीद सकते हैं, थर्ड पार्टी डेटा डायरेक्टली ले सकते हैं? आए ख्याल में? तो ये सब है। तो ऐसे आपको सवाल पूछने, सवाल पूछ के आपको समझेगा एआई यूज कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, कितना कर सकते हैं। तो ऐसे नाइन एरियाज में इन्होंने सवाल दिए, सवाल पूछो, जवाब से ही आपको पता चलेगा एआई यूज कर सकते हैं कि नहीं कर सकते और कितना कर सकते हैं। क्लियर है क्या? तो ये था एआई। आगे बढ़ते हैं, अब आ जाओ फिनटेक। ये आपने बहुत सुना है आजकल, फिनटेक कंपनी, फिनटेक कंपनी, ठीक है। आपका जो क्या नाम है, शार्क टैंक, इसमें तो आपने सौ बार सुना होगा फिनटेक, फिनटेक, ठीक है। चलो बढ़े क्या आगे, आगे बढ़े। चलो दो ही टॉपिक है अभी, अपन काफ़ी आगे आगे हैं और थैंक यू सो मच, आप इतना आगे तक मेरे साथ हो। चलो फिनटेक यानी फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी, यानी कि फाइनेंशियल जो भी ट्रांजैक्शंस हैं, फाइनेंशियल जो भी सर्विसेज हैं, वो टेक्नोलॉजी के मदद से दी जाए, मतलब फिजिकली मैन्युअली ना दी जाए, कंप्यूटर सारा काम कर दे, टेक्नोलॉजी सारा काम कर दे, ह्यूमन इंटरवेंशन कम से कम हो। जैसे आपको बैंक अकाउंट खोलना है तो आपको खुद जाना पड़ता था, वहां इंसान बैठेगा, फिजिकल फॉर्म भरना पड़ता था, फिजिकल जेरोक्स दो, फिजिकल दो, सब फिजिकल होता था ना। तो फिनटेक यूज करो कि डायरेक्ट भाई कंप्यूटर पे ही आप सारी इंफॉर्मेशन दे दो, सॉफ्ट कॉपीज अपलोड कर दो और डायरेक्टली आपका बैंक अकाउंट खुल के आपको अकाउंट नंबर मिल जाए। तो ये सब इलेक्ट्रॉनिकली कैसे करें बिना कस्टमर को आए वहां जाने की जरूरत ना पड़े या बैंक ऑफिशियल को भी कहीं जाने की जरूरत ना पड़े, बिना ह्यूमन इंटरवेंशन के कैसे आप हर चीजों को ऑटोमेट कर सकते हो, दैट इज फिनटेक। और फिनटेक का कहीं ना कहीं एक थोड़ा सा जोन है, एरिया है कि सिर्फ फाइनेंशियल सर्विसेज, फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस वाले ही यहाँ पे आएंगे, ठीक है। इसलिए इसका नाम भी क्या है, फिनटेक, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी। फाइनेंशियल होना जरूरी है, मॉनेटरी ट्रांजैक्शंस होना जरूरी है, या फाइनेंशियल सर्विसेज होना जरूरी है, जैसे बैंकिंग, इंश्योरेंस, ठीक है, ये सारे फाइनेंशियल सर्विसेज में आते हैं। चलो तो let's start fintech. Financial technology is used to describe how new tech that seeks to improve and automate the delivery and use of financial services. Delivery and use of financial services improve करना है और automate करना है, ठीक है। Fintech now describes a variety of financial activities such as money transfers, depositing a check, वो वाला चेक है, check with your smartphone, bypassing a bank branch to apply for credit, loan लेने के लिए बैंक में जाने की जरूरत न पड़े, ऐप के अंदर ही या वेबसाइट से ही आप लोन ले लो। Raising money for business startup, fund raising भी ऑनलाइन हो जाए, कहीं जाने की जरूरत ना पड़े। Managing your investments generally without the assistance of a person. ये सारे काम पहले भी होते थे, अभी भी हो रहे हैं, लेकिन ह्यूमन इंटरवेंशन के बिना होने चाहिए, अपने आप, बिना कहीं जाने की जरूरत पड़े, बिना ट्रैवलिंग, बिना कुछ किए, बिना कुछ फिजिकल डॉक्यूमेंट दिए, सब इलेक्ट्रॉनिकली ये चीज होनी चाहिए और ये हो रही है। काफी सारी चीजें आप ऑलरेडी खुद भी कर रहे हो, ठीक है, सब ऑनलाइन होता है, ऐप के थ्रू भी ये सब आज हो रहा है। Fintech also includes development and use of crypto currencies, ठीक है, क्रिप्टो करेंसीज भी इसी में आते हैं क्योंकि पेमेंट सेटलमेंट्स क्रिप्टो से भी होता है, सच एज बिटकॉइन, तो ये भी फिनटेक में ही आता है। अब दिया है देखो आज की डेट में क्या एक्टिव चल रहा है, क्या कहां कहां फिनटेक यूज हो रहा है। Some of the most active areas of fintech involve, involve and revolve around the following. पहला है क्रिप्टो करेंसी, ठीक है, स्टार्ट हो गया। डिजिटल कैश भी इंडिया में, digital rupee I think trial basis पे आ चुका है, ठीक है। तो क्रिप्टो करेंसी, डिजिटल कैश ये फिनटेक बेस्ड है। ब्लॉकचेन जो अपन पढ़ेंगे वो भी फिनटेक का ही है क्योंकि वो भी पेमेंट सिस्टम्स में ही होता है, ई कैश में यूज होता है। स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट मतलब जो इलेक्ट्रॉनिकली डिजिटली साइन किए गए स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स। ओपन बैंकिंग, ठीक है, ओपन बैंकिंग मतलब फिजिकली जाने की जरूरत नहीं है, ऐप के थ्रू आप सारे बैंकिंग ट्रांजैक्शन कर सकते हो, fund transfers, bank account open, FD open, ये ओपन, या ATM अप्लाई कर दो, समझ रहे हो, सब ओपन बैंकिंग। फिर है इंश्योर यानी insurance technology, insurance services electronically देना। रेगटेक यानी रेगुलेशन, रेगुलेशन वाले जो टेक्नोलॉजी है, सारे कॉम्प्लायंसेस ऑनलाइन होने चाहिए। फिर है रोबो एडवाइजर्स, अनबैंक्ड और अंडर बैंक्ड, साइबर सिक्योरिटी, तो ये सारे एरियाज हैं जहां पे टेक्नोलॉजी ऑलरेडी यूज हो रही है, ठीक है।
फोर ब्रॉड यूजर्स क्या हैं फिनटेक के? पहला है बी टू बी फॉर बैंक्स, ठीक है, बैंक्स बिजनेसेस से डील करता है ना, बैंक के जो कस्टमर्स हैं वो भी बिजनेस ही हैं, बी टू बी है वहां, समझ रहे हो ना, सब बिजनेस टू बिजनेस सर्विसेज ज्यादा होती है, तो बी टू बी एक बैंक मतलब यूजर है हमारा for B to B services. फिर है देयर बिजनेस क्लाइंट्स, ठीक है, बिजनेस क्लाइंट के लिए भी जो है आपके जो क्लाइंट्स हैं वो भी फिनटेक यूज कर सकते हैं। फिर है स्मॉल बिजनेस के लिए बी टू सी, और फिर है कंज्यूमर्स। ये सारे लोग फिनटेक यूज कर सकते हैं, ठीक है, क्लियर है क्या? और अब ये आपने SLCM में भी पढ़ा होगा, रेगुलेटरी सैंडबॉक्स, कि फिनटेक यूज करना थोड़ा रिस्की हो सकता है क्योंकि फिनटेक से एरर भी हो सकती हैं, कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, और अगर उस प्रॉब्लम्स की वजह से कोई रेगुलेशन टूट गई और फिर रेगुलेटर ने मेरे खिलाफ एक्शन ले लिया तो मैं तो डर जाऊंगा कि यार मैं फिनटेक यूज करूं कि नहीं करूं, क्योंकि फिनटेक है ना भाई, इनिशियल स्टेज में है, बनाने में कुछ गलती हो गई, ट्रांजैक्शन में कुछ प्रॉब्लम हो गया, तो फिर ऐसा ना हो कि मेरे ऊपर रेगुलेटरी एक्शन लिया जाए नॉन कॉम्प्लायंस के लिए, फ्रॉड के लिए, समझ रहे हो? तो रेगुलेटरी सैंडबॉक्स लाए गए, लॉ ने एग्जम्पशंस दिए कि ठीक है, अगर आप एक रेगुलेटरी सैंडबॉक्स यूज कर रहे हो, कुछ समय के लिए यूज कर रहे हो, ट्रायल कर रहे हो कि चलो ये फिनटेक के थ्रू करके देखते हैं, तो हम आपको एग्जम्पशंस देंगे, आपके खिलाफ एक्शन नहीं लेंगे, ऐसा हम आपको वादा करते हैं। तो ऐसे हर सेबी के रेगुलेशन में रेगुलेटरी सैंडबॉक्स का प्रोविजन डाला गया है कि अगर आप रेगुलेटरी सैंडबॉक्स ला रहे हो तो आपको हम एग्जम्पशंस देते हैं, आपके खिलाफ हम एक्शंस नहीं लेंगे, ठीक है। तो ये सब लॉ में भी इंप्लीमेंट हो चुका है। Governments have established fintech sandboxes to evaluate the implication of the technology in the sector. Trial basis पे मतलब अलाउ किया है कि चलो यूज कर लो, कुछ गड़बड़ हो गई तो हम संभाल लेंगे, हम आपके खिलाफ एक्शन नहीं लेंगे। और जो यूरोपियन नेशंस हैं, यूरोपियन कंट्रीज हैं, उनमें भी ये एक हुआ है, पासिंग ऑफ जीडीपी यानी general data protection regulation, a framework for collecting and using personal data in the European nations is an another attempt to limit the amount of personal data available to the banks. ठीक है, बैंक्स के पास लिमिटेड पर्सनल डेटा होना चाहिए कस्टमर्स का, इसके लिए एक लॉ भी पास कर दिया गया है which is general data protection regulation, और ये सिर्फ यूरोपियन कंट्रीज के लिए है। ठीक है, तो फिनटेक यूज हो रहा है भाई, फिनटेक यूज हो रहा है, एरियाज पूरे दिए हुए हैं। ठीक है, चार यूजर्स हैं, B to B for banks, business clients, small business के लिए बी टू सी और कंज्यूमर्स। कंज्यूमर्स भी फिनटेक की तरह के थ्रू कोई भी खुद ही सर्विसेज डायरेक्टली ले सकते हैं। ठीक है, चलो अब आते हैं लास्ट ब्लॉकचेन। थोड़ा सा मॉड्यूल भी देख लेते हैं भाई, कुछ है क्या?
नहीं है, कोई चार्ट नहीं है, डायग्राम नहीं है, ठीक है। बोलो भाई, ब्लॉकचेन पे आ जाओ। ठीक है, तो ब्लॉकचेन क्या है भाई? <clears throat> बेसिकली वो ट्रांजैक्शंस का डेटा होता है। एक ट्रांजैक्शन को एक ब्लॉक बनाया जाता है और सीरीज ऑफ ट्रांजैक्शंस को कनेक्ट कर दिया जाता है ब्लॉक्स के थ्रू। एक डेटा जो है, एक ट्रांजैक्शन का जो डेटा है वो एक ब्लॉक है। तो हर ट्रांजैक्शन को, हर सीक्वेंशियल ट्रांजैक्शन को आप कनेक्ट कर रहे हो और वो एक डेटा को एक ब्लॉक कहा जाता है और आप उसको कनेक्ट कर रहे हो, तो वो एक चेन फॉर्म बन जाता है। तो उसको इसीलिए कहते हैं ब्लॉक चेन। ब्लॉक्स का एक चेन बन जाता है और वो कनेक्ट हो जाते हैं थ्रू जो पढ़ेंगे टेक्नोलॉजी, हैश फंक्शन उसको कहते हैं। हैश के थ्रू सारे डेटा को कनेक्ट किया जाता है और वो एक बार वो ब्लॉक बन गया फिर वो आप उसको तोड़ नहीं सकते। तोड़ोगे तो मतलब वो फिर काम का ही नहीं रहेगा। ठीक है, मतलब ये उसमें फीचर होता है जो अपन पढ़ेंगे, आई थिंक उसको कहते हैं इम्यूटेबिलिटी, कि उसको आप हैक नहीं कर सकते। अगर वो डेटा को कुछ भी आपने मैनिपुलेट किया तो वो फिर बिखर जाएगा, उसको आप यूज नहीं कर सकते। और सबसे बड़ा जो फीचर है ब्लॉकचेन का वो है डीसेंट्रलाइजेशन। समझ रहे हो? अब यहां पे भी कंफ्यूजन होता है बच्चों को। ईआरपी जब पढ़ा वो सेंट्रलाइजेशन था, सिक्स सिग्मा या बाकी वही हर जगह आपको ऐसा सोचना है कहां सेंट्रलाइजेशन है कहां डीसेंट्रलाइजेशन है। आए को समझ में? तो इंडस्ट्री 4.0 में भी आया था डिसेंट्रलाइज्ड डिसीजन मेकिंग, याद आ रहा है? वैसे ही ब्लॉकचेन भी क्या है, डिसेंट्रलाइज्ड है। डेटा पूरा जो है वो एक जगह स्टोर्ड नहीं है, वो जितने भी यूजर्स हैं सबके कंप्यूटर पे डेटा सेव्ड है। तो अगर आपको डेटा चुराना है तो आपको हर कंप्यूटर से डेटा चुराना पड़ेगा। किसी एक डेटा, किसी एक कंप्यूटर पे पूरा डेटा नहीं रहता, किसी एक कंप्यूटर पे पूरा डेटा नहीं रहता, समझ रहे हो? तो एक कंप्यूटर से आप डेटा नहीं चुरा सकते, ठीक है। तो ये इस तरह से है। तो transaction is requested, block that represents the transaction is created. एक ब्लॉक मतलब एक ट्रांजैक्शन है। The block is sent to every node in the network. जो भी ट्रांजैक्शंस का पूरा कनेक्टिविटी है, जहां जहां ट्रांजैक्शंस हुए हैं सबको वो एक एक ब्लॉक भेजा जाता है, ठीक है। और वो ब्लैक ब्लॉक जो है वो कनेक्ट होते जाता है। नोड्स वैलिडेट द ट्रांजैक्शन, ठीक है, जहां जहां पिछले सारे ट्रांजैक्शन सेव्ड हैं वो उससे वैलिडेट होता है। और फिर nodes receive a reward for the proof of work, ठीक है, उनको कुछ बेनिफिट मिलता है तभी तो वो वैलिडेशन करेंगे ना। And the block is added to the existing blockchain. तो जितने भी अभी तक ट्रांजैक्शन हुए हैं, ये वाला ट्रांजैक्शन जैसे ही वैलिडेट हो जाएगा वो उसमें ऐड हो जाएगा, वो चेन में ऐड होते जाएगा। और फिर जैसे ही वो चेन में ऐड हो गया, एक आपका कोड जनरेट हो गया, तो ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगा। तो ये बैकग्राउंड में होते रहता है, टेक्नोलॉजी ये है उसके पीछे। आगे बढ़ते हैं, अब पढ़ते जाते हैं।
ठीक है, तो ब्लॉकचेन बेसिकली क्या है, सीरीज ऑफ डेटा है जो कनेक्ट कर दिया गया है, सीरीज ऑफ डेटा है जो आपस में कनेक्ट कर दिया गया है, तो हर ट्रांजैक्शन का एक यूनिक कोड बन जाता है। ठीक है, every single transaction is linked to the chain using cryptographic principles in batches making the block. एक ट्रांजैक्शन का जो भी डेटा है वो एक फिक्स्ड ब्लॉक में कन्वर्ट कर दिया जाता है। ठीक है, the blocks are connected to each other and have a unique identifiable code which is called as hash. समझ रहे हो, एक, एक ट्रांजैक्शन का एक जो कोड होता है वो होता है हैश, हैश फंक्शन कहते हैं, और ये हैशेस को ब्लॉक को कनेक्ट किया जाता है and that connect them to previous and subsequent blocks जो उसमें होने वाले हैं। This forms a blockchain, usually the continuous ledgers of transaction, DLT कहते हैं, डायरेक्ट कुछ तो क्या है, लेजर छोड़ो, कंटिन्यूअस लेजर ऑफ ट्रांजैक्शन। ठीक है, तो कंटिन्यूअस वो चेन बनते जाती है, एडअप होते जाती है, पिछले वाले से वैलिडेट और नया वाला ऐड होते जाता है। ठीक है, it isn't owned by any one individual. ठीक है, पूरा डेटा किसी एक के पास नहीं होता है। The series is managed and stored across several computer system, तो इसको चोरी करना, हैक करना भी पॉसिबल नहीं है। Each ledger is shared, copied and stored on every computer connected to the system. हर जगह वो स्टोर हो जाता है और सबके पास अलग-अलग ब्लॉक्स होते हैं। ठीक है, blockchain technology have been the backbone of bitcoin and other crypto currencies. तो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी ऑलरेडी यूज हो रही है और सारे क्रिप्टो करेंसीज के ट्रांजैक्शंस में ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी यूज हो रही है। Transparency and security offered by the technology are some of the main reasons why cryptocurrencies have become so popular. ठीक है, ट्रांसपेरेंसी है, जो भी ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं वो पता चलते हैं, बस ये नहीं पता चलता किसने किए हैं, आइडेंटिटी रिवील नहीं होती है, पर ट्रांजैक्शन हुआ है ये पता चलता है। ठीक है, और सिक्योर होता है, उसको आप टेम्पर नहीं कर सकते, उसमें आप हैकिंग नहीं कर सकते। तो ये दो बहुत बड़े फीचर हैं। ट्रांसपेरेंसी है, छुपा नहीं सकते हैं, छुपा नहीं सकते हो, ठीक है, ये सबसे पहला है, ट्रांसपेरेंसी है और सिक्योर है। अब है इसमें हर्डल्स क्या है, कि टेक्नोलॉजिकल हर्डल्स क्या है। नंबर वन, स्केलेबिलिटी, कि इसको आप स्केल कैसे करोगे। अब तो चुनिंदा कुछ ट्रांजैक्शन हो रहे हैं तो स्पीड है, सब आप कर पा रहे हो, स्टोर कर पा रहे हो, हर कंप्यूटर पे स्टोर कर पा रहे हो। जब बहुत ज्यादा ट्रांजैक्शन होने लगेंगे तो, तो क्या वो स्लो नहीं हो जाएगा? बरोबर। तो इश्यूज आएँगे ना, जब आप बहुत ज्यादा वॉल्यूम हर सेक्टर के ट्रांजैक्शन इस पे ला लोगे तो फिर इसमें प्रॉब्लम होगा ही ना। स्केलेबल है कि नहीं, ये बहुत बड़ा इशू है। ट्रांजैक्शन स्पीड जो मैंने आपको बताया स्केलेबिलिटी से ही कनेक्टेड है। जैसे आप ज्यादा ट्रांजैक्शन करोगे ट्रांजैक्शन स्पीड बहुत स्लो हो जाएगी, जो कि बहुत प्रोटेक्शन का भी बहुत बड़ा इशू हो जाएगा। ठीक है, तो ये तीन इश्यूज हैं। क्या इश्यूज हैं? Scalability, transaction speed and data protection. ये तीन टेक्नोलॉजिकल इश्यूज के वजह से बहुत ज्यादा ब्लॉकचेन अभी तक यूज नहीं हो रहा है। Are the key technological hurdles along with the difficult difficulty of integrating with the existing system. Existing भी तो ऑलरेडी कुछ हम यूज कर रहे हैं ना, तो उसको रिप्लेस कैसे करोगे, वो भी बहुत बड़ा प्रोसेस है। ठीक है, तो वो तो है ही, एग्जिस्टिंग से हटा के नए पे डालना वो तो होता ही चैलेंजिंग है, चेंज मैनेजमेंट। बट ये तीन बहुत बड़े प्रॉब्लम्स हैं। ठीक है, क्या क्या है? Scalability, transaction speed and data security, data protection. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। The three main properties of blockchain technology which have helped to gain the widespread acclaim are decentralization. ठीक है, डिसेंट्रलाइज्ड है ये, सेंट्रलाइज नहीं है। सेंट्रलाइज में क्या होता है, हैक करना, फ्रॉड करना आसान हो जाता है क्योंकि एक ही जगह आपको सारा डेटा मिल जाता है। तो ये डिसेंट्रलाइज है, तो हैक करने में इसलिए दिक्कत होती है। फिर ये ट्रांसपेरेंट है, प्राइवेसी है, आइडेंटिटी रिवील नहीं होती है, पर ट्रांसपेरेंट है कि कोई ट्रांजैक्शन हुआ है, कोई मनी ट्रांसफर हुआ है, कोई परचेस हुआ है, कोई चीज सेल हुई है, ये आपको पता चलती है कि ट्रांजैक्शन तो हुआ है, तो ट्रांसपेरेंसी बढ़ जाती है ट्रांजैक्शंस की। और ये है इम्यूटेबिलिटी, कि उसको आप टेम्पर नहीं कर सकते, उसको चेंज नहीं कर सकते, उसको कुछ भी मैनिपुलेट नहीं कर सकते हो। ठीक है, तो वो लॉक हो जाता है। तो ये तीन फीचर्स हैं, मेन प्रॉपर्टीज क्या क्या है? डिसेंट्रलाइजेशन, ट्रांसपेरेंसी एंड इम्यूटेबिलिटी। ठीक है, in the decentralised system information is not stored on one single entity. That was the main ideology behind the bitcoins. ठीक है, कि एक जगह डेटा नहीं होना चाहिए, डेटा अगर बिखरा हुआ है तो फिर वो चोरी नहीं हो पाएगा। The person's identity is hidden via a complex cryptography and represented only by their public address. कोई ना कोई एक पब्लिक एड्रेस, एक कोड आ जाएगा जिससे आप आइडेंटिटी किसी को पता नहीं चलती है। While the person's real identity is secure, you will still see all the transaction that are done by their public address. Public address से पता चलेगा पर आइडेंटिटी पता नहीं चलेगी। जैसे मैं आपको आधार नंबर दे दूं, आधार नंबर दे दूं, पर आधार नंबर किसका है अगर मैं आपको उसका डेटाबेस का एक्सेस ना दूं, सिर्फ एक नंबर दे दूं, और ये नंबर किसका है ये किसी को पता नहीं है, ये सिर्फ रेगुलेटर्स को या जो जिसने बनाया है उसको, उसके पास होगा डेटाबेस, जनरल पब्लिक के पास नहीं होगा। तो कोड आएगा लेकिन वो किसका कोड है, वो आइडेंटिटी नंबर किसका है वो आपको पता नहीं चलेगा, पब्लिक को, जनरल पब्लिक को पता नहीं चलेगा। तो आइडेंटिटी सिक्योर होती है। It adds that extra much needed level of accountability, क्योंकि ट्रांजैक्शन हुआ है तो वो आप अपने पर्सनल हिसाब किताब से हटा नहीं सकते क्योंकि ट्रांजैक्शन तो हुआ है, which is required by some of these biggest institutions.
Immutability in this context means that once something has been entered in the into the blockchain, it cannot be tampered with. आप उसको टेम्पर नहीं कर सकते, चेंज नहीं कर सकते, कुछ भी करोगे तो वो लॉक हो जाएगा। The reason why blockchain gets the property is that of the cryptographic hash function. Hash hash एक कोड बनाए जाते हैं, वो कोड के वजह से आप उसको टेम्पर नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये पूरा एक दुनिया है बिटकॉइन की, सॉरी ब्लॉकचेन की, जो बिटकॉइन और अदर क्रिप्टो करेंसीज में यूज होता है, ठीक है। बोलो क्या इंपॉर्टेंट चीजें हैं कि की टेक्नोलॉजी हर्डल्स क्या है, scalability, transaction speed and data protection. Three properties क्या है ब्लॉकचेन में, डिसेंट्रलाइज्ड है, ट्रांसपेरेंट है और इम्यूटेबिलिटी है, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। और ब्लॉक्स कैसे कनेक्ट होते हैं, through hash, unique identifier code है जो जिसको आप कहते हो हैश, हैश फंक्शन, ठीक है। चलो, तो ये था आपका पूरा चैप्टर 16 एनालाइजिंग स्ट्रेटेजिक एज, ठीक है। थोड़ा सा अभी हम एक काम करते हैं, मॉड्यूल थोड़ा सा एक बार घुमा लेते हैं, कुछ डायग्राम्स अगर हैं तो मैं बता देता हूं। ओवरऑल ओवरऑल देख लेते हैं भाई, ठीक है। ये तो मैंने बता दिया था, डिफाइन, मेजर, एनालाइज, इंप्रूव, ठीक है, वही है, DMAIC है। इस पे भी मेरे को नहीं लग रहा कुछ क्वेश्चन आएगा, ये भी मैंने आपको दिखा दिया है। इस पे भी बहुत ज़्यादा मगअप नहीं कर पाओगे, मगअप बिल्कुल नहीं कर पाओगे। सिर्फ सिक्स सिग्मा का याद रखो, 3.44 विच स्टैंड्स एट 99.999, तीन बार नाइन है पॉइंट के बाद 66%, 3.44 डिफेक्ट्स इन अ मिलियन, ठीक है। अच्छा, एक और पॉइंट काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कि सर एक केस स्टडीज जो ऐड हुई हैं बीच बीच में, इसका क्या करना है, तो ये आपको स्किप करना है, ठीक है। मेरे हिसाब से अगर आपका टारगेट एक डिसेंट टारगेट है, 40 में से अगर आप 30, 32 तक का आपका टारगेट रख रहे हो, तो आप आसानी से केस स्टडीज को ड्रॉप कर सकते हो, क्योंकि एक आध ही आ रहा है, एक आ रहा है, एक आ रहा है, आई रिपीट, एक क्वेश्चन आ रहा है, पर सिर्फ एक के लिए ये जो इतने सारे केस स्टडी भर भर के दिए हैं, और वो सारे जो केस स्टडीज हैं उसमें भर भर के फैक्ट्स हैं, और वो फैक्ट्स आप इतने याद नहीं कर पाओगे क्योंकि ऑलरेडी 12-15 कंपनियों के नाम आएंगे। अब क्या आपने पिज्जा हट के लिए पढ़ा, क्या मोटोरोला, क्या जेरोक्स, कैसे याद करोगे यार, पागल हो गए आप, समझ रहे हो आप? ट्राई करो, क्योंकि मैं कर चुका हूं, मैं कर चुका हूं, मैंने सारे केस स्टडीज पढ़े हैं, और आप मुझसे पूछोगे ना ये वो तो मेरे नहीं रिकॉल होगा भाई। सबके बहुत ही फैक्चुअल और पर्सनलाइज फैक्ट्स दिए हुए, ऑलरेडी क्या कम चीज़ें याद करने के लिए कि आप एक मार्क के लिए पूरे 25 पेज ऐड कर रहे हो सिर्फ एक मार्क के लिए, वर्थ नहीं है। मैं कह रहा हूं अगर इस पे 10-10 क्वेश्चन आने लग गए, 10 केस स्टडी के क्वेश्चन आने लग गए तो आपको पढ़ना चाहिए। सिर्फ एक मार्क के लिए 25-30 केस स्टडीज और इतने लंबे लंबे फैक्चुअल चीज़ें मगअप करना, मुझे नहीं लगता एक एवरेज स्टूडेंट के ये बस की बात है। दूर रहो, ठीक है, दूर रहो। आगे बढ़ते हैं, ठीक है। देखो अब ये दिया है जेरोक्स 12 स्टेप बेंचमार्किंग प्रोसेस। तो इसने 5 फेज में डिवाइड किया हुआ है। प्लान करो, एनालाइज करो, इंटीग्रेट करो, एक्शन लो और मैच्योरिटी। तो ये आप कितना कितना आप याद रखोगे वही दिक्कत है, ठीक है। ये तो हम पढ़ चुके हैं। पीएफसी एआई ये भी हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। टाइप्स 3 है, क्या कंपेयर करोगे, स्ट्रैटेजी कंपेयर कर सकते हो, परफॉर्मेंस मेजर कंपेयर कर सकते हो, प्रोसेस कंपेयर कर सकते हो। फिर क्या अप्रोचेज हैं, इंटरनल, एक्सटर्नल, फंक्शनल और जेनेरिक। ये इजी है, याद हो जाएगा आपको, टेंशन मत लो। आगे बढ़ते हैं। फिर ये भी धीरे धीरे याद करो, सबसे पहला सबसे आखिरी, ऐसा थोड़ा सा कुछ तो लॉजिक बिठाओ और मल्टीपल टाइम्स रेगुलर इंटरवल पे अगर आप पढ़ोगे तो आपको ऑप्शन में आप कर पाओगे, ठीक है। ठीक है, सब केस स्टडीज़ के हैं, इतना लंबे लंबे केस स्टडीज़ हैं, मतलब जो केस स्टडी को फेवर कर रहे हैं कि क्यों नहीं पढ़ना चाहिए, अरे देख तो लो, बिना देखे सपोर्ट मत करो, पहले देख लो कितने केस स्टडीज़ हैं और क्या क्या नहीं दिया हुआ है, तो पहले देख लो। जो बहुत आर्ग्यू करते हैं ना, मुझे बहुत तरस आता है उन पे कि बिना देखे बिना नॉलेज के टीचर से जाके भिड़ रहे, जिस जो पूरा वो चीज़ पढ़ चुका है, और कौन आर्ग्यू कर रहा है जिसने देखा तक नहीं है, बेस ही सेम नहीं है, तो क्या आर्ग्यू करूं, क्यों टाइम वेस्ट करूं मैं अपना, समझ रहे हो। तो मैं टाइम वेस्ट नहीं करता आजकल। जिसने देखा है, जिसको पता है कि वो क्या चीज़ की बात कर रहा है, उससे बात करने में मजा आता है, ठीक है। चलो ये भी मेरे ख्याल से इतना काम का नहीं है, ठीक है। Customer process focus, change management, ठीक है। चलो भैया आगे बढ़ते हैं, कुछ है क्या और, ये भी पढ़ चुके हैं, ठीक है। Financial perspective, customer perspective, business process perspective, learning and growth perspective, ठीक है। एक बार आप देख लेना, लेकिन जिसको वही एक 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 मार्क के पीछे जो पढ़ना है ना, मुझे नहीं लगता 30 मार्क आराम से आ सकते हैं, ठीक है। अगर आप 60 लाने हैं, एफएम में आप 30 का टारगेट रखो, एसएम में आप 30 का रखो, एसएम में 30 डिसेंट एफर्ट से आ जाएगा। जबरदस्ती वो 4 या 5 मार्क के लिए प्रेशर मत डालो, नहीं तो 30 भी नहीं आएंगे। मैं यही बता रहा हूँ, काफी लोग ये जो बहुत अपने आप को प्रेशर में डाल रहे हैं ना, दो दो तीन तीन मार्क मत करो।
सीधे नेगेटिव में जाओगे, कुछ भी चीज़ें रिकॉल नहीं होंगी, बहुत ज़्यादा प्रेशर में आ जाओगे और 25 मार्क भी नहीं ले पाओगे। 5 मार्क ज़्यादा लेने के चक्कर में 5 मार्क घटा के आ जाओगे। तो जब बहुत ही आसानी से कूल रह के आप 30 मार्क्स चुपचाप ले सकते हो, मुझे लगता है आपका जो एंड गोल है वो हासिल हो जाएगा। 30 आप 40 में से ले रहे हो और 60 में से 30 नहीं लोगे क्या? मुझे वही नहीं समझ में आ रहा। ओवर डिपेंडेंस भी नहीं रखना है एसएम पे कि पूरे 40 एसएम में ही ले लेता, एफएम छोड़ देता। ऐसे होता है क्या भाई? रियलिस्टिक रहो, 30 इधर से 30 उधर से, 30 आराम से एसएम में आ जाएंगे मीडियोकर एफर्ट से, और एफएम में भी 30 मीडियम एफर्ट से आ जाते हैं, ठीक है। 60 आप ला सकते हो, ठीक है। चलो ठीक है, तो ये लिख लो भाई, ये लिख लो, ठीक है। तो छोटा छोटा सा बना लेना सारे जो ईयर्स हैं, अगर आपको कवर करने हैं तो आप ईयर्स की एक लिस्ट बना लो, इंसानों के नाम की लिस्ट बना लो, बना लो। और एग्जाम के एटलीस्ट हफ्ते पहले, 10 दिन पहले, अगर हफ्ते 10 दिन पहले भी 2-4 बार पढ़ लिया ना तो याद आ जाता है। अभी से इतना पढ़ने की जरूरत नहीं है, आखिरी बस जो हफ्ता है उसमें भी आपने हर 2 दिन 3 दिन में 2-4 बार उसको पढ़ लिया, हो सकता है आपको ऑप्शंस क्लिक हो जाएंगे। आपको सिर्फ ऑप्शंस में से आइडेंटिफाई करना है, ये अच्छी बात है। ऑप्शंस में आइडेंटिफाई करने जितना रिकॉल हो जाता है, ठीक है। चलो, तो thank you so much, thank you so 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 much. Video like किए बिना जाना नहीं और कमेंट करके ज़रूर अपना फीडबैक दें, ठीक है। चलो, thank you so much, all the very best, और please keep the target of SM to 30, ठीक है। 30 एकदम डिसेंट है, 30 के आसपास का ही टारगेट रखो, बहुत एक्सट्रीम मत रखो, 36, 38, 39, 40 आउट ऑफ 40, बहुत नीचे भी मत रखो, 25, 20 कम हो जाता है। 30 एकदम बेस्ट है, 30 से लेके 32 डिपेंडिंग अपॉन आपने रेगुलर स्टडी कहां से की है। अगर आप मेरे बायर हो, I will say 32 to 34 भी आप सोच सकते हो कि इतना आपका कंसेप्चुअल क्लैरिटी है ऑलरेडी, बहुत डिटेल में पूरा मॉड्यूल मैंने आपको पढ़ाया हुआ है, तो आप थोड़ा 1-2 मार्क 4 मार्क थोड़ा ज्यादा कर सकते हो। बट सेल्फ स्टडी वाले बच्चे हैं तो ठीक है, आप बहुत ज़्यादा भी मत रखो, 28 रखो, 29 रखो, चलता है, ठीक है। 30 इसलिए मैं कह रहा हूँ बहुत ही एवरेज स्टूडेंट का टारगेट है, 30 डिसेंट एफर्ट से आ जाएंगे, ठीक है। चलो, तो I hope बहुत ही बढ़िया तरीके से आपकी रिवीजन हो गई होगी, ठीक है। ऑल द वेरी बेस्ट। और सारे वीडियोस एफएम के भी देख लेना भाई, एफएम के भी सारे मिनी मैराथन्स डाले हुए हैं ऑलरेडी, पहले भी बहुत सारे मैंने एफएम के वीडियोस डाले हुए हैं। जो भी आपकी प्रॉब्लम है, जो नीड है, उसके हिसाब से आप वीडियो पिन करके देख सकते हो, ठीक है। सारे लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूं। Thank you so much.